नमस्कार अब सुन रहे हैं सुरेंद्र मोहन पाठक जी किली की कहानी बीवी का हत्यारा कोठरी में एकदम सन्नाटा था उसकी तारीक सर्द चार दिवारी मुझे खेरे हुई थी मैं शांत था पहली बार मेरा अपनी जहन से अपनी कांशस से मुकमल अमन चैन का रिष्टा कायम हुआ था मैंने सुना हुआ था कि उस माहौल का उस घड़ी का इनसान पर मनो विज्यानिक दबाव पड़ता था कि वहाँ पागल हो जाता था और पूरी तरह से चीकने चिल्लाने लगता था लेकिन मैं शांत था मेरे लिए वह माहौल मेरी मन मांगी मुराद जो था दूर कहीं घड़ियालने साथ बजाए अब सिर्फ एक घंड़ा बाकी था सिर्फ एक घंड़ा अनायास मेरे जहन पर हालात का अक्स उभरने लगा जिन्होंने मुझे वहाँ पहुचाया था मेरे मानस पडल पर न्यूज रील सी चलने लगी एक साल पहले सप्ता का पहला दिन सर्दियों की रात रात के नौ बजने को थे मैं थाने में बैठा कॉफी की चुस्कियां ले रहा था नाइट ड्यूटी अक्सर कॉफी और मक्खिया मारते ही गुजरती थी सब इंस्पेक्टर टोकस ने भीतर कदब रखा उसकी शकल पर एक निगाहा पढ़ते ही मुझे लगा कि आज की रात कॉफी पीते और मक्खिया मारते नहीं गुजरने वाली थी क्या हुआ मैं बोला कतल उसने उत्तर दिया किसका एक लड़की का कहा सुन्दर नगर इमारत नमबर आट फ्लैट नमबर साथ शॉपिंग सेंटर के पीछे मैं जल्दी से उट खड़ा हुआ बाहर आकर हम दोनों मोटर साइकल पर सबार हो गए हमारे निजामुद्दिन के थाने से सुन्दर नगर कोई ज्यादा दूर नहीं था लेगिन फिर भी मैंने मोटर साइकल बहुत तेज दोड़ाई धीरे चलाओ एका एक टोकस बोला मरने वाली तो मर गई अब मोटर साइकल को हवाई जास बनाने से क्या फाइदा मैं मरने वाले की वज़े से मोटर साइकल तेज नहीं चला रहा मैं बोला तो देखता नहीं थंड कितनी है जल्दी मोकाई वारदात पर पहुच जाएंगे मेरा बाप कहा करता था टोकस बोला कि जल्दी का काम शैतान का होता है मैं हसा सब इंस्पेक्टर टोकस रमेश टोकस मेरा माथा था लेकिन मेरा जिगरी दोस्त था हम दोनों में बहुत बंती थी आजकल हम खुश थे कि हमारी ड्यूटी एक ही थाने में थी वैसे भी टोकस ने बताया फ्लाइंग स्कौर्ड की गाड़ी वहाँ पहले ही पहुच चुकी है हम पैदल भी वहाँ जाएंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा कहने का मतलब है कि अगर मोटर साइकल की वज़े से ठन लग रही है तो चलो पैदल चलते हैं पागल हुआ है कहता है पैदल चलते हैं तो फिर धीरे चलाओ मैंने रफ्तार तनिक घटाई हम सुन्दर नगर पहुचें एक हवालदार हमें इमारत के सामने खड़ा दिखाई दिया जो हमारे वहां पहुचते ही फारण हमारी तरफ लपका इमारत के आगे पडोसियों की काफी भीड जमा थी हम जीब से बाहर निकले हवालदार ने हमें सल्यूट मारा हवालदार मुझे पैचाना हुआ लगा लेकिन मैं उसका नाम याद ना कर पाया क्या हुआ मैंने पूचा कौन मना है नीशा नामा के कैबरे डांसर है साब हवालदार बोला जो कि इस इमारत की तीसरी मंजिल में एक लोते फ्लाट में रहती थी कैसे मरी पत्थर के फूलदान के वार से फूलदान में खिलकी हो गया और उसका खोपड़ा भी खबर किसने दी उसके एजेंट ने एजेंट ने जी हाँ एस पी श्रीवास्तव नाम है उसका वो लड़की के साथ ही रहता है नहीं तो लड़की ने साथ बजे डांस के लिए डिफेंस कॉलिडी में स्थित गोल्डीस नामक रेश्टॉन में पहुचना था वो वहाँ पहुचि नहीं तो श्रीवास्तव उसकी तलाश में यहाँ पहुच गया यहाँ फोन नहीं है है लेकिन उसने फोन करने पर फोन किसी ने उठाया नहीं था कौन उठा था? लड़की तो मरी पड़ी थी लेकिन शिवास्तव ने समझा था कि शायद फोन खराब था इसी लिए वो वहाँ पहुँच गया यहाँ उसने लड़की को अपने बेटरूम में मरी पड़ी पाया उपर कौन है इस वक्त? पुलीस का एक डॉक्टर और एक सब इंश्पेक्टर चलो, हम तीसरी मंजिर पर पहुँचे फ्लाट में दाखिल होते ही मैं उसकी सजधज से प्रभावित हुए बिना रहना सका हर तरफ समृद्धी और एश्वर्या का बोल बाला था कमाल है, मेरे मुझ से निकला जो लाख दो लाख रुपे रोजाना कमाते हैं मेरा बाप कहा करता था कि एश हमेशा उसी पैसे से होती है जो अपने खुद नहीं कमाए कालीन में तो टकने तक मेरा पैर धसा जा रहा है मैं बोला, औरत भी तो ऐसी ही रही होगी आदमी डूब जाये उसमें, गोते लगा ले सारे फ्लैट में एक बड़ी रहस्य पूर्ण, बड़ी मदभरी खुश्बू व्याप्त थी सारा माहौल ही ऐसा था कि आदमी पर खुमारी तारी होने लगे और वो दिन दुनिया भूल कर उस तिलस्मी माहौल और शायद वैसी ही वहां की मालकिन में गर्क हो जाने की सोचने लगे हमने बेडरूम में कदम रखा बेडरूम बहुत विशाल था और उसमें इतना बड़ा पलंग लगा हुआ था कि उस पर बड़े आराम से कम से कम छे आदमी सो सकते थे लेकिन उस वक्त उस पर सिर्फ एक खून से सरब और लाश मौजूद थी दर्वाजे के पास एक कुर्सी पर धेर सा हुआ एक मोटा ताजा उम्रदाज आदमी बैठा था वो सिर्फ से गंजा था और उसकी भारी भरकम क्लीन शेवड चेहरे पर हवाईयां उड़ी हुई थी ये S.P. श्रिवास्तव है नीचे से साथ आया हवलदार मेरे कांग में फुस फुस आया मैंने सहिमती में सर हिलाया तभी डॉक्टर लाश के पास से हटा सिर पर बहुत भीशन प्रहार पड़ा है मेरे बेना पूछे ही वो बताने लगा खोपडी तर्बूस की तरफ फट चुकी है और भीजा बाहर गिल पड़ा है बचने की कोई संभावना नहीं थी मैंने गंबीरता से सिरह लाया और पलंग की तरफ निगाँ डाली लड़की पर निगाँ पड़ते ही खाम खाम मुझे अपनी बीवी की याद आ गई लड़की पलंपर अर्द नगनावस्था में पड़ी थी वो एक जहीनी सी नाइटी पहने थी जिसमें से उसके साचे में डले शरीर का हर अंग साफ नुमाया हो रहा था लगता था वो सोई पड़ी थी जब हत्यारे ने वहाँ कदम रखा था उसकी आहट पाकर शायद उसकी नींद खुल गई थी और उसने तकीव पर से सिर उठाया ही था कि हत्यारे ने पत्थर का वजनी फूलदान उठा कर उसके सिर पर दे मारा फूलदान के टुकड़े आसपास बिखरे पड़े थे लगता था उसके एक ही वार ने लड़की की जान ले ली थी ये मेरे पुलीस की नौकरी की ही महरबानी थी कि उस विबत से नजारे ने मुझे विचलित नहीं किया अपनी पुलीस की नौकरी में मैंने इंसानी बरबरता का शिकार हुई उससे कई ज्यादा हौलनाक लाशे देख चुगा था उस लड़की का तो केवल बेजा ही खोपड़ी से बाहर बिकरा हुआ था मैंने एक बार एक नौजवान लड़की की ऐसी लाश हैंडल की थी जिसका चहरा ब्लेट से काटा गया था जिसकी दोनों च्छातियां काट कर धक्कनों की तरह उसके पहलों में लटकी हुई थी और उसके कुपतांग में टेनिस के रैकेट का पूरा दस्ता खुसा हुआ था लेकिन उस क्षंड जिकर के काबिल बात यह थी कि अपने साम में पड़ी नीशा नमक कैबले डांसर की लाश को देखकर मैं अपनी बीवी को याद कर रहा था इत्वाक से मेरी बीवी का नाम भी नीशा था उसके भी वैसी ही लंबे सहाए काले बाल थे जैसे मैं उस कैबरे डांसर के देख रहा था वैसा ही कट-काट वैसी ही पहाड की चोटियों की तरह उठी हुई मुजोर च्छातिया वैसी ही पतली कमर वैसी ही भारी कुले वैसी ही लंबी टांगे और सुडोल जांगे कोई फर्क था तो यह कि वह कैबरे डांसर मेरी 27 साल बीवी से उम्र में छोटी लगती थी और मेरी बीवी का रंग उसके गोरे रंग से भी ज्यादा गोरा था एक और फर्क था नीशा नामक कैबरे डांसर मेरे सामने मरी पड़ी थी लेकिन नीशा नामक मेरी बीवी मेरे घर पर सही सलामत मوجود थी और मेरे लोटने का इंतिसार कर रही थी क्या जहरिंटी थी मैंने अपने आप से सवाल किया मैंने अपनी सिर को एक ज़टका दे कर वह अपनी औख्याल अपनी जहन से निकाला और डॉक्टर से सवाल किया मरे हुए कितना वक्त हुआ सही टाइम तो पोस्टमॉटम के बाद ही बताया जा सकता है डॉक्टर बोला अभी तो बस अंदाजा ही बता सकता हूँ अंदाजा ही बताईए मेरा अंदाजा है कि इसकी मौत पांच और छे बजे के बीच किसी वक्त होई होगी इस वक्त मैंने अपनी कलाई घड़ी पर निगाँ डाली पौने दस बजने को है तुम्हारी घड़ी टोकस धीरे से बोला तेरा मिनट आगे है आजकल मेरी घड़ी में कोई नुकस आ गया था जिसकी वज़े से वह कभी आगे तो कभी पीछे हो जाती थी कई बार मुतवातर ठीक भी चलती रहती थी घड़ी कीमती थी लेकिन पुरानी थी इसी लिए आजकल गपला कर रही थी यानि कि मैं बोला कतल हुए साड़े तीन चार घंटे हो चुके है हाँ डॉक्टर बोला एक ही वार हुआ है ततकाल मृत्य हो गई थी हम्टर के इशारे पर लाश को उस सांचे में धले जिस्म को जो मुझे अपनी बीवी की याद दिला रहा था एक चादर से ढख दिया गया मैं फिलाल चलता हूँ डॉक्टर बोला फोटोग्रफर और फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट अभी यहां नहीं पहुचे लेकिन पहुचने ही वाले होंगे लाश यहां से उठवाई जाने के बाद मुझे खबर कर देना मैंने सहमती से सिरह लाया डॉक्टर वहां से विदा हो गया मैं श्रिवास्तव की तरफ आकरशित हुआ मैंने उसे बाहर चलने का इशारा किया बड़ी मेहनत से उसने अपना भारी भरकम शरीर कुरसी में से निकाला और उटकर बाहर ड्रोइंग रूम में आ गया आपका नाम श्रिवास्तव है मैं बोला हाँ वो बत हावास भाव से बोला शांती प्रसाथ श्रिवास्तव पुलीस को फोन आपने किया था हाँ उसने एक बार असाय भाव से गर्दन हिलाई और फिर यू बोला फिर यू बोला जैसे ख्वाब में बड़ बड़ा रहा हो वो मेरी बेटी के समान थी लेकिन बेटी नहीं थी टोकस बोला हाँ थी तो नहीं वो ऐसे कातर भाव से बोला कि मुझे लगा वह अभी रो देगा लड़की की मौत में उसे काफी सद्मा पोचाया था या शायद वह सिर्फ ऐसा जाहिर कर रहा था आप जरा होसला रखिए मैंने तरिक कड़े स्वर में बोला और अपने आपको काबू में रखने की कोशिश कीजिए जो होना था वो हो गया अब कोई क्या कर सकता है इसमें अलबत्ता टोकस बोला आप लड़की के हत्यारे की तलाश में हमारी मदद कर सकते हैं आप पुराने वाकिफदार थे लड़की के मैंने पूछा हाँ वो अवसाद पूर्णस्वर में बोला बहुत मुद्दत से जानता था मैं रामेश्वरी को रामेश्वरी? लड़की के नाम तो नीशा बताया गया था नीशा उसका प्रोफेशनल नाम था कैबरी डांसर्स अपने असली नाम से अपना धंदा नहीं करती आईसी तो रामेश्वरी उर्फ नीशा को आप बहुत मुद्दत से जानते थे उत्तर देने से पहले उसने जोर से थूक निगली और एक सुपकी ली उस थेटरिकल इफेक्ट का मैं पुराना वाकिफ था अपनी पुलीस की नौकरी में वैसी सुपकी भरते मैंने ऐसे आदमी को देखा था जिसका एक लौता बेटा ट्रक की चपेट में आकर मर गया था और ऐसे आदमी को भी देखा था जो अभी अपनी बीवी पर मिट्टी का तेल डाल कर और उसे माचिस दिखा कर हटा था वो सुपकी किसी की बेगुनाही का सबूत तो क्या किसी की बेगुनाही की तरफ इशारा तक नहीं कर सकती थी रामेश्वरी सुपकी से घुट स्वर में श्विवास्तव बोला निशा इस वक्ट 25 साल की थी मैं इसे 15 साल की उमर से जानता था तब यह स्कूल में पढ़ती थी मेरा तब भी यही धन्दा था जो आज है क्या, कैबरे डांसर सप्लाई करना कैबरे डांसर्स, सिंगर्स, मुजिशिन्स, कॉमेडियन, मिमिकरी आर्टिस्ट एंटर्टेन्मेंट से तालुक रखने वाले सभी कलाकार लड़की की सारी बुकिंग्स आपके माध्यम से होती थी हाँ, आज कल वो गोल्ड इस्ट में प्रोग्राम देती थी हाँ, आज साथ बजे वहाँ पहुचने वाली थी उसका प्रोग्राम साथ बजे से होता था नहीं, प्रोग्राम तो आट बजे से होता था लेकिन पहले वो मेरे साथ डिनर लेने वाली थी I see, वो पहुची नहीं, तो मुझे फिक्र हो गई यो खामखा कभी लेट होती जो नहीं थी वो मैंने फोन किया तो जवाब नहीं मिला फिर मैं खुदी यहाँ पहुँच गया फ्लैट का मेंडोर आपको खुला मिला था नहीं, वो तनिक हिच किचाया दर्वाजा तो बंद था तो आप भीतर कैसे दाखिल हुए मेरे पास वो फिर हिच किचाया फ्लैट, फ्लैट की चावी है आपके पास, मैं उसे घूरता हुआ बोला इस फ्लैट के मुख्य दौर की चावी है हाँ, वो बोला ओ, टोकस एका एक बीच में बोल पड़ा तो लड़की के साथ आपके ऐसे तालुकात थे कैसे तालुकात थे अब क्या खाका खीच कर समझाना होगा हाँ, खाका खीच कर समझाना होगा रखेल थी वो आपकी श्रिवास्तव का चेहरा कानों तक लाल हो गया मुझे यू लगा जैसे वो एका एक टोकस पर जपट पढ़ने वाला हो उसने बड़ी मुश्किल से अपने आपको जब्त किया मैंने कहा है वो दाथ किट के तादा हुआ बोला वो मेरी बेटी के समान थी टोकस के स्वर में व्यंग का स्पष्ट पुट था चोड़ता है जो इस रिष्टेदारी को अपनी बद्नियती पर परदे के तौर पर इस्तमाल करना चाहता हो बेटी होने में और बेटी के समान होने में स्याही और सफेज जैसा फर्क होता है श्रीवास्तव ने बेचैनी से पहलू बदला तभी फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट और फोटोग्रफर वहां पहुँचे इमारत में छे फ्लैट थे लेकिन वहां से पूछताच का कोई नतीजा हासिल नहीं हुआ किसी को कुछ मालूम नहीं था फिर भी खाना पूरी के खातिर मैंने हर किसी से सवाल किये एक इन्वेस्टिगेशन ओफिसर होने के तौर पर आसपडोस से ऐसे सवाल करना मेरी नौकरी का हिस्सा था एक घंटा मैंने लोगों से बिमानी माथा पच्ची की बाद में सिगरेट के कुछ कश मारने की नियत से जब मैं इमारत से बाहर सडक के पास बिजली के खंबे से टेक लगाए खड़ा था तो टोकर से इमारत से निकल कर मेरे करीब पहुचा यह इमारत जिस आदमी की है वो खुद यहां नहीं रहता आते ही वो बोला यहां के सारे फ्लैट किराईदारों के हवाले है मालिक खुद चंडीगर में रहता है यहां उसने बतौर केर टेकर अपना एक आदमी छोड़ा हुआ है जोगी बेजमेंट में रहता है उसका नाम बुटाराम है किराईदार उसी को किराय आदा करते हैं और उसी को बतौर किराईदार अगर उन्हें कोई दुख तकलीफ हो तो बताते हैं मैंने बुटाराम से बात की है तो वो कहता है कि साथ बीस के करीब उसने सीडियों पर पढ़ते भारी कदमों की आहट सुनी थी इस फिजूल की बात से क्या साबित होता है मैं तर एक जुंज लाया इतने लोग इमारत में रहते हैं आवा जाही तो यहां पर हर वक्त होती रहती होगी हर वक्त नहीं तो फिर उस वक्त श्रिवास्तव यहां पहुचा होगा उसके बयान की मताबिक तक्रीबन इसी वक्त उसके कदम यहां पढ़े होंगे हत्यारा तो तब यहां पहुचा नहीं होगा क्योंकि डॉक्टर के कहने की मताबिक हत्या पांच और छे बजे के पीछ हुई थी ताव वा टोकस ने शर्मिंदगी का इजहार किया यह तो मैं भूली किया था मैंने बड़े बस ब्रेपन से सिगरेट का कश्ट लगाया तभी तो मेरा बाप कहा करता था कि पहले तोलो फिर बोलो आगे बढ़ो मैं बोला केर डिगर बूटाराम कहता है कि मरने वाली उसको हमेशा चेक देती थी किराय का तो क्या हुआ चेक से किराय देने पर कोई पाबंदी है नहीं लेकिन साथ ही वह यह भी कहता था कि आम तोर पर उस चेक पर लड़की के दस्तकत नहीं होते थे मिसाल के तोर पर अभी कल ही किराय का जो चेक उसने बूटाराम को सौपा था उस पर किसी राम कुमार अगरवाल के हस्तक्षर थे चेक अभी भी बूटाराम के पास है और मैंने अपनी आखों से देखा है चेक देना बैंक की नेरू प्लेस ब्रांच का है बूटाराम कहता है कि पिछले कई मैंने से वो ऐसे ही चेक रिसीव करता आ रहा है देना बैंक की नेरू प्लेस ब्रांच का किसी राम कुमार अगरवाल के हस्ताक्षर सुदा रकम कितनी दोहजार रुपे छोकरी के फ्लैट का किराया दोहजार रुपे था जाहिर है और वो किराया कोई राम कुमार अगरवाल भरता था ये भी जाहिर है खामखा तो भरता नहीं होगा खामखा भी टोकस्तनिक हसा कभी कुछ होता है जब कोई आदमी किसी लड़की को बिना वज़े कुछ देता है तो समझो जरूर कुछ न कुछ वज़े है ये भी तुवारे बाप ने कहा था हाँ सयाना आदमी था तुमारा बाप एक नमबर का हराम ज़ादा था लेकिन बाते बढ़िया करता था मैं हसा तोकस भी हसा तो मैं बोला लड़की की इतने शांदार फ्लैट में रहने की वही वज़े थी जो हमने सोची थी किसी की रखेल थी वो किसी एक की कहा को हो सकता है कईयों की हो एक कैंडिडेट तो अभी भी उपर उसके फ्लैट में बैठा है लेकिन वो तो उसे अपनी बेटी बताता है बेटी? फ्लैट में कोई नौकर चाकर भी तो होगा इस बाबत कुछ पता लगा? हाँ, लगा केरटेकर से ही लगा पक्का नौकर चाकर कोई नहीं सिर्फ एक नौकरानी है जो दिन में आती है और काम करके चली जाती है लेकिन वो आती कहा से है ये किसी को नहीं मालू कल आएगी तो सही जाहिर है उसे ये मालूम हो सकता है कि फ्लैट में कोई चीज चुराई गई थी या नहीं जरूरी नहीं फिर भी, पूछने में क्या हर्च है? कोई हर्च नहीं वैसे लगता तो नहीं कि फ्लैट से कोई चीज चुराई गई हो हाँ एक बात तुमने देखी थी कौन से लड़की के बेडरूम की खिड़की खुली थी देखी थी उसके बाहर ही इमारत के फायर एसकेप की लोहे की गोल सीडिया है जो की इमारत के पहलू में उतरती है उधर अंधेरा होता है और आवाजा ही भी नहीं होती तुम ये कहना चाहते हो कि लड़की के फ्लैट में उधर से कोई चोर गुसा हो सकता है हाँ बड़ी सहुलियत से वो चोरी के नियत से फायर एसकेप के रास्ते फ्लैट में गुसा होगा उसने फ्लैट खाली समझा होगा लेकिन बीतर लड़की सोई पड़ी थी जो की उसकी आहट सुनकर जाग गई उसने चिलाने की कोशिश की होगी तो चोर ने उसके सिर पर पत्थर का फूल दान दे मारा होगा हम्म मैंने बड़ी गंबिरता से सहमती में सिरह लाया मुझे अनायास ही फिर मरने वाली की हमनाम अपनी बीवी का ख्याल आ गया मेरी बीवी भी तो घर में अकेली होती थी मेरी नाइट ड्यूटी तो आम बात थी कोई यू अगर कभी घर में घुसकर उसका खून कर जाये तो मुझे खामका ही घवराहट होने लगी मैं एक मिनिट आया एका एक मैं बोला टोकस को बोलने का आउसर दिये बिना ही मैं लंबे डग भरता हुआ वहाँ से विदा हो गया मार्केट में स्थे देख रेस्टरॉन के टेलिफोन से मैंने अपने घर का नंबर मिलाया तीन साल मेरी शादी को हो गये थे उन तीन सालों में घर पर यू खामका टेलिफोन में पहली बार कर रहा था मुझे दूसरी और घंटी बजने का सिगनल मिलने लगा लेकिन फोन किसी ने ना उठाया मैंने अपनी कलाई घडी पर निखा डाली 11 बजे थे इस फक्त घर से कहां चली गई मेरी बीवी शायद आस पोडोस में कहीं वीडियो देखने चली गई होगी लेकिन 11 बजे तक तो उसे वहां से भी आ जाना चाहिए था मैंने लाइन काट कर दुबारा नंबर में लाया दुबारा भी वही हुआ जो पहली बार हुआ था रंटी बचती रही जवाब ना मिला मैंने लाइन काट कर 199 डाहिल किया और वहां से अपने घर का नंबर मांगा रिंग जा रही है कुछ क्षण बाद ऑपलेटर बोला लेकिन जवाब फिर भी ना मिला अब कमसिकम इस बात की गैरेंटी हो गई थी कि फोन खराब नहीं था फोन ठीक था घंटी बजी रही थी लेकिन दूसरे सिरे पर उठाने वाला कोई नहीं था मेरी नाई ड्यूटी में रात की ग्यारा भजे मेरी बीवी मेरे घर पर नहीं थे होती तो फोन जरूर उठाती वो घर पर नहीं थी तो कहां थी जुझलाकर मैंने रिसीवर क्रेडल पर पटका और वहां से बाहर निकलाया मैं वापिस लौटा क्या बात थी टोकस तनिक उलजन भरे स्वर में बोला कुछ नहीं मेरा स्वर अनायास ही रूखा हो गया था वो तनिक सक पकाया और फिर बोला एम्बुलेंज लाश ले गई है गुड मुझे उस वक्त लाश नहीं अपनी बीवी सूच रही थी रात के ग्यारा बजे कहा गई थी मेरी बीवी केर टेगर का नाम क्या बताया था तुमने एक आएक में बोला बुटा राम पोकस बोला उसे बुलाओ सबसे पहले मैंने चेक देखा तुमने मैंने बुटा राम से पूचा लड़की से कभी इस बाबत सवाल नहीं किया कि चेक किसी और का साइन किया हुआ क्यूं होता है माई बाप बुटा राम विनेशील स्वर में बोला मैं कौन होता हूँ ऐसा कोई सवाल करने वाला चेक कभी वापस तो आया ही नहीं हमेशा कैश होता है इस बाबत कोई सवाल करना भी होता तो मालिक करता मैं क्यों करता मालिक कौन है तुमारा गुर्दयाल से इन नाम है उनका चंडी गड़ रहते हैं दिल्ली कभी नहीं आते आते हैं अकसर आते हैं, दिल्ली आते हैं तो कहां ठेरते हैं, यहीं, नहीं, यहां के तुझ सब फ्लैट किराय पर उठे हुए हैं, तो सुजान सिंग पार्क में उनका एक फ्लैट है, दिल्ली आते हैं तो सरदार साहब वहीं ठेरते हैं, हम्, इस चेक पर जिस शक्स की साइन है, वो यहां आता जाता होगा साहाव यहां तो कहीं लोग आते जाते हैं मुझे क्या पता उन में से कौन निशा का यह चेक देता था कोई अंदाजा हाँ मुतनिक धीमे से बोला अंदाजा तो है अंदाजा ही बताओ एक शक्स यहां महिने में तीन या चार बार आता है उसके आने का कुछ पक्का नहीं होता कभी वह लगातार दो तीन रोज आ जाता है तो कभी तीन तीन चार चार हफ़ते बाद आता है लेकिन जिस दिन मुझे निशा मेम साहब से किराय का चेक हासिल होता है उससे पहले दिन वह जरूर आता है इसी वज़े से मेरा अंदाजा है कि वही आदमी राम कुमार अगरवाल है जो कि निशा मेम साहब के फ्लैट का किराया चुकाता है उसका हुलिया बयान कर सकते हो वह लगबग 50 साल का अद्पके बालो वाला दुबला पतला आदमी है जो हमेशा सफेद कपड़े पहनता है गर्मियों में सफेद सफारी और सर्दियों में सफेद सूट वो आखो पर सोने के फ्रेम का चश्मा लगाता है और बाए हाथ के बीच की उंगली में हीरे की अंगोटी पहनता है यहाँ पहुचता कैसे है वो? अपनी इंपाला कार खुद ड्राइव करके कार का नंबर? नंबर की तरफ तो मैंने कभी ध्यानी नहीं दिया वह जब आता था तो नीशा हमेशा घर पर होती थी जरूरी नहीं वो घर पर नहीं होती थी तो वो क्या करता था? वापस चला जाता था या कार में बैठकर इंतजार करता था? माई बाप बुटाराम तनिक रहसमय स्वर में बोला माँ फ्लैट के बीतर बैठकर इंतजार करता था बीतर बैठकर? यानि कि उसके पास फ्लैट की चाबी है? हाँ और किस-किस के पास लड़की के फ्लैट की चाबी है? एक मोटा ताजा भारी भरकम सिर से गंजा आदमी भी यहां आता है वो भी निशा में सब नहों तो फ्लैट के बीतर ही जाकर बैठता है वो निशे ही निशा के एजेंट स्पी श्रीवास्तव का जिक्र कर रहा था और किस के पास है चाबी? उस नौकरानी के पास है जो दिन में सफाई वगरा करने आती है और और वह हिच के चाते हुए बोला मेरे पास है तुम्हारे पास किस लिए? यहां के केर टिकर की अपनी हैसियत से मेरे पास हर फ्लैट की चाबी है किसी को अधरास नहीं होता है इस बात पर जिसको अधरास हो वो अपना ताला बदलवा सकता है किसी ने बदलवाया है नहीं तुम्हें कैसे मालूम मैंने उसे घूरा तुम क्या लोगों के ताले खोल खोल कर देखते रहते हो नहीं साहब नहीं वो बॉखला कर बोला हरगिस भी नहीं तो फिर तुम्हें कैसे मालूम कि किसी ने ताला नहीं बदलवाया हुआ है। योहीं अंदाजन। तुम्हारे पास चावी होने का मतलब? मतलब मुझे नहीं पता। शुरू से ही हर फ्लैट की डुब्लीकेट चावी मेरे पास है। जब मैं केर टेकर मुकरर हुआ था तो वो चावी है सरदार साहब में मुझे सोपी थी। कभी किसी चावी के इस्तमाल की नौबत आई। एक बार आई थी, कोई भीतर किचन में गैस खुली छोड़ गया था। पड़ोसी फ्लैट वाले ने शिकायत की थी कि बंद फ्लैट में से गैस की गंद आ रही है। तब मैंने फ्लैट का ताला खोला था और किचन में जाकर गैस बंद की थी। तब मेरे पास चावी ना होती तो यहां बहुत बड़ा हाथसा हो सकता था। सारी इमारत को आग लग सकती थी। हम्... और किसके पास थी चावी। साहब नीशा मेम साहब से यहां मिलने आने वाले लोगों से किसी के भी पास चावी हो सकती थी। सब के बास भी। हाँ... जी क्या बड़ी बात है। इस लिहास से तो ठीक लड़की नहीं लगती वो। आपने मेरे मूग की बात चीनी साहब। वो एक शन ठिटका और फिर बोला। यहां नीशा नाम में ही कोई खासियत है साहब। क्या मतलब। मैं उसे घूरता हुआ बोला। मैंने तो इस नाम की कोई लड़की आज तक देखी नहीं जो की शरीफ हो। नीशा नाम तो लड़की बदमाश। मेरा हाथ उसके गिरिबान पर पड़ा। उसकी कमीज को मुट्टी में भरकर मैंने यू मरोडा कि उसकी आँख उबल पड़ी। साहब! साहब! वो तड़पता हुआ बोला। मैंने क्या किया। साले? मैंने उसे गिरिबान से जिन जोड़ा। माबाप को नाम रखते हुए मालूम होता है कि आउलाद आगे चलकर कैसी बनेगी। लड़की का नाम निशा ना होने से ही उसकी शराफत की गैरेंटी हो जाती है। लेकिन… क्या लेकिन? रामजादे, उल्टा सीदा बोलेगा तो 32 बाहर निकाल दूँगा। मैंने क्या उल्टा सीदा बोला है साहब? उसने फर्याद की, तुझे नहीं मालूम। फिर जिन जोड़ा। जुबान लड़ाता है? मैंने तो यही कहा है साहब कि निशा नाम की लड़किया आम तोर पर चरितर की खराब पाई जाती है। अगर मैंने ऐसे कह भी दिया तो आपको क्या? साले, मैंने उसे फिर जिन जोड़ा। जुबान लडाता है। टोकस ने जबरन मेरी गिरफ्ट से उसका गिरबान छुडवाया। जुबान को लगाम दे अकलके अंधे। टोकस उसे मेरे से परे हटाता हुआ बोला। साहब की बीवी का नाम निशा है। फिर बूटाराम के मुझ से बोलना फुटा। तुरंत उसके चहरे पर हवाईया उड़ने लगी। यूहीं बढ़बढ के बोलेगा तो जूते खाएगा किसी से। साहब। वो हक लाया। मैं माफी चाहता हूँ साहब। साहब के बच्चे। मैं नफरत भरे स्वर में बोला। उस वक्त मेरे दिल में कोई झाक सकता। तो यही कहता कि अनवा होता है। जेला नहीं जाता। तभी तो मैं यूँ आनन फानन लावे की तरह उबल पड़ा था। टोकस ने मेरी कोनी पकड़ी और मुझे बाहर को चलाने लगा। हम बेजमेंट से निकलकर उपर पहुँचे। अब टोकस शिकायट भरे स्वर में बोला। उसे क्या पता था कि तुम्हारी बीबी का नाम निशा है। मेरा दिमाग भिनाया हुआ है यार। मैं जुंचलाया। सिर्ध दुख रहा है मेरा। तो घर चले जाओ। ऐसे कैसे चला जाओ। ड्यूटी तो चार बजे तक है। अभी तो बारा भी नहीं बजे। मैं संभाल दोड़े चले आना। तुम मरवाओगे यार। कुछ नहीं होता। मैं हिचकी चाया। अरे कहा ना कुछ नहीं होता। टोकस आश्वासन पूर्ण स्वर में बोला। देख लो मैं बोला। देख लिया। अच्छी बात है। आधी रात की बात मैं घर पहुचा। मेरा घर अशोक विहार की एक शांदार कोटी था। ऐसी शांदार कोटी जो कम से कम किसी पुलीस इंस्पेक्टर की नहीं हो सकती थी। वास्तव में वह कोटी मेरे एक तूर के रिष्टेदार की थी जिसकी मौत से पहले मुझे उसके अस्तित्व की भी खबर नहीं थी। औ नकली वारिसों में से एक को जब लगा था कि उसके अपने हाथों कुछ नहीं आने वाला था, लेकिन दूसरे नकली वारिस में से कोई सब को छड़ब जाने वाला था, तो मुझे महज इर्शा की भावना से प्रेडित होकर उसने मुझे खोज निकाला और मुझे हालात की अपने इस रिष्टेदार का वारिस करार दिया गया और एस्टेड ड्यूटी के तौर पर एक मोटी रकम पल्ले से भर कर टेलिफोन और कार से सुसच्चित उस कोठी का और काफी सारे नकद रुपे का मैं वारिस बन गया, मेरे यू साहब जायदाद बन जाने की वज़े से माकमे के लोगों पर मेरी बहुत तड़ी बनी हुई थी, अलबता मेरे कुछ आला अफसरान मेरे ठाट बास की वज़े से मुझसे जलती भी थे, कोठी में कहीं रोश्टी नहीं थी, पिछवाडे में गैरिच था, जिसमें से होकर किचन का रास्ता जाता था, मैं जब इतनी कोई नई वियाही दुलन नहीं थी, जो किताबी तरीके से पलके बिछाए अपने पती देव के घर लोटने का इंतजार करती होती, जैसे वह मुझे फोन पर नहीं मिली थी, उस लिहास से मुझे पहले सीरे बेडरूम में जाना चाहिए था, और जाकर देखना चाहिए था, कि वह अभी भी वहाँ है या नहीं, मैंने ऐसा नहीं किया, उस वक्त मेरी दिमागी हालत कुछ-कुछ उस शक्स के जैसी थी, जो अपने सो के नोट की तलाश में अपने परिधान की आखरी जेब में इसी लिए हाथ नहीं डालता, कि अगर वो नोट वहाँ भी नहीं हुआ तो, मेरे अवचेतन मन में ये बात हौले हौले दस्तक दे रही थी, कि अगर मेरी बीवी बेडरूम में ना हुई तो, वैसे इस बात को मैं आज सोचता हूँ, तो ये मुझे अपनी स्वार्त परता की इंतहा मालूम होती है, कि मुझे ये तो सूजा कि मेरी नाइन ड्यूटी का कोई नाजायस फायदा उठाने की नियत से मेरी बीवी घर पर नहीं होगी, लेकिन एक शण को भी ये नहीं सोचा की शायद उसे कुछ हो गया हो, शायद वह अस्पताल में हो, शायद वह कहीं मरी पड़ी हो, और कोई लाज की शिनाक्त करने वाला ना हो, या घर पर ही उसे कोई दोरा वोरा पड़ गया हो, या उस तनहा कोटी में कोई चोर घुसा हो, और वो वैसे ही उसका कतल कर गया हो, जैसे सुंदर नगर में हुए उस कैबरे डांसर के कतल की तफशीश करके में लौट रहा था, आगे बढ़ने के स्तान पर मैं किचन में ही एक स्टूल पर बैढ़ गया, मैंने अपनी जेब से वो लिफाफा निकाला, जो उस रोज मुझे सुबा अपने थाने के पते पर डाक से प्राप्थ हुआ था, उस लिफाफे में जो चिट्टी थी, वो मुंबई पुलीस के नौकरी में लगे मेरे एक दोस्त ने लिखी थी, और मैं सुबा से उसे कोई दस बार पढ़ चुका था, मैंने चिट्टी फिर निकाली, चिट्टी काफी लंबी थी लेकिन मैंने उसका एक ही पैरा फिर पढ़ा, लिखा था, नीशा गुस्वामी का कोई रेकॉर्ड यहां ट्रेस नहीं हो सका, नहीं यहां सेंड फ्रेंसिस कॉन्वेंट नाम की कोई जगए है, उंग्लियों की जो निशान तुमने मुझे बेजे हैं, वो शीला अत्रे नाम की एक लड़की के हैं, लड़की की मौझूदा उम्र 26 साल और जन्मस्थान पुना, पुना में उसका रेकॉर्ड इसी लिए है क्योंकि वहां वे ड़केती की इल्जाम में ढ़ाई साल की जेल की सजा काट चुकी है, चार साल पहले वे जेल से छूटी थी और फिर वहां से हमेशा के लिए गायब हो गई थी, तब से यहां हमें उसकी कोई खोच खबर नहीं, उंग्लियों के जो निशान मैंने अपने उस पत्र लिखक मितर को भेजे थे, वे मेरी बीवी के थे, मेरी उस बीवी के, तीन साल पहले जब मैंने इश्क में अंदा होकर और दिल के हाथों मजबूर होकर कोट में शादी की थी, तो जिसने अपना नाम नीशा गोसवामी बताया था, मैंने एक गहरी सास ली और चिट्टी को वाफिस लिवाफ़े में डाल कर अपने जेब के हावाले कर दिया, मैंने किचन की बत्ती बुझाई और वहां से बाहर निकला, बिना कोई और बत्ती जलाए, मैं पहली मंजिर पर पहुचा, मैंने बेड्रूम में कदम रखा, बेड्रूम की विशाल खिड़की खुली थी, और बहार आस्मान पर खिले पूरे चांद की रोशनी भीतर प्रतिम्बिम्ब हो रही थी, उस रोशनी में मैंने देखा कि निशा के कपड़े पलंग के पायताने के पास फर्ष पर एक धेर की सूरत में पड़े थे, लगता था कि वहां वहां जाते ही बिस्तर के हवाले हो गई थी, वो, निशा, मेरी खुबसूरत बीवी, पलंग पर दिन दुनिया से बेखबर सोई पड़ी थी, उसने एक जीनी सी नाइटी पहनी हुई थी, जो नीन में उसकी जांगों के उपर तक सरग गई थी, उसकी सांसों के साथ साथ उसका उन्नत तवक्ष धीरे धीरे उट किर रहा था, उसके लंबे, काले, रेश्मी बाल, उजले गिलाव वाले तकिये पर बिखरे हुए थे, उसके अर्द निमिलित होट नींद में भी मुस्कुराते मालू हो रहे थे, उसके चहरे पर एक अभोध बच्ची जैसी निश्चलता थी, उस वक्त वो मुझे स्वर्ग की अपसरा जैसी खूपसूरत और दिल फरेब लग रही थी, मुझे विश्वास नहीं हो रहा था कि बंबई से आई चिट्टी उसी औरत की बाबत थी, मैंने खामोशी से अपनी वर्दी उतारी और उसके स्थान पर कुर्टा पजामा पहन लिया, फिर मैं पलंग पर चड़ गया और उसके पहलों में जा लेटा, वह पलंग के एन बीचो बीच लेटी हुई थी, इसलिए अपनी लिए और जगे बनाने की खातिर मैंने उसे हौले से थोड़ा सा परेसर काया, वह तनिक कुन्माई और फिर उसने करवट बदल दी, कितने ही देर मैं अंधेरे में आँखे खोले चुप चाप लेटा रहा, और निशा के साथ गुजरे अपने तीन साल के विवाहिद जिवन के बारे में सोचता रहा, एक बार मैंने बेचैनी से पहलू बदला, तो नीद में ही नीशा की शरीर में भी हरकत हुई, पहले वह पीट के बल लेटी, फिर उसने मेरी तरफ करवट बदल ली, नीद में ही उसकी एक कुमल सुडोल बाह मेरी चाती पर आकर गिरी, उसकी एक टांग मेरे बदन से लिपट गई, और उसकी गर्म सासे मेरे चेहरे से टकराने लगी, उसका जिस्म एक टम फिट होकर मेरे जिस्म से जुड गया, खौं की जगा खौं, मोड की जगा मोड, उभार की जगा उभार मेरे एक पहलू से चिपके उसके उरोजों में तनिक हरकत हुई तो मैंने समझा कि वह जाग गई थी लेकिन वास्तों में ऐसा नहीं था वह बैदस्तूर गेहरी नींद में थी और नींद में ही मेरे साथ यू लिपट गई थी मेरी सासे भारी होने लगी थी हौले हौले मेरे जिस्म में तुरुष्णा का जवार परवान चड़ने लगा मैंने हौले से उसके अत्खुले होटों पर अपने होट रख दिये मेरा एक हाथ उसकी नाइटी के भीतर सरग गया और उसके उरोजों को सहलाने लगा उसके शरीर ने एक जुरजुरी ली और वाकस कर मुझे लिपट गई उसकी नींद में तब भी खलर ना पड़ी उसकी खुमार भरी सास पुर्वत मैंने उसके जिस्म पर से नाइटी को मुकमल तोर से हटा दिया और करवट बदल कर उसके उपर आ गया वह तब भी न जागी अनोखी औरत थी निशा नींद में भी वह अभी सारत हो सकती थी ऐसा कोई पहली बार नहीं हो रहा था जबकि मैंने अपने जिस्मानी भूक बिटाने के लिए अपना काम करता रहा और वह सोई रही थी जब मैं चरम सीमा के करीब पहुचा तो मुझे लगा उसके होट हेल रहे थे और वह कुछ कह रही थी उसके औरोजों की घाटियों से मैंने अपने सिर को उठाया वह कुछ बोल रही थी जागी वह तब भी नहीं थी लेकिन नींद में ही कुछ बोल रही थी या यू कहिए कि बड़बड़ा रही थी जो कुछ वह बोल रही थी वो मुझे साफ सुनाई दे रहा था वो सिर्फ बार बार एक ही नाम दोरा रही थी वो कह रही थी राजेश राजेश ओ राजेश बस करो राजेश मैं सन रह गया तुरंत काम वासना का जोहर मुझ पर से इस तरह उत्रा जैसे कभी चड़ा ही ना था अब तक आग का गुला बना मेरा जिसम जैसे एक आएक मुर्दा हो गया वह वो नाजुक घड़ी थी जब मैंने अपनी जिन्दगी का एक बहुत बड़ा फैसला कर लिया मैंने रवी शर्मा ने योन आनंद के अतिरेक में मेरी बीवी अपने पती का नहीं किसी गैर मर्द का नाम भज रही थी मैंने उसकी जान ले लेने का फैसला कर लिया टेलिफोन की निरंतर बज रही घंटी की आवाज से मेरी नीन्द खुली पहले मेले मैंने इस उमीद में फोन की तरफ हाथ न बढ़ाया कि फोन नीशा उठा लेगी जब ऐसा ना हुआ तो मैंने फोन उठाया हेलो मैं उनीदे स्वर में बोला रवी पूछा गया हाँ कॉल मैं टोकस बोल रहा हूँ अभी तक सो रहे हो हाँ भाई मेरे दोपेर होने को आ रही है अच्छा मैंने निच मिचा कर आँखे खोली और खिड़की से बाहर जाका बाहर चमकीली धूप निकली हुई थी सूरज सिर पर चड़ाया था क्या बात है मैं बोला कैसे फोन किया क्या मैं घबराया उसे पता चल गया कि मैं रात को घर चलाया था अरे नहीं वो बात नहीं है तो कुछ अखबार वाले उसकी खाट खड़ी करने पर उतारू है इसलिए वो अपना नजला हम पर उतार रहा है अखबार वालों को तो बहाना चाहिए इस बात की दुहाई देने का कि दिल्ली शहर में क्राइम बे तहाशा बाढ़ रहा है अभी परसो डिफेंस कॉलिनी में डबल मर्डर होकर हटा कि कल ये गटना हो गई इसमें हम क्या कर सकते हैं कुछ नहीं लेकिन हमें हुक्म हुआ है कि हम मौकाए वार्दात पर पहुँचकर बारिकी से च्छांगीन करें हम करें? हाँ लेकिन हमारी ड्यूटी तो खत्म हो चुकी है मुझे मालूम है भाई मेरे तुम तो घर पर सोए पड़े हो यहाँ पलक भी नहीं चपकी लेकिन जो हुक्म हुआ है मैंने तुम्हे सुना दिया ओर्डर इस ओर्डर लावत फॉरन सुन्दर नगर हत्प्राण के फ्लैट पर पहुँच जाना मैं तुम्हे वही मिलूँगा ठीक है ठीक है लाइन कट गई मैंने रिसीवर वापस क्रेडल पर रख दिया उस वक्त मेरी तवज्जो उस निशा की तरफ कत्ते ही नहीं थी जो मर चुकी थी बलकि उस निशा की तरफ थी जो अभी भी जिन्दा थी उस निशा की तरफ थी जो की मेरी बीवी थी और जो मेरे आगोश में आकर भी पराए मर्द का नाम ले रही थी और जिस औरत की जान ले लेने का मैं पक्का इरादा कर चुका था डाइनिंग टेबल पर मुझे एक चिट मिली जिस पर निशा के हस्तलेक में लिखा था हनुमान मंदिर जा रही हूँ तुम बहुत गहरी नीन में थे इसलिए जगाया नहीं तब मुझे ख्याल आया कि उस रोज मंगलवार था मंगलवार को निशा बाबा खड़क सिंग मार्क पर स्थिद हनुमान मंदिर जरूर जाती थी मैं बातरूम में दाखे हुआ शेव करते समय मैंने कोई पांच जगा अपना गाल काटा मेरा सारा ध्यान शेव की जगे निशा की तरफ जो था कौन थी मेरी बीवी खुद मुझे अपना वो सवाल बहुत अजीब लगा लेकिन वो सवाल अजीब होते हुए भी जायस था अभी मुझे ये ऐसास होना शुरू हुआ था कि अपनी बीवी के भूत के बारे में मैं खास कुछ भी तो नहीं जानता था मैं सिर्फ इतना जानता था कि उससे महबत करता था पहले दिन से उसे बेपना महबत करता था और दिलो जान से उसे चाहता था शादी से ठीक चार महने पहले जब पहली बार मेरी उस पर नजर पड़ी तभी दिलो जान से उस पर निसार हो गया था उसको देखते ही जैसे मैंने उस पर अपनी मिल्कियत की महर लगा दी थी ऐसा फिदा मैं कभी किसी औरत पर नहीं हुआ था आज मैं उन दिनों की निशा के लिए अपनी धुवाधार अशनाई का ख्याल करता हूँ तो मुझे हैरानी होती है कि मैंने कभी दीवानगी की इस हद तक भी इश्क में गोते खाये थे मैंने उस शक्स ने जो औरत जात को हमेशा शक और अविश्वास के निगाह से देखता था और उसूलन उन्हें नफरत करने के काबिल ही समझता था कैसी अनोखी बात थी वह लेकिन वही क्या मेरी जिन्दगी की तो हर बात अनोखी थी लोग कहते हैं कि इंसानी जिन्दगी में मा से बड़ी कोई चीज नहीं होती लेकिन नफरत क्या होती है ये सीखने के बाद अपनी जिन्दगी में जिस पहली औरत से मेरे नफरत की थी वो मेरी मा ही थी मा होते हुए भी मेरा बचपन मा के प्यार से महरूम था मैं तब शायद 8 साल का था जबकि किसी और की जुबानी मुझे मालूम हुआ था कि मेरे पैदा होने के 6 मैने बाद मेरी मा मुझे घर के पालने में तनहा पड़ा छोड़ कर अपनी किसी यार के साथ भाग गई थी जाहिर है कि उस वक्त मेरा बाब घर पर नहीं था पता नहीं कब तक मैं भूका प्यासा टटी पेशाप से सना पालने में पड़ा रोता बिलकता रहा था कि टोकस की मा जो कि हमारे पडोस में रहती थी कि तवज्जो मेरी तरव गई थी और उसने मुझे आकर उठाया था बाज में जब मेरा बाब भी मर गया था तो मुझे यतीम को टोकस की मा ने और महले के कुछ अन्य द्यावान परिवारों ने ही पाल पोस कर बढ़ा किया था आज मुझे ये भी नहीं मालुम की मेरी मा जिन्दा है की मर गई लेकिन और जात से नफरत का पहला सबक मुझे उसी से हासिल हुआ था मैं दस साल का था जब मेरे सिर से मेरे बाब का साया उठा था मेरा बाब पुलिस में हवालदार था एक पर जहां उसकी ड्यूटी थी वहीं बैंक में डाका पढ़ गया था मेरे बाब ने बैंक से मान लेकर भागते हुए तीन डाकों को ललकारा था और दो को तो मार भी गिराया था लेकिन तीसरे की गोली का खुच शिकार हो गया था और जान से हाथ दो बैठा था तीसरा डाकों भाग नहीं सका था और बाद में उसे फासी की सजा हुई थी मेरे बाब को मरनो परांच शूर वीरता पदक मिला था जो कि उसकी तरफ से मैंने उसके दस साल के बेटे ने प्राप्त किया था इस प्रकार दस साल तक मैं अपनी जिन्दगी के ये दो बहुत एहम सबक सीख चुका था अपराधी और और औरत दोनों नफरत और हिकारत की निगास से देखने के काबिल होते हैं इसी वज़े से मैं पुलीस में भरती हुआ इसी वज़े से अपनी दस साल की पुलीस की नौकरी में हमेशा मेरा मूल मंतर यही रहा है कि हर आदमी को तब तक गुनेगार समझो जब तक वे अपने आपको बेगुना साबित न कर दे मुझे काइदे कानून के इस उसूल से तफाक नहीं कि हर आदमी तब तक बेगुना है जब तक वे गुनेगार साबित न कर दिया जाए मैं कहता हूं कि अगर कोई आदमी बेगुना है तो क्यों वो अपनी बेगुना ही साबित नहीं कर सकता मेरे महक्मे के लोग मेरी उल्टी थियोरी से वाकिफ है और मुझे पागल भी करार देते हैं लेकिन ये हाकिकत फिर भी अपनी जगे कायव है कि मैंने जिस केस की भी तफ्षीश की है उसमें अपराधी को सजा हो कर ही रही है इस मामले में मेरा शत प्रतिशत रेकॉर्ड है और इसी वज़े से मेरी जिन्दगी में कभी कोई और नहीं आई सिवाए नीशा के उस दिन में वर्दी में नहीं था जबकि वह पटेल नगर में विवेक सिर्मा के सामने सड़क पार करने के पुल पर मेरे आगे पीछे सीडियों पर उतर रही थी वो एक नुमाईशी पुल है जड़क पार करने के लिए जिसे स्कूली बच्चों के अलावा शायद ही कभी कोई इस्तमाल करता है उस वक्त भी पुल पर हम दोनों के अलावा कोई नहीं था लेकिन एका एक मेरे पीछे से एक लड़का वहाँ परकट हुआ उसने निशा के गलेग में पड़ी सोने की चैन पर हाट डाला था और चैन जटकने की नियत के साथ ही उसे धक्का दे दिया था फिर लड़का वहाँ से बगोल की तरफ भागा था तब निशा की तरफ दिहान देने का वक्त नहीं था मैंने चेन स्नाचर के पीछे लड़का पुल्ट से अभी वह कुछ ही कदम दूर पहुच पाया था कि मैंने उसे धर दबोचा मैंने उससे चेन बरामत की थी उसे इत्वाक से तभी वहाँ पहुच गए बीट के सिपाही के हवाले कर दिया था और फिर चेन के साथ पुल की सीडियों की तरफ वापस लौटा था चेन स्नैचर के धक्के से निशा कई सीडिया नीचे तग लुड़कने के बाद आखरी सीडिय पर जाकर गिरी थी उसकी जिस्म पर कई जगे खरोचे आई थी और उसका एक टकना उतर गया था एक टैक्सी पर मैं खुद उसे नजदीक ही स्तित गंगाराम अस्पताल लेकर गया टैक्सी में उसके जिस्म को सहारे की जरूरत थी मैंने उसे तब सहारा क्या दिया कि हमेशा के लिए उसका होकर रह गया पता नहीं क्या करतब था उस औरत में क्या जादू था उसके रूप में कि मैं अपने घूम में घटी के साथ मिली हुई अपनी औरत जाद से नफरत की अपनी मान्यता को एक्तम भूल गया था तब तो मुझे ये लगने लगा था कि उस औरत के आगे दुनिया खतम थी और उसके मुझे हासिल न होने की सूरत में मेरी जिन्दगी खतम थी अस्पताल से उसकी टांग पर प्लास्तर चड़वा कर और उसकी बाकी मरम पट्टी करवा कर मैं उसे राजिंद्र नगर के एक छोटे से फ्लैट में छोड़ने गया जहां कि वे अपने ऑफिस की अपने जैसी ही एक अकेली लड़की के साथ रहती थी नीशा राजिंद्र प्लेस में स्थेथ एक प्राइवेट कमपनी में रिशेप्शनिस्ट कम टेलिफोन ओपरेटर की नौकरी करती थी भगवान जाने शुरुआत में मैंने उससे क्या बाते की थी या किस विशेपर बाते की थी लेकिन एक बार बाते शुरू होने की देर थी कि उन्होंने खत्म होने का नाम ही नहीं लिया था और मेरा तो मन ही नहीं भरता था उससे बाते करकर के एक बात जो हम दोनों को करीब लाने में बहुत सहायक सिद्ध हुई थी वह यह थी कि वो भी मेरी तरह अनात थी बकॉल उसका सारा परिवार कोईना के भूचाल में मारा गया था और वह बंबई के सैंड फ्रेंसिस कॉन्वेंट द्वारा संचालित इसायों की एक यतीम खाने में पली थी मैंने फौरान निसंकोच उसके बातों पर यकीन कर लिया पटेल नगर के उस पुल पर इत्तफाकियां हुई पहली मुलाकात के ठीक चार महीने बाद हमने शादी कर ली थी उन्हीं दिनों में अपने रईस रिष्टेदार का वारिस बना था और अशोक विहार की मौजूदा कोठी और बाकी ठाट-पाट का मालिक बन गया था निशा की नौकरी मैंने विवा होते ही छुड़वा दी थी क्या जरूरत थी उसे शादी के बाद नौकरी करने की दो साल सिलसिला बहुत ला जवाब चला चला क्या दोडा दो साल जैसे पनक छपकते गुजर गए फिर धीरे धीरे उन तबदिलियों की शुरुवात हुई जो अपनी बीवी की जान ले लेने के मेरे मौझूदा इरादे की बुनियाद बनी पहले बात मामूली थी और आसानी से नोटिस में आने वाली भी नहीं थी नीशा बस जरा खिची-खिची सी उखडी-उखडी सी रहने लगी थी मुझे ऐसे भी लगता था जैसे वह मुझसे कुछ चुपाव रखने लगी थी बाद में एक दो बार मैंने उसका एकाथ छोटा मुटा जूट भी पकड़ा मसलन वह मुझे बताती थी कि वह घर बैठे बोर हो गई थी इसे लिए सिनिमा देखने चली गई थी लेकिन पूछ जाने पर ना तो फिम के बारे में कुछ बता पाती और ना ही उस सिनिमा हॉल के बारे में जिसमें वह फिम देखने जाया करती थी तब भी मैंने उस पर शक करना शुरू नहीं किया था तब मैं उसके उस अजीब व्यवार की वज़े से उसके लिए फिक्रमंद रहता था लेकिन बात ने अपने निश्चित अंजाम तक तो पहुचना ही था पहुची कोई दो हफते पहले लेकिन सिर्फ मेरे जहन में निशा से उस बाबत मैंने कोई बात न की उस दिन दुपहर को मैं बहुत अनपेशिक ढंक से घर वापस लोटा था कि एक आएक टेलेफोन की घंटी बजूटी थी मैं रेसीवर उठाकर अभी मुश्किल से कान के पास तक पहुचा था कि कोई दूसरी तरफ से बोलने लगा आवाज मरदाना थी पौरन यहाँ पहुच जा ना मुनिया कोई बोला लेकिन जवाब में जब उसे मेरी तरफ से कुछ सुनाएं न दिया तो वह तनिक संदिग्द तनिक व्यग्रभाव से बोला अरे नीशा लाइन पर तुम ही हो ना फिर शायद उसे पक्का विश्वास हो गया था कि लाइन पर नीशा नहीं थी क्योंकि तभी फौरन उसने लाइन काट दी मुझे डायल टोन सुनाई देने लगी मैंने एक गहरी सास ली और फिर रेसीवर वापस क्रेडल पर रख दिया उस रोज शाम तक किसी बहाने से मैंने नीशा के उंगलियों की निशान हासिल कर लिये अगले रोज मैंने वे निशान मुंबई पुलीस के अपने एक दोस्त को डाक से बेज दिये आखिर नीशा अपने आपको मुंबई की रहने वाली बता दी थी अब कोई मुझसे यह पूछे कि आखिन मैंने ये किस आधार पर सोच लिया था कि नीशा का कोई पुलीस रिकॉर्ड हो सकता था तो इसका मेरे पास कोई जवाब नहीं ये शायद मेरी पुलीस की नौकरी का असर था कि मैंने ऐसा सोचा और ऐसा किया मैं तो बहुत खुश होता अगर मेरा वह तीर तुक्का निकलता लेकिन अंधेरे में चला मेरा तीर एन निशाने पर जाकर लगा था मैं तैयार होकर घर से रवाना ही होने वाला था कि फोन की घंटी बजी निशा का फोन था रवी उसने पूछा और कौन होगा मैं बोला वो हसी नौजवान खनकती हुई हसी मैं कनाट पैलेस से बोल रही हूँ वो बोली मंदिर गई होगी हाँ रवी अभे भी मुझे यहां अपनी एक बड़ी पुरानी सहीली मिल गई है सहीली? हाँ सुश्मा सोनी नाम है उसका पहले कभी मेरे साथ कलर्की किया करती थी लेकिन अब बहुत बड़ी पॉप सिंगर बन गई है कहती है आज कल यहां मौरिया में उसका कॉंट्रैक्ट चल रहा है पर जित कर रही है कि आज लंच उसके साथ लो रवी अगर तुम्हें एतरास ना हो तो मैं रुख जाऊं शौक से रुखो मुझे क्या एतरास होगा मैं तो वेसे भी घर से जा ही रहा था वो किसली ESP साब का बुलाबा आ गया है ओ शाम तक लोट जाओगी न उससे बहुत पहले बड़ी हद दो ढ़ाई बजे तक ठीक है सुश्मा सोनी मैंने मन ही मन नाम दो रहाया अपनी तीन साल की शादी चुदा जिंदगी में वो नाम मैंने पहली बार सुना था वो पहला मौका था जबकि निशा ने कभी अपने भूत काल से संबंदित किसी शक्स का नाम लिया था मुझे खामखा ही खुंदक आने लगी पता नहीं उस नाम की उसकी कोई सहेली थी भी या नहीं लड़की शादी शुदा हो यहां कुवारी सहेली मिल गई थी उसके लिए हमेशा ही बड़ा सहुलियत का भाना होता था मैं सुन्दर नगर पहुँचा टोकस मुझे निशा के फ्लैट में मिला क्या खबर है मैंने पूछा यह चोरी का मामला भी हो सकता है टोकस बड़ी संजिदगी से बोला हमने लड़की की नौकरानी को खोज निकाला था और उसकी सहायाता से यह चेक किया था कि फ्लैट से कोई कीमती सामान तो गायब नहीं था बत और नौकरानी कुछ जेवराद गायब है मसलन मसलन एक हीरे की अंगूटी और टॉप्स सोने का एक कड़ा जिसमें कीमती घड़ी भी जड़ी हुई थी सच्चे मूत्यों की एक माला आई सी नौकरानी कहती है कि हमेशा सफेद पोशाक पहनने वाला साहब उसे जेवराद जैसे बहुत प्रेजन्ट दिया करता था सफेद पोशाक वाले साहब यानि की रामकुमार अगरवाल हाँ वे जेवराद हत्पराण को रामकुमार अगरवाल ने दिये थे जरूरी नहीं नौकराणी ने अपनी आँखों से कुछ नहीं देखा उसने तो अपना अंदाजा बताया है कि वे जेवराद नीशा मेम साब को सफेद पोशाक वाले साहब ने दिये होंगे ये अंदाजा बेमुन्यादी है और बेमानी है जरूर मेरा बाप कहा करता था कि अंदाजे लगाना और सपने देखना एक जैसी बात है इस राम कुमार अगलवार के बारे में तुमने कुछ पता किया? किया वो बड़ा उद्योग पती है और रसूक वाला आदमी है फरीदाबाद में रहता है नेरू प्लेस में उसके ऑफिस है और उसकी कंपनी का एक गेस्थाउस भी है वे फरीदाबाद या दिली में जहां भी जब उपलब्ध होगा तो उससे बाचीत करने की कोशिश की जाएगी मेडिकल रिपोर्ट आई? आई लेकिन उसमें कोई नई बात नहीं रिपोर्ट ने उन्हीं बातों की तस्दीक की है जो डॉक्टर पहले ही बता चुका है सिर पर पत्थर के पूलदान का एक ही बार ततकाल मिर्त्यू मौत का वक्त शाम पाँच और छे के बीच फिंगरप्रेंट एक्सपर्ट के रिपोर्ट वह भी आई है फ्लैट में से बेशुमार लोगों की उंगलियों के निशान बरामद हुए है उन में से जिनकी शिनात हो चुकी है वे लड़की की नौकरानी है उसके एजेंट्स शेवास्तव के हैं केर टेकर बूटाराम है और कृष्णा भारगव नामक एक व्यक्ति के है ये कृष्णा भारगव कौन है एक तीसेक साल का अभी तक कुवारा नौजवान है जो की आसेफली रोड परिस्थित एक एड़टाइजिंग एजनसी में पार्टनर है रंगीले मिजास का पैसे वाला आदमी है लेकिन उसके बारे में संध्या जनक बात कोई नहीं उसने खुद कबूल किया था कि मरने वाली से उसकी मामुली मेर मुलाकात थी वे उसके फ्लैट में भी एक आदबार गया था लेकिन पिछले एक हफते से उसने वहाँ कदम नहीं रखा था इस वक्त वे निचली मंजिल परिस्थित अपने फ्लैट में ही है कहो तो बुलाओ अभी नहीं रामकुमार अगरवाल के उंगलियों के निशान भी तो होंगे फ्लैट से उठाएगे निशानों में जरूर होंगे लेकिन जब तक शक्स मिलता नहीं तब तक उनकी शिनाक्त कैसे की जा सकती है श्रीवास्तव कहां है उसे मैंने तो रात को ही घर बेज़ दिया था बहुत खस्तहाल लग रहा था घर कहां है उसका वो पहाडगंज के एक होटल में रहता है होटल का नाम डाइमंड होटल है गुड और टोकस ने अपने वर्दी में से तस्वीरों का एक पुलंदा निकाला ये पुलंदा मैं रेकॉर्ड रूम से लाया हूँ वो बोला ये तमाम तस्वीरे उन अपरादियों की है जो चुप छुपा कर घरों में घुसकर चोरिया करने में स्पेशलिस्ट है हो सकता है इस इमारत में रहने वालों में से कोई इन तस्वीरों में से किसी को पहचान ले लड़की का कतल अगर किसी चोर का काम है तो फ्लैट में दाखिल होने से पहले टोह लगाने के लिए उसने इस इमारत के चक्कर ज़रूर लगाए होंगे ज़रूरी तो नहीं ये किसी चोर का ही काम हो कतल ज़रूरी नहीं लेकिन हर्ष क्या है इस लाइन पर भी काम करने में हर्ष तो कोई नहीं मेरा बाप कहा करता था कि काम कतल नामुम्किन लगे उसके मुम्किन होने की संभावना की तरफ खास तवज्जू देनी चाहिए तभी फ्लैट के फोन की घंटी बचोटी कॉल हमारे लिए हो सकती है तोकस फोन की तरफ बढ़ता हुआ बोला मैं थाने में यहां का नंबर दे कर आया था उसने फोन उठाया मैंने एक सिगरेट सुलगा दिया कुछ क्षण बापदवर रिसीवर रखकर वापस लोटा थाने से ही फोन था उसने बताया रामकुमार अगरवाल वापस लोटाया है उसे यहां तलब किया गया है नहीं वो बड़ा आदमी है उसे यूँ तलब नहीं किया जा सकता ESP साब का कहना है कि हमें ही उसके पीछे फरीदाबाद जाना होगा हाँ? अब? अब फ्लैट के लोगों को ये तस्वीरे दिखाते हैं पुलीस के जाने मने चोरों की उन तस्वीरों में से एक तस्वीर केर टेकर बूटाराम ने पहचानी वह शकल सूरत के लिहाज से एक बहुत सचते हुए लड़के की तस्वीर थी तस्वीर के पीछे लिखी इबारत के मताबिक वह तस्वीर विपिन कुमार नामक एक 22 वर्षे युवक की थी जो चोरी के इलजाम में एक बार जेल की सजा काट चुका था तस्वीर पर कोई 7 साल पहले की तारिक थी इस लिहाज से विपिन कुमार अब तक 30 के पेटे में आ गया था तुम कैसे पैचानते हूँ इसे मैंने उच्शुक भाव से पूछा ये लड़का इस फ्लैट में और इस इलाके के बाकी फ्लैटों में दिल्ली मिल्क स्कीम की डूद की बोतले सप्लाई करने आता है कबसे आ रहा है ये? 3-4 महिने से लेकिन माई बाब ये कभी किसी के फ्लैट में नहीं गुस्ता मतलब सारे फ्लैटों की डूद की बोतल यही नीचे सीडियों पर छोड़ जाता है फिर लोग वहीं से अपनी अपनी बोतले उठा लेते हैं क्या नीशा भी ऐसा ही करती थी हाँ, कभी वह नीचे नहीं आती थी जब उसकी नौकरानी यहां पहुचती थी तो बोतले उठा ले जाती थी वह भी कभी नहीं आती तो मैं बोतले छोड़ाता यानि विपिन कुमार ये दूद वाला लड़का कभी नीशा के फ्लैट में नहीं गया जी हाँ, शायद गया हो मेरी जानकारी में तो नहीं गया तुम्हारी जानकारी के बिना गया हो उमीद तो नहीं, मैंने तो दूद की बोतले हमेशा यही पड़ी देखी है दूद के बैसे लेने तो जाता होगा नहीं जाता, सब के बीलवे मुझे दे जाता है फिर मैं सब के पैसे एकटा करके रकम उसे सौप देता हूँ हम्हां, यहां जो लोग नीशा से मिलने आते थे उनमें से कोई ऐसा भी था जो रात को यहां ठेरता होगा हो सकता है साहब, इस भारे में मैं कोई गैरेंटी शुदा बात नहीं कर सकता आई सी टोकस? हाँ विपिन कुमार के तस्वीर के पीछे यह नहीं लिखा हुआ है कि चोरी के इल्जाम में इसे कितने साल की सजा हुई थी मालुम करो यह कब छूटा और आज कर इसका चाल चलन कैसा है टोकस ने फोन करके मालुम किया मालुम हुआ कि विपिन कुमार चार महिने पहले तेहार जेल से रहा हुआ था पिछले चार महिनों में उसने कोई संदेह जनक काम नहीं किया था लगता था कि जेल की हवा ने उसके होश ठिकाने लगा दिये थे वे दूद की सप्लाई का काम करता था ये बात भी हमारे विबाग के जनकारी में थी उसको पकड मंगवाओ मैंने आदेश दिया बेतर टोकस बोला और अब तुम छुट्टी करो और घर जाकर आराम करो यहां से और कुछ हासिल होने वाला नहीं है इस वक्त मैंने अपनी कलाई घड़ी अपनी आखों के सामने रखी एक बीस हुए है डेड़ टोकस बोला तुमारी घड़ी दस मिनट पीछे है तुमारी घड़ी आगे नहीं हो सकती मैं जुहिला कर बोला नहीं हो सकती जिस दिन इसके टाइम में एक सेकेंड का भी फर्क आ गया उस दिन मैं इसे रेल की पट्री पर रखाऊंगा छोड़ो छोड़ो ज्यादा शेक ही मत बगारो शाम को मुझे थाने में मिलना तुम क्या करोगे सबसे पहले तो मैं लड़की के एजेंट श्रिवास्तव को दुबारा टटो लोंगा विपिन कुमार को कहां बुलाया जाए थाने में रात को ही रात को किस लिए ताकि तुम्हें आराम का मौका मिल सके रिसेप्शन पर तपेदिक के मरीज जैसा जो कलर्क बैठा था उसने मुझे यू देखा जैसे वहाँ पुलीस का आगमन रोजमर्रा की बात थी श्रिवास्तव मैंने अपने व्यवसाया सुलब रूखे और अधिकार पूर्ण स्वर में बोला शांती प्रसाद श्रिवास्तव कौन से कमरे में है चौधा नंबर वो बोला पहली मंजिल छोड़ के आओ माई बाप जरूरत नहीं मैं पहली मंजिल पर पहुचा मैंने चौधा नंबर कमरे के दर्वाजे पर दस्तक दी श्रिवास्तव ने दर्वाजा खोला उस वक्त उसकी सूरत खंडर जैसी लग रही थी उसकी शेव बड़ी हुई थी और आखों में लाल डोरे खिचे हुए थे उसकी कान पट्टियों पर मौजूद उसके अदपके बाल उसके गंजे सिर के दाएं बाएं सिंगों की तरख खड़े थे वे एक लूंगी और बन्यान पहने था और उसके पाउं नंगे थे मुझे देखकर वो सक पकाया क्या है वो बुला रास्ते से हटो मैं बुला लेकिन अरे रास्ते से हटो मुझे भीतर तो आने दो फिर लेकिन वेकिन भी कर लेना वे बड़े अनिच्छा पूर्ण धंक से दर्वाजे से हटा मैं भीतर दाखिल हुआ अपने पीछे मैंने दर्वाजा बंद कर लिया उस मामूली होटल पर वो एक मामूली कमरा था लेकिन उसका आकार मेरी उम्हिद से बड़ा था क्या बाद है? मैं बोला बारा क्यों बज रहे हैं शकल पर? नीन नहीं आई रात को उसने उत्तर नहीं दिया वे पलंग पर बैठ गया अपनी दोनों कोहनियों को अपने घुटनों पर टिका कर उसने अपने चेहरे को थाम लिया मैं उसके सामने कुर्सी पर बैठ गया हाँ, वो धीरे से बोला नीन नहीं आई रात को लड़की के साथ सोने की आदत रही होगी ना मैं सहच स्वर में बोला लड़की? कौन सी लड़की? वही जो मर गई और कौन सी? इंस्पेक्टर साहब वह बड़े दैनी इस्वर में बोला मैं पहले ही अर्ज कर चुका हूँ कि वह मेरी बेटी के समान थी और दस साल से तुम अपनी इस कथित बेटी का बाजा बजा रहे थे तब से जब वह 15 साल की थी ना बालिग लड़की से ऐसी रिष्टेदारी जोडनी की सजा जानते हो यह तो खामखा गले पढ़ने वाली बात हो गई वह ताव में आ गया मैं कहता हूँ मैं जानता हूँ तुम क्या कहते हो मैं करकस्वर में बोला तुम्हारे जैसे बुड़े बैलों की नियत और मिजाज दोनों को समझता हूँ मैं लेकिन कभी जेल गए हो वह खामोश हो गया जवाब दो जवाब देने की जगे उसने इनकार में सर हिलाया कभी कोई केस भी नहीं बना करो वह हड़ बढ़ाया उसने हैरानी से मेरी तरब देखा श्रिवास्तव इस मामले में मुझे सयोग दोगे तो तुम्हारा ही फाइदा होगा मेरा फाइदा होगा निशा के कतल के केस के मामले में मैं तुम्हारी बेगुनाही पर विश्वास कर लूँगा मैं ये भी मान लूँगा कि वह तुम्हारी बेटी के समान थी समान क्या थी? कहोगे तो बेटी ही मान लूँगा मुझे क्या करना होगा? अपना हुलिया सुधारो यहां से बाहर निकलो और सुश्मा सोनी नामक पॉप सिंगर की बाबत जितनी जानकारी हासिल कर सकते हो करो मसलन वो क्या करती है? कहा रहती है? किसके साथ रहती है? किसके साथ उठती है? बैटती है? कहा कि रहने वाली है वगेरा समझे? हाँ एक बात याद रखना क्या? किसी को मालुम नहीं होना चाहिए कि तुम क्यों उसके बारे में पूछताच कर रहे हो जो कुछ करना है चुप चाप करना बड़े खुफिया तरीके से करना लेकिन इस लड़की का नीशा के कतले से क्या रिष्टा है सवाल मत करो जो कहा जाए करो एक बात और वो क्या सुश्मा सोनी के बारे में जो भी जानकारी हासिल हो वो तुमें मुझे सिर्फ मुझे बतानी है किसी और से उसका जिकर तक नहीं करना है ठीक है शाबाश अगले दस मिनिट मैंने उसे ये पूछने में लगाए कि सुमवार वह कहा गया था और क्या कर रहा था अंत में मैं तंग आकर उठ खड़ा हुआ यहाँ टेलेफोन है मैंने पूछा नीचे रिसेप्शन पर है उसने बताया मैंने उससे विदाली और नीचे रिसेप्शन पर पहुचा मैंने अपने घर का नंबर डायल किया जवाब नदारद शाम को मैं थाने पहुचा मुझे मालू हुआ कि टोकस एसपी के कमरे में था हमारा एसपी चंदरप्रकाश अवस थी एक लगबग पचास साल का लाल भबु का चेहरे वाला हट्टा कट्टा आद्वी था और घुटा हुआ पुलीसिया था मैं उसके कमरे में दाखिल हुआ तो उसने हाथ के इशारे से मुझे बैठने को कहा और अपने सामने बैठे टोकस को उस क्षन जो कह रहा था कहता रहा ये किसी चोर का काम नहीं अवस्ति की भारी आवाज सारे कमरे में गूंच रही थी हत्यारा शर्ती ये लड़की के एजेंट शांती प्रसाद शिवास्तव उसके शुगर डेड़ी रामकुमार अगरवाल और और उसके पडोसी नौजवान कृष्ण भारगव इन तीन जनों में से ही कोई एक है अगर हत्यारा इन में से कोई नहीं है तो उसके किसी बॉइफरेंड को तलाश करो उसके प्यार में खता खाये उसके किसी पुराने यार की खबर लो इर्शा की मारी किसी औरत का भी काम हो सकता है ये अवस्ती एक संट ठिटका और फिर बोला लड़की जितनी खुबसूरत बताई जाती है अगर वैं वाकई उतनी ही खुबसूरत थी तो मैं नहीं मानता कि उसके बेडरूम में कोई चोर घुसा हो तो उसने पहले लड़की को धर ना दबो चाहो आखिर लड़की वहां अकेली थी जैसे लड़की के सर पे वार हुआ है वैं जाहिर करता है कि हत्यारे पर लड़की की खुबसूरती का कोई रोब गालिब नहीं हुआ था मेरी राय पूछो तो ये कतल किसी ऐसे शखस का काम है जो कतल के इरादे से ही वहां पहुचा था मुझे तुमारी थियोरी से इत्तफाक नहीं कि कोई चोर वहां गुसा था हत्पराण को उसकी खबर लग गई थी और पकड़े जाने से बचने की खातिर उस ते लड़की के सिर पर पत्थर का फूलदान दे मारा टोकस कुछ न बोला एसपी मेरी तरफ घुमा मैं तुम्हारे जोड़ीदार को बता रहा था वैं बोला कि मैंने रामकुमार अगरवाल की कतला से पहले ही मुमेंट स्ट्रेस करवाई है हमें मालुम हुआ कि रविवार को वह दिल्ली में था नेरू प्लेस में उसकी कंपनी का जो गेस्ट हाउस है उसमें उसके लिए एक स्वीट रिजर्व है रविवार को दिन में वह वहाँ था रात उसने हत्प्रान के साथ गुजारी थी सोमवार सुभा तक वह जरूर निशा के फ्लैट में ही था क्योंकि इस बात की तजदीक हो चुकी है कि सोमवार सुभा ना वह अपने गेस्ट हाउस में था और ना फरीदाबाद अपने घर वापस लोटा था कल दोपहर और शाम को वह कहां था इसका पता हमें अभी तक नहीं लग सका है लेकिन कोशिश जारी है वैसे अब वह फरीदाबाद वापस पहुच चुका है उससे कोई पूछताच नहीं की गई मैंने बड़े अदब से पूछा अभी नहीं अभी मैं जान मुझ कर इस काम को मुल्तवी कर रहा हूँ वजए मैं चाहता हूँ पहले हमें अच्छी तरी से मालूम हो जाए कि कल और परसो वो क्या कर रहा था बड़ा आदमी है उसे साउधानी से हैंडल किया जाना जरूरी है ओ टोकस कहता है तुम श्रीवास्तो के फिराक में गए थे मैं अभी सीधा उसी के पास से आ रहा हूँ क्या कहता है वो हत्या के समय की कोई अलबाई है उसके पास वो कहता है कि कल शाम को वैच चानक्य में बैठा फिल्म देख रहा था यानि कि हत्या के समय में गटना स्तल से बहुत दूर था वो इस बात को साबित कर सकता है वो फिल्म की कहानी सुना सकता है ये तो कोई सबूत ना हुआ जी हाँ उसकी सिनिमा वाली बात सच भी हो सकती है और जूट भी क्योंकि उसके पास ऐसा कोई गवान नहीं है जिसने की उसे चानक्य में देखा हो खैर फिर पौने साथ बजे वह डिफेंस कॉलनी में गोल्ड इस्ट में था बखौल उसने चानक्य में फिल्म खत्म होने के बाद वह सीधा वहीं पहुचा था जहां की साथ बजे वह निशा और फरामेश्वरी से मिलने वाला था वहाँ इस बात की तस्दीक करने वाले बहुत लोग है कि वे पौने साथ बजे वहाँ पहुचा था वहाँ पहुचा तो वहाँ कहीं से भी हो सकता है मुम्किन है कि लड़की का कतल करने के बाद वह सुंदर नगर से वहाँ पहुचा हो सरसर मुम्किन है यानि अगर वह साबित कर नहीं दिखा सकता कि कल चानक्यों में मैटनी शो देख रहा था तो वो हत्यारा हो सकता है सर मुझे तो वो बेगुना लगता है किस बिना पर? हत्प्राण के साथ उसकी निश्टा के बिना पर वह उसे अपनी बेटी समान मानता है और उसके खिलाव कोई बात कही जाने पर मरने मारने पर उतारू हो जाता है अगरवाल जैसे संपन आदमी और कृष्ण भारगव जैसे खुबसूरत नौजवान से उसके तालुकात की तरफ अगर आप तवज्जू दे तो ये बात विश्वास में नहीं आती कि श्रिवास्तव जैसे मोटे भद्दे बद्सूरत आदमी से लड़की का अफैर हो रखा हो हो सकता है श्रिवास्तव सच बोल रखा हो कि वे लड़की के लिए पिता तुल्य था आई सी आई सी लेगिन शर्मा सर फिर भी अभी उसे टटोलना बंद नहीं करना चाहिए राइट सर अब आप लोग जा सकते है मैं और टोकस उसका अभिवादन करके वहां से बाहर निकल गए विपिन कुमर का क्या हुआ बाहर आकर मैंने पूछा अभी उसे तलब करने की नौबत नहीं आई है टोकस बोला मैं अभी यहां पहुचा ही था कि एस पी ने बुला लिया था वह पाया कहां जाता है सुन्दर नगर में ही एक बेकरी है वहीं बेकरी वाला डी एम एम का दूद सुन्दर नगर में गरगर वित्रित करवाता है विपिन कुमार उसी की पास नोकरी करता है इस वक्त वो वहां होगा? हो सकता है चल कर देख लेते हैं? ठीक है विपिन कुमार उम्र में 30 से कम था लेकिन देखने में 40 से ज्यादा मालूम होता था उसकी सूरत में एक अजीब सा पिचकापन था जिसकी वज़े से वह ज्यादा उम्र का लगता था उसके चेहरे की सक्त लकीरे बताती थी कि जेल की जिंदगी उस पर काफी भारी गुजरी थी और उसने उसके काफी कसबल निकाल दिये थे अब क्या कर दिया मैंने हमें देखते ही वह बोला मैंने उसे घूर कर देखा हमसे पूछ रहा है टोकस कहर भरे स्वर में बोला तू बता तूने क्या किया है मैंने कुछ नहीं किया क्या कुछ नहीं किया मेरा उस लड़की की कतल से कोई वास्ता नहीं किस लड़की की कतल से कोई वास्ता रही वही जो 60 नमबर इमारत में मरी पाई गई है किस ने कहा कि तेरा उस कतल से कोई वास्ता है किसी नहीं कहा तो फिर और किस लिए आये हैं आप लोग यहां मुझे तलाश करते हुए क्यों और किसी वज़े से नहीं आ सकते मैं पागल नह के बात से ही मैं आप लोगों का इंतजार करने लग गया था मुझे पता था कि पुलीस मेरी खबर लेने जरूर आएगी किस लिए सजायाफ का मुझरिम जो ठहरा यह बात छुपी रहने वाली तो थी नहीं कि मैं उस इमारत में दूद सप्लाई करता था एक बार मेरे पर अ कहा करता था टोकस बोला कि once a criminal always a criminal माई बाप मेरा उस लड़की से कोई वास्ता नहीं मैं बेगुना हूँ अगर तू बेगुना है मैं घुड़क कर बोला तो इतना डर क्यो रहा है मेरे कहने भर से ही आपको विश्वास थोड़ी ही आ जाएगा कि मैं बेगुना हूँ यहा उसे इस बात से कोई अत्राज नहीं मैं यहाँ पूरी मेहनत और इमानदारी से काम करता हूँ मेहनत और इमानदारी का यही जजबा पहले भी रखा होता तो जेल क्यों जाना पड़ता अपनी बदखली का खामयाजा भुगत चुका हूँ अपने गुनाहों की सजा काट हाँ मैंने आज तक उसकी शकल नहीं देखी आज के अख़बार में चपी उसकी तस्वीर से ही मुझे मालू हुआ कि वह देखने में कैसी लगती थी क्या कहने मैं व्यंग पूर्नस्वर में बोला यानि गे टोकस बोला उसका कतल करते समय भी तूने उसकी सूरत पर निगा नहीं डाली थी माई बाप क्यों मुझ गरीब पर इतना जुल्म ढठाते हो मैं सच कहता हूँ मैंने कभी उसकी सूरत तक नहीं देखी मैंने कभी उस इमारत की सीडियों में भी कदम नहीं रखा तू चोर है? मुरी या कतले से मेरा कोई वास्ता नहीं ये ऐसे नहीं आनेगा मैं टोकस से बोला टोकस ने बड़ी संजिद्गी से सेमती में सरहिलाया इसे हेड़कॉटर लेके चलना होगा दुरुस्त टोकस बोला मेरा बाप कहा करता था कि मार के आगे भूद भी भागते हैं विपिन कुमार के चहरे पर घबराहट के बड़े गहरे भाव उबरे चल मैं बोला लेकिन साहब टोकस ने उसे गर्दन से पकड़ कर बाहर धकेला डरता घबराता वे हम दोनों के साथ वहाँ से बाहर निकला मैं जीप की ड्राइविंग सीट पर बैठा टोकस ने विपिन को मेरे बगद में पिठा लिया लेकिन जब वे खुद जीप में सवार होने लगा तो मैं एका एक बोल पड़ा टोकस? हाँ टोकस ठिटका तुम्हे काम करो क्या? तुम घटना स्थल पर वापस जाओ और जाकर उस कृष्णा भारगव को टटो लो उसे? हाँ एसपी साब को उसमें ज्यादा गुंजाईस जो दिखाई दे रही है लेकिन ये इसे मैं संभाल लूँगा ठीक है बाद में मैं तुम्हे कहा मिलू ठाने बेटर वे जीप से परेहट गया मैंने जीप आगे बढ़ा दी साहब साहब रास्ते में विपिन बड़े दैनी अस्वर में बोला आप ख्वामखा ही मेरे पीछे पड़े है मैं कहता हूँ उस लड़की के कथल से मेरा कोई वास्ता नहीं चल मान लिया मैं बड़ी द्यानतदारी से बोला तू भी क्या याद करेगा अब ये बता कर शाम को तू था कहा शाम को किस वक्त शाम चार से साथ बज़े के बीच उस वक्त मैं रिवॉली में बैठा सिनिमा देख रहा था मैं हसा मैं सच के रहा हूँ साला हर कोई सिनिमा देख रहा था कथला के वक्त लेकिन मैं तो खामोश वे सहम कर चुप हो गया थाने में मैं उसे एक ऐसे तनहा कमरे में ले गया जो मुझ्रिमों से जवाब तल्वी के लिए इस्तमाल किया जाता था मैंने कमरे का दर्वाजा भीतर से बंद कर लिया उस कमरे का माहौल ही कुछ ऐसा था कि विपिन का चहरा पीला पड़ गया फिर बिना किसी पूर्वभास के मैंने उसके मुँपर एक ज़ापण रसीत कर दिया साले कुट्टे होश्यारी दिखाता है समझता है जो तू कहेगा मान लिया जाएगा तू कहेगा तू सिनिमा में था और हम कबूल कर लेंगे तिरी बात मैंने उसके पेट में एक घूसा रसीत किया अब बोल असल में तू कहा था पेट में पड़े घूसे से उसे दोहरा कर दिया मैंने उसे बालों से पकड़ कर सीधा किया मैंने देखा पीडा से उसकी आखे डबडबा आई थी और वे अपने पेरों पर अपना संतुलन कायम रखने में दिक्कत महसूस कर रहा था एक सेकेंड में बगदे मैंने उसके बालों को एक जटका देकर छोड़ दिया कि असल में तू कहा था बोल मैंने फिर उसकी तरफ घूसा ताना नहीं वे बड़े देनिये स्वर में बोला मारना नहीं माई बाप मैं बोलता हूँ बता मालिक आपके इस सवाल का जवाब मुझे वापस जेल पहुँचा देगा भूमी का बाद में पहले मतलब की बादबक मैं एक औरत के साथ था बस इतनी सी बाद पर तू फिर जेल पहुँच जाएगा मैं एक शादी शुदा औरत के साथ था तो भी क्या हुआ साले मैंने उसकी नाग के आगे घुंसा ले रहा है ये बाद भी वापस जेल यातरा के लिए काफी नहीं साहब जिस औरत के साथ मैं था वे केदारे की बीवी है कौन केदारा? केदारनाथ कंकटा? वही जेल में मैं और केदार एक ही कोटरी में थे केदारनाथ कंकटे के नाम से मैं वाकिफ था मुझे ये भी मालूम था कि एक सशस्त्र दकैती के इलजाम में वह तिहार जेल में पांच साल की कैद काट रहा था हम् प्रत्यक्षत हम मैं बोला सहब मैं जेल से अपनी सजा का पूरा वक्वा कटने से पहले प्रुबेशन पर छूटा हूँ मुझे खास हिदायत दी है कि मैंने अपराधियों के साथ या संदिग्द चरित्र व्यक्तियों के साथ नहीं उठना बैटना केदारे की बीवी उसी प्रकार की औरत है जिस प्रकार के लोगों के सौबत में पाएं जाने पर मैं वापस जेल में बंद किया जा सकता हूँ और मुझे अपनी बाकी की सजा काटनी पड़ सकती है मैं जेल वापस पहुँच गया तो केदारे से मेरी वापसे की वज़े छुपी नहीं रहेगी फिर वै मुझे जिंदा नहीं छोड़ेगा जेल में माई बाब वै गिर गिराया आप से क्या छुपा है कि वो कितना खतरनाक दादा और क्या कुछ नहीं कर सकता केदारे की बीवी नाम क्या है उसका संतरा क्या संतरा उसने दोराया ये नाम उसकी बीवी का हाँ तुमारी पुरानी यारी है उससे नहीं जेल से छूटने के बाद ही हुई थी कैसे जेल में केदारा मुझे उसकी बाते सुनाया करता था कि वह कितनी खुबसूरत है, कितनी सेक्सी थी, कितनी कड़क जवान थी, और कितनी रसीली थी मैं जील से छूटा था, तो उसी ने मुझे कहा था कि मैं कभी कबार जाकर उसका हालचाल मालूम कर लिया करू उसका हालचाल मालूम करते करते ही तुमारे आशनाई हो गई उससे साले बीवी कतरे अपने दोस्त की अंटी मार ली उसकी बीवी कतर ली उसने सिर जुका लिया केदारे से तो तेरी पुरानी यारी होगी हाँ साले, फिर तो उसकी बीवी को पहले से कैसे नहीं पहचानता जानता था माई बाब, मैंने कब कहा कि नहीं जानता था तूने कहा नहीं कि संत्रा से तेरी यारी जेल से चुटने के बाद हुई थी और जेल से तो तू सिर्फ चार मेने पहले चुटा है तुने कहा नहीं था कि तेरी उससे पुराने यारी नहीं है मैंने ठीक कहा था मालिक वे गिर गिराया केदारे की बीवी से वाकिफ तो मैं बहुत पहले से हूँ लेकिन उससे यारी उसने अपने दोनों हातों से एक कुछ से तिशारा किया यारी तो मेरी हाल ही में हुई है ओ, यानि कि उसका बाजा बजाना तुने हाल ही में शुरू किया है पहले तु सिर्फ जानता था, उसके हाथ लेटता नहीं था उसने हौले से हामी भरी रहती कहा है वो, मिंटो रोड पर अकेली रहती है हाँ, मिंटो रोल पर कहा उसने मुझे वहां के एक फ्लैट का नंबर बताया और तुम कहा रहते हो उसने मुझे काका नगर का एक पता बताया तो तुम संत्रा के साथ मिंटो रोल पर उसके फ्लैट में थे हाँ, कब से कब तक दोपेर से लेकर रात की ग्यारा बजे तक अगर संत्रा ने तुम्हारी अपने साथ मौजूदगी से इंकार किया तो वैसा नहीं करेगी अगर किया तो तो ये उसका बहुत भारी जुल्म होगा मेरे साथ मैं भी मौत मारा जाओंगा माई बाप मुझे वे सिचुएशन बहुत पसंदाई ऐसी ही किसी सिचुएशन का मैं तलबगार था जाहिर था कि उसकी लगाम संत्रा के हाथ में थी और अगर मैं संत्रा को अपने काबू में कर पाता तो फिर उसकी लगाम संत्रा की जगे मेरे हाथ होती अपनी बीवी के कतल के लिए ऐसी ही कोई situation की मुझे दरकार थी फिर मैंने संत्रा से उसकी महबत के बाबत खोद खोद कर उसे सैकुड सवाल किये और हर सवाल का जवाब कई कई बार सुना सुना बेटा अंध में मैं बोला वैसे है तो फासी पर चड़ा दिये जाने के ही काबिल लेकिन मैं तुझ पर तरस खाकर तुझे छोड़ रहा हूँ सुक्रिया मैं बाप वैं हर्शित स्वर में बोला हजूर के बच्चे जीए बखमत और जो मैं कहता हूँ चुपचप सुन जो हुकम मालिक आज से इसी सेकेंड के बाद से जब तक मैं इजाज़त ना दू तब तक तुने केदारे की बीवी से नहीं मिलना है तुने उसके आसपास भी नहीं पटकना है समझ गया जो मैंने करना है वो मैं समझ गया सहाँ लेकिन वज़े नहीं समझा मैंने एक चापड उसके चहरे पर रसीत किया और बड़े हिंसक स्वर में बोला वजय समझना चाहता है नहीं मालिक वें गिर गिराया तूने संत्रा से नहीं मिलना है मैं खा जाने वाली नजरों से खूरता हुआ बोला अभी यहां जो कुछ हुआ या जो कुछ तूने मुझे बताया उस बाबत तूने किसी के सामने जुबार नहीं खोलनी है समझ गया? समझ गया माई बाब नहीं समझा हो तो बता दे बराबर समझ गया सहब बराबर समझ गया मेरे साथ तूने जरा भी होश्यारी दिखाने की कोशिश की तो समझ ले कि पलक जपकते ही तू तिहार जेल में केदारे के साथ उसकी कोठरी में बंद होगा और केदारे को मैं खुद जाकर बताऊंगा कि तू जब जेल से छूटा है तब ही से उसकी बीवी का बाजा बजा रहा है उसके शरीर ने जोर से जुर जुरी ली मैंने आखरी बार उसे घूर कर देखा और फिर आगे बढ़कर कमरे का दर्वासा खोल दिया दफाओ जा मैं बोला वे वहां से यू भागा जैसे भूत देख लिया हो मैं फरीदाबाद पहुचा एस पी के नेदेश पर मैं वहां राम कमार अगरवाल से मुलाकात करने पहुचा था मेरे उससे मुलाकात तो हुई लेकिन नीशा के कतल की मुझसे कोई भी बात करने के लिए उसने साफ इंकार कर दिया उसने कहा कि वह अपने वकील की मौझूदगी के बिना पुलीस से कोई बात करने को तयार नहीं था आप बुला लीजी अपने वकील आपको मैंने बोला वो आज उपलब्द नहीं है वो रुखाई से बोला मैं बहुत दूर से आया हूँ दिल्ली बहुत दूर नहीं है कल फिर आ जाना लेकिन कल दूपेर यहां आ जाना वे पडाक्षेप सा करता हुआ बुला जो सवाल करोगे उसका जवाब मिल जाएगा मैं अपना सा मूँ लेकर वहाँ से दिल्ली लोट आया दस बजे रात को मैं ठाने में आकर लगा वहाँ से मैंने अपने एसपी के घर फोन किया और उसे रिपोर्ट दी कोई बात नहीं वो बोला कल फिर चले जाना लेकिन अगर कल भी उसने सीधे मूँ बात न की तो देखेंगे साले को ठीक है साहब वैसे मैं वहाँ से पुलीस विभाग के किसी जिम्मेदार व्यक्ती से संपर्क स्थापित करूँगा और उससे सहयोग की मांग करूँगा ये ठीक रहेगा साहब एसपी ने संभंध विछेत कर दिया मैंने अपने घर नमबर डायल किया पहली ही घंटी में मेरी बीवी ने फोर उठा लिया रवी बोल रहा हूँ मैं बोला मालूम है वैं मिश्री खुले स्वर में बोली कहा से बोल रहे हो ठाने से घर आ रहे हो अभी नहीव तुम क्या कर रही हू अभी तुम्हारा खाना बना कर हटी हूँ और आकर लेटी हूँ सहीली से मुलाकात कैसी रही बहुत बढ़िया इतनी बाते हुई कि वक्त का अंदाजा ही ना रहा चार बजे घर लोटी थी मैं साली जूटी मैं मन ही मन बोला पांच बजे मैंने फोन किया था तो घर पर नहीं थी आई सी प्रत्यक्षत हम मैं बोला तुमने फोन कैसे किया यूँ ही तुम्हारी मीठी आवाज सुनने के लिए जूटे सच बाते बनाना तो कोई तुम से सीखे कुछ क्षन मैंने बीवी से हलकी फुलकी बाते की फिर मैंने फोन बंद कर दिया अब मैं खाली था लेकिन अपनी जूटी और बेववा बीवी के पास घर जाने का मेरा मून नहीं बन रहा था शक और एशा से मेरा खोन खौल रहा था शाम को चार बजे तो क्या वे उसी क्षन घर लोटी हो सकती थी कल रात भी तो उस वक्त वे मेरे घर पर नहीं थी मेरी नाइट डूटी के दोरान घर से मेरी केर मोजुदगी का पता नहीं ऐसी कितनी रातों का वे पहले ही फाइदा उठा चुकी थी कहां जाती थी वो जरूर अपने राजेश नाम के उस हरामजादे यार से मिलने जाती होगी जिसका कल रात मेरे से अभी सारत होते हुए भी नाम जप रही थी कौन था ये राजेश का बच्चा और ऐसे कितने राजेशों से उसकी आशना ही थी गुस्से में मैं दाथ किट-किटाने लगा अपने घर जाने के स्थान पर मैं टोकस के घर पहुचा वैं सोने की तैयारी कर रहा था मैंने उसे बताया कि मैं फरिदाबाद से कैसे पिटा सा मू लेकर लोटा था उसने भी अपनी भाग दौड के बारे में बताया लेकिन अब उसका जवाब देना लाजमी था तब जिन्दगी में पहली बार मैंने टोकस से जूट बोला कुछ भी नहीं मैं बोला उसके साथ मैंने बेकार सिर्ख पाई की उसका केस से कती कोई तालुकात नहीं मालूं होता वाकई बेगुना है बेचारा छोड़ दिया मैंने उसे ओ फिर आकिरकार मैंने अपने घर का रुक किया मैं सुभा डाइनिंग टेबल पर बैठा ब्रेकफस्ट कर रहा था रात को मेरी अपनी बीवी से कोई बात नहीं हुई मैं चोड़ो की तरह घर में घुशा था और बिना खाना खाये चुप-चाप सो रहा था वह इतनी गहरी नीन में थी कि उसे मेरे आगमन की खबर भी नहीं लगी थी क्यों थी इतनी गहरी नीन में वो कौन सी कुष्टी लड़के आई थी हरामजादी मेरी बीवी मेरे सामने बैठी थी और यू मुस्कुराती हुई मेरी तरफ देख रही थी जैसे मुझसे ज्यादा उसे इस दुनिया में कोई नहीं था था क्यों नहीं राजेश जो था साली धोके बाज उस वक्त मेरे मन में अपनी खुबसूरत बीवी के लिए नफरत का लावा उबल रहा था अगर कोई शक्स एक ही क्षण में किसी से महबद भी कर सकता था और नफरत भी कर सकता था तो वो मैं था मैं उसके ताजे गुलाव से खिले चेहरे को देखता था उसके ढीले ढीले सूती गाउन की नीचे छुपकर भी ना छुपे उसके सांचे में ढले जिस्म का कयास करता था तो मेरा मन अनुराग से बार उटता था लेकिन जब मैं उसके द्वारा बोले गए जोड़ कर रखतूं एक एक आवेश में मेरे हाथ कापने लगे और हाथ में धमे कप में से चाय बाहर छलकने लगी क्या बात है वह बड़ी मीठे स्वर में बोली किदर ध्यार है तुम्हारा मैंने चाय का कप नीचे मेज पर पड़ी प्लेट पर टिका दिया एक बात भरसक संतुलित रखता हुआ बोला दो पूछो वो बोली कल शाम तुम चार बजे घर पहुची थी हाँ बताया तो था फोन पर वो मेरी सहली उसके बाद दुबारा कहीं गई थी नहीं तो लेकिन मैंने पांच बजे फोन किया था तो मुझे कोई जवाब नहीं मिला फिर मै जवाब दो मैं कठोर स्वर में बोला वै मुस्कुराई उसके गुलाबी होटों के पीछे से उसके मोतियों जैसे दाथ चमके उसकी आखों में अभिसार जैसी मस्ती तेर गई हे भगवान ये औरत मुझे दिवाना बना कर छोड़ेगी रवी वै फिर शहद घुले स्वर में बोली हाँ इस वक्त तुम थाने में नहीं अपने घर बैठे हो इस वक्त तुम पुलीसिये नहीं पती हो और इस वक्त रूबरू तुम किसी मुझरिम के नहीं अपने बीवी के हो देखो तुम तुम तो ऐसे तिवर दिखा रहे हो जैसे अगर तुम्हें अपना मन माफिक जवाब ना मिला तो तुम अभी मुझे मारना पीटना शुरू कर दोगे निशा कैसे मारोगे वै इठलाई डंडे से कौन से डंडे से मैंने तुमसे एक सवाल पूछा है और म वैं एक अएक अपने स्थान से उट खड़ी हुई क्या बात का बतंगड बना रहे हो वैं मेरे करीब आई मैंने तो फोन की घंटी सुनी नहीं थी उस वक्त मैं कहीं इधर उदर गई होंगी तुम जानते ही हो कि बातरूम में नलका चल रहा हो तो फोन की आवाज वहां नहीं सुनाई देती या शायद थोड़ी देर के लिए मेरी आँख लग गई होगी मेरे जुबान खोल पाने से पहले ही वह मेरी गोद में ढेर हो गई और उसने अपनी बाहें मेरे गले में डाल दी अपने सूती गाउन की नीचे वहा कुछ भी नहीं पहने थी उसके उरोज मुझे अपने वक्ष पर दो देहकते हुए अंगारों की तरह टिके मान हुए और उसकी भारी घर्म सासों में मेरा चेहरा जुलसा जा रहा था अपनी बीवी पर शक करते हो वह मादक स्वर में बोली गंदे बच्चे फिर उसने अपने अत्खुले होंट मेरे होंटों पर रख दिये उसने जोर से मेरा चुंबन दिया मेरे तन बदन में आग लग गई मैंने कस कर उसे अपनी बाहों में जकड लिया क्या मुंबई वाली चिट्थी क्या उसकी जूट क्या उसका यार राजेश क्या और कुछ सब भूल गया मुझे उस वक्त मुझे एक ही बात यादा रही थी कि दुनिया की सबसे खुबसूरत औरत मेरी बाहों में थी और उसका सब कुछ मेरा था मैंने उसे गोज में उठा लिया और उट खड़ा हुआ उसे चूमता सहलाता मैं उसे बेडरूम में ले आया मैंने उसे हौले से पलंग पर लिटा दिया और उसका गाउन उसकी जिस्म से अलग कर दिया एक ख़ण को मैंने अपलक उसे देखा क्या यही वो औरत थी जिसके लिए नफरत से अभी मेरा रूम रूम चल रहा था नहीं यह वो औरत नहीं थी इसे तो मैं दिलो जान से चाहता था फिर मैं उसके अपसराओं जैसे खुपसुरत जिस्म पर आधी में तूटे पेड़ की तरह गिरा और गिर कर मर गया थाने में दोपेर बाद पहुच पाया नीशा को मैं बेडरूम में ही संपूर्ण नगनवास्था में छोड़ कर आ गया था मैं अभी घर में ही था कि वह सो गई थी अमिसार के बाद परम संतुष्ठी की नींद मैंने उसे जगाना उचित नहीं समझा था टोकस मेरा ही इंतजार कर रहा था मालम हुआ कि फरिदाबाद जाने के लिए जीप हासिल हो गई थी हम फरिदाबाद पहुँचे निरधारित समय पर हमारी रामकुमार अगरवाल से मुलाकात हुई उसके साथ उसका एक सूरत से ही निहायती काईया लगने वाला वकील मौजूद था और साथ में मौजूद था हर्याना पुलीस का एक वर्दीधारी इंस्पेक्टर मालम हुआ कि उसका नाम कृपाल सिंग था और वह स्थानिय थाने से वहाँ आया था उसने बताया कि दिल्ली पुलीस के अनुरोद पर केस की तफ्तीश में हम लोगों की सहयाता के लिए उसे यहां नियुक्त किया गया है और वे हमारी वजह से वहाँ मौजूद था मुझे उसका पहले से ही अगरवाल और उसके वकील के पास मौजूद होना पसंद ना आया मेरे अगरवाल से सवाल पूछना शुरू करते ही उसके वकील की टोका टोकी शुरू हो गई अगरवाल जवाब देने के लिए मूँ खोलता था तो वकील पहले ही बोल पड़ता था वो बोला कि इंस्पेक्टर कुपाल सिंग पहले ही चेक कर चुका है कि सुमवार सुबह से लड़की की हत्या तक अगरवाल कहां था और पूरी तरह से संतुष्ट हो चुका है कि अगरवाल का लड़की की मौत से दूर दरास तक कभी कोई रिष्टा नहीं मैं तुमें सब कुछ समझाता हूँ इंस्पेक्टर जल्दी से बोला समझाईए मैं बन्ना इस वर में बोला यहां से चलो चल कर थाने में बैटते हैं यहां इन्हें डिस्टरब करने का क्या फाइदा मैं खुद पुलीसिया था इसलिए पुलीसियों के ऐसे लिफ़ाफे बाजी के तरीकों से मैं वाकिफ था मेरे सामने बैठा वा इंस्पेक्टर एक पैसे वाले आदमी के हातों मुकमल तोर से बिक चुका मालूम होता था मैं समझ गया कि वहां मेरी कोई डाल नहीं गलने वाली थी मुझे सिर्फ वो बयान सुनने को मिलने वाला था और वो भी अगरवाल की जुबानी नहीं जो कि उसने उसके वकील ने और इंस्पेक्टर ने मिल बैटकर गड़ा था ठीक है मैं बोला अगरवाल ने चेन की लंबी सास ली उसके वकील और इंस्पेक्टर के चेहरों पर भी राहत के भाव आए इंस्पेक्टर उठ खड़ा हुआ टोकस उसके साथ उठ खड़ा हुआ मैंने उठने का उपकर्म नहीं किया सिर्थ एक सवाल मैं फिर भी अगरवाल साहब से पूछना चाहता हूँ क्या इंस्पेक्टर बोला अगरवाल साहब मैं उद्योग पती की आखों में जाकता हुआ बोला क्या यह हकीकत नहीं है कि मरने वाली आपको ब्लैकमेल कर रही थी वे सवाल मैंने खामका खुंदक में किया था लेकिन मुझे साफ दिखाई दिया कि अंधेरे में छोड़ा गया मेरा वैतीर निशाने पर बैठ गया था मैंने अगरवाल के चेहरे का रंग उड़ता साफ देखा वे बगले जाकने लगा और जवाब देने की जगे कभी इंस्पेक्टर और कभी अपने वकील की तरफ देखने लगा नहीं जवाब वकील ने दिया ये हकीकत नहीं है इंटर्विव वहीं समाप्त हो गया तब मैं उठा अगरवाल के जुबान न खोलने के बावजूद मुझे अपने सवाल का जवाब मिल चुका था नीशा और्फ रामेश्वरी शर्तिय उस शक्स का खून चूस रही थी यहीं उसके कतल का उद्यश हो सकता था इंस्पेक्टर ने हमें दो घंटे थाने में बिठाया हमारी खातिर तवज्जो की और अगरवाल के हक में हमें खूब ब्रिन्बोश किया हम वापस दिल्ली लोटे हमारा मेशन कामयाब नहीं था लेकिन फिर भी हमारी फरीदाबाद यातरा सो फीसदी बेकार नहीं थी कल तुम रास्ते में मैं एका एक यू बोला जैसे कोई भूली बात याद आ गई हो कुछन भारगव को टटोलने गए थे ना क्या बात बनी कुछ बात नहीं बनी टोकस बोला कल वे मुझे मिला ही नहीं था अच्छा घर पर नहीं था वो मैंने इंतजार भी किया था उसका और दो-तीन जगे तलास करने भी गया था लेकिन कल मेरी उससे मुलाकात हो नहीं सकी मैं केर टेकर को मैसेज दे कर आया हूँ कि आज शाम को वे मुझे अपने फ्लैट पर जरूर मिले वरना मैं उसे थाने पकड मंगवाऊंगा आज वह जरूर मेरा इंतजार कर रहा होगा गुड दिल्ली में मैं टोकस से अलग हो गया मैंने जीप उसके हवाले की और उसे कृष्ण भारगव की ख़बर लेने के लिए सुंदर नगर छोड़कर एवं स्वयम बस पर सवार होकर पहाड़ गंज पहुच गया श्रिवास्तव अपने होटल के कमरे में मौझूद था उस वक्त उसने शेव अगेरा की हुई थी और सूट पहने था उसके चहरे पर देवदास जैसे भाव थे और वह देवदास की तरफ विस्की की नई बोतल खोले बैठा ड्रिंक कर रहा था पता नहीं वह अपनी कथित बेटी निशा की मौत का गम गलत करने की कोशिश कर रहा था या कोई और बात थी मुझे देखते ही उसकी सूरत पर ऐसे भावाय जैसे उस वक्त मेरा अगमन उसे कत्री पसंद ना आया हो आओ वो धीरे से बोला बैठो मैं उसके समीप एक कुरसी पर बैठ गया विस्की पियो वह बोला नहीं उसने इसरार न किया कैसे आए वह बोला मैंने तुम्हे एक काम बताया था काम? कैसा काम? मैंने विस्की की बोतल पर निगाह डाली उसमें से बहुत कम विस्की गायब थी इतनी कम विस्की गायब थी जितनी से कोई टुन नहीं हो सकता था श्रिवास्तव मैं उसे घूरता हुआ बोला मैंने तुम्हें शुष्मा सोनी नमक पॉप सिंगर की बाबत कोई जानकारी हासिल करने को कहा था ओ वे वे ततकाल बोला सॉरी मेरा ध्यान कही और था मैं तुम्हारी बात नहीं समझा था अब समझ गए हो? हाँ तु बोलो क्या जाना? वे साउथ एक्स्टेंशन में स्थित एक जैकन जिल नमक डिस्को थेक में पाई जाती है वहाँ वहाँ क्या करती है वो? गाती है, नाचती है वही करती है जो उसका पेशा है लेकिन मैंने तो सुना था कि उसका कॉंट्रेक्ट मोरिया के साथ था मौरिया में उसका कॉंट्रेक्ट नहीं था ट्रायल था वहां की उची पेट्रोनेज में वह फेल हो गई थी मुश्किल से तीन चार दिन तक उसका सिल्चिला चला था वहां जाहिर है कि अभी वह इतनी बड़ी पॉप सिंगर नहीं बनी थी के मौरिया जैसे फाइफ स्टार होटल में उसे मखबूलियत हासिल हो सके हम तो अब वह जैक अंजिल नामक डिस्को थेक में है हाँ पहले भी वही थी कब पाई जाती है वहां शाम को छे बजे के बाद कब तक तक कि कोई पाबंदी नहीं कभी नौ बजे चली जाती है तो कभी रात को एक बजे भी वही होती है रहती कहां है ग्रीन पाग पता उसने बताया देखने में कैसी है बहुत खुपसूरत बहुत मॉडर्ण है बढ़िया बनी है उम्र होगी कोई 25-26 साल दिल्ली की रहने वाली है नहीं कई बहार से आई है कोई तीन साल से दिल्ली में है अकेले रहती है हाँ अविवाहित है नहीं तलाग शुदा है सोनी शायद उसके पती का नाम था कोई बॉइफरेंट है तो मुझे उसकी ख़वर नहीं लग सकी वैसे उसके आस पड़ोस से तो यही मालू हुआ कि मैं बड़ी तनहा जिंदगी गुजारती है कोई बॉइफरेंट होगा भी तो स्टेडी नहीं होगा तुम मिले हो उससे नहीं मैंने उसकी शकल भी कभी नहीं देखी यह सारी जानकारी मैंने ट्रेड के लोगों से पूचताच करके हासिल की पैसे कितने कमाती है मुझे मालूम नहीं लेकिन जैसी वे आर्टिस्ट है उससे मेरा अंदाजा है कि कम से कम 3,000 रुपे महिना तो कमाती होगी और ज्यादा से ज्यादा 4-5,000 इससे जदा नहीं नहीं जैक अंजिल कौन चलाता है मनसुखानी नाम का एक सिंधी है क्यों तुम्हारा उससे कभी कारोबारी वास्ता नहीं पड़ा पड़ा है कई बार पड़ा है मैंने कई बार उसे मुजिशन और कैबरे आर्टिस्ट सप्लाई किये है गुड मैंने अपनी कलाई घड़ी पर निगाह डाली छे बच चुके थे उठो मैं बोला क्या? वे हड बड़ाया उठो और यहां से बाहर निकलो तुमने अभी साउथ एक्स्टेंशन पहुचना है और वहां जैक एंड जिल में इस सुस्मस सोनी से संपर्क स्थापित करना है वो किसलिए? तुमने उसे अपना परीचे देना है और बताना है कि तुम उसे ऐसा कॉंट्रेक्ट दिलवा सकते हो जिससे उसे कम से कम साथ हजार रुपे महीने हासिल होंगे कौन देगा उसे ऐसा कॉंट्रेक्ट मैं दूँगा क्या? तुम उसे बताओगे कि मैंने लखनों में एक बहुत बड़ा रेस्टरंट खोला है जिसमें मनोरंजन के प्रोग्राम के लिए मुझे एक बहुत उंदा पॉप सिंगर की जरूरत है मैं जूट बोलू क्यों? मैंने कहर भरी निगाओं से उसे देखा क्या जिन्दगी में पहले कभी जूट नहीं बोला तुमने? धर्मराज युदिष्टिर हो तुम वह कसम साया फिर आज ही रात मैं आगे बड़ा तुमने मेरी उससे मुलाकात करानी है उसे मेरा नाम तुमने रवी कुमार बताना है रवी कुमार लखनवी समझ गए? उसने बड़े अनिच्छा पूर्ण ढंक से सेमती से सर हिलाया साथ बजे तक तुम साउथ एक्स्टेंशन पहुच जाओगे तुम उससे मेरे लिए दस बजे का अपॉइम्मेंट फिक्स कर लेना और फिर यह कहकर वहाँ से निकल पढ़ना की तुम मुझे लेने जा रहे हो अच्छा मैं तुम्हें कहा मिलूँ? तुम बताओ मैं यहीं वापस आ जाओंगा साड़े नौ बजे के करीब तुम यहाँ वापस लोटाना मैं तुम्हें यहीं मिलूँगा फिर यहाँ से हम दुनों 81 साउथ एक्स्टेंशन चले जाएंगे यह ठीक रहेगा एक बात तुम बताओ इंस्पेक्टर साब क्या यह जो कुछ भी तुम मुझसे करवा रहे हो इसमें रामेश्वरी की मौत का क्या रिष्टा है? है रिष्टा है यह रिष्टा है कि इसी वज़े से तुम आजाद हो श्रिवस्तव अगर तुमने मुझे वो सयोग ना दिया जिसकी मैं तुमसे उमीद कर रहा हूँ या अगर तुमने मुझसे कोई भी होश्यारी करने की कोशिश की तो भगवान कसम जमानत नहीं होने दूँगा जेल में ऐसा सडाओंगा कि मर कर ही बाहर निकलोगे मैं बेगुना हूँ होंगे जरूर होंगे लेकिन दो लेकिन दरजन भर केस में तुमारे खिलाफ बनाऊंगा उन में से एक में भी तुम अपने आपको बेगुना साबित नहीं कर सकोगे दरजन भर केस वे अतंकित स्वर में बोला इससे भी ज्यादा पुलीस के पास सैकडो अंसुलजे केस होते हैं जिन में से दरजन भर या उनसे भी ज्यादा तुमारे सिर पर थोप देना मेरे लिए कोई मुश्किल काम नहीं होगा होगा भी तो करूँगा तुमारी खाट खड़ी करने के लिए करूँगा मैंने तुमारा क्या बिगाडा है कुछ भी नहीं इसलिए तो बचे हुए हो यही बात आगे भी ध्यान रखना और मेरा कुछ पिगाड कर मुझे अपना दुश्मन बनाने की जाहलत मत दिखाना वे फिर ना बोला पांच मिनिट बाद मैंने उसे होटल से निकलते देखा मैं तब सड़क के पार स्थेतेक चाय की दुकान में बैठा था वो एक थ्री वीलर पर सवार हुआ और वहां से रवाना हो गया जब उसका थ्री वीलर दृष्टी से ओजल हो गया तो मैं दुकान से बाहर निकला सड़क पार करके मैंने वापस होटल में कदम रखा श्री वास्तव साब तो रिसेप्शन के पीछे मौजूद वही पहले वाला तपेदिक का मरीज कलर्क बोला अभी अभी चले गए मुझे मालूम है मैं बड़े इत्मिनान से बोला इसलिए मैं वापस आया हूँ उसने उलजन पूर्ण भावस से मेरी तरफ देखा मेरे साथ चलो कहां? उपर श्री वास्तव की कमरे तक किसलिए? उसके कमरे का ताला खोलने के लिए जी? ये कैसे हो सकता है? हो सकता है अगर उस कमरे का ताला नहीं खोलोगे तो तुमारी होटल को ताला लग जाएगा ऐसा कैसे हो सकता है? मैंने अपनी जेव से एक पुडिया निकाल कर उसे दिखाई ये चरस है मैं बड़े हिंसक स्वर में बोला ये मैंने यहां से बरामत की है वे बॉक लाया और मुझे उन तमाम रंडियों की भी खबर है जो अभी और एक घंटे बाद एक एक करके धंदा करने यहां पहुचने लगेगी यहां रेड होगी तो होटल को ताला नहीं लगेगा उसके छक्के छूट गए मालिक वे बढ़ावास स्वर में बोला मैं अभी चल कर ताला खोलता हूँ शाबाश मैं मास्टर की लेकर मेरे साथ चला उसने श्रिवास्तव की कमरे का ताला खोल दिया अब तुम फूटो मैं बोला मैं बाब मैं गिर गिराया कोई घोटाला तो नहीं होगा जरूर होगा जी अगर तुम कोई घोटाला करोगे तो उसके बदले में घोटाला शर्ती होगा मैं कोई घोटाला नहीं करूँगा तो फिर क्यों होगा कोई घोटाला उसने अपने सूखे होटो पर जुबान फेरी नीचे जाकर अपनी जगे पर बैठो जब तक मैं यहां हूँ तब तक यहां कोई ना आने पाए अगर श्रिवास्तव साब आ गए तो वे नहीं आने वाले वे भारी कदमों से चलता हुआ वहां से विदा हो गया मैं श्रिवास्तव की कमरे में दाखिल हुआ मैंने अपने पीछे दर्वाजा बंद कर लिया फिर मैंने ऐसी बारीकी से कमरे की तलाशी लेनी आरंब की जैसे सुई तलाश की जाती है मुझे निराश ना होना पड़ा मैंने वहां से कई दिल्चस्प चीजे बरामत की जैसे एक छोटी सी लाल जिल्द वाली डाइरी जिसके दो पन्नों पर पिछले एक साल की कुछ तारीक है और कुछ रकमे दर्ज थी उन प्रविष्टियों पर हेडिंग के तोर पर रामेश्वरी का नाम लिखा था मैंने उन रकमों का मोटा मोटा अंदाजन टोटल किया तो टोटल करीब डेट लाग के पेटे पहुचा डाइरी मैंने वापस यथा स्थान रग दी यानि कि अगरवाल ही एक लौता मुरगा नहीं था जिसका खोन हत परान अपनी जिन्दगी में चूसती रही थी मरने वाली की माल गाड़ी का एक पैसेंजर श्रिवास्तव भी था जैसे बड़ी साउधानी से वाटरप्रूफ पेपर में पहक किया हुआ और कई रबड बैंडों में बंदा हुआ एक छोटा सा पैकेट मैंने साउधानी से एक-एक रबड बैंड हटा कर पैकेट खोला पैकेट में 35 mm नेगेटिव फिल्मों की कोई 20 से करीब स्ट्रिप थी मैंने एक स्ट्रिप रोश्नी की तरफ करके देखा तुरंत मेरी समझ आ गया कि वह पैकेट क्या बला था वे संभोग गारत युवक युवति की नंगी तस्वीरों के नेगेटिव थे तस्वीरे बेहत गंदी थी उनसे ज्यादा गंदगी किसी ब्लू फिल्म में संभव नहीं थी हर नेगेटिव में मुझे एक ही औरत और एक ही आदमी दिखाई दिया लेकिन नेगेटिव में उन में से किसी की सूरत पहचाना मोहाल था मैंने एक स्ट्रिप बाकी नेगेटिवों से अलग कर ली उसे मैंने बीच में से दो तुकडे करके अपने बटवे में संभाल कर रख लिया बाकी के नेगिटिव मैंने पुरुवत लपेटे और उन पर रबड बेंट चड़ा कर उन्हें भी यतस्थान कर दिया जो आकरी चीज मैंने वहां से बरामत की वे सबसे अधिक संसनी खेस थी वे चीज मुझे वाटरूब में पड़े जूतों के जोडों में से एक पाउं में से मिली थी वे चीज निश्चे ही हत्परान के फ्लैट में से चुराए गए जेवरात थे जिने की एक जूते में डाल कर आगे से जुराब ठूज दी गई थी हीरे की अंगूठी और टॉप्स, कीमती घड़ी वाला सोने का कड़ा, सच्चे मोतियों की माला जेवरात मैंने अपने जेब के हवाले कर दिये उस वक्त उन जेवरात की शिनाक्त का मेरे पास कोई सादर नहीं था लेकिन मेरा दावा था कि वे निशा के फ्लैट से ही चूरी गया माल था उन जेवरात की वहां से बरामदी मुझे श्रिवास्तव के बारे में एक नए सेरे से सोचने पर मजबूर कर रही थी लेकिन वे जेवरात उसके हत्यारे होने की गैरेंटी नहीं थे वे जेवरात उसने लड़की की कतल के बाद भी फ्लैट से निकाले हो सकते थे श्रिवास्तव हत्यारा नहीं भी था तो चोर जरूर था मैं थाने पहुचा वहां अपने लौकर में मैंने अपने पहनने के कुछ अतिरित कपड़े हमेशा रखता था कभी घर जाकर वर्दी बदल कर आने का वक्त या मूर नहीं होता तो मैं वही कपड़े बदल लिया करता था उस दिन भी मैंने ऐसा ही किया मैंने अपनी वर्दी उतार कर सूट पहन लिया आज घर न जाने के पीछे वक्त की कमी या मूर का हाथ नहीं था आज हाकिकत यह थी कि मैं अपनी बीवी के माथे नहीं लगना चाहता था उसी के पास से आ रहा हूँ बहुत माथा पच्ची की मैंने उसके साथ हाथ क्या लगा हाथ यह लगा कि पहले वहां कहता था कि मरने वाली से उसकी मामूली मेल मुलाकात थी और फिर उससे एकाद बार ही मिला था लेकिन अब मुझे मालू हुआ कि वे उससे अक्सर मिला करता था दोनों डिफेंस कॉलोनी में स्थित एक चाइनीज रेस्टरॉन में लंच के लिए अक्सर जाया करते थे ओ रवी आज मुझे वो छोकरा कुछ डरा हुआ सा लगा और उसके वेवार से साफ जाहिर हो रहा था कि वो कुछ छुपा रहा था वो कोई ऐसी बात छुपा रहा था जिसके जाहिर हो जाने की उसके दिल पर बहुत देशत है और वे बात इतनी मामूली नहीं हो सकती कि वे हत्परांट से अक्सर मिला करता था वे यही बात चुपा रहा हो सकता है कि उसने लड़की का कतल किया था होने को तो बहुत कुछ हो सकता है लेकिन कतल करने जैसी दिल गुर्दे वाला छोकरा वे मुझे लगता नहीं किसी वक्ती जुनूर में आकर किसी के सर पर पत्थर के फूलदान का एक वार कर देना क्या दिल गुर्दे की बात है टोकस ने उत्तर नहीं दिया वे कुछ शंड खामोश रहा और फिर बोला मेरे ख्याल से तुम खुद मिलो एक बार उससे बेटर कल बनाएंगे ऐसा कोई प्रोग्राम अब तुम घर पर जा रहे हो अभी नहीं अगर केस के चक्कर में कहीं जा रहे हो तो मैं भी चलू नहीं इदना जरूरी कुछ नहीं मेरा बाप कहा करता था कि दोस्त से कुछ छुपाना दोस्ती की तोहीन होती है अबे साले मैं क्या चुपा रहा हूं तुझसे नहीं चुपा रहे तो ठीक है वैसे कहना मेरा फर्ज था मैं हसा खोकली बेमानी हसी मैं वापस पहाडगंज पहुचा श्रिवास्तव अपने होटल में वापस पहुच चुका था दरवासे पर मेरी दस्तक के जवाब में उसने दरवासा खोला तो उसकी सूरत पर एक निगाप पढ़ते ही मैं समझ गया कि उसे मालुम हो चुका था कि उसकी गैर हाजिरी में मैंने उसके कमरे की तलाशी ली थी ऐसा उसने कमरे में पहुचने के बाद वहां की चुगली करती हालाच से खुद भापा था या रिसेप्शन वाले कलर्क ने उसे कुछ बताया था ये कहना मुहाल था उस वक्त उसकी शकल ऐसी लग रही थी जैसे वे फासी पर चड़ाए जाने के लिए ले जाने वाला जलात का इंतजार कर रहा था मैं उसे एक तरफ धकेल कर भीतर ताकिल हुआ उसने मेरे पीछे दर्वाजा बंद कर दिया और मेरी तरफ गूमा इंस्पेक्टर साहब वे हकलाता हुआ बोला बाई कॉड मैं क्या बात है मैं बीच में ही उसकी बात काटता हुआ कठोर सोर में बोला काम नहीं बना मिली नहीं सुश्मा सोनी वह तो मिली लेकिन क्या लेकिन मुझसे मिलने को तैयार नहीं वो वो बात नहीं वह तो तुमसे मिलने के लिए मरी जा रही है त UMH हरी इच्छा अनुसार मैं दस बजे की अपॉइंट्मेंट फिक्स करके आया हूँ फिर क्या बात है फिर तो बन गया काम फिर तो साबाशी है तुम्हें वे मूबाएं और पलग मुझे देखता रहा फिर उसके चेरे से गबराहट उलजन और परेशानी के भाव छटने लगे मेरी ओफर में दिल्चस्पी दिखाई थी उसने मैंने पूछा बहुत ज्यादा इस बार वक काफी सुसियत स्वर में बोला उसे जैकें जिल में साड़े तीन मिलते हैं तुम्हारी दुगनी रकम की ओफर उसकी दिल्चस्पी भला कैसे न होती वेरी गुड उस कमरे से बरामद हुए हत्परान के जेवराद अभी भी मेरे जेब में थे अगर उसे अपने कमरे से जेवराद की गेर हाजिरी की खबर लग चुकी थी तो क्या सोच रहा होगा वो इस बारे में जरूर वह यही सोच रहा होगा कि क्योंकि मैं उन जेवरात की वहां से बरामदी के जिक्र नहीं कर रहा था इसलिए जरूर मैं सारे जेवरात खुद बेच खाने का इरादा रखता था मेरी जगे और कोई पुलीसिया होता तो उसका यही सोचना गलत नहोता अपने महक में के लोगों का मैं ठेकेदार नहीं लेकिन कम से कम मैं अपनी पुलीस की नौकरी में चोरी या रिश्वत खुड़ी जैसी जलील काम कभी नहीं किये उसके लिए तो वह स्थित्य फाइदे की ही थी इस प्रकार वह भी तो जेवरात की वह मौजूदगी की कोई सफाई देने से बच गया निशा के फ्लैट से चोरी गए जेवरात की वहां मौजूदगी के बारे में मैं उससे सवाल करने शुरू करता तो उसकी ऐसी तैसी हो जाती मैंने अपनी कलाई घड़ी पर निगहा डाली चले मैं बोला हाँ वह बोला जब तुम कहो इंस्पेक्टर साहब एक बात याद रखना शेवास्तव वो क्या वह तने एक बोख लाया उस लड़की के सामने तुमने मुझे इंस्पेक्टर साहब या माई बाब या मालिक या साहब या जनाब जैसी किसी संबोधन से नहीं बुलाना है तो कैसे बुलाना है रवी या रवी कुमार कहकर ठीक है याद रखना जरूर याद रखोंगा लखनो की उसकी वाकफियत कैसी है मैंने ये सवाल किया था उससे वह कहती है कि वह कभी लखनो गई नहीं वैसे अपने धंजे की लड़कियों से लखनो का उसने जिक्र खूप सुना है गुड तुमने अपने रेस्टोरेंट का कोई नाम सोचा नाम? रेस्टोरेंट? जो तुम लखनों में खोलने जा रहे हो ओ वो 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 नाम पूछेगी? जरूर पूछेगी नाम कोई भी रख लेते हैं फाइव स्टार नाइट कलब कैसा रहेगा? अच्छा रहेगा पता हजरत गंज बता देंगे ठेक है वे एक शंट ठिटका और फिर बोला मैंने लड़की को बताया था कि इस धंदे में अभी तुम नए हो वो किसलिए? ताकि वे तुमसे ज्यादा सवाल करकरके तुम्हारे लिए परेशानी ना खड़ी करे वेरे गुड हम जैक अंजिल पहुचे शिवास्तव के वेभार में अब काफी हद तक इत्मिनान का पुट आ गया था जेवरात का जिक्र ना आने नहीं उसकी हिम्मत बढ़ा ही मालूम होती थी जैसा करप पुलीसिया वे मुझे जेवरात के बारे में समझ रहा था अब शायद वैसा ही करप वे मुझे औरत के बारे में समझ रहा था वे जरूर यही समझ रहा था कि मुझे सुश्मा सोनी नामक पॉप सिंगर लड़की पसंद आ गए थी और उसके माध्यम से मैं उसे पड़ाना चाहता था यानि कि उसकी निगा में मैं दौलत और औरत खोर पुलीसिया था रवी वहां कदम रखते ही वह बूला वैसे लॉंडिया बहुत जोरदार है देखते ही मरमिट होगे मैंने कहर भहरी निगाहों से उसे देखा क्या हुआ वै बोखलाया रवी तुमने मैं एक एक शब्द पर जोर देता हुआ बुला मुझे उसके सामने कहना है सिर्फ उसके सामने सौरी माई बाप सौरी हमने धुए और रंगीन रोश्णियों के माहौल में कदम रखा उस समय वहां तक्रिबन सभी मेजे भरी हुई थी वहां एक कोने में डांस फ्लोर था लेकिन उसपर डांस करने स्वाला कोई नहीं था डांस फ्लोर से जोडा हुआ बैंड श्टेंड था जिसपर पांच पीस का और्केस्ट्रा बज रहा था और औरकेस्ट्रा की ताल पर एक सुन्दर यूफती कोई विलायती गाना गा रही थी यूफती इतनी टाइट जीन पहने थी कि वे उसकी टांगों और कुलों पर उसकी चमडी की तरह ही मंडी हुई मालुम हो रही थी वे एक सफेद रंग का जालरो वाला ब्लाउस पेहने थी जो उसकी पसलियों के एन नीचे आकर खतम होता था जीन और ब्लाउस के बीच उसका गोरा चिकना शरीर नंगा था बड़ी मुश्किल से हमें खाली टेबल तलाश कर पाए यही शुस्मा सो नहीं है श्रिवास्तव ने मुझे बताया मैंने सेहमती में सिरह लाया मैंने अपना पैकेट निकाल कर एक सिगरेट सुलगा दिया श्रिवास्तव को मैंने सिगरेट ओफर करने की कोशिश ना की मैंने देखा कि लड़की गाह कम रही थी और नाच ज्यादा रही थी माइक के सामने खड़ी वे पारे की तरह थिरक रही थी और किसी एक्रोबेट की तरह हात, पाम और जिस्म को जटक रही थी अपनी चातियों को तो वो पूरे-पूरे अश्लील ढंक से जटके दे रही थी और बाकी जिस्म की हरकते भी ऐसी थी जैसे वे स्टेज पर खड़ी नहों बलकि अभिसार शईया पर लेटी हो मुझे विलायती गायन की समझ नहीं गाया तो बगवान जाने वो कैसा रही थी लेकिन अपने रूप और योवन से वे वहाँ पूरी काम्याबी से कैश कर रही थी वहाँ मौझूद अधिकतर लोग उसके गाने पर नहीं उसके अंग संचलन पर मर रहे थे कुछ तो साफ साफ लार टपका रहे थे आखिर गाना तो वो घर बैटकर टेप या ग्रामोफोन पर भी सुन सकते थे मैंने कलाई घड़ी पर निगाह डाली दस बच चुके थे तभी गाना खत्म हुआ लोगों ने तालिया बजाई गायका ने सब का इतना नीचे जुक कर अभिवादन किया कि उसके उरोजों की घाटियों के बीच से उसकी नाभी तक दिखाई दी फिर वह स्टेज के पीछे कहीं गायब हो गई मैं उसे बुला कर लाता हूँ शिवास्तव तुरंट उटता हुआ बुला मैंने सहमती में सिरह लाया शिवास्तव मेजों के बीच से गुजरता हुआ स्टेज की तरफ बढ़ गया पांच मिनिट बाद वह गायका के साथ वापस लोटा मैंने गौर से गायका को देखा तो ये थी वो सुश्मा सोनी जो बखौल मेरी बीवी उसकी सहिली थी और जिसके साथ कल उसने कनोट प्लेस में लंच किया था करीब से वा मुझे इतनी खूबसरत न लगी जितनी स्टेज पर गाती हुई लग रही थी उसके चेहरे पर बहुत गाड़ी लीपा पोती हुई हुई थी जो मुझे कतई पसंद नहीं अलबत्ता उसका जिस्म खूब पुष्ट था और भरा हुआ था मुझे वे लड़की लोंगडी जैसी चालाक लगी जबकि मेरी बीवी बहुत सीधी और भोली भाली लगती थी लगती ही तो थी मैंने मन ही मन सोचा कौन माई का लाल औरत के दिल में जाक सकता है औरत कब क्या करने को आमादा हो सकती थी कौन समझ सकता था श्रिवास्तव ने मेरा उससे परिचय करवाया मैंने उठकर उसका अभिवादन किया लेकिन जब उसने मुस्कुराते हुए मेरी तरफ हाथ बढ़ा दिया तो मुझे उसे हाथ मिलाना पड़ा बड़ा गर्म नर्म और मुलायम हाथ था पता नहीं क्यों उसका हाथ थामने भर से ही मेरे भीतर काम वासना जागने लगी हम बैठ गए कहिए जनाब अपना निचला होट चुबलते हुए वह खनक्ति सी हसी में बोली कैसा है आपका लखन शहर बहुत बढ़िया मैं तनिक हर बड़ाय स्वर में बोला नवाबों की शान बान वाला वो कहते नहीं कि सुभे बनारस श्रीवास्तव बोला शामे अवद श्रीवास्तव वह उसके गंजे सिर पर एक चपत जमाती हुई बोली तुम तो बड़े होश्यार हो गए हो और स तो नाओ क्या हाल चाल है तुम्हारा आजकल कौन कौन से लड़कों की जिंदगी बरबात कर रहे हो श्रीवास्तव हसा और बोला मजाग बहुत करती हो वह भी हसी फिर वह दोबारा मेरी तरफ आकरशित होई तो तुम वह अपलक मुझे देखते होए बोली लखनों में एक नाइट क्लब शुरू कर रहे हो हाँ मैं बोला फाइफ स्टार फाइफ स्टार नाइट क्लब एक बात कहूं दोस्त कहो सूरत से तुम कोई नाइट क्लब के ओनर नहीं लगते हो तो क्या लगता हो मैं उपास पूर्ण स्वर में बोला कोई ट्रांस्पोर्टर वह एक्शन और फिर बोली, या कोई पुलीसिया, एक बार तो मुझे सांप सूं गया, लेकिन मैंने जल्दी ही अपने आपको संभाल लिया, मैंने जोर का अटास किया और बोला, कैसे पहचाना, मेरे सिर परूगे सिंगों से, नहीं, उनकी गैर हाजरी से, मतलब, ये कैबरे जॉइन, रे मुझे खास पहचान है, मोटे थुल-थुल जिस्म, आखों में हर वक्त गुलाबी डोरे, आखों के नीचे गोष्ट की थहलिया, गंजे या खिजाब से रंगे सिर, कीमती कपड़े, हीरे की अंगूठिया, चहरे पर लालसा किस थाई भाव, वगेरा वगेरा, ये भी ऐसे ही हो जाएंगे, श्रिवास्तो जल्दी से बोला, देख लेना, अभी ताजे ताजे दाखिल हुए है ना इस दंदे में, यही बात होगी, वह बोली, मेरी जान में जान आई, लेकिन लड़की वाकई बहुत चालाक थी, और बहुत दुनिया देखे हुई थी, मुझे वह ल तो एकाएक वो निहायत मीठे स्वर में बोली, यह बेबी, श्रिवास्तो तनिक हड़ बड़ाय स्वर में बोला, तुमने गराहक और माल की मुलाकात तो करवा दी, अब तुम क्यों अपनी मीन हराम कर रहे हो, मतलब, मतलब यह कि सीधे घर जाओ और जाकर सो जाओ, अब त मेरा कमिशन खरी है, फिर मुझे क्या फिक रहे है, वै उटता हुआ बोला, उसने मुझसे हाथ मिलाया, सुष्मा का नंगा कंदा थप थपाया और वहां से विदा हो गया, ड्रिंक विंग करते हो या नहीं, सुष्मा ने उसके जाने की बाद मुझे पूछा, सभी कुछ कर मैं बोला, ड्रिंक भी, वरिंक भी, अब ये की ना तुमने नैट कलब ओनरों जैसी बात, मैं हसा, सीख जाओगे, जल्दी सीख जाओगे, उसने एक बेटर को बुला कर उसे कुछ समझाया, तुरंद बाद बेटर ने जो कोलरिंग हमें सर्व की, वै विस्की मिला कैमपा क मैं बोला था, ड्रिंक की चुस्कियों में हम दोनों में हलकी फुलकी बाते होने लगी, बातों के दोरान उसने बड़े सहज भाव से मेरे सामने पड़ा मेरा सिगरेट का पैकेट और लाइटर उठा लिया, और एक सिगरेट सुलगा लिया, कश लेकर वे नाक से धुआ नि मैं क्या लता मंगेश कर हूँ, मैं हडबडाया, उसने एक बार स्टेज पर निगा डाली, ग्लास खाली किया और उठती हुई बोली, सुईट हाट, I will go sing one more number and then call it a day, ओके, मैंने सहमती में सिरहलाया, फिर यहां से कहीं और चलेंगे, यहां धंदे की बात करने के लिए वैसे भी यहां के प्रोप्रैटर को पता चल गया कि तुम मेरे कॉंट्रैक करने की नियत से यहां आये हो, तो उसे बहुत बुरा लगेगा, वो तो है, तुम ऐसा करना, पांच मिनिट बाद तुम यहां से विदा हो जाना, मैं तुम्हें बाहर सडक पर मिलूंगी, ठीक है तुम्हारे पास गाड़ी है, नहीं, नहीं, लखनों से यहां मैं गाड़ी लेकर आता, यह भी ठीक है, एनिवे, से यू, वै फिर स्टेज पर पहुंच गई, मैंने तब तक नोट किया कि मेरी आसपास की टेबलों पर बैठे लोग, मुझे भारी इर्षा की निगाउं से देख रहे थे, मैं बहुत आनंदेत हुआ, मुझे अपनी बहुत कदर महसूस हुई, हम दोनों होटल विक्रम के एक रेस्टरॉन में जाके बैठे, मैंने ड्रिंक्स का ओडर दिया, ड्रिंक्स के दोरान उसने मेरे नाइट किलब के कथिद धंदे और लखनों शहर के बारे में एका एक बड़ी पूछ होने लगी है, वह बोली, जैक एन जिल में पहले जो बैंड था, वे हार्डी बोईस के नाम से जाना जाता है, उन्हें भी लखनों की कोई पार्टी ले गई थी, लखनों में हार्डी बोईस के नाम तो तुमने सुना होगा, सुना है, मशूर ब देखा है, सच पूछो तो मैं अपने कलब में वैसी ही शानो शौकत पैदा करना चाता हूँ, उसने एक गहरी सास ली, अपना विस्की का ग्लास उसने नीचे टेबल पर रख दिया और अपलक मेरी तरफ देखने लगी, क्या बात है, मैं सक पकाया, सुइट हार्ट, वै धीरे से बोली, लखनों में विक्रमधित्या नाम का कोई होटल नहीं, और यहां या कहीं और हार्डी बोईज नाम का कोई बैंड नहीं, मैं उससे निगाहें चुराने लगा, मेरा अंदाज गलत नहीं था, तुम नाइट कलब जैसी किसी धंदे से बंदी आदमी नहीं, तुम्हारा नाम भी रवी कुमार नहीं है, नाम तो मेरा यहीं है, होगा, that's a small coincidence, अब सुइठाट, असली बात बताओ के तुम कौन हो और क्या चाते हो, मैंने उत्तर दिया, उत्तर मुझे सूज ही नहीं रहा था, अगर तुम पुलीसी हो और मेरी प पीछे पड़े हो तो खामखा अपना वक्त बरबाद कर रहे हो, अब मैंने कुछ नहीं किया है, और ना कुछ करने का इरादा है, तुमने देख लिया है कि अब मैं एकदम सीधी जिन्दगी गुजार रही हूँ, पहले क्या किया था तुमने, जैसे तुम्हें मालुम नही कैसे मालुम होगा, तुम पुलीस वाले हो, मैं पुलीस वाला नहीं हूँ, मैं पूना में एक साल की जेल की सजा काट चुकी हूँ, किस अपराद में, अपराधी की मदद करने के अपराद में, मैं तनिक उत्तेजित हो उठा, पूना में ही मेरी बीवी ने भी शीला अतरे क के नाम से धाई साल की जेल की सजा काड़ी थी जरूर इन दोनों की मुलाकात जेल में ही हुई थी अब मुझे बात कुछ बंती लग रही थी और गाड़ी आगे सरकने लगी थी अब अपनी असलियत तो बोलो उसके स्वर में अब गुसा झलकने लगा अगर तुम कोई और खो हो तो कोई और दुकान देखो यहां तुम्हारी दाल नहीं गलने वाली पता नहीं उसे नशा हो गया था या उसे गुसा बहुत चड़ गया था लेकिन हकीकत यही थी कि उसकी आवाज इतनी उंची हो गई थी कि आसपास बैठे लोग हमारे टेबल की तरफ देखने लगे समीब खड़ा वेटर भी आशंकित लगने लगा था देखो मैं अनुन्यपूर्ण स्वर में बोला भगवान के लिए चिल्लाओ नहीं क्यों न चिल्लाओ मैं प्लीज जरा शांत हो जाओ मैं तुम्हें सब समझाता हूं सब बताता हूं तो शुरू करो बताना पहले यही ब लखनों ले जाना चाते हूं मुझे तो लगता है कि तुमने लखनों की कभी शकल भी नहीं देखी मेरा एक जाती मामला मुझे उस तक लाया था यह उसे बताने का और अपनी असलियत उस पर जाहिर करने का मैं कती ख्वाश्मन नहीं था लेकिन अब हालात जो करवट बदल चुके थे उनमें उसे यह बताए बिना मेरी गती नहीं होने वाली थी कि मैं एक पुलीसिया था पर असली वज़े मैंने उससे फिर भी न बताई सबसे पहले मैंने यही कबूल किया कि मैं एक पुलीसिया हूँ मैंने उसे अपना आइडेंटिटी कार्ड दिखाया उसे कार्ड पर लगी मेरी बावर्दी तस्वीर की एक जलक मिल गई तो मैंने कार्ड जेब में रख लिया पुलीस दिल्ली के जैक एंड जिल जैसे तमाम जोइंट्स की चेकिंग अकसर करती रहती है इतना तो तुम्हें मालूम होगा मैं बोला मालूम है वैं भुन भुनाई कुछ दिन पहले मैं साधी वर्दी में जैक एंड जिल में गया था वहां मैंने तुम्हें स्टेज पर देखा था तुम मुझे एहमक होगी लेकिन तुम पर एक निगाप पड़ते ही मैं तुम पर मर मिटा था नॉनसेंस मैं सच कह रहा हूँ खेर आगे बोलो मैं सीधे सीधे तुम्हारे पास आता और तुमसे संपर्क स्थापित करने की कोशिश करता तो तुमने मुझे घास भी नहीं डालनी थी जैक एंड जिल में आने वाला तो हर शक्स तुम पर मरता होगा और तुम्हारे साथ दोस्ती गाटने क्या खौईश मंध होता होगा इसलिए तुम्हारे करीब आने का मैंने मौझूदा तरीका अक्तियार किया श्रिवास्तव मेरा पुराना वाकिफ है तुम्हारे से परिचे कराने के लिए मैंने उसका सहरा लिया और उसके माध्यम से लखनों के नकली काउंट्रैक की कहानी तुम तक पहुचाई मैं कबूल करता हूँ कि मैंने बहुत बचकानी हरकत की थी लेकिन मुझे ये उमीद नहीं थी के मेरी यह पोल इतनी जल्दी खुल जाएगी बहराल मैंने जो कुछ किया उसके लिए मैं शर्मिंदा हूँ लेकिन मैं दिल के हाथों मुझबूर था मुझे तो लग रहा था कि अगर मेरा तुम से संब्रक ना हुआ तो मैं पागल हो जाऊंगा तो मेरी जान पराबनेगी अपने कथन को विश्वसनी बनाने के लिए जो एक्टिंग मुझे करने पड़ी उसने मुझे दातों पसीने ला दिये और पता नहीं अभी भी बात बनी थी या नहीं वह कुछ क्षन खामोश रही और अपलक मुझे देखती रही फिर एका एक वह जोर से हसी मेरी जान में जान आई धीरे मैं बोला उसकी हसी को ब्रेक न लगी हस्ते हस्ते उसकी आखों में आसु आ गए फिल्में देखते हो वह बोली देखता हूँ उस संदर्बहीं सवाल से मैंने हड़ बढ़ाता हुआ बोला मनुरंजन देखी थी नहीं कभी रीरन में आए या वीडियो हो तो देखना उसमें संजीव कुमार तुम्हारी तरफ पुलीसिया बना था जैसे तुम कह रहे हो लगवग वैसे ही वो भी कॉल गर्ल बनी जीनतमान पर मर मिटा था तुम्हारी यह बात सुनकर मुझे मनुरंजन फिल्म की याद आ गई वै फिल्म थी यह हकीकत है चलो मान लिया अब तो मिल लिये मुझसे मिल लिया दिल भर गया दिल दिल तो नहीं भरा लेकिन इतनी तसल्ली हो गई है कि अब मैं पागल नहीं हो जाओंगा वैसे इस बात ने मेरा बहुत दिल तोड़ा है कि साथ हजार महावर के लखनों के कॉन्ट्रेक वाली बात पोगस थी मैं शर्मिंदा हूँ दिल से शर्मिंदा हूँ तुम अपनी इंस्पेक्टर की तनख्वा पर इतने महंगे रेस्टरॉन का बिल देना अफोर्ड कर सकते हो कर सकता हूँ मैं पैसे वला आदमी हूँ नोकरी मैं शोकिया करता हूँ शोकिया करने के लिए पुलीस की ही नोकरी मिली थी मुझे पसंद है ओके अब तुम्हें काम करो बूलो ड्रिंक्स मंगवाओ फिर और ड्रिंक्स मंगाओ फिर डिनर का ओडर दो फिर बिल अदा करो और फिर टैक्सी पर मुझे घर छोड़ाओ मैंने शांती की लंबी सास ली जो हुक्म मेरी मलिका मैं सिर नवा कर बोला सरे तसलीम खम है वे खिल खिला कर हसी रात के एक बज़े हम रेस्टरॉन से उठे वे भी इसलिए क्योंकि रेस्टरॉन बंध होने का वक्त हो गया था और वहां हम दो ही जने बैठे थे नशे में जूमती हुई शुष्मा को सहारा देकर मैंने टैक्सी तक पहुचाया उसने मुझे ग्रीन पार्क का अपना पता बताया जो कि मुझे पहले से मालूम था टैक्सी में वह मुझे पर धेर होकर बैठी थी टैक्सी ग्रीन पार्क पहुची वहां वे एक ऐसी मारत की पहली मंजर पर स्थित एक फ्लैट में रहती थी जिसका मुझे दुआर लगता था कि हमेशा खुला रहता था मैंने टैक्सी से बाहर निकल कर उसकी तरफ का दर्वाजा कोला वे बाहर निकली टैक्सी का भाड़ा चुकाने की नियत से वे अपना पर्स खोलने लगी जाने दो मैं उसका मंतव्य समझ कर बोला मैं इसी टेक्सी पर वापिस चले जाना वह बोली जल्दी क्या है लेकिन और टेक्सीों का क्या घाटा है सामने ओल नाइट टेक्सी स्टैंड है उसने जबरन टेक्सी का भाड़ा चुकाया हाओ वो बोली मैं उसके साथ हो लिया वह मुझे अपने दो कमरों के खूप सजे फ्लाट में ले आई तुम बैठो वह मुझे एक सोफे पर धक्यलती होई बोली मैं अभी चेंज करके आती हूँ मैंने सहमती में सेरहिलाया वह पिछले कमरे में चली गई मेरी कलपना आपे से बाहर होने लगी जरूर वे अपनी टाइट जीन और बलाउज उतार कर कोई जीनी सी रोमेंटिक सी नाइटी पहन कर आएगी जो कि उसके खूपसूरत जिस्म पर ना होने जैसा दरजा रखती होगी नाइटी में उसके अंग प्रत्यंग की कलपना करते हुए मैंने एक सिगरिट सुलगा लिया वे मेरी जिन्दगी का पहला मौका था जब मैं किसी औरत की वैसी सोहबत से दो-चार हो रहा था शादी से पहले तो मैं वैसे ही साधू सान्यासियों जैसा था और शादी के बाद भी मैंने अपनी बीवी के अलावा कभी स्तरी के तरफ आँक उठाकर भी नहीं देखा था वे पहला मौका था जब कि यह कहा जा सकता है कि मैं अपनी बीवी के प्रतिवफादार नहीं था हाँ, नहीं था उससे महबबत मैं अब भी करता था लेकिन उसका भरोसा अब मुझे रत्ती भर को भी नहीं था वे धोके बाज औरत निकली थी उसने तो अपनी असलियत तक मुझसे चुपा कर रखी थी वे निशा गुस्वामी नामक कोई शरीफ लड़की नहीं बलकी शीला अतरे नामक एक ससायाफता मुझ्रिम थी ऐसी औरत से बेवफाई का क्या गिला दोके बास को धोका देने का क्या अफसोस मेरी सिगरेट समाप्थ होने तक वे वापस लोटी उस पर एक निगाप पढ़ते ही मेरी उम्मीदों पर पानी फिर गया उसने कपड़े तो तब्दील किये थे लेकिन वे नाइटी जैसी कोई सेक्सी ड्रेस पहन कर नहीं आई थी वे शलवार कमीज पहने थी और अपने घर में भी अपने उननत वक्ष को खूब अच्छी तरह से ढखने के सक्षम डुपट्टा तक ओडे थी उसके हातों में एक ट्रे थी जिसमें मुझे दो ग्लास, एक सोडा सैफन, एक आइस बकेट और एक विस्की की बोतल रखी दिखाई दी उसने ट्रे मेरे सामने रख दी ये क्या? मेरे मुझ से बर्बस निकल गया वही जो दिखाई दी रखा है, वो बूली लेकिन, लेकिन क्या? और नहीं पियोगे इतना खाना खा चुकने के बाद तो क्या हुआ? मैंने तो ऐसे कभी नहीं पी आज पी कर देखो, मेरे नाना करते करते उसने दो जाम तयार किये मैं इतना बड़ा पियकड नहीं मैं कठेन स्वर में बोला मिस्टर, भैतनिक तिरसकान पूर्णस्वर में बुली तुम मेरी तोहिन कर रहे हो तुम यह कहना चाते हो कि मैं बहुत बड़ी पियकड हूँ ना, नहीं, मैं हड़ बड़ाया मेरा ये मतलब नहीं था तो क्या मतलब था तुमारा? मेरा मतलब था कि अगर और पीनी थी तो वहीं रेस्टरॉन में ही पी लेते एक ही बात उसने गलास उठाया मजबूरन मुझे भी गलास उठाना पड़ा चीर्ज, वो बोली चीर्ज, मैं बोला तब मेरी समझ आया कि वह मुझे क्यों फ्लैट पर लाई थी उसकी मुझ में कोई दिल्चस्पी नहीं थी वह पीने की शौकेन थी और एक ड्रिंकिंग पार्टनर के तौर पर ही वह मुझे लाई थी सामने दिवार पर एक वाल क्लॉक लगी थी मैंने उस पर निगा डाली क्लॉक दो बजा रही थी टाइम देख रहे हो वो बोली हाँ मैं सक पकाया यूही मेरी घड़ी का भरोसा न करना ठीक टाइम नहीं देती कभी रुख जाती है कभी आगे हो जाती है कभी पीछे हो जाती है फिर तो यहाँ मेरी रिस्ट वाच की बहन हुई वह हसी वा फिर एक ही सास में अपना ग्लास आदा खाली करते हुई बुली जिन्दगी का मज़ा आ गया बहुत पीती हो तुम मैं बोला तुमें एतराज है सुईठांट नहीं कते नहीं गुड सच पुछो तो यही एक काम है जो मैं बहुत ज्यादा करती हूँ I am fond of drinking लेकिन अकेले पीने में क्या मज़ा है यानि मेरा खयाल सही था वेतनिक आगे को जोकी और बड़े रहस पूर्ण अस्वर में बुली जानते हो क्या I am not a good girl मैं हसा हसते हो वे आखे निकाल कर बूली मैं अपनी हसी पर कंट्रोल न कर पाया हाँ हसता हो वे कुछ क्षण वैसे ही आखे निकाल कर मुझे देखती रही और फिर खुद भी हसने लगी अच्छे आदमी हो तुम उसने फत्वा दिया पुलीसिये होते हुए भी अच्छे आदमी हो तुम तुम्हारी निकाल में पुलीसिये क्या सारे बुरे होते हैं सारों का तुम उझे नहीं पता मैंने सारे पुलीसिये नहीं देखे लेकिन जितने देखे हैं उनमें कोई अच्छा आदमी नहीं दिखा सिवाए तुहारे पुलीस वालों के साथ तुम्हारी जिंदगी की कोई बहुत कड़वे तजूर पे जुड़े मालूम होते हैं यही समझ लो इसलिए पुलीसियों की तुम्हें इतनी पैचान है मुझे भी देखते ही तुमने कह दिया था कि मैं पुलीसिया हूँ या कोई ट्रांसपोर्टर वे हसी उसने अपना गलास खाली किया और तुरंत नया पेक बनाया पुलीसियों की बहुत पैचान है मुझे इस बार वह बड़ी संजिदगी से बोली ब्रहेंडी का जला बीयर फोक फोक कर पीता है उसके उस अनोखे मुहावरे पर मेरी बेसकता हासी निकली गलास खाली करो उसने हुक्म दंदनाया मैंने किया उसने मेरे लिए भी नया पेक तयार कर दिया एक बात बताओ मैं बोला दो पूछो स्वीठाड तुम किसी शीला अतरे को जानती हो जानती हूँ कमला अतरे को भी जानती हूँ बिमला, सरला, रचना, अनुपमातरे सब को जानती हूँ क्यों? वे बात को मजाक में उड़ा रही थी उस वक्त वे कोई गंबीर बात करने की स्थिति में नहीं मालूम होती थी वहां बैटा में खामखा अपना वक्त बरबाद कर रहा था बोलो कौन सी पसंद है इनमें से तुम्हें? कोई भी नहीं मैं तो बस यूही अब एक बात तुम बताओ पूछो मेरे साथ यहां तुम जिन्दगी का मजा लेने आये हो या पुलीस इंक्वैरी करने? मैंने उत्तर ना दिया अपनी उलजन और नियत चुपाने के लिए मैंने विस्की का ग्लास उठाकर होटो से लगा लिया वो महावरा है ना? वो बुली साथ ही यह मुहावरा भी होना चाहिए कि सुभा के चार बजे मैं वहाँ से विदा हुआ नशे में खस्तहाल और सौ फिसदी बेरंग रात की किसी घड़ी जिस औरत के साथ मैं अभिसार के सपने देखता रहा था उसने मुझे उंगली तक छूने नहीं दी थी अब मैं सोच रहा था कि अगर वे मुझे कुछ करने देती तो क्या मैं कर बैठता? जरूर कर बैठता मेरे दिल ने गवाही दी उसका मान मरदन करते समय जरूर मुझे ऐसा एशास होता जैसे मैं अपनी बेवफा बीवी से बदला उतार रहा था मेरा औरजजात पर जुल्म जैसे उस पर भी जुल्म होता मुझे यही करिश्मा लग रहा था कि अपनी नशे की हालत में मैं सुश्मा के साथ कोई जोर जबरदस्ती नहीं कर बैठा था पाउं फटने से पहले मैं अपने घर पहुचा कमपाउंड में उस रोज का हिंदुस्तान टाइम्स पड़ा था मैंने अकबार उठाया और उसका लोकल पेच खोला उसमें निशा के कतला से तालोक रखती एक खबर मुझे दिखाई दी कैबरे डांसर के हत्यारे का कोई सुराग नहीं इस हेडलाइन के नीचे मुझे दिली के एक माने हुए पत्र का सूरज जोशी का नाम छिपा दिखाई दिया उसने लिखा था इन पंक्तियों के लिकक को विश्वस्त सूत्रों से यात हुआ है कि स्थानिय पुलीस की निगा में सुन्दर नगर में हुई निशा नामक कैबरे डांसर की हत्या का एक प्राइम सस्पेक्ट है वे संदिद्य व्यक्ति हर्याने के फरीदाबाद जिले का एक बहुत बड़ा उद्योग पती है जिसकी मरने वाली रखेल बताई जाती है और जिसके नाम को गोपनिय रखने में स्थानिय पुलीस हर्याना पुलीस की मदद कर रही है ये इस्तिती तब है जबकि वे उद्योग पती इस बात की कोई सफाई देने को भी तयार नहीं की हत्या के समय वे कहा था पुलीस के पूछने पर भी उसने अपनी एलबाई पेश नहीं की जबकि ये बात सर्वविदित है कि नीशा की मौत से कुछ समय पहले वे उसके साथ था सिध्धन्त तह जहां उसे दफा 302 के तह तुरंत गिरफतार किया जाना चाहिए वहां उसे अभी तक अपनी सफाई देने के लिए दिल्ली पुलीस ने तलब तक नहीं किया पुलीस तुआरा उस उद्योगपती को दिखाई जा रही नर्मी और दयानतदारी इस बात का ज्वलंत उधारन है कि किस प्रकार से पैसे वाले लोग अपने आप को काईदे कानून से उपर समझते हैं और मुल्क के निजाम की खिल्ली उडाते हैं उसके आगे भी अभी बहुत कुछ था जो कि मैंने उस वक्त नहीं पड़ा मुझे हैरानी थी कि राम कुमार अगरवाल के बारे में इतना कुछ जानते हुए अखबार वालों ने साफ साफ उसका नाम लेने की कोशिश नहीं की उसी खबर के साथ दो ऐसी तस्वीरे भी थी जो इस बात का सबूत थी कि उस रिपोर्ट ने पुलीस के महकमे में बहुत भीतर तक सेंद लगाई हुई थी उन तस्वीरों को देखकर मेरा S.P. शर्तिय आपे से बाहर हो जाने वाला था दस बजे ब्रेकफस्ट टेबल पर मेरी अपनी बीवी से मुलाकात हुई वे हमेशा की तरह परियों जैसी खुबसूरत और देवियों जैसी निर्दोश लग रही थी उसका वे रूप देखकर हमेशा की तरह एक बार गी तो मैं वे सब कुछ भूल गया जो मेरे जहन में उसके खिलाफ था ना सिर्थ भूल गया बलकि पिछली रात की अपनी कर्तूत पर बकाइदा मन ही मन शर्मिन्दा होने लगा लेकिन वह एसास वक्ती था जल्द ही मैं जुझला गया और मन ही मन अपने आपको कोसने लगा की मुझे शर्मिन्दा होने की क्या जरूरत थी शर्मिन्दा तो मेरी बीवी को होना चाहिये था जो की जूटी थी दोके बास थी बेवफा थी सजायाफता मुझरिम थी शीला अत्रे थी नीशा बड़े गौर से मेरी सूरत देख रही थी मैं उससे निगाहें चुरा रहा था नीशा ने कुछ कहने के लिए मुझ खोला ही था की एका एक टेलिफोन की घंटी बच उठी मैंने मनी मन बहुत रहत महसूस करते हुए उठकर फोन उठाया फोन मेरे एसपी का था अभी तक घर बेटे क्या कर रहे हो वह गर जा फोरण यहां पहुचो बस सहब आया मैं बोखला एक स्वर में बोला आज का अकबार देखा जी हाँ देखा मैं समझ गया कि एसपी उसी खबर की वज़े से उबल रहा था जो मैंने सुभा लोकल पेज पर पड़ी थी एक बाद और एसपी बोला अपने फोन का रिसीवर आफ मत रखा करो पुलीस के नौकरी में यह नहीं चलता रिसीवर आफ था? हाँ मैंने एक्सचेंज से मालूम किया था कि रिसीवर आफ था तुम क्या कश्मीर लग गए हो जो रात को रिसीवर आफ करके सोते हो और ऐसा क्या तुम ड्यूटी से बच जाओगे अगली बार मुझे रिसीवर आफ मिला तो मैं हवालदार को तुमारे घर बेच कर तुम्हें उठवा कर मंगवाऊंगा लेकिन उसने फोन पटक दिया मैंने भी धीरे से रिसीवर क्रेडल पर रख दिया तो पिछली रात को मेरा टेलिफोन का रिसीवर आफ था जरूर ऐसा नीशा ने किया था क्योंकि मैं तो पिछली रात घर पर था ही नहीं और मेरी वज़े से किया था ताकि अगर मैं उसे चेक करने के लिए घर पर फोन करूँ तो मुझे बिजी सिगनल बिले और मैं ये समझू कि फोन बिगड गया था हेड़कॉर्टर से बुलावा था अपार व्यस्तता का प्रजेशन करते हुए मैं बोला फॉरन पहुँचना है एसपी आसमान सिर पर उठा रहा था उसने बड़ी संजिद्गी से सहमती में सर हिलाया वह मुझे कुछ न बोली मैं एसपी के कमरे में पहुचा टोकस वहाँ पहले से बैठा था और लगता था वहाँ मेरा ही इंतिजार हो रहा था मैंने एसपी का अभिवादन किया उसने नाख से मक्खे उड़ाने के अंदाजा से अभिवादन का जवाब दिया और बड़े बिस प्रेपन से मुझे बैठने का इशारा किया मैं टोकस के बगल में एक कुरसी पर बैठ गया क्या कर रहे हो तुम सुन्दर नगर वाले मर्डर केस में वै आँख निकाल कर बोला तफ्तिश कर रहा हूं साब क्या तफ्तिश कर रहे हो जो मुझसे बन पड़ रहा है क्या बन पड़ रहा है तुमसे मैंने श्रिवास्तव और विपिन कुमार को चेक किया है वै भड़का मैंने तुम्हें कहा नहीं था कि ये किसी चोर का काम नहीं था इसलिए उस दूद वाले छोकरे के पीछे पढ़ना बेकार था और श्रिवास्तव में भी क्या रखा है मैंने तुम्हें साफ साफ कहा था कि हत्यारा श्रीवास्तव, राजकुमार अगरवाल और कृष्ण भारगव में से एक था इन में से श्रीवास्तव को निकाल दो तो बाकी बचे अगरवाल और भारगव इन दोनों में से अंधे को दिखाई देता है कि अगरवाल में ज्यादा संभावनाई है अब बोलो तुम्हें और लोगों के पीछे पढ़ना चाहिए था कि अगरवाल के पीछे तुम श्रीवास्तव और विपिन कुमार पर वक्त बर्बात करते रहे और अगरवाल के बारे में तुम कुछ भी नहीं जान पाए तब मैं भी फटपड़ा कैसे जान पाऊं उसके बारे में कुछ मैं गुसे में बोला कोई कुछ जानने दे तो सही कौन नहीं जानने दे रहा हमारे अपने भाईबंध ही नहीं जानने दे रहे टोकस से पूछिए एसपी को हर्याना पुलिस के कृपाल सिंग नामकोस इंस्पेक्टर के बारे में बताया जिससे हासिल तो हमें मदद होनी चाहिए थी लेकिन अगरवाल को प्रोटेक्ट करने की नियद से खूदी हमारे और अगरवाल के बीच में दिवार बंकर खड़ा हो गया था वे बात सुनकर एसपी बेहत गंभीर हो गया ये बात मुझे तुमने पहले क्यों नहीं बताई वे बुला पहले बताने की नौबती नहीं आई साहब टोकस बुला कल अंधेरा हो चुकने के बाद ही हम दिल्ली पहुचे थे तब तक आप यहां से जा चुके थे आज अब यह बात हम बता ही रहे हैं आपको एसपी खामोश हो गया वे कुछ शन अपने सामने पड़े पेपर वेटों से खेलता रहा उन्हें आपस में टकराता रहा तरतीब से रखता रहा अंत में जब वे बुला तो वे भड़क नहीं रहा था राजधानी में वे धीरे से बोला पुलीस की नौकरी करना बहुत कटिन है रसूक वाले लोग पर हाथ डालने से पहले दस बार सोचना पड़ता है लोग हमारे मैकमे में हमारे उपर पहुँचे तो कोई बात नहीं वे तो सीधे गरह मंदरी तक जा पहुँचते हैं इसलिए किसी बड़े आदमी के खिलाफ बहुत सोच विचार कर कदम उठाना जरूरी है लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वे काहिदे कानून से उपर हो जाता है अब तक हम राम कुमार अगरवाल को धील दे सकते थे लेकिन अब आज के खबर के छपी जाने के बाद हम ऐसा करेंगे तो कल ये भी साफ छप जाएगा कि हम ही उसे प्रोटेक कर रहे हैं ऐसा हम कते नहीं कर सकते ऐसा हम इसी लिए नहीं कर सकते कि राम कुमार अगरवाल पर हाट डलना हमारे लिए जरूरी है तुम गबराओ नहीं आज शाम से पहले वो यहां होगा नहीं होगा तो मैं खुद फरीदाबाद जाकर उसे किरफतार करके हतकडियों में यहां लियाओंगा मैंने चैन की सास ली शाम को तुम यहां हो न मैं अगरवाल को तुमारे सामने क्वेस्चन करना चाहता हूँ मैंने सेमती में सिरह लाया फिर उसने हम दोनों को डिस्मिस कर दिया अब तुम जरा बाहर आकर मैं टोकस से बोला कृष्णा भारगव की खबर लो कल ले तो ली मैंने वे बोला फिर खबर लो कल तो उसने तुमें पुछ-पुछ कर बहला दिया तभी तो कुछ हाथ नहीं लगा आज जरा अच्छी तरह से बाजा बजा कर आओ उसका और तुम मैं हिच की चाया तुम साथ नहीं चलोगे नहीं मैं बोला वहाँ तुम अकेले ही जाओ मैं कुछ और करना चाहता हूँ क्या मैं फिर हिच की चाया तुम विपिन कुमार के पीछे पढ़ना चाहते हो हाँ मेरा बाप कहा करता था कि जिस आदमी को वक्त की कदर नहीं होती वह एक एक काम को 21-21 बार करता है मैंने घूर कर उसे देखा रवी वह शिकायत भरे स्वर में बुला अभी सुना नहीं था ESP ने क्या कहा था उसने कहा था कि उस दूदवाले चोकरे के पीछे पढ़ना बेकार था और टोकस हाँ तेरे बाप ने ये नहीं कहा था कि माथत को अपने बॉस से जुबान नहीं लड़ानी चाहिए और उसे बॉस के हुक्म की तामिल बिना हुज़त के करनी चाहिए वह बॉक लाया उसने आहाद भाव से मेरी तरफ देखा ओके बॉस फिर वह बनावटी ततपरता के साथ मुझे सेल्यूट मारता हुआ बोला मुझे बहुत गलानी हुई मैंने महसूस किया कि टोकस से मुझे ऐसे पेश नहीं आना चाहिए था सॉरी मैं बोला किस बात की सॉरी पुर्ववत उसने नकली हैरानी जाहिर की तुम्हें मालूम है किस बात की सॉरी वह कुछ क्षन खामोश रहा फिर उसके चहरे पर वो मुस्कुराहट प्रकट हुई जो कि मैं देखना चाहता था दोस्ती और आत्मियता की मुस्कुराहट वापस यही मिलेंगे मैं बोला शाम से पहले उसने सहमती में सिरह लाया मैं मिंटो रोड पहुँचा वहां मैंने बड़ी सहलियत से किदारनाथ कंकड़ी की बीवी संतरा का वो पता तलाश किया जो मुझे विपिन कुमार ने बताया था संतरा का फ्लाइट एक आंट मंजिल इमारत में सबसे उपरी मंजिल पर था मैंने कॉल बेल बजाई और साथ ही दर्वाजे पर दस्तक भी दी संतरा की जो खूबिया विपिन कुमार ने बयान की थी उनके मुताबिक उसे बहुत शांदार औरत होना चाहिए था लेकिन किसी शांदार औरत की कलपना में किदारनाच जैसे घटिया गुंडे बदमाश के सोबत नहीं कर पा रहा था विपिन कुमार के सोबत में भी नहीं कर पा रहा था पता नहीं क्या शांदार था उस औरत में एक गुंडे बदमाश की उसकी गैर हाजिरी में एक सजायाफता मुझरिम से आशनाई लगाने वाले औरत कोई रिटायर्ड या सेमी रिटायर्ड वैश्या ही हो सकती थी खा घुनी तजूर बेकार धीली हुई या डल चुकी अम्मा लेकिन जिस तरी ने दर्वाजा खोला वो मेरे कलपना से एकदम विपरीत निकली वो कोई हसीना नहीं थी शांदार भी उसमें कुछ नहीं था लेकिन जो बात मेरी कलपना से मेल नहीं खा रही थी वो यह थी कि वो तो किसी सरकारी दफ्तर की कर्मचारी कॉर्पोरेशन की किसी स्कूल की अध्यापिका उसके बाल जुड़े के सूरत में बंदे हुए थे, रंग सावला और चेहरे पर किसी प्रकार का रंग रोगन पूता नहीं दिखाई दे रहा था। वे एक मामुली सूती साडी पहने हुए थी, जिसके पल्ले को उसने अपने कंधो की गीर्द इस प्रकार लपेटा हुआ था कि उसका वक्ष पूरी तरह से ढखा हुआ था। संकीली परत के नीचे माल असल में खोटा ही था। संत्रा, मैं बोला, संत्रा नाम है तुमारा। उसने अपलक मुझे देखते हुए सहमती से सिरहलाया और बोली, कौन हो तुम? इंस्पेक्टर रवी शर्मा, मैंने उसे अपना एडेंटिटी कार दिखाया। पुलीसिये? हाँ, यहां क्यों आये हो? वैं नफरत भरे स्वर में बूली, मैं तुमसे बात करना चाता हूँ, मैं किसी साले पुलीसिये से कोई बात करना नहीं चाती, एक मिनट में यहां से दफा हो जाओ, मुझसे बात करनी है तो मुझे गिरफतार करो, वारंट लेकर आओ, समझे? उसने दर्वाजा बंद करने की कोशिश की, लेकिन मैंने समय रहते चौकट और दर्वाजे में अपना पाउँ अडा दिया, फिर मैंने अपने कंदे को दर्वाजे से भेडा कर जोर से धक्का दि पल्ला उसके हाथ से छूड गया और वेअपने संतुलन कायम रखने के लिए कोशिश करती रही, उससे पहले कि वह फिर दर्वाजे के करीब पहुँच पा दी, मैंने भीतर कदम रखा और पाउँ की ठोकर से अपने पीछे दर्वाजा बंद कर दिया, वह यू मेरी तरफ जैसे मुझे रौंगते हुई कुजर जाना चाहती हूँ मैंने उसे रास्ते में ही थाम लिया और सम्मी पड़े एक सोफा चेर में धखिल दिया वा गेंद की तरह फिर उचली साले कुत्ते, कमीने, हराम्ज मैंने उसे वापिस सोफा चेर में धखिल दिया और कहर भरे स्वर में बोला अब मुझे अगर गाली निकली तो हलक से जुबान खी चलूँगा समझी? वे हाफती हुई खा जाने वाली निगाहों से मुझे देखती रही कुछ क्षण पहले ही चेना जप्ती में उसके वक्ष से साड़ी का पलू हड गया था और अब मुझे धोकनी की तरह चलती उसकी सास के साथ साथ उसका उन्नत वक्ष उठता गिरता दिखाई दिया रहा था वह नजारा मुझे इतना दिलकश लगा कि मेरा जी चाहने लगा कि मैं अभी उसे तबूच लू वह सास खीचती थी तो उसकी आधी आधी चातियां बलाउस से बाहर निकल कर आती थी और मुझे यू लगने लगता था जैसे अभी बलाउस पर सामने के तरफ लगे बटन तड़ाक तड़ाक करके तूटने लगेंगे मुझे विपिन कुमार ने बेजा है उसकी चातियों पर से जवरन अपनी निगाह हटाता हुआ मैं बोला तो मैं क्या करूँ वे बोली ऐसे ही मत खामखा भौकती रहे पहले मेरी बात सुन बात सुन ले पहले क्या सुनू मुझे तेरी और विपिन की मौझूदा रिष्टेदारी की पूरी वाकफियत है तो क्या हुआ विपिन एक कतल के केस में फज गया है उस केस में जेल तो वह जाएगा ही उसे फासी भी हो सकती है वो प्रोबेशन पर छूटा हुआ सजायाफता मुझरिम है इस बात से तो बेखबर नहीं होगी तो हिस्ट्री शीटर केदार की बीवी तो है ही तेरा खुद का भी कोई रेकॉर्ड हो सकता है जो की मुझे देखना पड़ेगा इस लिहाज से विपिन के बखेडे में तो तू भी लपेडी जा सकती है खामखा? हाँ, खामखा मैंने क्या किया है? कुछ तो किया होगा मैंने कुछ नहीं किया किया नहीं तो पुलिस के कहर से निजात पा जाएगी लेकिन अपने खसम के कहर से फिर भी नहीं बच पाएगी उसे जब मालुम होगा कि उसकी पीट पीचे तो विपिन के साथ सोती थी तो जेल से छूटने पर ही जो पहला काम वक करेगा वो ये होगा कि वो तेरी गर्दन रेद देगा उसे किसे पता लगेगा? वो तो जेल में है उसे मैं बताऊंगा तू क्यूं बताएगा? तेरी मेरी क्या दुश्मनी? अभी नहीं है लेकिन आगे हो सकती है आगे कब? जब तू मुझे स्योग नहीं देगी जब तू मेरे से बाहर जाने की कोशिश करेगी कुटा? गालिया बहुत बक्ती है तू ऐसा सब के साथ करती है या सिर्फ पुलीस वालों के साथ? सब कुट्थे थोड़ी होते हैं मैं आपे से बाहर हो गया ठेर जा हरामजादी मैं दाथ पीस्ता हुआ उसकी तरव छप्टा मैं उसके सिर्फ पर पहुँच गया लेकिन उसने मेरे संभावित आकरमंट से अपना कोई बचाव करने की कोशिश नहीं की वे बड़ी निडरता से अपलक मुझे देखने लगी मैं ठिटका रोक क्यों गए? वो चैलेंज भरी स्वर में बूली जात क्यों नहीं दिखाता अपनी जपटता क्यों नहीं वैसे ही जैसे कुटा हड़ी पर जपटता है मैंने जोर से दाथ किट किटा है वे जोर से हसी साला कुटा तुझे मेरे से डर नहीं लगता साली मैं बोला तेरे से डर? क्यों? तु क्या हवा है? पुलीस वालों से तुझे कोई खास नफरत मालूम होती है वो एक बड़ी वैशिली करकश हसी हसी कोई पुलीसिया मिला नहीं तुझे बहुत मिले है कभी कोई संत्रे के तरह निचोड कर रख देगा तुझे तु भी तो पुलीसिया है तु कोशिश करके नहीं देखेगा मुझे भड़का मत नहीं तो सचमुझ छील के रख दूँगा सच मुझ संत्रा बना दूंगा तेरा जा जा बड़े आया छील के रख देने वाला संत्रा का संत्रा बनाने की कोशिश में यहां तेरे जैसे कई आय और कई चले गए मैं महसूस कर रहा था कि वे मुजोर घोडी धंकी या जोर जबर्दस्ती से काबू आने वाली नहीं थी वैसी जोर जबर्दस्तियां और धंकियां सेहने की वो आदी मालूम होती थी शकल सूरत भी कितनी ब्रहमक हो सकती थी मुझे पैंतरा बदलना ज़रूरी लगा मैंने अपनी भीची हुई मुठी खुल जाने दी घर में पीने विने को कुछ नहीं रखती मैंने बदले सुर में पूछा किस के लिए? मेरे लिए? महमान के लिए? तू महमान थोड़ी है? तू तो कुट्ता है घर आया कुट्ता भी तो महमान होता है होता है तो मेरा खून तो पी ही रहा है न तू? मैं इससे किसी कम गर्म चीज की बारे में सवाल कर रहा था क्या पिएगा इस बार उसका स्वर भी बदला जो पिलाएगी मैं जानमुझकर उसके उन्नत वक्ष पर निगाहा गड़ता हुआ बोला कमीना वह मेरा मंतव्य समझ कर बोली उसने अपना वक्ष ढखने का नाटक सा किया विसकी पिएगा पिलाएगी तो जरूर पिऊंगा लेकिन एक बात याद रखना क्या उसमें जहर मिला होगा पहले पैग में ना बाज में तो संत्रे के रस में पिलाएगी वे हसी अच्छी बात है वे उठती हुई बोली तो भी क्या याद रखेगा वे उठकर किचन में चली गई थोड़ी दिर बात जब वे वापस लोटी तो उसके हाथ में दो ग्लास थे उसके हाथ में थमें ग्लासों की जगा मैंने बारी बारी से उसकी दोनों चातियों को नहारा जहर किसमे है मैं बोला हरामी वे मेरे हाथ में एक ग्लास धकेलते हुई तनिक प्रशनसात्मक स्वर में बोली मैंने उसके ग्लास से ग्लास टकराया और विस्की का एक घूट भरा मुझे वह घूट निगलना मोहाल हो गया ग्लास में जरूर आधी से ज्यादा विस्की थी संत्रा ने गड़गड एकी सास में अपना तीन चौथाई ग्लास खाली कर दिया वह दिवान पर बैट गई और मेरी तरफ देखने लगी मैं भी दिवान पर उसके समीप जा बैठा उसने एतराज ना किया वह कुछ क्षण अपलक मेरी तरफ देखती रही क्या चाहते हो अंत मेवा धीरे से बोली जो मैं चाहता हूँ मैं गंभीरता से बोला उसका अंदाजा तो तुमें हो ही चुका होगा नहीं, नहीं हो चुका मैं तेरे जैसी सहायरी नहीं मैं पुलीस भी तो नहीं मैं तेरे और विपिन के बारे में जानना चाहता हूँ क्या जानना चाहता है सब कुछ सब कुछ क्या जैसे विपिन को कब से जानती हो कैसे जानती हो कितना जानती हो वगेरा वगेरा ये तुने सच कहा था कि वे किसी कतलक के केस में लपेटा जा सकता है बिल्कुल सच कहा था अच्छा उसने अपना गलास खाली करके एक और कर दिया और फिर बड़ी संजिदगी से बोली विपिन दरसल केदारे का पुराना दोस्त था वह केदारे के लिए काम करता था और उसी के किसी बखेडे के चकर में जेल गया था चार महीने पहले जब जेल से छूटा था तो पहली बार वो यहां आया था सच पूछो तो मैंने ही उसे लिफ्ट दी थी किदारा जेल में था और मुझे किसी मर्द का सहरा चाहिए था वह लड़का मुझे पसंद आया था वह मेरी जिस्मी भूख तो पूरी करता ही था साथ में यह गरभार चलाने में भी मेरी मदद करता था कैसे? रुपे पैसे से? हाँ रुपिया पैसा है उसके पास? हाँ ऐसी बात है तो वह दूद सप्लाइ करने का मामूली काम क्यों करता है? ओट के लिए दिखावे के लिए यह जाहिर करने के लिए कि वह सचमुच सुदर गया है और इमानदारी की रोटी कमाने लगा है I see अंधा तो तु है नहीं इसलिए तुने देखा ही होगा कि मैं स्टाइल में रहती हूँ और खाने पीने की शौकीन हूँ ऐसे काम फोकट में तो होते नहीं यह विस्की जो तु पी रहा है एरिस्ट्रोक्रैट प्रीमियम है समझा मैं कोई काम खास तो करती नहीं और केदारा पीछे मुझे कोई कारू का ख़जाना नहीं सौप गया इस लिहाज से अगर मैंने विपिन से घट जोड़ किया तो क्या बुरा किया जब केदारा जेल से छूट कर आएगा तो मैं विपिन को छोड़ दूगी वो खतरनाक दादा है तुझे डर नहीं लगता कि अगर उसे तेरी करतूत का पता लग गया तो वो क्या कहर ढ़ाएगा लगता है लेकिन मुझे उमीद है कि केदारे को कुछ पता नहीं लगेगा हम् मैं एक तनहा औरत हूँ और जिन्दगी के ऐसे मोड पर पहुँच चुकी हूँ जहां किसी मर्द के सहारे के बिना मेरी जिन्दगी नहीं चल सकती अगर तू सच कह रहा है कि विपिन किसी कतल के केश में लपेटा जा सकता है तो ये मेरे लिए बहुत मुश्किल की बात होगी फिर मुझे कोई नया मर्द तलाश करना पड़ेगा मर्द या मुर्गा एक ही बात है मर्द भी तो मुर्गा होता है और मुर्गा भी मर्द होता है मैं हसा वेसे वे उच्शुक स्वर में बोली किसका कतल हुआ है तू अगवार नहीं पड़ती नहीं क्यों अनपड़ है मैं वह बड़े गर्व से बोली इंटर पास हूँ यानि कि आदेतन अगवार नहीं पड़ती हाँ मैंने उसे एक कतल की बाबत बताया वह गिरिफतार है उसने पूछा वो बात छोड़ मैं बोला पहले तू मेरे सवाल का जवाब दे पूछ तू यहां अकेले रहती है तू कबूल करती है कि तू विपिन के साथ सोती है फिर वो यहीं तेरे साथ क्यों नहीं रहता रहता है कहीं कहीं दिन रहता है मेरा भी यहीं ख्याल था अब तु मुझे सुमवार की बात बता उस दिन कब से कब तक वो यहां तेरे साथ था कब से कब तक क्या वो मेरे साथ था ही नहीं क्या मतलब मैंने तो एक हफ़ते से उसकी शकल नहीं देखी क्या वे एक हफ़ते से यहां नहीं आया मैंने अपना वेश्की का ग्लास खाली किया मेरा धिमाग बहुत तेजी से काम कर रहा था विपिन से हुए अपने वार्तलाब की हर बात मुझे याद थी बज गया अंत में मैं बोला क्या? वह बुली बाजा किसका? तेरे यार का विपिन का क्यों? तू कहती है कि तूने हफते से उसकी शकल नहीं देखी और वो कहता है कि सुमवार यानि की कतल वाले दिन दोपहर से लेकर रात के ग्यारा बजे तक वो तेरे साथ था ओ, सालेप पुलीसी है? बना दिया न मुझे बेवकूफ मैं हसा वो यहां नहीं था इसका मतलब ये थोड़ी है कि वो मारने वाली की फ्लैड पर था और वो उसका कतल कर रहा था? वै बोली अगर इसका मतलब नहीं है तो उसने जूट क्यों बोला? वै सज बोलता और साफ साफ बताता कि हगिकतन वो कहा था? ला क्या? ग्लास मैं और ड्रिंक बना कर लाती हूँ नहीं मुझे और नहीं चाहिए मेरा इतने से ही सर घुम रहा है साला? वै तिरसकार पूर्ण स्वर में बोली कभूतर मैं खामोश रहा वो किचन में गई और अपने लिए ड्रिंक बना लाई तब तक की पी का उस पर कोई असर नहीं दिखाई दे रहा था वै फिर दिवान पर आकर बैट गई और नए जाम का घुट भरके बोली अब तू विश्वास नहीं करेगा किस बात का? कि विपिंज सोमवार यहां आया था मैं हसा वह एक एक शब्ट पर जोर देती हुई बुली सोमवार यहां आया था तो पहले तुने यह क्यों कहा कि तुने एक हफ़ते से उसकी शकल नहीं देखी? मैं अपने आपको किसी जमेले से बचाना चाहती थी लेकिन जब ज्योही मुझे यह लगा कि मेरा ऐसा कहना उसे बुरी तरह फसा देगा तो मैंने असल बात बताने का फैसला कर लिया और असल बात यह है कि सोमवार दुपहर को वो यहां आया था हाँ और मेरे सुर में व्यंग का पुट था राद ग्यारा बजे तक यहां रुका था हाँ क्या सबूत है मैं कह रही हूँ क्या कहने यानि कि तेरा कहना और सत्यवादी हरीश चंद्र का कहना एक ही बात हो गई वै सचमुच यहां था तेरे साथ तेरी गोद में हाँ ग्यारा घंटे तूसे अपनी गोद में लिये बैठी रही नहीं बीच में हम वीडियो देखते रहे थे तेरे बास वीडियो है उस दिन था किराय का बारा से रात ग्यारा तक वह एक शन के लिए भी यहां से बाहर नहीं निकला था एक बार वो जो फिल्में हम देख चुके थे उनकी जगा नई फिल्म लेने के लिए गया था कहां शंकर मार्केट क्या शबूत है कि वो यहां से शंकर मार्केट ही गया था और आगे सुंदर नगर निशा का कतलक करने नहीं गया था वीडियो के सेट लाइबरेरी वाला उसकी गवाही देगा कि वे वहां आया था लेकिन वो यहां से निकल कर वहीं गया था कहीं और नहीं गया था इस बात की कौन गवाही देगा एक जगे गया आदमी क्या दो जगे होकर नहीं आ सकता उसे जवाब न सूजा नीशा के कतल की बात बाताते समाए मैंने उसे कतल का संभावित वक्त नहीं बताया इसी बात को ध्यान में रखते हुए मैंने उससे पूछा नई फिल्म लेने वह यहां से कितने मज़े गया था शाम को गया था वह बूली वक्त का कोई अंदाजा यही कोई पांच साड़े पांच का वक्त होगा और लॉटा किस वक्त था मुझे ध्यान नहीं क्यो ध्यान नहीं क्योंकि हम वीडियो देखते वक्त साथ साथ ड्रिंक भी कर रहे थे उसकी जाने की बात जब मैं पीछे अकेली रह गई तो नशे में मुझे नींद आ गई इसलिए मुझे ठीक से मालूम नहीं कि वह कितने बज़े लोटा एका एक उसे वह सवाल पूछना सूजा जो उसे बहुत पहले सूजना चाहिए था उस लड़की का कतल किस वक्त हुआ था एक बात सोची है तुने उसके सवाल को नजर अंदास करते हुए मैं बड़े कठोर स्वर में बोला क्या कि विपिन अगर कतल के इल्जाम में नब गया तो साथ में तेरा भी बाज़ा बच जाएगा मेरा खामखा मैंने क्या किया है तू हत्यारे की सयोगिनी है तूने उसकी खातिर जूट बोलकर उसे बचाने की कोशिश की है मैंने कोई जूट नहीं बोला तू मुझे जिसकी मर्जी कसम खिलवा दे तेरे जैसी औरतों की कसमे मेरे लिए कोई नई बात नहीं लेकिन अपनी खैरियत चाती है तो ठीक से याद करके बता कि वह किस वक्त वापिस लोटा था वो सोचने लगी अब वतनिक भेभी दिखाई देने लगी थी मैं बड़े बेज ब्रेपन से उसके बोलने की प्रतिक्षा करने लगा मेरे ख्याल से अंत मेवा बोली वो कोई छे साड़े छे बजे लोटा था यानि कि एक देड़ घंटे वे यहां से गायप रहा था हाँ यहां से शंकर मार्कित जाने में इतना वक्त तो नहीं लगता ये बात तो है लेकिन अगर वे आगे सुन्दर नगर भी गया हो तो इतना वक्त लग सकता है तुम्हारी जानकारी के लिए कतल पांच और छे बजे के दर्मियान हुआ था यानि कि उस वक्फे में हुआ था जिसमें की विपिन यहां से गैर हाजिर था अब वे साफ साफ फिक्रमंद और डरी हुई दिखाई देने लगी उसके बाद उसके मिजाज ने अनुखी करवट ली वह बकाइदा विपिन की पैरवी करने लगी और मुझे उसकी बेगुनाही का विश्वास दिलाने का पुर्जोर कोशिश करने लगी मुझे जेल में बंद उसके पती केदार के किसमत पर तरस आने लगा कैसी बेवफा बीवी हासिल हुई थी उसे फिर मुझे अपनी बीवी का खयाल आया क्या फर्क था दोनों में सिवाए इसके कि उसका पती आजाद था और संतरा का पती जेल में था सिवाए उसके कि मेरी बीवी को मुझे धोका देने की अपेक्षा कृत कम सुविधा पराप्ती दोनों जूटी थी दोनों धोके बास थी दोनों बेवफा थी दोनों ने अपने पतियों के पीट पीछे यार पाले हुए थे मुझे लगा मुझे केदार पर नहीं खुद अपने आप पर तरस आना चाहिए था वै विपिन की हमायत में बोल रही थी और मैं सोच रहा था कि मैं इस औरत का भाला कैसे विश्वास कर सकता था मेरा ध्यान उसकी बातों में नहीं उसका अपनी व्यक्तिगत लाप के लिए कोई इस्तुमाल सोचने में था मैं कोई ऐसी तरकीव सोच रहा था जिससे वैस्तिती मेरे उस मिशन में मेरी सहायक सिद्ध हो सकती जिसके अंतरगत में अपनी बीवी की जान ले लेना चाहता था बसकर एका एक मैं उकता कर बोला बहुत हुआ अब और कब तक कान खाएगी वै खामोश हो गई उसने आहत भाव से मेरी तरफ देखा साली नौटंगी बाज जाकर मेरे लिए ड्रिंक ला उसके चहरे के भाव बदले और ऐसे भाव आये जैसे मैंने उसे उसका पसंदीदा काम बता दिया हो वै उठकर किचन में चली गई कुछ किशन बाद विस्की के दो गलास के साथ वापस लोटी उसने आगे जुक कर एक गलास मुझे पेश किया मैंने दिखा उसके बलाउस के ऊपर के दो बटन खोले थे पहले तो सारे बटन बंद थे जरूर अभी जब वै किचन में गई थी तो जान मूच कर उन्हें खोल कर आई थी अपने उन्नत औरोजों का मुझे नजारा कराने के लिए जो कि उस वक्त मुझे हो रहा था साली मुझे रिजाने की कोशिश कर रही थी उसके बारे में मेरा पहला अंदाजा अब सौ फिसदी गलत साबित हो चुका था अब वह मुझे कोई कलर्क कोई अध्यापिका या कोई सोशल वर्कर नहीं लग रही थी अब वह मुझे साफ साफ वही लग रही थी जो कि वह थी वैश्या मैंने अपनी तरफ बड़ा गलास थामने की जगे उसकी कलाई थाम ली उसने एतराज ना किया वो बड़े अशलील ढंक से मुझकराई मैंने बारी बारी दोनों गलास उसकी गिरप्ट से आजाद किये और करीब पड़े स्टूल पर रख दिये मैंने उसकी कमर में हाट डाल कर उसे अपनी तरफ खीचा तो वो मेरी गोध में आ गई उसने अपनी दोनों बाहे मेरे गले में डाल दी मैं उसे बुरी तरह से अपने साथ बीचा और अपने दातों में लेकर उसके होट और गाल काटने लगा वे चीक ने करहाने लगी दर्द से नहीं, आनंद के अतिरेक से मेरा मन उसके प्रती ग्रणा से भर उठा गैर मर्द की बाहों में, उस हरामी पिल्ले राजेश की बाहों में ऐसे ही मेरी बीवी आनंद भरी सिसकारिया भरती होगी बीवी का खयाल आते ही मैंने उसे यू नोचना खसोटना शुरू कर दिया जैसे अपनी बीवी का सारा गुस्सा मैं उसी पर उतारना चाहता था वे लता की तरह मुझसे लिपट गई दिवान की चुले हिलती रही अभिसार के दोरान उसे गालिया देता हुआ और जलील करता हुआ मैं उसे समझाता रहा कि मैं उसे किस बात की उमीद कर रहा था वे यू हामी भरती रही जैसे कृत्य के दोरान यू गालिया खाने की और जलील होने की उसे आदत थी और वे अपने उपर चड़े मर्द का ऐसा व्यवार पसंद करती थी अंत में मैं उससे अलग हटा उस क्षण व दिवान पर संपूर्ण नगनावस्था में पड़ी थी और उसके चेहरे पर तुरुपती के ऐसे भाव थे जैसे कोई बिल्ली धेर सारी मलाई चाट कर हटी हो मैंने उसकी तरफ पीट कर ली और अपने कपड़े विवस्तित करने लगा कुछ क्षण बाद मैं वापिस उसकी तरफ गूमा कल मैं फिर आऊंगा मैं सक्त स्वर में बोला सुबह ही आऊंगा दस बजे के करीब उस वक्त विपिन मेरे साथ होगा तुने समझ लिया है ना कि तुने क्या कहना है उसने सहमती में सेरहलाया मूँ से वह कुछ न बोली मैं वहां से विदा हो गया उस वक्त मेरे भीतर नफरत का लावा उबल रहा था संत्रा के लिए अपनी बीवी के लिए खुद अपने लिए सबसे ज्यादा अपने लिए मैंने बड़ा लानती काम किया था मैं थाने पहुचा टोकस मुझे कैंटिंग में मिला बड़ी कड़क खबर है मुझे देखते ही वह बोला विपिन के बारे में मैंने उसके सामने बैठते हुए पूचा क्रिशना भारगव के बारे में सुनोगे तो फड़क जाओगे क्या खबर है सोमवार को यानि कि जिस रोज नीशा की हत्या हुई थी भारगव नीशा के साथ उसके फ्लैट में था अच्छा मैं हैरानी से बोला वो तो कहता था कि उसने एक हफ़ते से नीशा की सूरत भी नहीं देखी थी कहता ही तो था हकीकत में सोमवार शाम को वे न सिर्फ नीशा से मिला था बलकि उसकी उससे खूप तकरार भी हुई कैसे जाना तफ्तीश से जाना वे अकड कर बोला हाथ पाव हिला कर जाना और कैसे जाना मैंने एक सिगरेट सुलगा लिया मेरा बाप कहा करता था कि मेहनत कभी जाया नहीं जाती कैसे जाना मैंने अपना प्रश्न दोराया आज मैं कृष्णा भरगव की आसिफली रोड पर स्थिट एडवरडाइजिंग एजनसी वाली आफिस में गया था वहां भरगव अभी पहुचा नहीं था उसके इंतिजार में मैंने वहां के स्टाफ से कुछ पूच्छताच की तो मुझे मालम हुआ कि भरगव का वहां काम करने वाली गरीमा सहाय नामक एक आर्टिस से अफैर है था मैं गरीमा सहाय से मिला मेरी पुलीस की वरदी पर निगाप पढ़ते ही वे घबराई और बहुत नर्वस दिखाई देने लगी जबकि अभी मैंने उससे यहां तक भी नहीं बताया था कि मैं वहां किस फिराख में आया था मुझे डाल में काला दिखाई देने लगा वे ठिटका इस डाल की काले की बाबत तुम्हारे बाप ने कुछ नहीं कहा था नहीं कहा था कहा होता तो अब तक दोहरा चुका होता खेर आगे आगे लंबी कहानी को मुक्तसर करके सुनाओं तो बात ये निकली कि भारगव का गरीमा से अफैर तो यकीनन था लेकिन पिछले छे महिनों से वे नीशा के पीछे पड़ावा था और गरीमा को इस बात की खबर थी उसे भारगव और नीशा के गर्चोड की बात तब मालम होई थी जबकि वे किसी भी दिन यहां उमीद कर रही थी कि भारगव उसके आगे शादी का प्रस्ताव रखेगा गरीमा की दिल को चोट पहुचना स्वाभाविक था फिर भारगव के वेवार में भी तब्दिली आने लगी वे गरीमा की तरफ से ठंडा पढ़ने लगा गरीमा उसके इस रवये से बहुत आग बबुली हुई लेकिन वे सिवा एक खून का घूट पिकर रहे जाने के कुछ नहीं कर सकती थी फिर वह कहती है कि नीशा के कतल वाले दिन भारगव तीन बजे के करीब एक आएक आफिस से चला गया था वह अपनी पार्टनर को ये बता के गया था कि उसकी इंबैसेडर में एक क्लाइन्ट के साथ अपॉइंट्मेंट थी गरीमा कहती है कि उसे पक्की तरह मालूम था कि उसकी कोई अपॉइंट्मेंट नहीं थी यानि कि वह जरूर नीशा से मिलने गया था उस रोज उसने आर या पार जैसा कोई फैसला भारगव से करने का निश्चे कर लिया था ऐसा पड़ाक्षिप जैसा इरादा किस लिए? वे घर्बवती जो थी? भारगव से? और किस से? एक ही तो बॉइफरेंड था उसका I see वे कहती है कि वे पहले एमबेसिडर ही गई थी लेकिन भारगव वहाँ पहुचा तक नहीं था फिर वे सुन्दर नगर उसके फ्लैट पर पहुची वे वहाँ भी नहीं था फिर हिम्मत करके उसने निशा के फ्लैट की कॉल बेल बजा दी रवी भारगव वही निकला वहां तीनों में खूप तमाशा बना वहां गुस्से में भरी गरिमा ने नीशा को बता दिया था कि वे भारगव की मंगेदर थी और उसके होने वाले पती के पीछे पढ़ने का कोई हक नहीं था उत्तर में नीशा बोली के वे नहीं बलकि उसका खतित होने वाला पती ही उसके पीछे पढ़ा हुआ था और वे बड़े शौक से उसे वहां से ले जा सकती थी गरिमा भारगव को वहां से ले जाने में काम्याब ना हो सकी भारगव ने उसे ये समझा बुजा कर उसके घर बेज दिया कि जिसे करके वह सीधा उसके पास पहुचेगा गरिमा उसका कहना मान कर अपने घर चली आई लेकिन वहां प्रतिक्षा ही उसके पलने पड़ी भारगव वहां कभी नहीं पहुचा यानि कि अभी पांच बजे के बाद भी वह वही था जाहिर है पांच तक उसकी वहां मौझूदगी तो तस्दीक शुदा बात है उसके बाद भी अगर उसने फॉरण वहां से कुछ कर जाना था तो वह गरिमा के साथ ही न चला जाता हम्दू अगर इस बखेड़े में फस्ता है तो उसे खुशी होगी खुशी नहीं होगी तो अफसोस भी नहीं होगा हम्दू बहराल उसकी गवाही निर्विवाद रूप से यही साबित करती है कि हत्या के समय के आसपास भारगव निशा के पास उसके फ्लाइट में था अकेला था और वहाँ जगड़े फसाद और तकरार का माहौल स्थापित था अब बोलो मैं नहीं कहता था कि कल भारगव ने तुम्हें पूच पूच कर बहला दिया था वे खामोश था भारगव से बात हुई तुमारी मैंने पूचा अभी नहीं अभी वे मेरे काबू में नहीं आया मेरी उसके ऑफिस में मौजूदगी तक वे वहाँ नहीं पहुचा था अब शायद पहुच गया हो शायद मैंने घड़ी देखी शाम होने में अभी काफी वक्त था मैं भारगव से मिलना चाहता हूँ मैं बोला उसके ऑफिस में चला जाए जरूर क्या हर्ज है फोरण ठीक है वे एक अत्याधुनिक पूरी तरह से वातानो कूलित नहायत शांदार ऑफिस था भारगव के बारे में पूछने से पहले हमने गरीमा सहाय के बारे में पूछा मालुम हुआ कि उसकी एकाई तबियत खराब हो गई थी इसलिए हाफडे के बाद छुटी लेकर वे घर चली गई थी भारगव उफिस में मौझूद था एक चपरासी ने हमें उसके कैबिन में पहुचाया वे एक फिल्म अभी नेताओं जैसी खूपसूरती और सजधज वाला आदमी था सूरत से जितना जहीन लगता था उतना ही वह डरपोग भी निकला टोकस ने उसे मेरा परिचे दिया उसने मुझसे हाथ मिलाया मुझे उसके हाथ में कमपंच साफ मैसोस हुआ हम उसके सामने बैठ गए उस पर मनो विज्ञानिक प्रभाव छोड़ने के लिए बोलने से पहले मैंने उसे खूरना आरंब किया वह बीचेनी से पहलू बदलने लगा मिस्टर भारगव मैंने जान बूच कर ना समझ आने वाला सवाल किया क्या जवाब है आपके पास किस बात का वह नर्वस भाव से बोला इस बात का कि नीशा के हत्या के समय के आसपास आप उसके फ्लैट में थे कैसे जाना वह घबरा कर बोला ये मेरे सवाल का जवाब नहीं जरूर गरीमा सहाय ने बताया होगा किसी ने भी बताया हो आप ये बताये कि ये सच है या नहीं गरीमा के सिवाए वह यू बोला जैसे अपने आपको समझा रहा हो ये बात और कोई आपको बता नहीं सकता था और कोई इस बात को नहीं जानता मिस्टर भारगव मैंने आप से एक सवाल पूछा है हाँ हाँ पूछा है अप मैं अपने वकील को यहां बुला सकता हूँ किस लिए आपके तरफ से इस सवाल का जवाब देने के लिए नहीं उसकी कानूनी राय हासिल करने के लिए किस बाबत इसी बाबत की मैं आपके किसी सवाल का जवाब देने के लिए बात दे हूँ या नहीं ये तो मैं ही आपको बता देता हूँ आप? जी हाँ आप मेरे किसी सवाल का जवाब देने के लिए बात देने है मेरा मतलब है इस वक्त बात देने है मतलब? मतलब यह कि अगर आप मेरे सवाल का जवाब नहीं देंगे तो मैं आपको संदिह के आधार पर गिरफतार कर लूँगा फिर पुलीस लॉक अप में ही आपकी अपने वकील से बुलाकात मुम्किन होगी और तब वहे आपको यही राय देगा कि अगर आप हत्यारे हैं आपके हाथ में है कि इस नतीजे पर आप आज रात कल दोपहर तक लॉक अप में बैट कर पहुचना चाहते हैं या अभी पहुचना चाहते हैं मैं बेगुना हूँ वह भेभीत भाव से बोला वेरे गुड इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है गरीमा सहाय को मुझसे शिकायत है वे मुझसे खफा है इसलिए उसको मेरे खिलाफ निश्पक्स गवा नहीं माना जा सकता कबूल अगर मुझे अपनी इस बात से इतफाक ना होता तो मैं इस वक्त यहां आपके सामने ना बैठा होता तो मैं आपको अपनी सफाई का मौका ना दे रहा होता अब कह डाली अपनी कहानी और जूट से परहेजी रखिएगा जूट चलने वाला नहीं है और सच बोलने का भी आपको दूसरा मौका कम से कम मैं तो नहीं देने वाला मैं आपसे जूट नहीं बोलूँगा जानकर खुशी हुई काश टोकस व्यंग पूर्ण स्वर में बोला यही भावना आपके मन में तब भी होती जब मैंने आपका पहली बार बयान लिया था तब कोई वजह थी मैं धीरे से बोला क्या वजह थी पहले वे वजह ही बता दीजिए मैं इस एड़टाइजिंग एजिंसी का मालिक नहीं पार्टनर हूँ मालुम है लेकिन यह मालुम नहीं होगा कि जिस शक्स का मैं पार्टनर हूँ वो मेरा सगा चाचा है तो मेरा चाचा पुराने जमाने का आदमी है और कुछ मामलों में बहुत सक्त मिजाज है मिसाल के तोर पर वहिया बरदाश नहीं कर सकता था कि उसके भतीजे का दफ्तर की किसी महीला करमचारी से कोई अफैर हो गरीमा उस रोज यहां से नौकरी छोड़कर मेरे पीछे पीछे गई थी मैं सोमवार शाम को नीशा के फ्लैट में था और गरीमा उपर से वहां आ गई थी उसने वहां मुझे अपना मंगेतर बताया था यह बात अगर मेरे चाचा को पता लगती तो वह बहुत लाल पीला होता मैं उसका सगा भतीचा हूँ उसकी दिवंगत भाई की एक लोती निशानी हूँ वह मुझे तो डाट फटकार कर ही तसलिक कर लेता लेकिन गरीमा को वह शर्तिय नौकरी से निकाल देता मैं जानता हूँ कि गरीमा को इस नौकरी की कितनी सक्ट जरूरत है उसकी भलाई की खातिर मैंने इस मामले में खामोश रहना ही मुनासिब समझा था हम अब सच क्या है वह भी जरा तर्तीब से जरा तफसील से सुनाई है उसने सुनाया उसने कुबूल किया कि वह निशा के फिराक में था वे एक ही इमारत में रहते थे इसलिए वहां उनका आमना सामना होना तो स्वाभाविक था उसे निशा बहुत पसंद आई थी और उस बात में कोई बुराई दिखाई नहीं दे रहे थी कि वे एक कैबरे डांसर थी मैंने उससे कोई शादी थोड़ी करनी थी मैं तो उससे मौज लेने का रिष्टा स्थापित करने का ख्वाईश मंद था ऐसा ही रिष्टा आप गरीमा से भी स्थापित किये हुए थे मैं बोला उसे शादी का जहासा दे कर तोकस बोला यह बात गलत है वे विरोध पूर्नस्वर में बोला मैंने गरीमा से कभी नहीं कहा था कि मैं उससे शादी कर लूँगा लेकिन वो तो आप से यहीं उम्मिद कर रही थी तभी तो उसने अपना सब कुछ आपके हवाले कर दिया सब कुछ? वे गर्बवती है अच्छा? मुझे मुझे नहीं मालुम था अब आप यह कहेंगे कि उसने किसी और से मुझ काला किया होगा नहीं कहूंगा अगर वे गर्बवती है तो इसके लिए मैं ही जिम्मिदार हूँ आप उससे खिलवाड कर रहे होंगे मिस्टर भारगव टोकस बोला लेकिन वे आपके प्रती बहुत गंबीर थी इसलिए उसने नीशा को यह कहा था कि आप उसके होने वाले पती थे और मैं बोला जाहिर है कि इसलिए वे आपके पीछे-पीछे नीशा के फ्लैट पर पहुंच गई थी नीशा से आपकी हिफाज़त करने के लिए मेरी हिफाज़त करने के लिए जी हाँ मुझे ऐसी किसी हिफाज़त की जरूरत नहीं थी वो तो समझती थी या उस जैसी कितनी लड़कियों से कैसा रिष्टा है आपकी जाती जिन्दगी में दखल देने का हमारा कोई राद नहीं हम सिर्फ ये जानना चाते हैं कि सोमवार शाम को आप यहां से उठकर नीशा के फ्लैट पर क्यों गए और वहाँ आपने क्या किया सुनिये मुझे कुछ दिन पहले ऐसा एहसास हुआ था कि नीशा एका एक मुझसे उखणने लगी थी मेरे जित करने पर उसने मुझे बताया कि किसी गरिमा नाम की लड़की ने उसे फोन किया था और कहा था कि मैं उसका होने वाला पती था इसलिए नीशा उसका पीछा छोड़ दे मैं बोली कि वै आशिकी की ऐसी किसी फिल्म त्रिभूज का एक कोण नहीं बनना चाती थी मैं उसे समझाना चाता था कि वै बात सच नहीं थी और गरिमा ने जो कुछ कहा था इसलिए की भावना से प्रेरित होकर कहा था नीशा को यह समझाने की नियत से मैं सोमवार शाम को उसके फ्लैट पर गया बड़ी मुश्किल से तो मैं मुझसे मिलने को तयार हुई थी मैं उसे डिनर पर इन्वाइट करना चाता था लेकिन वो मानी नहीं थी क्यों क्यों क्योंकि बखौल उसके वह पहले ही किसी और का डिनर का निमांतरन सुईकार कर चुकी थी उसने मुझे इतनी ही इजाज़त दी थी कि डिनर टाइम से पहले मैं उसके फ्लैट पर उससे मिलने आ सकता था आप तीन बजे यहां से गये थे हां सीधे निशा के फ्लैट पर नहीं पहले मैं रास्ते में एक जगा रुका था फिर मैं अपनी फ्लैट पर गया वहां मैंने नहा दोकर कपड़े बदले थे और फिर मैं निशा के फ्लैट पर पहुचा उस वक्त वक्त क्या रहा होगा घड़ी तो मैंने नहीं देखी थी अगर मुझे पता होता कि बाद में पुलीस द्वारा ऐसा सवाल पूछे जाने वाले थे तो मैं ज़रूर देखता अंदाजा ही बताईए अंदाजा तो पांच के आसपास के वक्त का ही है निशा फ्लैट में अकेली थी? हाँ और उसकी पूशाक बता रही थी कि दर्वासा खोलने के लिए वो बेडरूम से उठकर आई थी वैसे भी मुझे बाहर ड्रॉइंग रूम में बिठाने की जगे वे मुझे भीतर बेडरूम में अपनी साथ ले गई फिर? फिर मैंने अपनी सफाई देनी शुरू की लेकिन निशा पर उसका कोई असर नहीं हुआ गरीमा ने उसे कुछ ज्यादा ही विश्वास दिला दिया था कि मैं उसका होने वाला पती था हर बार निशा ने यही कहा कि अब मुझे उससे मिलना जुलना बंद कर देना चाहिए वे किसी जहमेले में नहीं पसना चाहती थी इसलिए अब वे मेल मुलाकात बीमानी थी उसके उस जवाब की आप पर क्या प्रतिक्रिया हुई? प्रतिक्रिया तो बुरी ही हुई बहुत गुस्सा आया मुझे बहुत तोहिन लगी मुझे अपनी वह साफ साफ मुझे दुद्कार रही थी वो कोई चरित्रवान लड़की तो थी नहीं फिर उसे इस बात से क्या इतराज होना चाहिए था कि मेरा किसी और लड़की से अफैर था लेकिन वह तो मेरे साथ यूँ पेश आ रही थी जैसे वो कोई खांदानी कुमारी करनेया हो और अपने और गरीमा के अफैर को उसे चुपा कर मैंने उसका दिल तोड़ दिया था उसके कई मर्दों से संबंध थे आपको कैसे मालूम ये मालूम होना क्या बड़ी बात थी साहब उसकी फ्लैट की सजधच पर ही एक निगाह डालने पर अंधे को भी मालूम हो सकता था कि वह क्या चीज थी वो औरत बहुत लोगों को हासिल थी सिवाए आपके यही समझ लीजिए मैं तो अभी भी उसके नाज नकरे उठा रहा था और उसके बिस्तर में अपनी प्रमोशन के अभी सपने ही देख रहा था कि उसने मुझे लाल ज़ंडी दिखा दी इसलिए अब ताव खा गए क्योंकि वे आपके हातों से निकली जा रही थी हाँ फिर क्या हुआ फिर एका एक गरीमा वहां पहुँच गई और बिगडी बाद बनने की जो थोड़ी बहुत गुझाईश बाकी थी वो भी खत्म हो गई फिर फिर वही सब कुछ जो निशा को वे फोन पर पहले कह चुकी थी दोबारा उसके मूँ पर कहने लगी निशा और भी हत्ते से उखड़ गई मैंने बड़ी मुश्किल से गरीमा को समझा पुझा कर वहां से इस वादे के साथ उसके घर भेजा कि मैं थोड़ी देर बाद वहां पहुचता हूँ उसके बाद उसके बाद मैंने फिर निशा को समझाना बुझाना शुरू किया लेकिन तब तक वह पूरी तरह से मुझसे विमुक हो चुकी थी और मुझसे भविश्य में कोई वास्ता नहीं रखने का पक्का फैसला कर चुकी थी मेरे लाग समझाने का भी उसके उसके पत्थर का फोलदान दे मारा हरगिस नहीं आप उसका खून नहीं किया नहीं किया आप उसे जीती जाकती सही सलामत अपने पीचे छोड़ कर वहां से विदा हुए थे हाँ गरिमा के वहां से जाने के बाद कितना अर्सा आप वहां बैठे थे यही कोई दस मिनिट वहां से निकल कर आप कहा गए जाना तो मुझे गरिमा के घर था लेकिन मेरा मूड इतना खराब हो चुका था कि मैं सीधा जंगपत पहुचा और इंपीरियल के बार में जा बैठा मिस्टर भारगव आप एन हत्या के वक्त नीशा के साथ उसके फ्लैट में थे अकेले थे और वहां आप दोनों के बीच ऐसी तकरार भी हुई जिसकी वज़े से आग बबूला होकर आप उस पर वार कर बैठ सकते थे आप पड़े लिखे समझदार आदमी है इतना आपको भी महसूस होना चाहिए कि चाहे फिलाल हम आपके खिलाफ कुछ साबित नहीं कर सकते लेकिन सरकम्स्टेंशल एविडेंस के बिना पर आप पर हत्या का संदिह किया जा सकता है सरकार किया जा सकता है जरूर किया जा सकता है और इसी लिए तो मैं फिक्र से अदमरा हुआ जा रहा हूँ लेकिन जनाब अगर मैंने कतल ही करना होता तो गरीमा का करता जिसने की मेरा काम बिगाड़ा था जिस औरत की ख्वाइश में दिन रात उसके साथ उसकी कदमों में बिचा रहा था उसे कतल करके मुझे क्या हासिल होता ये इनसानी फितरत होती है कई बार जब आपकी कोई पसंदीदा चीज आपको नहीं हासिल होती तो वे उसे तबहा कर देना चाहता है ताकि वे चीज अगर आपको हासिल नहीं तो और किसी को भी हासिल नहीं होनी चाहिए वे बात कहते समय मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे मैं भारगव और नीशा की बारे में नहीं अपने और अपनी बीवी की बारे में कह रहा था बिल्कुल तोकस चुटकी बजाता हुआ बोला यहीं मेरा बाप कहा करता था इंस्पेक्टर साहब मैं बेशुमार लड़कियों से ऐसे रिष्टे जोड चुका हूँ और बेशुमार लड़कियों द्वारा रिजेक्ट किया जा चुका हूँ अगर मैं अपना प्रणय निवेदन ठुकराने वाली हर लड़की का खून करता तो अब तक तो मैं दर्जनों कून कर चुका होता शायद कर चुके हो तोकस बोला भारगव ने बड़ी शिकायद भरी निकाहों से उसकी तरफ देखा तोकस परे देखने लगा एनिवे मैं एका एक उट खड़ा हुआ फिलाल हम यहां से रुक्सत हो रहे हैं लेकिन जाने से पहले आपको फिर याद दिला जाना चाहते हैं कि अभी आप संधेया से बरी नहीं है आपने पुलीस को उपलब्ज रहना है कहीं गायब नहों जाना फ्लाइड इस एन एविडेंस ओफ गिल्ड टोकस बोला मेरा बाप कहा करता था मैं गायब नहीं होने वाला भारगव बोला गुड मैं बोला हेड़कोर्टर में मैं एस पी के सामने पेश हुआ मैंने उसे भारगव के बारे में पताया वे लड़का हत्यारा हो सकता है सारी बात सुन चुकने के बाद एस पी गंभीरता से बोला उस पर मनो विग्यानिक दबाव डालो उसे यहां तलब करो और अच्छी तरीके से ग्रिल करो ये सर तोकस ऐसे कामों में होश्यार है तुम उसे भारगव के पीछे डाल दो बेटर लेकिन अभी उसे गिरफता नहीं करना है अभी उसे थर्ड डिगरी का एक डोस देकर रहा कर दो और फिर देखो कि वो किस करवड बदलता है ठीक है मैं एक शन ठिटका और फिर बोला साहब शाम को राम कुमार अगरवाल यहां आने वाला था शाम तो हो गई और वो वह यहां आया था एस पी मेरी बाट काटता हुआ बोला और मेरा उसे बहुत वरिस्तुत वारतालाब भी हुआ ओह मैं तनिक मायूस होके बोला मैं उमीद कर रहा था कि अगरवाल से वारतालाब मेरी मौजूदकी में होगा लेकिन ऐसा नहीं हुआ अगरवाल वहां आकर जा भी चुका था इसी बात से यह साबित होता था कि वे एस पी को कोई पुडिया देने में कामियाब हो गया था बड़ा आजमी चुठेरा क्या बताया उसने प्रत्यक्षितह मैं उत्सुख भाव से बोला उसने कबूल किया कि मब्तुला से उसके नाजायस तालुकात थे उसने ये भी कबूल किया कि मब्तुला उसे ब्लैकमेल कर रही थी मैंने मन ही मन संतोश का अनुभव किया आखिर मेरा तुक्का निशाने पर बैठा था किस बिना पर मैंने पूछा किसी ने पता नहीं कैसे उसकी और निशा की बड़ी गंदी तस्वीरे खीच ली थी एसपी बोला गंदी तस्वीरे? हाँ, ऐसी तस्वीरे जिनमें अगरवाल और निशा संपूर्ण नगना अवस्था में संभोगरत दिखाई गए है ये देखो उसने पोस्टकार साइस की दो तस्वीरे मेरे सामने उचाल दी मैंने उन तस्वीरों को उठाकर उन पर निगाँ डाली तो तुरंत मुझे उन नेगेटिव का ख्याल आया जो मैंने श्रिवास्तव के होटल के कमरे से बरामत किये थे जिनमें से कुछ मेरे बटवे में मौझूद थे मेरे हाथ में थमें दो प्रिंट्स के पोज ही बता रहे थे कि वे शर्तिय उन ही नेगेटिवों की प्रिंट्स है तस्वीरे देखकर मुझे इस बात से शर्म आने लगी कि मैं अपने एसपी के सामने बैठा था वे निशा और रामकुमार अगरवाल की तस्वीर थी और बहुत ही कंदी तस्वीरे थी मैंने उन्हें जल्दी से उल्टी करके वापस एसपी के सामने रख दिया एसपी ने उन्हें सहजभाव से उठाया और लापरवाही से वापस दरास में डाल दिया ये सिर्फ नमूना है वे बोला तस्वीरे और भी होंगी जरूर होंगी दो से क्या बनता है ये दो तस्वीरे अगरवाल को ब्लैक मेल की धमकी के साथ डाक से हासल हुई थी वे इतना डरा था कि उसने फॉरण वह रकम भिजवा दी थी जिसकी उससे मांग की गई थी चेक पर उसने किसी का नाम तो लिखा होगा मैं बोला नहीं लिखा था जिसे चेक का हासल हुआ होगा उसने खुदी कोई नाम लिख लिया होगा चेक बेरर था इसलिए सेल्फ लिखना भी चल सकता था सहब अगरवाल में इतनी अकलत होगी कि वह यह समझ सके कि जब इस काम में दो जने शरीक है और ब्लैक मिल सिर्फ एक को किया जा रहा है तो दूसरे का ब्लैक मिलर से कोई रिष्टा होना चाहिए तुमारा मतलब है इस बाबत उसे नीशा से बात करनी चाहिए थी जी हां वो कहता है उसने बात की थी लेकिन नीशा ने यही कहा था कि उन तस्वीरों से ये ब्लैक मिलर से उसका कोई रिष्टा नहीं उसने ये भी कहा था कि उसकी इज़त की खातेर अगरवाल को वे तस्वीरे और निकेटिव ब्लैक मेलर से फौरण वापिस हासिल कर लेनी चाहिए ये तो ब्लैक मेल के लिए मुर्गा कल्टिवेट करने जैसा काम हो गया अगरवाल इतना अकल का अंधा तो लगता नहीं कि उसे ये बात समझना आई हो इश्क में आदमी अकल का अंधा बन ही जाता है जैसे पिछले तीन साल से अपनी बीवी के इश्क में मैं बना हुआ था वैसे वै कहता है कि पिछले दिनों उसकी लड़की से वो मधुर संबन स्थापित नहीं थे जो एक धनवान व्यक्ती के उसकी रखेल से होने चाहिए थे वै लड़की से बोर हो चुका था और उससे कन्नी काटना भी शुरू कर दी थी लिकिन नीशा ऐसा मोटा मुर्गा यूं हाथ से निकल नहीं जाने देना चाहती थी इसलिए वै उसे अकसर धमकाया करती थी कि अगर उसने उसे छोड़ा तो वै उस रिष्टेदारी की खबर उसकी बीवी को कर देगी ये भी तो ब्लैक मिलिंग ही हुई मैं बोला हुई इसलिए मैं सोचता हूँ कि शायद नीशा का इन तस्वीरों से कोई रिष्टा न हो इन तस्वीरों की पृष्ट भूमी की कुछ चीजे मैंने पहचानी है मुझे ये नीशा के बेडरूम की तस्वीरे मालूम होती है नीशा की रिष्टा मंदी के बिना कोई तीसरा आदमी नीशा के बेडरूम में कैसे दाकिल हो सकता है और ये तस्वीरे कैसे खीच सकता है अगरवाल कहता है कि ये बात उसे भी खटकी थी उसने नीशा से इस बाबत सबाल किया था लड़की का जवाब था की जरूर वे तस्वीरे किसी ने फायर एसकेप पर खड़े होकर खीची थी अगरवाल कहता है कि ऐसा हो सकता था क्योंकि बेडरूम की खिड़की के पास ही फायर एसकेप की गोल सीडिया गुजरती है ओ, और क्या कहता है अगरवाल वे कबूल करता है कि रविवार की रात और सुमवार दुपहर बात तक वे नीशा के फ्लैट में उसके साथ था तीन बजे वे वहां से विदा हुआ था और कार से फरीदाबाद वापस लोट गया था सुन्दर नगर से फरीदाबाद का रास्ता मुश्किल से पौने घंटे का है इस लिहाज से चार बजे से पहले वे फरीदाबाद पहुँच किया होगा करेक्ट वहां उसने अपनी कार सर्विसिंग के लिए एक गैरेज के हवाले कर दी थी मैंने फोन करके मालुम किया है वे चार बजे के करीब कार लेकर वहां पहुचा था कार अभी भी वही है लेकिन साब कार की फरीदाबाद में मौझूदगी तो ये साबित नहीं कर सकती की वे भी फरीदाबाद में था मुम्किन है वे किसी और कार द्वारा या बस द्वारा वापिस लोटा हो और निशा का कतल करके फिर वापिस फरिदबाद चला गया हो सरासर मुम्किन है लेकिन उसका दावा यही है कि सोमवार को वे दिल्ली वापिस नहीं लोटा था वैं कहता है कि सोमवार के बाद वह आज ही दिल्ली पुलीस के बुलाबे पर दिल्ली आया था ये बाद हमें उसे पॉइंट आउट करनी चाहिए थी मैंने की थी? मैंने उसे संद्य के आधार पर गिरफतार कर लेने की भी धंकी दी लेकिन वै विचलित नहीं हुआ था मेरे यह समझाने पर भी विचलित नहीं हुआ कि हत्या का उसके पांस बड़ा तगड़ा उद्देश है था कि लड़की उसे ब्लैकमेल कर रही थी और यहां की हत्या के सामने अपनी कोई एलबाई भी पेश नहीं कर पा रहा था वो क्या कहता है कि कहां था वो हत्या के समय हत्या के समय सिनिमा देख रहा था अकेला या किसी के साथ था अकेला सिनिमा देखने का बहुत शौकीन होगा वो नहीं था लेकिन वें कहता है कि उस रोज वो इतनी परिशानी मेहसूस कर रहा था कि गाड़ी को गैरेज में देने के बाद वे सिनिमा हॉल में जा बैठा गैरेज नीलम चौक में नीलम सिनिमा हॉल की बगल में ही है वो फरिदाबाद की मशूर हस्ती है किसी ने तो उसे सिनिमा में देखा होगा किसी ने नहीं देखा वो कहता है कि जब वे सिनिमा में दाखिल हुआ था तो पिच्चर शुरू हो चुकी थी यानि अंधेरे में हॉल में जाकर बैठ गया बाद में वहां से निकलते वक्त तो वे भीड के साथ निकला होगा नहीं निकला था वो कहता है कि इंटरवेल के बाद बोर होने लगा था और फिर शोक हत्म होने से पहले ही वो वहां से उठकर चला आया था ये तो बड़ी गोल मोल धिली ढाली बात है करेक्ट साफ साफ पुलीस की जुबान में कहा जाए तो हत्या के वक्त की उसके पास कोई अलबाई नहीं वो ये बात साबित नहीं कर सकता कि हत्या के समय घटना स्तल से 32 किलो मिटर दूर वह एक दूसरे शहर में सिनिमा देख रहा था साफ फिर भी आपने उसे रहा कर दिया हाँ फिलहाल लेकिन उसके बड़े आदमी होने का रोब खाकर नहीं बलकि उसके व्यवार की एक विचित्रता की वजह से वो क्या शर्मा कटल की उसे कते कोई परवा नहीं मालूम होती थी वे अगर फिक्रमन था तो अपनी गंदी तस्वीरों के लिए जिनको वापिस हासिल करने में हमारी मदद के लिए वो बकाईदा गिड़ गिड़ा रहा था लेकिन नीशा के कतलों को तो उसने अपने नाग पर बैठी मक्षी जितना भी एहमियत नहीं दी दूसरी बात यह कि अगर उसने नीशा का इसे लिए कतल किया होता क्योंकि उन गंदी तस्वीरों के माध्यम से वे उसे ब्लैक मेल कर रही थी तो उन तस्वीरों की बाबत उसने हमें कभी नहीं बताया होता और अगर वैं खुद न बताता तो यह बात हमें कभी मालूम ना होती तुरंट मेरा ध्यान उस वक्त भी अपने जेब में मौजूद नेगेटिवों की तरफ गया मैंने एक बहुत एहम बात A.S.P. से चुपाई थी इस बात की अगर उसे खबर लग जाती तो वह शर्ती यह मेरा बाजा बजा देता अब हमारे सामने A.S.P. बोला एक बहुत जरूरी काम यह भी है कि हमने इन तस्वीरों के नेगेटिव तलाश कर रहे हैं अब अगर हम यह मान कर चले कि इन तस्वीरों के माध्यम से अगरवाल को blackmail करने वाली स्कीम में नीशा का भी हाथ था तो नेगेटिव नीशा के फ्लैट में भी हो सकते हैं वहाँ नहीं है शर्ती यह नहीं है मैं गैरंटी करता हूं वहां की बहुत बारीकी से तलाशी ले ली है मैंने तो फिर वे उसने कहीं और छुपाय होंगे तो फिर ब्लैक मेलिंग में उसके पार्टनर के पास होंगे पार्टनर? हाँ, वो शक्स जिसने की वे तस्वीरे खीची थी और जो बकॉल तुम्हारे निशा की रजामंदी के बिना उसके बेडरूम में घुसा बैठा नहीं हो सकता था पार्टनर, फॉरण मेरा ध्यान श्रीवास्तव की दरब गया शर्मा, उन नेगेटिवों को इस केस के हल की कुण्जी समझो, उनको बरामदी हुई नहीं और केस हल हुआ नहीं वो कुण्जी मेरे जेब में थी, और मैं उल्लू सा नक्षा ताने एसपी के सामने बैठा था वैसे अब मुझे एक नई फिक्र सताने लगी थी अगर वाकई श्रिवास्तव को मालुम था कि उसके होटिल के कमरे से जेवर मैंने गायब किये थे तो अब तक मैं नेगेटिव वहां से गायब कर चुका हो सकता था मुझे फॉरण पहाडगंज उसके होटिल में पहुचना नहायत जरूरी लगा मैं प्रत्यक्षतह मैं बोला उन नेगेटिवों की तलाज की पूरी कोशिश करूँगा फिर एसपी ने मुझे डिस्मिस कर दिया मैं गलियारे में से गुजर रहा था कि मुझे टोकस ने पुकारा मैं ठिटका और घूमा हाथ में एक चिट्टी थामे वो मेरी तरफ बढ़ रहा था तुम्हारी ये चिट्टी आई पड़ी है चिट्टी का बंद लिफाफा मुझे थमाता हुआ वो बोला थैंक यू मैं बोला तुम वे उत्सुक भाव से बोला अपनी डाग अपने घर के पते पर नहीं मंगाते हो वहीं मंगाता हो तो ये चिट्टी इत्वाक से यहां आ गई है पता नहीं किसने बेजी है ओ हकिकतन मुझे खूब मालुम था कि वे चिट्टी मुझे किसने बेजी थी वे चिट्टी मुंबई पुलीस में नौकरी में लगे मेरे उसी दोस्त की थी जिसकी एक चिट्टी मुझे सुमवार भी हासिल हुई थी और जिसकी वज़े से मुझे ये मालुम हुआ था कि मेरी भोली भाली बीवी वास्तव में शीला अत्रे नाम की एक सजायाफता मुझरिम थी चोर सिपाहे की कितनी अच्छी जोड़ी थी हमारी मैं अभी आया मैं बोला और टोकस को वहाँ खाड़ा छोड़कर टॉयलिट में गुसा एक लेवेटरी स्टॉल में दाखिल होकर मैं कमोड की सीट पर बैड़ गया मैंने मुंबई से आया पत्र खुला और वहाँ के नीम अंधेरे में उसे पढ़ा लिखा था शीला अत्रे के बारे में और तफ्तीश करने पर मालम हुआ है कि सन 1976 में जबकि वह 17 या 18 साल की रही होगी वे आरके पटेल नामक एक ऐसे आदमी के सोबत में थी जो की एक हिस्ट्री शीटर था सन 1977 के आरम में पटेल एक डकैती के इल्जाम में गिरफतार हुआ था लेकिन मुकदमे के दौरान जब वह जमानत पर छूटा था तो फरार हो गया था शीला अत्रे उन्हीं दिनों गिरफतार की गई थी पटेल दौरा किये गए अफराद में उसका क्या रोल था ये इस पश्ट रूप से सामने नहीं आया था लेकिन धाई साल की जेल की सजा उसे पटेल के सयोगिनी होने की वज़े से ही हुई थी ये निश्चित रूप से कहना मुहाल है कि वे डखेती में शामिल थी या नहीं या पटेल के फरार होने में वे उसकी साहयत सिद्ध हुई थी या नहीं लेकिन पकड़ी वे इसलिए गई थी क्योंकि पुलीस को उम्मीद थी कि उसकी मदद से पटेल को दुबारा गिरफतर किया जा सकता था पटेल दुबारा गिरफतर नहीं हो सका था इसलिए जाहिर है कि पुलीस का नजला शीला अत्रे पर गिरा था अदालत ने उसे ढ़ाई साल की सजा सुनाई थी पटेल आज भी फरार है और यहां की पुलीस को उसकी आज भी तलाश है इस वक्त पटेल की उम्र 33-34 साल के करीब होगी शीला अत्रे के बारे में पुलीस रेकोर्ड से और मालम हुआ है कि वे सन 1958 में पूना के एक सरकारी अस्पताल में पैदा हुई थी उसकी मा का नाम अनुसुया अत्रे था जो की उसके पैदा होते ही मर गई थी उसके बाप का कोई पता नहीं बच्ची पैदा होते ही क्रिश्चिन समाज द्वारा चलाए जाने वाले इस थानी यतीम खाने के हवाले कर दी गई थी जहांसे कि वह 16 साल की उम्र में भाग गई थी यतीम खाने वालों ने उसे वापिस पकड मंगवाने की कोई कोशिश नहीं की थी जेल से चूट कर वहां कहा गई थी ये बहुत कोशिशों के बावजूद मालूम नहीं हो सका है डकैती की डीटेल रिपोर्ट की तुम्हें जरूरत है या नहीं मुझे नहीं मालूम अगर जरूरत हो तो चिठी लिख देना मैं डीटेल रिपोर्ट भेज दूँगा मैंने पत्र को एक और बार पढ़ा और फिर उसे बंद करके वापिस लिफाफे में रख लिया तो मेरी बीवी किसी आरके पटेल नाम के डकैत की माशुक रह चुकी थी आरके राजेश कुमार जरूर इसी पटेल के बच्चे का नाम वा मेरे अभिसारत होते हुए भी भज रही थी कैसा आदमी था वे हरामजादा पटेल क्या बहुत खुबसूरत था क्या बहुत नौजवान कामदेव का उतार क्या उसी से मेरी बीवी आज भी तालुकात बनाए हुए थी एका एक अपनी बीवी से कहीं ज्यादा नफरत मुझे उस अंदेखे आदमी से होने लगी मेरे जुबडे अपने आप कस गए और दातों में से किट-किटाहट की आवाज निकलने लगी मेरे रिदे में ईर्षा और ग्रोणा की ऐसी जुआला धदक रही थी जो कि कभी भी मेरे काबू से बाहर हो सकती थी बीवी का क्या मैं खुद अपनी हत्या कर सकता था तभी दर्वाजे पर दस्तक पड़ी मैं बुरी तरह चौका रवी मुझे टोकस की आवाज सुनाई दी बीतर हो हाँ मैं सीट से उठता हुआ बोला क्या है तुमारा टेलिफोन है मैं फौरण बाहर निकला मैं टेलिफोन पर पहुचा टेलिफोन अशोक विहार के उस बैंक से आया था जिसमें मेरा अपनी बीवी के साथ जॉइंट अकाउंट था और जिसका मैनेजर मेरा दोस्त था उसने मुझे बताया कि मेरे खाते में से एक हजार रुपे की रक्म ओवरड्रॉ की जा चुकी थी रवी वे बोला तुम तो जानते हो कि सेविंग अकाउंट में ओवरड्राफ नहीं चलता यारी दोस्ती में मैंने भावी जी क्या लाया चेक पास कर दिया है अब तुमें एक जिम्मेदार पती बनकर दिखाओ और अपने खाते में फॉरण पैसा जमा कराओ ताकि भावी जी उसे निकाल कर खरच कर सके वह हसा उसके लिए ये मजा की ही बात थी लेकिन मेरे लिए नहीं हमारे उस जोइंट अकाउंट में कम से कम 10,000 रुपए हमेशा रहते थे और अब उल्टे हमने बैंक का 1,000 रुपए देना था मैं कल ही पैसे जमा करा दूँगा मैं फोन पर बोला वैसे कहो तो मैं आज ही अभी आकर नहीं नहीं कल ठीक है मैंने रिसीवर को क्रेडल पर पटक दिया उस टेलिफोन के कॉल ने मुझे इतना अंदोलित कर दिया कि मेरी कान पट्टियों में खोन बजने लगा क्या मांजरा था कैसी खिलवार चल रही थी मेरी जिंदगी के साथ टोकस जो मेरे पीछे पीछे ही वहां तक पहुचा था बड़े गौर से मुझे देख रहा था मुझे आज कल वै बोला तुम्हारी तबियत में कोई खास ही नुक्स मालूम होता है डॉक्टर को अच्छी तरह से दिखा कर आओ नहीं तो देख ले न लंबे बिमार पड़ जाओगे नहीं नहीं मैं जुझ लाया कुछ नहीं है मुझे सिर्फ सिर्दुख रखा है उसके लिए भी आराम की जरूरत होती है तुम घर जाकर आराम करो मैं यहां सब सम्माल लूँगा मैंने सेहमती में सेरह लाया और पांच मिनिन बाद मैं वहां से विदा हो गया लेकिन घर का रुख मैंने नहीं किया मैं करॉट पैलेस पहुचा वहां से मैंने विस्की का एक पववा खरीदा और एक ऐसे रेस्टरॉन में पहुचा जिसका मालिक मेरा वाकिवदार था दस मिनिट में मैं विस्की का पूरा पववा पी गया तब मेरी कनपट्टियों में खून बजना बंद हो गया और मुझे तसली हुई कि दिमागी टेंशन से मुझे ब्रेन हैम्रेच नहीं होने वाला था मैंने जैकन जिल में फोन किया सुष्मा सोनी अभी वहां नहीं पहुची थी लेकिन पुलीस के नाम से मुझे वहां से एक नमबर मालुम हो गया कि जिस पर सुष्मा सोनी से बात हो सकती थी मेरी उससे बात हुई फोन पर मेरा परीचे पाते ही वे बड़ी रुखाई से बोली तुम ही यहां का नमबर कैसे मालुम हुआ हो गया किसी तरह से मैं बोला अपने पुलीसिये होने की धोस दिखाकर डिसको से मौलुम किया होगा यही समझ लो अब क्या है क्या चाहते हो तुमसे मिलना चाहता हो क्यों यू ही ये क्या वज़े हुई असली वज़े मिलने पर बताऊंगा लेकिन मैं तुमसे नहीं मिलना चाहती क्यों मैं किसी पुलीस ये से रिष्टा नहीं रखना चाहती सुश्मा प्लीज क्या प्लीज और सुश्मा तो तुम यू आवास में शहद घोल कर बोल रहे हो जैसे तुम मुझे बर्सों से जानते हो मुझे मुलाकात का एक मौका दो प्लीज आखरी वे कुछ क्षण ठिटक कर बोली मंजूर ओके मेरे शो टैम की बाद डिसको पर आ जाना अभी नहीं नहीं अभी नहीं ठीक है मैं हाजर हो जाओंगा उसने लाइन काट दी मैंने अपने घर का नंबर डायल किया घंटी बचती रही बचती रही मैं पहाडगंज पहुचा शिवास्तव कही जाने की तयारी कर रहा था मैं पांच मिनट भी लेट पहुचता तो वे मुझे वहाँ नहीं मिलने वाला था उस वक्त वे नया सूट पहने था और बड़ा निकरा निकरा सा लग रहा था मुझे देखकर उसने ऐसी सुरत बनाई जैसे उसे उस वक्त मेरा वहाँ पहुचना बहुत ही नागवार गुजरा हो मैं उसे एक तरफ धकेल कर भीतर दाखिल हुआ मैं कहीं जा रहा था वो आहाद भाव से बोला मुझे दिखाई दे रहा है मैं कठोर स्वर में बोला सिगरेट सुलगाते हुए मैंने उसे बोला टिक के बैठ जाओ फिलाल तुम कहीं नहीं जा रहे हो वो मेरे सामने बैठ गया तुम्हारी वज़े से एक आ एक वो बोला आज मुझे बहुत लानत मलानत से नहीं पड़ी किस से मैंने लापरवाही से पूछा सुष्मय सोनी से और किस से वै कलब रही थी कि क्यों मैंने उसे तुम्हारे जैसे आदमी से मिलवाया यार तो ने तो हदी कर दी तुम तो यार मैं आँखे निकाल कर बोला सालिह हूँ टेग घंजे मैं तेरा यार हूँ यार कहता है मुझे नहीं नहीं वे बोखलाया क्या नहीं नहीं कुछ नहीं माई बाब पता नहीं वे मेरे गंदे मूड का असर था या पोवे के नशे का असर था कि वा आदमी वैसे ही मुझे नापसंद था लेकिन मेरा जी चार आ था कि मैं साले को दो चार हाथ धर दू बड़ी कढ़नाई से मैंने अपनी उस इच्छा पर काबू किया वे मुझसे आखे चुराता रहा और बेचैनी से पहलू बदलता रहा श्रिवास्तव अंत्मे में बड़े हिंसक स्वर में बोला मैं तेरे साथ बहुत नर्मी और रियायत से पेश आया जो कि मेरी गलती थी अब क्या किया मैंने साले हरामजादे पहले क्या काफे कुछ नहीं कर चुका जो पूछ रहा है कि अब तुने क्या किया मैं मैं क्या बकरी की तरह मिमिया रहा है उसने जोर से थूक निकली बहुत लिहास किया मैंने तेरा इस उमीद में किया कि तु इस बात की कदर करेगा और मुझे सब कुछ सच-च बताएगा मैंने जो बताया सच-च ही बताया माई बाप लेकिन सब कुछ नहीं बताया बहुत कुछ छुपा कर रखा तो ने मैंने कुछ नहीं छुपाया कैसे नहीं छुपाया साले पराया माल नहीं छुपाया पराया माल किसका नीशा का उसकी सूरत नहीं मुझे बता दिया कि मैं उस वक्त वहां से बरामच जेवरात के बारे में सोच रहा था उसने लगने लगा था कि मैं जवेरात के बारे में जिक्र करने जा रहा था वो वेह हक लाया वो क्या है कि मैंने हाद बढ़ा कर उसका गिरिबान पकड़ लिया और उसे जन्जोड़ा उसकी कलफ लगी नई कमीज का बाजा बज़ गया मैं नहीं चाहता था कि जेवरात का जिकर उसकी जुबान पर आए मैं बोलने को कहूँ तो बोल हरामजादे सॉरी मैंने उसका गिरिवान छोड़ दिया तुझे फोटो खीचनी आती है मैंने अपलग उसकी आँखों में छाकते होई सवाल किया फोटो? हाँ आती है कैमेरा कौन सा है तेरे पास? कोई भी नहीं क्या? मैं आखे निकाल कर बोला मेरा मतलब अब नहीं है लेकिन पहले था हाँ पहले मेरे पास मिनोल्टा कैमेरा था 35 एमेम का हाँ अब कहा गया वो? मैंने उसे बेच दिया कब? कब बेचा? एक साल हो गया क्यों बेचा? यूँ ही कोई खास वज़े नहीं थी कोई तो वज़े होगी शायद यही वज़े हो कि वो कैमेरा अपना मकसद हल कर चुका हो मकसद? हाँ मकसद राम कुमार अगरवाल और नीशा की नंगी तस्वीरे खीचने का मकसद साले कमीने जिसे बेटी कहता है उसकी नंगी तस्वीरे खीचता है वो गैस निकले गुबारे की तरह पिचक गया कहां है नेगेटिव? उसने बड़ी शराफत से नेगेटिव लाकर मुझे सौप दिये नेगेटिव वैसे ही वाटरप्रूफ कागज और रबर बैंड से बंदे हुए थे जैसे की मैं उन्हें छोड़ कर गया था मेरी जान में जान आई गनिमत थी की नेगेटिव उसने गायब नहीं किये थे नस्ट नहीं किये थे जेवराद गायब पाकर वै नेगेटिव का तिया पाचा एक कर सकता था उसने ऐसा शायद नहीं किया इसलिए क्योंकि जरूर वैं सोच रहा था कि नेगेटिवों पर मेरी निगान नहीं पड़ी थी ये तस्वीरे तूने खीची थी मैंने पूछा अपने सूखे होटों पर जबान फेरते हुए उसने सहमती में सिरह लाया क्यों? मुझे मुझे निशा ने ऐसा करने के लिए कहा था कब? एक साल पहले कहा? उसके सुंदर नगर वाले फ्लाइट में जब वै अगरवाल के साथ बिस्तर में थी तो मैंने एक वाडरोब में छुपकर ये तस्वीरे खीची थी अंधेरे में तस्वीरे कैसे आ गई? इन फ्रेंटेड लाइट से अंधेरे में तस्वीरे आ जाती है निशा को ये बात मालूम थी और उसी ने उसके इंतिजाम किया था इन तस्वीरों की बिना पर तुम अगरवाल को ब्लैक मेल कर रहे थे? मैं नहीं निशा तुमने कुछ नहीं किया? सिर्फ तस्वीरे खीची? और कुछ नहीं किया? किया निशा के कहने पर किया लेकिन किया? हाँ जीपियों के पदे पर भेजे अगरवाल के चेक तुम कैश कराते थे? हाँ अपना नाम लिख कर? नहीं कभी सेल्फ और कभी कोई फर्जी नाम लिख कर फिर वह रकम आगे तुम निशा को सौब देते थे? हाँ अपने पास उन रकमों की एंट्री करके लाल जिल्द वाली डाइरी में एंट्री करके हाँ डाइरी के जिक्र पर वह हक्का बक्का सा मेरा मूँ देखने लगा अब तक अगरवाल से कितना माल जटक चुके हो? डेड़ लाक रुपिया जो की सारा का सारा तुमने निशा को सौपा था? हाँ अपने पास कुछ नहीं रखा? ब्लैक मेलिंग के माल में अपना कोई हिस्सा नहीं माना तुमने? ना क्यों? मैं ब्लैक मेलर नहीं मैंने जो कुछ किया निशा की खातिर किया अपनी बेटी की खातिर मैंने स्वर में व्यंग का पुट था उसने उत्तर ना दिया उसने बेचैनी से पहलू बदला ब्लैक मेलिंग का ये सिलसिला अभी भी जारी था या बंद हो चुका था अभी जारी था और आगे भी जारी रहने वाला था हाँ मैं खामोश हो गया इस लिहाज से तो अगरवाल लड़की का हत्यारा हो सकता था इंस्पेक्टर साब श्रिवास्ताव अपने सूखे होटो पर जुबान फेरता हुआ बोला क्या है एक बात है जो आपसे कहना चाहता हूँ कोई ऐसी बात मैं कहर भरे स्वर में बोला जो अभी तक तुमने मुझसे छुपा कर रखी हाँ उस बात का मेरे दिल और दिमाग पर बहुत भारी बोज है वह बात मैं भाब गया था वह मुझे जेवरात के बारे में बताना चाहता था इसलिए बताना चाहता था क्योंकि वह जानता था कि वह बात मुझे पहले से मालुम हो चुकी थी लेकिन मैं भी जेवरात की जिक्र से बचना चाहता था आकर श्रिवास्तो कहीं भागा थोड़ी जा रहा था और भागता भी तो कहां भागता माई बाप, मैं ये कहना चाहता हूँ कि कि तुमने निशा का कतल किया है है ना, नहीं, नहीं वो घबरा कर बोला ये बात नहीं, मैं तो कुछ और ही क्यों किया तुमने निशा का कतल हे भगवान अब उसकी चेहरे के साथ-साथ उसकी गंजी खोपडी पर भी पसीने की बुंदे चू-चूहा आई थी अब भगवान को याद करके क्या कर रहोगे अब भगवान को याद कर रहे हो तब भगवान याद नहीं आया था जब तुम उस लड़की की खोपडी पर पत्थर का फोल दान मार कर बेचारे की हत्या कर रहे थे मैंने उसकी हत्या नहीं की वैं लगबग रोता हुआ बोला मैं उसकी हत्या कर ही नहीं सकता वो मेरी बेटी के समान थी और तुम अपनी संभोगारत बेटी का नजारा करते थे उसकी नंगी तस्वीरे खीचते और ब्लैक मिलिंग जैसी जलील और गैर कानूनी काम में उसकी मदद करते थे वे लड़की धकी चुपी वैश्या थी जरूर तुम उसकी लिए ग्राहक भी पटाते होंगे साले जिसे बेटी कहता है उसका दल्ला बना तू वे बात उसे तीर की तरह लगी उसका चहरा एक दम लाल भबुका हो गया वे स्प्रिंग लगे खिलोने की तरह अपनी जगे से उचला और मुठिया बीचे मुझ पर जप्टा मैंने उसे रास्ते में ही दबोच लिया और पलंग पर धकेल दिया साले मैं गर्जा तेरी ये मजाल एक और ड्यूटी पुलीस आफिसर पर हमला करता है साथ साल के लिए नब जाएगा हराम जादे वे जहां पलंग पर गिरा था वही पड़ा रहा वे दुबारा मुझ पर जप्टा तो नहीं लेकिन उसकी आखों में मेरे लिए नफरत का लावा उबल रहा था अब एग बात के मुझे गैरंटी हो गई वे लड़की को अपनी बेटी मानता या माशूक चाहता वे उसे वाकई अपने दिल से था अपनी निशा को चाहता तो मैं भी दिल से था लेकिन मैं उसके कतलों को आमादा था जबकि श्रीवास्तव हर आदमी का कतल करने को आमादा हो सकता था जो कि उसकी निशा को बुरा भला कहता और ये बाद तब थी जबकि उसकी निशा जिन्दा भी नहीं थी मैं अपनी निशा का मालिक था था नहीं तो समझता तो था जबकि वे अपनी निशा का गुलाम रहने में भी बहुत फक्र महसूस करता था मैं औरत के सिर पर सवार होना चाहता था और वे उसके तल्वे चाट कर भी राजी था मुझे उससे बहुत नफरत हुई साला हीजडा, दोगला कुटा, बुढधा, बैल जिस औरत को वे चाहता था गैर मर्द की बहों में उसकी अयाशी का वे नजारा कर सकता था तस्वीरें खीच सकता था कैसी बेहुदी, कैसी जलील और कैसी बीमार चाहत दिया उस वक्त मेरा जी चाह रहा था कि मैं मार मार कर उसका भरता बना दू और उसे सबक दू की साले औरत के खातिर इतना नीचे गिराना नहीं चाहिए अपने आपको कमीने जिस जिस के हाथ हवस पूर्ती की ख्वाईश हो उसे बेटी जैसे पवित्र नाम से नहीं पुकारना चाहिए लेकिन असल में मैंने ऐसा कुछ ना किया उस पर जपट पढ़ने से अपने आपको रोकने को मुझे एक ही रास्ता दिखाई दिया कि मैं वहाँ से कुछ कर जाओं मैंने ऐसा ही किया नेगेटिवों का पैकेट मैंने अपनी जेब में रखा और उस पर दोबारा निगां भी डाले बिना मैं वहाँ से बाहर निकल गया अपने पीछे दर्वाजा मैंने इतनी जोर से बंद किया कि कमरे के पार खिड़कियों के पल्ले बच उठे यही कमाल था कि दर्वाजा चौकट पर से उखड नहीं गया था मैं सड़क पर पहुँचा मेरा विस्की का नशा मुकमल तौर से मुझ पर से उतर गया था और मेरा सिर फिर से पहले से ज्यादा जोर से दुखने लगा था नीशा के कतल के केस में किसी एक जने को ही सजा होनी थी लेकिन मुझे खुशी होती अगर श्रिवास्तव अगरवाल भारगव विपिन कुमार सभी फासी चड़ जाते साले कमीने औरत पर लार टपका कर अपना आपा खराब करने वाले औरत के हातों ही बेवकूफ बनने वाले औरत की खाते रुपिया पैसा मान सम्मान सब कुछ दाव पर लगा देने वाले मैंने अपने कोट की उस जेब को टटोला जिसके भीतर नेगेटिवों का पैकेट मौझूद था एक उद्योग पती एक इजज़तार आदमी समाज में प्रतिष्ठा का अधार स्थंब क्यों इसकदर एक बाजारी औरत का दीवाना बना की अपने परिवार की अपने बीवी बच्चों की मान मर्यादा को दाव पर लगा बैठा अगरवाल के हत्यारा होने की मुझे कोई उमीद नहीं थी वह एक साल से ब्लैक मेल का शिकार हो रहा था हाल ही में अगर उसे पता लग भी गया था कि ब्लैक मेलर खुद निशा ही थी तो भी जहां उसने एक साल इंतजार किया वहाँ थोड़ा और इंतजार कर सकता था वह पैसे वाला समर्थ्य वक्ती था उसे खुद निशा का कतल करने की क्या जरूरत थी वह बड़ी आसानी से किसी किराय के कातिल से उसका कतल करवा सकता था वक्ती जुनून के हवाले होकर उसने निशा का कतल किया हो ये भी नहीं हो सकता था ये बात तो तब मानी जाती जब कतल करके ही निशा के फ्लैट से निकला होता लेकिन फरिदाबाद तो वो यकीनन गया था वहाँ ऐसा कौन सा जुनून उस पर सवार हुआ होगा कि वे निशा का कतल करने के लिए आनन फानन वापिस दिल्ली दोड़ा चला आया था और फिर वे इतना बेवकूफ क्यों हुआ कि नेगेटिवों का कोई अतापता मालूम करवाने से पहरे ही उसनी निशा की हत्या कर दी उससे अफेख्षित यही था कि वे पहले मालूम करता कि ब्लैक मेलिंग का हत्यार नेगेटिव कहां थे नेगेटिवों की खबर तो उसे नहीं थी होती तो शिवास्तव से नेगेटिव हत्याना क्या बड़ी बात थी कतलक के वक्त की उसकी इलबाई कमजोर थी लेकिन मेरा पुलीस की नोकरी का तजुर्बा कह रहा था कि वो फसने वाला नहीं था अपनी बद फेली की उसे कोई सजा नहीं मिलने वाली थी मैंने ऐसा कोई इंतिजाम करने का फैसला कर लिया जिससे और कुछ नहीं तो कम से कम उसके चरित्र पर तो थू थू हो सिर्फ उसे ही नहीं उसकी बीवी बच्चों को भी भारी जिल्लत का सामना करना पड़ता तो यह भी उसके लिए कोई कम सजा नहोती मैंने नेगेटिव बरामत करवाने का और उनके अस्तित्व का सारे शहर में धिंडोरा पिटवाने का पक्का फैसला कर लिया मैं सुन्दर नगर पहुचा केरटेकर बुटाराम मुझे इमारत के बाहर ही मिल गया वे मुझे देखते ही पहचान गया उसने मुझे दोनों हाँ जोड़कर नमस्ते की नीशा के फ्लैट की चाबी तुम्हारे पास है उसे लेकर जरा उपर मेरे साथ चलो मैंने फ्लैट की ज़रा एक बार फिर से तलाशी लेनी है बुटाराम के साथ नीशा के फ्लैट में जाकर मेरा इरादा यह जाहिर करने का था कि मैंने उसकी मौझूदगी में फ्लैट की जब तुबारा तलाशी ली थी तब मैंने वहां से नेगेटिवों का वो पैकेट बरामत किया था जो की मेरी जेव में था लेकिन बूटाराम के जवाब ने सब गफला कर दिया चाबी की क्या जरूरत है मालिक? वैं खीसे निरोपता हुआ बोला फ्लैट तो खुला है खुला है? आब ही के महक में के कुछ लोग वहां आए है और पहले से ही दुबारा तलाशी ले रहे है अच्छा? मैं मायोसी सी बोला कितनी देर हुई होगी उन्हें यहां आए? बस आपके आगे आगे ही आए थे बड़ी हद पांच मिनिट हुई होगी? फिर तो काम बन सकता है मैं मनी मन बोला वे तलाशी लेकर वहां से जा चुके होते या उनकी तलाशी मुकमल होने को आ रही होती और तब वह पैकेट वहां से बारामद होता तो अंदे को भी सूच जाता कि वो पैकेट वहां पलॉट किया गया है दो बार तलाशी में भी कोई चीज पुलीस की निगाँ से छुपी रहती ये मुम्किन नहीं था आखर वो पैकेट कोई सुई तो नहीं थी मैं आनन फानन उपर पहुचा नीशा के फ्लैट में एक हवलदार और एक सब इंस्पेक्टर मौजूद थे दोनों में से सब इंस्पेक्टर मेरा खूब जाना पहचाना था उसका नाम मुकदलाल था मैंने उससे हाथ मिलाया तुम यहां कैसे? मैं बोला एस पी अवस्ती साहब ने भेजा है मुकदलाल बोला यहां की दोबारा तलाशी के लिए वे कह रहे थे कि तुमने उन्हें बताया था कि तुम बड़ी बारिकी से यहां की तलाशी ले चुके थे लेकिन फिर उन्होंने सोचा था कि तुमने तो एक रूटीन के तौर पर यहां की तलाशी ली थी यानि कि तुमें किसी वस्तु विशेश की तलाश नहीं थी लेकिन अगर पहले से मालूम हो कि तलाश किस चीज की करनी थी तो तलाश का मुक्तलिफ नतीजा निकल सकता था यानि कि तुम यहाँ नेगिटिवों की तलाश में भेजे गये हो हाँ मैं इसलिए विजा गया था क्योंकि टोकस कह रहा था कि तुम चुट्टी करके घर जा चुके थे लेकिन तुमने तो चुट्टी नहीं की मालूम होती है नहीं की दरशल जो बात ASP साहब के दिमाग में आई थी बाद में वो मेरे भी दिमाग में आई मैंने भी यही सोचा था कि चीज का अतापता मालूम होने पर उसकी तलाश में काम्याबी की ज्यादा संभावना होती है पहली बार की तलाश में यहां कोई नेगेटिव दिखाई दिये भी होंगे तो हमारी पार्टी ने उन्हें नजर अंदास कर दिया होगा क्योंकि नेगेटिवों की कोई एहमियत तब हमारे निगाह में नहीं थी करेक्ट अब जब हम आ ही गए है तो तुम बेशक चले जाओ तलाशी हम ले लेंगे नहीं मैं भी तलाशी का नतीजा देख खरी जाओंगा तुम्हारी मर्जी तलाशी शुरू हुई वे दुनों नेगेटिव तलाश कर रहे थे और मैं नेगेटिव तलाश करने का बहाना करते हुए कोई ऐसी जगे तलाश कर रहा था जहां कि मैं अपनी जेब में मौझूदा नेगेटिवों का पैकेट छुपा सकता था वो जगे मुझे टॉयलेट में पानी की टंकी लगी आखिर नेगेटिवों का पैकेट वाटर प्रूफ जो था पेशाप करने जाने के बहाने टॉयलेट में जाकर मैं नेगेटिवों का पैकेट पानी की टंकी में डालाया और फिर मुगनलाल की तवज्जों उस तक पहुचने की प्रतिक्षा करने लगा तलाशी जारी रही साथ में मदद करने का बहाना करता-करता मैं बोर हो रहा था वहां नेगेटिव तो कई मिले तस्वीरे भी कई मिली लेकिन वे नेगेटिव वे तस्वीरे न मिली जिनकी की पुलीस को तलाश थी नौ बजे, तीन घंटे की भरपूर तलाश के बाद मुगनलाल ने यह गोशना कर दी कि गंदी तस्वीरों वाले नेगेटिव उस फ्लैट में नहीं थे बिना पानी की टंकी में जहाके, पानी की टंकी में क्या बिना टॉयलेट में जहाके, वे वहां से विदा होने की तयारी करने लगा पहले तो मैं भी उसके साथ चला लेकिन फिर एका एक ठिटका यार मुगंदलाल मैं कुछ सोचने का अभियन करता हुआ बोला उसने प्रश्ण सूचक नेतरों से मेरी तरफ देखा पिछली बार की अपनी तलाशी में एक जगे मुझसे छूट गई थी और मुझे अभी अभी खयाल आया कि आज भी वे जगे छूट गई कौनसी? टॉयलेट टॉयलेट में जाका था हवलदार बड़े ततपर स्वर में बोला वहां तो कुछ भी नहीं था पानी की टंकी में भी जाका था मैं बोला वहां तो नहीं जाका था साहब पानी में? मुकंदलाल बोला नेगेटिव गल नहीं जाते? गल जाते हैं मैं बोला लेकिन क्या पता टंकी काम ना करती हो और इस्तमाल ना होती हो और वहां पानी से खाली हो? बात तो तुम ठीक कह रहे हो खुशी राम जी साहब हवलदार बोला तंकी देख जी साहब तब कहीं जाकर नेगेटिवों का वो पैकेट बरामत हुआ एक पबलिक कॉल से मैंने हिंदुस्तान टाइम्स के ओफिस में फोन किया संपर्क स्थापित होने पर मैंने सूरज जोशी से बात करने की इच्छा व्यक्त की मालू हुआ कि सूरज जोशी उस वक्त वहां नहीं था लेकिन वह प्रेस कलब में हो सकता था मैंने प्रेस कलब का नंबर डायल किया सूरज जोशी वहां था जो मैं कहने जा रहा हूँ उसके लाइन पर आते ही मैं बोला उसे गौर से सुनो तुम बोल कौन रहे हो ये बात महत्वपूर्ण नहीं है महत्वपूर्ण वो है जो मैं कहने जा रहा हूं मैं सुन रहा हूं तुम नीशा नामक कैबरे डांसर की हत्या के केस पर काम कर रहे हो और इस सिलसिले में तुमने जनता का ध्यान हर्याने के एक उद्योगपती की तरफ दिलाया है हाँ उस उद्योगपती का नाम तुमें मालूम है? मालूम है गुड मैं इस बात की तजदीक करता हूँ कि तुमारा यह अंदाजा एकदम सही है कि नीशा उस उद्योगपती की रखेल थी वो तो मुझे भी मालूम है इसमें मुझे तुमारी तजदीक की क्या जरूरत है? लेकिन ये नहीं मालूम होगा कि उसकी कथित रखेल ही उसे ब्लैक मेल कर रही थी ऐसा? हाँ, ऐसा अभी आगे सुनो नीशा उस उद्योगपती को अपनी और उसकी बेड्रूम मार का नहायत कंदी तस्वीरों की बिना पर ब्लैक मेल कर रही थी ऐसा किस ने कहा है? मरने वाली तो मर गई अब और कौन कह सकता था? यानि कि खुद अगरवाल ने कहा है? हाँ, दिल्ली पुलीस को दिये बयान में अच्छा, वह दिल्ली पुलीस को कोई बयान भी दे चुका है? हाँ, उसने अपनी कोई अलबाई पेश की? की, लेकिन वह अलबाई एकदम लचर थी क्या थी वो? ये बाते छोड़ो ये बाते तुम्हें थोड़ी सी कोशिश करने पर पुलीस के पियारों से मालूम हो सकती है तुम वो बात सुनो जिसकी वज़े से मैंने तुम्हें सिर्फ तुम्हें और किसी को नहीं फोन किया है और जो बात चुपाने की कोशिश पुलीस जी जान से करेगी क्यों करेगी एक पैसे वाले रसूक वाले आदमी की इज़त बचाने को करेगी बात क्या है बात क्या है कि अभी अभी पुलीस ने निशा के फ्लैट से निशा और अगरवाल की गंदी तस्वीरे बरामत की है वे तस्वीरे आज बरामद हुई सुमवार को नहीं हुई नहीं हुई क्यों वो मुझे नहीं मालूम लेकिन ये हकीकत है कि ऐसी तस्वीरे आज बरामद हुई है आज क्या अभी अभी बरामद हुई है तुमने पैसे वाले आदियों के रसूक और उंची बहुच के बारे में अपने पर्चे में जो कुछ भी छापा था उसमें मैं बहुत प्रभावित हुआ इसी लिए मैं तुमें ये खबर दे रहा हूँ और तुमसे उमीद कर रहा हूँ कि तुम ऐसा कुछ करोगे जिससे उस आदमी से रिश्वत खाकर या वैसे ही उसे ओबलाइज करने की खातिर पुलीस वाले उन तस्वीरों के नेगेटिव को नश्ट ना कर पाए वे उनके अस्तित्व को ना नकार पाए मैं ये बात साबित कैसे करूँगा कि ऐसी कि ली तस्वीरों के नेगेटिव नीशा के फ्लैट से आज बरामद हुए है बलफ मार के बलफ के लिए भी कोई बुनियाद जरूरी होती है वे बुनियाद ही है कि मैं तुम्हें उन नेगेटिवों की बरामदी का वक्त बता रहा हूं और वे जगे बता रहा हूं कि जहां से वे बरामद हुए थे कहां से बरामद हुए थे हत्पराण के फ्लैट में टॉलेट की पानी की टंकी में से 35 mm के 60 नेगेटिव एक वाटरप्रूफ पेपर में बंदे हुए थे और पैकेट पर रबर बैंड चड़े हुए थे इतनी जानकारी से तुम्हारा बलफ चल सकता है पुलीस तुम से इस बारे में कुछ पूछे तो ये बता देना की जगे की तुम्हारी पास कोई गुमनाम टेलीफोन कॉल आई थी तुम पत्रकारों का यह फेमस जवाब दे सकते हो और तुम जानकारी का अपना सोर्स जाहिर करने के लिए बाद यह नहीं हो तुम ये नहीं बताओगे की तुम कौन हो नहीं बताओंगा तो मैं बता दू क्या यही की तुम कौन हो क्या मैं बुरी तरह चौका तुम पुलीस ये हो और उस पुलीस पार्टी के अंग हो जिसने बतार तुम्हारी अभी अभी निशा के फ्लैट से वो नेगेटिव वरामत किये हैं इतनी जल्दी और इतनी बारिकी से और कोई माई का लाल ये बात नहीं जान सकता ये मालूम कर लेना मेरे लिए चुटकियों का खेल है कि अभी अभी जो पुलीस पार्टी निशा के फ्लैट पर गई थी उसमें कौन-कौन लोग थे फिर उन में से तुम्हें सिंगल लॉट कर लेना कौन सी बड़ी बात थी इसलिए अच्छा यही होगा कि तुम वैसे ही बता दो कि तुम मैंने घबरा कर फोन काट दिया वो साला रिपोर्टर तो बहुत ही घाक था अब मुझे फिक्र होने लगी कि कहीं लेने के देने ना पड़ जाए फिर यह सोचकर मैंने अपने आपको तसलिए दे दी कि आखिर मैंने उसका कोई भला ही किया था अगर उसे मालुम पड़ भी जाएगा कि उसे फोन करने वाला मैं था तो भी मुझे पुरी उमीद है कि वो मेरी पोल नहीं खोलेगा कुछ क्षण मैं बूत में ही खड़ा रहा फिर मैंने अपने घर का नंबर डायल किया कोईन बॉक्स में डालने के लिए मेरे पास और अठनी नहीं थी लेकिन मेरा दिल कह रहा था कि मुझे और अठनी की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली थी मेरा दिल सही कह रहा था घंटी बजी रही लेकिन दूसरी और से किसी ने फोन न उठाया इस बार तो फोन न उठाय जाने पर मुझे गुस्ता थक न आया जैक एंड जिल में पिछली रात में कहीं ज़्यादा भीड थी सुष्मा सोनी मुझे स्टेज पर दिखाई दी मैंने अपनी कलाई घड़ी पर निखा डाली अभी सिर्फ साड़े नौ बजे थे मैं वहाँ जल्दी आ गया था अगर उस वक्त मेरी घड़ी आगे थी तो मैं और भी ज़्यादा जल्दी आ गया था उसके इंतिजार में मैं बाहर भी खड़ा हो सकता था लेकिन भीतर में यह तज़्दीक करने की खाते राया था कि सुष्मा वहाँ मौजूद थी भी या नहीं फिर मैंने वहाँ बैठने की कोई जगे तलाश कर पाया कुछ किशन बाद मेरी सुष्मा से निगाहे मिली लगबग फोरण ही वे परे देखने लगी लेकिन मैं आश्वस्त हो गया कि उसे मालूम हो गया था कि मैं वहाँ पहुँच चुका हूँ एक वेटर मेरे पास आया लेकिन मैंने उसे थोड़ी दिर बाद आने के लिए कहा सुष्मा का विसार गीत खत्म हुआ लोगों ने तालिया बजाई कुछ क्शन बाद सुष्मा मेरे पास पहुची आज मुझे यहां बारा बज जाएंगे वे अपार विस्तता का प्रदर्शन करते हुए बोली आज क्या कोई खास बात है मैंने पूछा हाँ खास बात है कोई बात नहीं मैं इंतिजार कर लूँगा यहां इंतिजार कर सकोगे ऐसे माहौल में मुझे तो लगता है कि तुम बोर हो जाओगे तुम्हें ठीक लगता है लेकिन मैं फिर भी इंतिजार कर लूँगा अच्छा इतने मरे जा रहे हो मुझे से मिलने के लिए हाँ क्या हाँ मैं मरा जा रहा हो तुम से मिलने को जूटे मत मानो पुलीसियों की बात का तुम्हें साथ जन्म विश्वास न करो या तो विश्वास कर लो या फिर भूल जाओ कि मैं पुलीसिया हूँ सुईठाट तुम कहीं घूम फेराओ बाहरा बजे के करीब वापस यहां आ जाना इस वक्त कहां घूम फेराओ कहीं भी किसी यारवार के पास हो आओ वे हसी तुम मेरी फिकर मत करो मैं यहां ठीक हो नहीं तुम यहां ठीक नहीं हो वे कुछकशन खामोश रही और फिर चिंतिद भाव से बुली दरसल मैं भी नहीं चाती कि तुम यहां बैट कर मेरा इंतिजार करो क्यों? मनसु खानी उल्टा सीधा सोचेगा वे चाहने वाला है तुमारा? नॉनसेंज वो मेरा इंप्लॉयर है तो फिर? अच छोड़ो तुमें काम करो क्या? अपने हैंड बैग में से उसने एक चाबी निकाल कर मेरी तरफ बढ़ाई ये मेरी फ्लैट की चाबी है वे बूली तुमारा मतलब है कि मैं तुमारे फ्लैट में जाकर तुमारा इंतिजार करूँ? हाँ लेकिन फॉरण वहां मत पहुच जाना उसने कलाई घड़ी पर निगा डाली कम से कम एक घंटा तो इधर उधर टहल हिलो वो किसलिए? वज़े तुमारी समझ में नहीं आएगी अभी पौने दस बज़े हैं पौने ग्यारा से पहले तुम मेरे फ्लैट पर मत पहुचना जैसी तुमारी मर्जी? मैंने चाबी ले ली मैं साड़े बारा तक बहुच जाऊंगी वैसे मैं जल्दी आने की कुशिश करूंगी ठीक है वैं मेरे पास से उठकर चली गई मैं भी तुरंट वहां से विदा हो गया पौलीस की नोकरी की वज़े से आदतन शक्की बन चुके मेरे दिमाग में हतोड़े की तरह ये बात बजने लगी की सुश्मा ने मुझे पौने 11 से पहले अपने फ्लैट पर पहुँचने से क्यों मना किया था इस वक्त कौन था वहां उसके लिए रिश्वत के तोर पर मैं विस्की की बोतल साथ ले जाना चाहता था लेकिन रात आट बजे के बाद विस्की की दुगाने बंद हो जाती थी इसलिए मैंने बोतल का विचार त्याग दिया एक थ्री वीलर पर सवार होकर मैं सीधा ग्रीन पार्क पहुचा अब मैं सोचता हूँ तो मुझे अपनी या हरकत मुर्कता पूरुन लगती है कि आखिर लड़की की जाती जिन्दगी में दखल देने का मुझे क्या अधिकार था किसी भी वज़े से उसने मुझे कहा होगा कि वहाँ पौने ग्यारा के बाद पहुचना लेकिन तब उसके बाद कहने का अत्यांत रहस से पूर्न धंग मुझे पर इसकदर हावी हुआ था कि मैं फौरन वहाँ पहुचने के लिए बुरी तरह उतावला हो उठा मैंने थ्रीवीलर वाले को किराया देकर रुकसत किया और सिर उठाकर उपर नीशा के फ्लैट की तरफ देखा खिर्गियों पर पड़े परदों के पीछे से मुझे रोश्नी का आभास मिला फ्लैट में जरूर कोई था मैं इमारत में दाखिल हुआ और दबे पाउं सीडियां चड़कर उपर पहुचा सुश्मा के फ्लैट के बंद दर्वाजे के सामने में ठिटका मैंने कान लगा कर आहट लेने की कोशिश की लेकिन भीतर से कोई आवाज ना आई वातावरन में मुकमल सन्नाटा चाया हुआ था मैंने नीचे जुक कर की हाल में आँख लगा कर भीतर जाकने की कोशिश की लेकिन दर्वाजे के सामने शायद पर्दा पड़ा हुआ था जिसकी वज़े से मुझे कुछ भी दिखाई न दिया कुछ खशन और मैं सांस रोके प्रतीक्षा करता रहा फिर मैंने जेब से चाबी निकाली और धीरे से निशब्द उसे ताले के छेज में डाला मैंने खाली हाथ से हैंडल थाम लिया और धीरे धीरे चाबी घुमानी शुरू की चाबी जब पूरी घूम गई तो मैंने उसे छेज में से वापिस खीच लिया और उसे जेब के हवाले करने के बाद बाल बाल करके हैंडल घुमाना शुरू किया हैंडल जब चौकट के पल्ले से सुतंत्र हो चुकने जितना घूम गया तो मैंने दर्वाजे को हौले से धक्का देकर खोला और फ्लैट के भीतर कदम रखा तूरंत जैसे कोई हतोडा सा मेरे चेहरे पर टकराया मेरी आखों के सामने लाल पीले सितारे नाज गये मेरे घुटने मुढने लगे और फिर मैं त्योराकार कालीन बिची फर्ष पर धेर हो गया मेरे होश ठेकाने आये तो मैंने अपने घूमते सिर को काबू में करने की कोशिश की मेरी आखों के सामने सितारे अब भी नाच रहे थे मैं बड़ी कड़िनाई से अपनी आखों को फोकस कर पाया मैंने फर्ष पर पड़े-पड़े ही अपने सामने देखा मुझे अपने सामने एक सोफा चेर पर एक देत्यकार व्यक्ती बैठा दिखाई दिया वो इतना लंबा चोड़ा था कि सोफा चेर में फसा हुआ मालूम हो रहा था वैं एक बढ़िया सूट पैने था उसका रंग बहुत गोरा था और नेर नक्ष बहुत साफ सुतरे थे पहली ही निगा में वे आदमी मुझे पैचाना पैचाना सा लगा जबकि मेरी गैरेंटी थी कि उसे पहले कभी नहीं मिला था मैं वे अपलक मेरी तरफ देख रहा था जा गए वे व्यंगपूर्ण स्वर में बोला मैं खामोश रहा देखो चोरो की तरह किसी के घर में घुसने की कोशिश करने का क्या अंजम होता है जी तो चाहता कि तुम्हें शूट कर दू उसने अपना कोट हटा कर पतलून की बेल्ट में खोसी रिवॉल्वर के मुझे दर्शन कराए लेकिन रहम आ गया मुझे तुझ पर मेरे चखके छूट गए आज वाकई मेरी जान जा सकती थी खामखा जा सकती थी वे मुझे शूट कर देता तो इसमें उसकी कोई गलती भी तो ना होती उठो मैं तनिक कराता हुआ बड़ी कठनाई से उठकर अपने पेरों पर खड़ा हुआ फ्लैट की चावी कहां से आई तुम्हारे पास वे मुझे घूरता हुआ बोला बोलनी की कोशिश में मैंने अपना मुझ खोला तो मेरे कानों में सीटिया बजने लगी और कनपटियों में खून की धमक पढ़ने लगी और तुम कौन हो? मैंने अपने सूखे होटों पर जुबान फेरी मुन्ने मैंने तुमसे एक सवाल पूछा है इसका जवाब क्या मुझे जबरन हासिल करवाना पड़ेगा? मेरा नाम रवी है मैं बड़ी कठनाई से बोल पाया रवी कुमार मैं इस फ्लैट की मालकिन का दोस्त हूँ शुश्मा का? हाँ, सुश्मा ने ही मुझे यहां की चाबी दी थी क्यों दी थी? कहा था कि यह मेरे फ्लैट की चाबी लो और मेरा घर पर इंदिजार करो जैसे शराफत से मैं उसके सवालों का जवाब दे रहा था उससे खुद मुझे विश्वास नहीं हो रहा था कि मैं एक पुलीसिया था लेकिन मैं उस पर अपनी हकीकत जाहिर भी तो नहीं करना चाहता था क्या जवाब देता मैं उसे अपनी हरकत का कि मैंने एक पुलीस अधिकारी ने चोरों की तरह फ्लैट में चुपने की कोशिश की थी फिर तो मुझे अफसोस है कि मैंने तुम पर वार किया मैं तनी का खेद पूर्ण स्वर में बोला अब मुझे क्या पता था कि सुश्मा नहीं तुमें लेकिन मेरे मुन्ने फिर भी तुमें यू चोरों की तरह भीतर दाखिल होने की क्या जरूरत थी जब घर की मालकी नहीं तुमें चाबी दी थी तो धडले से दरवाजा खोल कर भीतर घुसते भीतर रोशनी थी मैं क्षिन स्वर में बोला मैं समझा था कि भीतर चोर था वे हो हो करके हसा वा तो तुमने मुझे चोर समझा और मैंने तुम्हे लेकिन प्यारे मुन्ने अगर मैं सचमुच चोर होता तो तुम्हारी तो ऐसी तैसी फिर गई होती मैंने सहमती में सिर हिलाया सौरी वे फिर खेदपूर्ण स्वर में बोला मुझे अफसोस है कि मैंने सुश्मा के किसी फ्रेंड पर हाथ उठाया निवर माइंड मैं बोला लेकिन साथ ही खुशी भी है कि गोली नहीं चला बैठा हाला कि ऐसा करने का इरादा था मेरा मैं खामोश रहा बंदे को कुमार कहते हैं वे यू बोला था जैसे उसका संक्षिप्त नाम ही उसका मुकमल परेचे था तुम यहां इत्मिनान से बैठो मैं तो बस जाने ही वाला था सुष्मा से क्या संबन्ध है तुमारा यह सवाल सुष्मा से ही पूछना उसे बताना होगा तो बता देगी पिस्टॉल हमेशा पास रखते हो उसने एक शन बड़ी सर्द निगाओं से मुझे देखा हाँ फिर वे बोला कोई अतराज मैंने इंकार में सर हिलाया तुम्हारी नाक से खून बह रहा है बातरूम में गर्म पानी आ रहा है जाकर मूधो लो और होलिया सुधार लो नहीं तो सुष्मा क्या कहेगी मैं बातरूम में पहुचा मैंने सिंग के उपर लगे शीशे में अपनी सूरत देखी मेरी नाक में से खून बै नहीं रहा था लेकिन बहाँ जरूर रहा था वहां से टपक कर मेरे कोट पर भी गिरा था मेरी बाई आँक का निचला भाग सूजने लगा था और काला भी पढ़ने लगा था मैंने जेब से रुमाल निकाला और उसे गर्म पानी में गीला कर करके अपने चहरे की मरमत करने लगा मैंने कोट पर लगे खून को भी साफ करने की कोशिश की पांच मिनिट बाद जब मैं बातरूम से बाहर निकला तो कुमार नाम का वे राक्षस मुझे दिखाई न दिया मैं जा चुका था मैंने एक सिगरेट सुलगा लिया और दिमाग पर जोर देकर सोचने लगा कि उस सरवदा अपरिचित व्यक्ति की सूरत क्यों मुझे पैचानी हुई लग रही थी इतना लंबा चोड़ा आदमी आसानी से तो भुलाया नहीं जा सकता था मैं पहले भी कभी उससे मिला होता तो मुझे उसकी याद होती लेकिन मुझे तो गैरेंटी थी कि पहले कभी मेरी उससे कोई मुलकत नहीं हुई फिर वे मुझे जाना पैचाना क्यों लग रहा था कोई वज़े मेरी समझ में ना आई मेरी खोपड़ी में अभी भी साएं साएं हो रही थी और आखे अभी भी धुंदला जाती थी साले का हाथ था या हतोड़ा एक ही वार से मेरा बाजा बजा दिया एका एक मेरी नजर सेंटर टेबल के नीचे पड़े एक लिफाफे पर पड़ी वे एक सफेद रंग का आयतकार लिफाफा था जिसके निचले बाएं कोने पर मेरी बीवी का नाम और मेरा अशोक विहार का पता लिखा हुआ था मुझे जैसे साप सूं गया आगे बढ़कर मेज के नीचे से वे लिफाफा मैंने यू उठाया जैसे वे मुझे करंट मार सकता हो उस लिफाफे को मेरे से बहतर कौन पहचान सकता था जोगिया रंग की चपाई और रेज हुए अक्षरों वाले वैसे लिफाफे मैंने खास तोर से नीचा की खास फरमाईश पर उसे चपवा कर दिये थे उसमें से उस सेंट की खुजबू तका रही थी जो कि मेरी बीवी को बहुत पसंद था और जिसे वह तभी लगाती थी जब वे घर से बाहर कहीं निकलती थी लिफाफा फटा हुआ था और उस वक्त खाली था उस पर पाने वाले का कोई नाम या पता नहीं लिखा हुआ था और नहीं उस पर डाक का टिकेट लगा हुआ था यानि की वे लिफाफा डाक से भेजे जाने के स्थान पर दस्ती किसी को सोपा गया था वो लिफाफा, वो इतना व्यक्तिगत लिफाफा, वहां कैसे पहुचा? मेरे पास इस सवाल का एक ही जवाब था और वे जवाब मेरे तन बदन में आग लगाए दे रहा था मेरी बीवी वहां आई थी मेरे आगमन से पहले वे वहां थी उस दैत्यकार व्यक्ति के साथ जरूरी वही पटेल था उसका पुराना यार पुना की डखेती का उसका सयोगी उसका राजेश उसका नाम आर केप पटेल था आर से राजेश बनता था तो के से कुमार बनता था कुमार ही राजेश था और राजेश ही पटेल था पटेल ही वह देत्यकार व्यक्ति था जो मेरे चहरे का कचुमर निकाल कर अभी अभी वहां से गया था मेरी बीवी का यार इर्शा और क्रोट से एका एक मेरा सारा जिस्म कापने लगा मैं दिवान पर धेर हो गया अब मेरी बीवी की मौत निश्चित थी अपनी बीवी के बेपना हुसन की वजह से अब मेरा दिल पिसजने वाला नहीं था अब तो उसकी हत्या हो नहीं ही थी फॉरण कल सुश्मा सवा बारा बजे लोटी हे भगवान मेरे चहरे पर निगा पढ़ते ही बुले तुमारे थोबडे को क्या हुआ रोडी कूटने वाले इंजन से टकराये थे क्या यही समझ लो मैं बोला समझ लो क्या ठीक से बताओ क्या हुआ वही हुआ जो तुम कह रही थी रोडी कूटने वाला इंजन आटकराया था मेरे थोपड़े से वे फिक्र, हैरानी और हमदर्दी से मिले जुले भाव चेहरे पर लिए मुझे अपलग देखती रही तुमने मुझे बताया होता मैं बोला क्या? यही कि तुमारे सारे बॉइफरेंड्स गैंक्स्टर है वे हडबडाई तुम वे संदिक दिभाव से बोली कबसे यहां आए हुए हो? दो घंडे हो गए यानि कि पौने ग्यारा से पहले आये थे हाँ, मैंने तुम्हें मना किया था वे आप रसन में स्वर में बोली मैंने लापरवाही से कंदे जटकाए कुमार यहां था? हाँ, तुम्हारी ये हालत उसी ने बनाई है? हाँ, क्यों? वजे तो उसी से पूछना खामखा तो उसने ऐसा किया नहीं होगा खामखा ही किया था वस साड़े दस बजे यहां से चले जाने वाला था मैंने तुम्हें पौने ग्यारा यहां आने के लिए इसी लिए कहा था ताकि तुम्हारा उसका आमना सामना ना होने पाए जब मैंने खास तोर से तुम्हें मना किया था तो तुम्हें वक्त से पहले यहां नहीं आना चाहिए था मना करने की कोई वजह भी तो बताई होती क्यों बताई होती? मैं तुम्हें अपनी लाइफ स्टोरी सुनाने के लिए बाद्य नहीं हूँ तुम भी यहां आने के लिए बाद्य नहीं हो खास तोर से तब जबकि मैं तुम्हें पहले ही बता चुकी हूँ कि मैं पुलीसियों को ना पसंद करती हूँ मैं खामोश रहा वैं ठीक कह रही थी गलती सरासर मेरी थी और फिर कैसे पुलीस यह हो जो इतनी आसानी से किसी से मार खा गए जो पुलीस वाला अपनी हिफाज़त नहीं कर सकता वैं किसी नागरी की हिफाज़त क्या करेगा अब मुझे क्या पता था कि तुमारे घर पर तुमारा कोई बॉइफरेंट बैटा होगा मालुम होता तो मैं सावधान होता तो भी तुम कुमार से मार ही खाते देख ली मैंने तुमारी पुलीस बाजी अब कम से कम ये मेरी समझ में आ गया कि तुम मुझे घास क्यों नहीं डालती क्या समझ में आ गया तुमारे यही कि तुम्हें राक्षसो जैसे मर्द पसंद है तुमारा इसारा कुमार की तरफ है और किस की तरफ होगा Stupid कुमार मेरा भाई है सगा मा जाया तब मेरी समझ में आया कि मुझे उस राक्षस की शकल जानी पैचानी क्यों लगी थी मुझे उसकी शकल इसी लिए जानी पैचानी लगी थी क्योंकि वैं खू बहू सुश्मा से मिलती थी दोनों की नया नक्ष सरासर एक जैसे थे फर्क था तो उनके आगार में या इस बात में था कि सुश्मा के चेहरे से सुम्यता और मिठास जलकती थी जबकि उसके भाई का चेहरा कटोर और कुरूर था वे अब साफ साफ मुझसे खफा लग रही थी जबकि मेरा उससे कोई मतलब तभी हल हो सकता था जबकि वे अच्छे मूड में होती और मुझ पर महर्बान दिखाई देती वैसे ही जैसे वे तब थी जब उसने मुझे अपने फ्लैट की चाबी दी थी तुम ठीक कह रही हो मैं अनुन्यपूर्ण स्वर में बोला मेरे इस गलती की कोई सजा हो तो मुझे कुबूल है उसके चहरे के भाव बदले चोड़ो वैं बदले स्वर में बोली जो हुआ तो हुआ कुमार मेरा भाई है उसके मांगने पर मैं उसे चाबी देने से इनकार तो नहीं कर सकती थी सच है उसने किसी से मिलना था यहां मेरे पूछे भी नहीं उसने बताया और उसने पक्के तौर से कहा था कि वे साड़े दस बज़े यहां से चले जाने वाला था मैंने तुमें पंधरा मिनट का मारजिन भी दिया था लेकिन तुम सॉरी, सॉरी वे खामोश हो गई किसी से मिलना था उसने मैंने उच्जुक भाव से बोला क्या पता किसी से मिलना था शायद किसी गर्फरेंड से हो सकता है मैंने मन ही मन दोराया हो सकता क्या बात तो यही थी उसने यहां मेरी बीवी से मिलना था इसलिए जब मैंने अपने घर फोन किया था तो मेरी बीवी ने फोन नहीं उठाया था कैसे उठा दी उस वक्त तो वो यहां उस कुमार उफ राजेश उफ पटेल नाम के राक्षस की आगोश में लिटी उसके साथ रंग रलिया मना रही थी मेरी बीवी सुष्मा सोनी के अपराधी जीवन की सहीली थी और उसके भाई की माशूक थी मेरा दिमाग भनना गया मुझे लगने लगा कि मैं पागल हो जाने वाला था एक बात पूछू एक आएक में बोला पूछो वै संशक स्वर में बोली मुझे एक ड्रिंक हासिल हो सकती है ओ, वो, मैं तो समझी की तुम एनिवे, ड्रिंक की क्या बात है वै तो हासिल ही हासिल है हाजिर ही हाजिर है अभी आई तीन मिनिट में उसने सेंटर टेबल पर पीटर स्कॉट की नई बोतल और ग्लास वगेरा सजा दिये तुम ड्रिंक बनाओ वै बोली मैं कपड़े बदल कर आई मैंने सहमती में सिर हिलाया एक आ एक मैं कोने के टेबल पर रखे टेलेफोन के करीब पहुँचा मैंने अपने घर का नंबर डायल किया कुछ खशन बाद नीशा ने फोन उठाया वै बोली तो मुझे उसका स्वर उनिंदा सा लगा लेकिन वह नींद की खुमारी थोड़ी ही हो सकती थी वै तो अभिसार की थकावट थी जो कि उसके स्वर में छलक रही थी मैंने उससे ये नहीं पूछा कि वै कहां गई थी नहीं मैंने उसे बताया कि मैंने पहले भी फोन किया था मैंने उसे यही कहा कि कैबरी डांसर की हत्या वाले केस में मैं अभी व्यस्त था थोड़ी दिर पहले टोकस का फोन आया था उसने बताया वे बड़ा हैरान हुआ था कि तुम घर पर नहीं थे मैं घरी आ रहा था लेकिन मुझे एकाए केस के सम्बंदित एक ऐसी टिप मिल गई थी जिस पर तुरंत काम करना नहायत जरूरी था अब घर आ रहे हो? अभी नहीं, तुम सोजाओ मैं पता नहीं कब तक लोटूँगा फिर भी जल्दी आने की कोशिश करना अच्छा, मैंने फोन रख दिया वैसे तो वो हमेशा ही कहती थी और मैं विश्वास भी कर लेता था कि वो चाहती थी कि मैं जल्दी आऊ साली, मैं नफरत में बुदबुदाया दिल से तो चाहती होगी कि मैं ना ही आऊ मैं सोफे पर जा बैठा और सुश्मा के लोटने की प्रतिक्षा करने लगा इस बार वै एक गले से लेकर टकनों तक आने वाला कफतान पहन कर प्रकट हुई वह मेरे करीब सोफे पर आ बैठी मैंने उसके हाथ में विस्की का गलास थमा दिया उसके गलास में मैंने जानमूच कर ज्यादा विस्की डाली थी हम दोनों ने चीर्ज बोला एक आएक उसने अपनी कॉमल उंगलियों से मेरे चहरे के सूजे हुए भाग को चुआ मुझे अफसोस है वे खेत पूर्न अस्वर में बूली कि कुमार ने तुम पर हाथ उठाया जाने दो मैं बोला गलती मेरी थी उसे मालूम तो नहीं हुआ होगा कि तुम पुलीसिये थे नहीं अच्छा हुआ मालूम हो जाता तो उसके छुट जाते दादा वादा कुछ नहीं है वो अच्छा और नहीं तो क्या उसने अपना गलास खाली करकर मेज पर रख दिया दूसरी बार भी मैंने अपने से कई ज्यादा विश्की उसके गलास में डाली मैं चाहता था कि उसे नशा हो जाए और फिर मैं अपने मतलब की बात उससे पूछ सको पुराने जमाने में वह बोली लोग जब सच्चे दोस्त बन जाते थे तो अपनी पगड़ियां बदल लेते थे तो मैं सक पका कर बोला हम पगड़िया तो बानते नहीं क्यों न हम विस्की के जाम बदल कर अपनी सच्ची दोस्ती का इजहार करे मैं समझ गया कि वह मेरी ट्रिक समझ गई थी कि मैं उसे ज्यादा विस्की पिलाने की कोशिश कर रहा था उसने जबरन मुझसे गलास बदल लिया और आदेश पूर्ण स्वर में बोली मजबूरन मुझे उसके साथ एक सास में गलास खाली करना पड़ा तुम मुझे टुन करके मैं बोली मेरे साथ कोई ज्याद्ती करने का इरादा तो नहीं रखते सच पूछो तो मैं मजाग भरे स्वर में बोला मेरा यही इरादा है सच कह रहे हो वे संदिक दिभाव से बोली वे इसकी पीकर भाला कोई छूट बोलता है वेरी गुड फिर तो जल्दी टुन होने की कोशिश करते हैं मैंने यही समझा कि वे मजाग के बदले में मजाग कर रही थी मुझे बाद में लगा कि वे मजाग नहीं कर रही थी एक कोने में टू इन वन पड़ा था उसने उसमें एक टेप डाला और उसे ओन कर दिया वातावरन संगीत मैं हो उठा कुछ कशन बाद मैंने अनुहो किया कि वे उसी के गाए हुए गानों का कैसेट था अगले एक घंटे में मैंने कई बार उससे वे बाते चलाने की कोशिश की जिनकी जानकारी के खातिर में वहाँ आया था लेकिन उसने हर बार मुझे अभी संगीत का मजा लो अभी ड्रिंक का मजा लो जैसी कोई बात कहकर टाल दिया शीला अत्रे की बाबत कि मैं सुरुवाद भी न कर पाया फिर विस्की का नशा मुझ पर भी हावी होने लगा आओ डांस करे एक आएक वब बुली क्या? मैं हडबड आया डांस डांस मुझे डांस नहीं करना मुझे डांस नहीं आता मैं सिखा दूंगी उठो मैं उठा हम दोनों एक दूसरे की बाहों में आ गए नशे के उस आलम में नौ जवान जिस्म की बाहों में आने से मुझे बड़ी सुखद अनूभूती हुई अपने ही गीत के ताल मेल पर वे मुझे नाचना सिखाने लगी फिर मुझे ये भूल गया कि मैं वहां तफरीफ के लिए नहीं किसी मिशन की खातिर किसी पूच्टाच के खातिर आया था पता नहीं कब बोतल खत्म हुई पता नहीं कब मैं आउट हुआ और कहां ठेर हुआ जब मुझे होश आया तो खिड़की के रास्ते भीतर दाखिल होती हुई धूप मेरे मूँ पर पड़ रही थी बड़ी मुश्किल से मैं आँख खोल पाया और फिर उन्हें खुली रख पाया अजीब हालत थी मेरी मुझे यह याद करने में भी तकलीफ हो रही थी कि मैं कहां था मेरा सिर्फ फोड़े की तरह दुख रहा था और जबान सूखे चमड़ी की तरह मूँ में रूखी मालूम हो रही थी मुझे अपनी आखे खोलना दुभर लग रहा था मुझे सांस फस फस कर आ रही थी और मुझे अपना जिस्म पसीने से चिप चिपा मालूम हो रहा था फिर मुझे अनुबव हुआ कि मैं पलंग पर लेठा हुआ हूँ मेरे पहरों में जूते नहीं थे और मेरा खुला गला बता रहा था कि मैं टाई भी उतार चुका था मेरे पहलू में कोई स्तरी लेटी हुई थी जरूर नशे के हालत में ही मैं किसी तरह घर पहुँच गया था मैंने चारों तरफ निगा दोड़ाई मुझे वहां एक भी चीज परिचित नहीं लगी मैंने कोई के सहारे उचक कर अपने करीब डबल बेड पर लेटी औरत पर निगाँ डाली तब मुझे सूजा की मैं घर नहीं पहुचा था मैं वही था जहां पिछली रात मैंने जश्न मनाया था और मेरे करीब लेटी औरत सुश्मा सोनी थी वह पीट के बल पलंग पर पड़ी थी उसकी तांगे फैली हुई थी और उसका कफ़तान उसकी जांगों से उपर तक उठा हुआ था उसके गले के पास कफ़तान के बटन खोले हुए थे और गिरेबान के रास्ते उसकी आंगिया का एक एक कब बाहर निकला हुआ था उसके होटों की कोरों से उसके मूँ से बहकर निकलाई जाग जम गई मालूम होती थी। उसकी आँखों के नीचे काले दाइरे दिखाई दे रहे थे। उस वक्त वे मुझे डायन जैसी लग रही थी। मुझे हिरानी हो रही थी कि वही औरत लीपा पोती के बाद खूपसूरत भी लग सकती थी। कापता लड़ खडाता मैं पलंग पर से उठा। मेरी नशे की उस हालत में जरूर उस पवे का भी हाथ था जो मैंने जैक एंड जिल पहुँचने से पहले पिया था। तब उसका न मैंने जूते पहने कोट पहना टाई उसकी जेब में ठूसी और बातरूम में दाखिल हो गया। मुझे इतनी जोर से उल्टी हुई कि मेरी आखे फट पड़ी और मेरा सूजा हुआ चहरा बुरी तरह से दुखने लगा। दस मिनिट बाद मैं कहीं किसी काबिल हो पाया। तब मैंने कलाई घड़ी पर निगाह डाली। साड़े आट बजे थे। मैं बाहर निकला। अनायास मेरी निगा वॉल क्लॉक की तरफ उड़ गई। वे सवा आट बजा रही थी। पता नहीं सही वक्त क्या था। तब से बेखबर सोई पड़े थी और दोपैर बात तक उठने वाली नहीं मालूम होती थी। मैं बाहर को चल दिया। ड्रॉइंग रूम के टेबल पर मुझे पीटर स्कॉट की दो खाली बोतले दिखाई दी। मेरे चखके छूट गए। पिछली रात हम दो बोतले पी गए थे नहीं दूसरी बोतल पहले से ही खुली होगी और उसमें थोड़ी बहुत विस्की रही होगी। वे जूटी तसली थी। मेरी हालत कह रही थी के हमने दो बोतले पी हो। ये सरासर हो सकता था। पिछली रात कैसे बीती थी। हम दोनों की बीच क्या कुछ हुआ था। इस बा कर कहते थी कि नशे की वजabled उन्हें कुछ याद नहीं था कि पिशली रात क्या हुआ था। लेकिन मैंने कभी ऐसे किसी गवा की बात पर विश्वास नहीं किया था। आज मैं खुद आधा किलो दही लेकर खाया मुझे कुछ राहत महसूस हुई फिर मैंने एक नाई के पास जाकर शेव और बालों में शैंपू करवाया उसने मेरे कोट को अच्छी तरह जाड़ दिया और वहां मैंने गले में टाई भी लगा ली अब मैं कम से कम कहीं मोरी में गिर पड़के आया शराबी नहीं लग रहा था मेरा चेहरा भी अभी सूजा हुआ था और मेरी आँखों के नीचे काले निशान भी थे लेकिन फिर भी अब मैं कम से कम एक संभानत व्यक्ति लग रहा था मैंने अपने आपको अपनी इस अलगरजी के लिए हजार हजार गालिया दे रहा था कि गया था मैं सुश्मा सुनी से अपनी बीवी की पिछली जिंदगी के बारे में जानकारी हासल करने और बैट गया था मैं उसके साथ शराब पीने साड़े नौ के करीब मैंने अपने घर फोन में लाया कहां हो तुम? निशा बड़े फिक्र स्वर में बोली खैरियत तो है? खैरियत है मुझे अफसोस है कि मैं रात को घर ना लोट सका लेकिन ये केस ही कुछ ऐसा है कि हाँ हाँ रात रात भर उस पर काम करना पड़ता है उसके स्वर में व्यंग का पुट था हाँ और तुम्हारी जानकारी के लिए तुम्हारा एएसपी और टोकस दोनों सुभा से दो दो फोन कर चुके हैं मेरे बारे में क्या कहा तुमने? यही कि रात को तुम्हारा फोन आया था और तुम कैबरे डांसर की हत्या के केस पर ही काम कर रहे थे यही कि तुम्हें कोई बड़ी होट टिप मिल गई थी उसके कहने के ढंक से ऐसा लग रहा था जैसे उसे खुद इस बात पर विश्वास नहीं हो रहा था मैं अभी उनसे बात करता हूँ मैं बोला वो तो तुम करते हो वह व्यग्रभाव से बोली लेकिन घर कब आओगे? जल्दी, बहुत जल्दी ऐसे तो तुम बीमार पड़ जाओगे घर आओ और आकर काम करो अच्छा, तुम भी कोशिश करना मुझे घर पर ही मिलने की कहते ही मैंने लाइन काट दी मेरे अकल यही कह रही थी कि मुझे थाने फोन करना चाहिए था लेकिन मैंने जान मूच कर ऐसा नहीं किया मैं एक थ्री वीलर पर सबार हो गया मैंने ड्राइवर को काका नगर चलने के लिए कहा काका नगर में विपिन कुमार रहता था मैंने थ्री वीलर में रोड पर ही छोड़ दिया और उसका पता तलाश करना आरंब किया उसके घर वाली गली में दाखिल होते ही मैं ठिटक गया गली में एक पुलीस की जीब खड़ी थी तभी जिस इमारत के सामने जीब खड़ी थी उसमें से टोकस बाहर निकला मुझे देखते ही वह ठिटक गया हम दोनों की निगाहें मिली फिर वह लपक कर मेरे समीप पहुचा रवी वह मेरे एक कंधा पकड़ कर मुझे जिनजोडता हुआ बोला अरे कहा हो तुम राद को घर भी नहीं पहुचे और ये क्या हालत बना रखी है तुमने अपनी मैं खामोश रहा मैंने अपलग उसकी तरफ देखा मेरा बाप कहा करता था वह बोला कि राद से लगाव या तो आशिक को होता है या उल्लू को तुम इन दोनों में से तुम यहां कैसे आए मैंने उसकी बात काट कर बोला मैं तो तुम्हारी तलाश में जैसे जगे जगे भटक रहा था वैसे ही यहां भी आया था तुम बताओ तुम यहां कैसे आए यहां तुम विपिन खुमार के पास आये थे हाँ मैंने सोचा शायद तुम यहां आये हो और उसे तुम्हारे बारे में कुछ पता हो वो गर पर था हाँ तुम यहां कैसे आए मैंने जवाब नहीं दिया चलो जीप में बैठो, रास्ते में बाते करेंगे। हम दुनों जीप पर सवार हो गए। हम मेन रोड पर पहुचे तो मैंने उसे जीप रोकने को कहा। उसने जीप को फुटपर्थ के साथ लगा कर रोका। रवी, वह चिंतित भाव से बोला। किस फिराक में हो तुम। जानते हो तुम्हारा यू गायब हो जाने की वज़े से एसपी तुम पर कितना खफा है। और ये तुम्हारे चेहरे को क्या हुआ। कहां थे तुम रात को। विपिन कुमार से मैं बोला। तुम मेरे ही बारे में पूछ कर आये थे या उसे और भी कुछ पूछा था। और क्या पूछता मैं उससे। तुम बताओ। और तुम मैंने कुछ नहीं पूछा था उससे। उसने खुद तुम्हें कुछ बताया हो। ना। आई सी, दरसल वे अभी अभी काम से लोटा था और सोने की तयारी कर रहा था हम, अब तुम मेरे साथ हेड़ कोटर चल रहे हो, मैंने इनकार में सर हिलाया नहीं, वे हैरानी से बोला, मैंने फिर इनकार से सर हिलाया E.S.P. तुम्हारी ऐसी तैसी कर देगा E.S.P. की मा की, उसने और भी सक्त हैरानी से मेरी तरफ देखा उसे कह देना कि मैं अभी तुम्हें नहीं मिला मैं बोला, अगर मेरी खातिर जूट ना बोल सको तो कह देना कि मैं कबड़ी नहीं खेल रहा हूँ इस केस पर काम कर रहा हूँ उसे याद दिला जिना कि मेरी ही वज़े से अगरवाल और नीशा वाले नेगेटिव उसके फ्लैट में बरामत हुए है तुम्हारी वज़े से? कैसे? मैंने अपने होट काटे गलत बात मेरे मूँ से निकल गई थी फिर मैंने बात बनाई उसका भेजा सब इस्पेक्टर मुकंदलाल तो वहां से बेरंग वापिस लोट रहा था मैंने ही उसे सुझाया था कि नेगेटिव टॉयलेट में पानी की टंकी में भी हो सकते थे ओ! लेकिन एसपी को रिपोर्ट तो तुम्हें फिर भी देनी चाहिए दे दूँगा रिपोर्ट कब दोगे? जब ठाने आओंगा कब आओगे? मैं केवल मुश्कुर आया मेरा बाप कहा करता था कि छोड़ो यार कान पग गये तुम्हारे बाप की बाते सुन-सुन कर कभी चुब भी बैठा था वो उसने आहद भाव से मेरी तरफ देखा सॉरी मैं तुरंद उसका कंदा दबाता हुआ बड़े खेत पूर्ण स्वर में बोला यार मेरा मूट ठीक नहीं है वो तो दिखाई दे रहा है मुझे मैं जीब से उतर पड़ा तुम विपिन कुमार के पास जा रहे हो उसने पूछा हाँ मैं भी चलू नहीं कोई जरूरत नहीं मेरे सुर में ऐसी सकती का पुट था कि वो हैरानी से मेरा मूँ देखने लगा मैं भी क्या करता उसे भला कैसे मैं अपने साथ ले जा सकता था मैं उसे कैसे समझा सकता था कि उस केस के हल को ही मैं अपने व्यक्तिगत समस्या का भी हल बनाना चाहता था उसका यूँ विपिन कुमार के पास बहुत जाना तो मेरी सारी योजना ही चौपट कर सकता था गनिमत थी कि वो वहां सिर्फ मेरे बारे में पूछताच करने आया था जीप के वहां से रवाना होने तक मैं वहीं खड़ा रहा फिर मैं वापिस लोटा विपिन कुमार जिस कमरे में रहता था वे इमारत के गैरिट्स के उपर था लोहे की गोल सीड़ियां चड़कर मैं उस तक पहुँचा मैंने बंद दर्वाजे पर दस्तक दी विपिन कुमार ने दर्वाजा खोला मुझे देखकर वे सक पकाया फिर वे फौरण पीचे हड़ गया मैं भीतर दाखिल हुआ वे एक छोटा सा कमरा था और वहां बेतर दिबी का बोल बाला था एक कुर्सी पर पड़ा धेर सारा सामान उठा कर उसने मेरे लिए बैठने की जगा बनाई अभी आपका साथी भी यहां आया था वे बोला मुझे मालूम है मैं बोला मिला था वो मुझे ओ कपड़े वपड़े बदलने हो तो बदल ले तू मेरे साथ चल रहा है कहां वे शंसक स्वर में बोला मालूम हो जाएगा लेकिन माई बाप मैं सुना नहीं मैंने करकश स्वर में बोला मैं अभी काम से लोटा हूँ कोई बात नहीं मैं शेव कर लू कर ले कमरे से ही जुड़ा एक छोटा सा बातरून था शेव करने के लिए जिसमें वह दाखिल हो गया अपने पीछे उसने दर्वाजा बंद कर लिया उसकी वे हरकत मुझे बहुत रास आई मैं कुर्सी पर से उठा और दबे पाउं उसके पलंके करीब पहुचा पलंके नीचे एक सूटकेस पढ़ा था मैंने सूटकेस को थोड़ा सा बाहर खीचा और उसका ताला ट्राई किया ताला खुला था मैंने अपने कोट की भीतरी जेब से एक खाकी लिफाफा निकाल कर हाथ में ले लिया मैंने साउधानी से एक बार बातरूं के बंद दरवाजे की तरफ देखा और फिर हॉले से सूटकेस का धक्कन उठाया अपने हाथ का लिफाफा मैंने सूटकेस में मौझूद कपडों के नीचे रख दिया और ढकन वापस बंद कर दिया मैंने उसे पूर्ववत बंद किया और उसे वापस यथा स्थान धकिल दिया मैं वापस कुरसी पर आ बैठा मैंने एक सिगरेट सुलगा लिया और उसके छोटे-छोटे कर्ष लगाता हुआ उसके बातरूम से बाहर निकलने की प्रतिक्षा करने लगा मैं दूसरा सिगरेट सुलगा रहा था जबकि वह भार आ गया मुझे तीन बजे उठना पड़ता है वह कपड़े तबदील करता हुआ बोला ये मेरे सोने का वक्त होता है ज्यादा नकरे ज़ाडने की जरुरत नहीं मैं सक्थी से बोला लेकिन साहब मैं तो समझ रहा था कि मेरी तरफ से आपकी हर तरह की तसलिह हो चुकी थी हर तरह की नहीं अभी मैंने ये चेक करना है कि अपनी गवाही के मामले में तुने सच बोला था या नहीं? मैंने सच बोला था तू कहता ही तो है मैं तो अगर तूने सच बोला था तो तू डरता किस बात के लिए है? वे खामोश रहा उसे कपड़े बदल चुका पाकर मैं उट खड़ा हुआ सड़क पर आकर हम एक थ्री वीलर पर सवार हो गए वे मुझसे परेहट कर अपने कोने में यू सिमट कर बैठा जैसे मुझे छूत की बीमारी हो मिंडो रोड मैं ड्राइवर से बोला हम वे शंसक स्वर में बोला हम संतरा की यहाँ चल रहे हैं? हाँ मैं बोला तू कहता है ना कि सुमवार दुपहर से रात ग्यारा बचे तक तू उसके साथ था अब देखते हैं वो क्या कहती है वे भी यही कहेगी ठीक है अभी दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा मैंने आप से रत्ती भर भी जूट नहीं बोला माई बाप वैसे तुझे याद है ना? क्या? कि तूने संत्रा से नहीं मिलना था मैं नहीं मिला मैं उसके पास भी नहीं भटका उसे पहले से तू सिखा पड़ा तो नहीं आया ना कि तेरे बारे में उसने क्या कहना था माई बाप वै दिन हीं स्वर में बोला आप से मुलाकात के बाद तो मैं मिन्टो रोड गया ही नहीं आप बेशक संत्रा से पूछ लेना पूछूंगा संत्रा ने दर्वाजा खोला मुझे विपिन के साथ आया देख कर उसके चहरे पर सक्त हैरानी के भाव थे जबकि उसे मालूम था कि मैं विपिन के साथ वहां आने वाला था वे मेरी उमीद से ज्यादा अच्छी अभी नेतरी थी हम दोनों भीतर दाखिल हुए ये विपिन बुला इंस्पेक्टर शर्मा साथ है और साथ ये संत्रा है संत्रा ने बड़ी गंभीरता से मेरा अभी वादन किया मैंने अभी वादन का जवाब दिया और बुला बहन जी मैं एक कतल के केस की तफ्टीश कर रहा हूँ उस केस में इस शक्स का दखल हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता अपनी सफाई में इसने एक बयान दिया है कि जिसकी तज़्दीक आप से करने के लिए मैं यहाँ पर आया हूँ संत्रा ने बड़ी संजिदगी से सहमती में सेरह लाया उसने एक उड़ती सी निगाँ विपिन पर डाली विपिन के चहरे पर पूरे इत्मिनान के भाव थे आप मैं आगे बढ़ा जरा सोमवार के दिन को याद कीजिए उस दिन संत्रा विपिन बोला सहाब को बताओ कि उस रोज मैं मैंने कहर भरी निगाँ से विपिन की तरफ देखा वे हड़ बढ़ा कर चुप हो गया तुम अपना थोपड़ा बंद रखो मैं बोला जो कहना है इने कहने दो समझ गए विपिन ने सहमती में सेरह लाया हाँ तो बहन जी जरा सुमवार के दिन को याद कीजिए और याद करके बताईए कि क्या विपिन उस रोज यहां आया था आया था तो यह कब आया था और कब तक यहां पे बैठा था ये सुमवार को संतरा गंबीरता से बोली दोपहर के आसपस आया था दोपेर बाद या पहले इतने सवाल मैं इसी लिए कर रहा था ताकि विपिंग को शक न हो कि मैं पहले यहां आ चुका था और संत्रा को कोई पट्टी पड़ा चुका था पहले संत्रा बोली लेकिन जारा ही पहले दोपेर ही समझे फिर पिर क्या यहां अगर क्या किया इसने उस दिन हमने यहां केराय का वीडियो मंगाया हुआ था वोही देखने यह यहाँ आया था हम वीडियो देख रहे थे सारा दिन विपिन बोला तुम फिर बीच में बोले मैं दाथ पीस कर बोला विपिन सहम कर चुप हो गया फिर मैं संतरा से बोला फिर जितनी फिल्में यहाँ थी वे खत्म हो गई और ये और फिल्म में लाने की नियत से यहां से चला गया संत्रा, संत्रा, विपिन घबरा कर बोला तुझे गलती लग रही है, मैं तो मैंने आगे बढ़कर उसका गिरिबान पकड़ लिया अगर मैं उसे जिनजोडता हुआ बोला अब दोबारा मूँ फाड़ा तो 32 बाहर निकाल दूँगा साला, मैंने एक जटका देकर उसका गिरिबान छोड़ दिया दो मिनिट चुप खड़ा नहीं हो सकता हाँ तो मैं संत्रा से बोला आप कह रहे थी कि, मैं ये कह रहे थी कि संत्रा बोले कि विपिन और कैसर्ट लेने के लिए यहां से चला गया था कितने बजे गया था पांच बजे वक्त ठीक से याद है आपको हाँ और लोटा कितने बजे था साड़े साथ बजे के बाद विपिन के छक्के छूड गए मेरी चेतावने के बावजूद वे बोले बिना रह नहीं सका संत्रा वे विक्षिप्तो की तरह चिलाया तू गलत कह रही है साड़े साथ बजे कहा मैं तो उल्टे पाउँ वापिस लोटाया था मैंने एक जोर का जहापड विपिन के चहरे पर रसीत किया यह गलत कह रही है अपना गाल सैलाता हुआ वो बदहवास स्वर में बोला संत्रा मैं तो मुश्किल से आदे घंटे में वापस लोटाया था तू साड़े साथ के बाद आया था संत्रा ढूड स्वर में बोली आपको इतना ठीक से टाइम कैसे याद है मैंने संत्रा से पूछा क्योंकि इसके फिल्म लाने के इंतजार में टेलेविजन प्रोग्राम देख रही थी मैं जब यह लोटा था उस वक्त टेलेविजन पर हिंदी समाचार आ रहे थे और आप जानते ही होंगे कि हिंदी समाचार साड़े सांत बजे शुरू होते हैं विपिन हत्ते से उखड गया साली हरामजादी वै संत्रा पर जपट पड़ा धोके बास कमी नी मैंने उसे जबरन संत्रा से अलग न किया होता तो उसने जरूर उसका गला खोट डाला होता चांद से मार डालूंगा वै दहाडा खून पी जाओंगा साली कुतिया लेकिन मेरे हटाते हटाते भी वै संत्रे पर दो प्रहार कर चुका था संत्रा धराशाई हो गई थी उसकी नाक से खून बहने लगा था विपिनकु मैंने अपनी बुजाओं में जकड़ा हुआ था लेकिन वै जुआला मुकी की तरह धदकता हुआ अभी भी गालिया बक रहा था गुस्से के अतीरेक में उसमें अधुतिय शक्ति आगे थी और वै मेरे गिरफ्त से छूट छूट जाता था तंग आकर मैंने उसकी पस्लियों में एक भीशन प्रहार किया वै तुरंत गैस निकले गुबारे की तरह पिचक गया और मैंने उसे सोफा चेर पर धकिल दिया संतरा एका एक फर्ष से उठी और अपनी नाक से बैथे खून को पोच्टी हुई किचन में गुज गई जब वै वापिस लोटी तो उसके हाथ में गोश्ट काटने वाली चाकू थी हारामी के पिले वै बड़े हिंसक स्वर में गुर्राई रंडी के जने उस कैबरे डांसर का खून कर लिया तो समझता है संत्रा को भी ठिकाने लगा सकता है ठेर जा हरामजादे मैं समझ रहा था कि वे महें जुबानी जमा खर्चित कर रही थी इसी वज़े से उसके हाथ में थमी चूरी मुझे तब दिखाई दी जब वै विपिन के एन सिर पर पहुंच गई मैंने जपट कर समय रहते उसका चूरी वाला हाथ थाम लिया अपनी दूसरी बहां मैंने उसके जिस्म के गिर्द लपेट दी और उसे विपिन से परे कमरे के दूसरे सीरे तक खसीट लिया इस पर वार करके मैंने उसे पुझकारता हुआ बोला तुम क्यों अपनी जान का जोकिम उठाती हो इसे मैं ही सीधा कर दूँगा वे खामोश रही उसकी धोकनी की तरह चलती सांस की वज़े से उसकी चातियां जोर जोर से उट खिर रही थी जाओ मूध होलो इसे मैं समालता हूँ उसने सैमती में से रहलाया तो मैंने उसे छोड़ दिया वे लड़ खडाती सी चाल चलती हुई बाथरूम में चली गई मैं विपिन की तरफ आकरशित हुआ अब वे शान्त हो चुका था अब वे बदाभास अपने हातों में अपना चहरा लिये बैठा था उसकी निगाव फर्ष पर अपने जूतों के पास तिकी हुई थी मैंने रेफरिजरेटर से एक पानी की बोतल निकाली और उसके उपर रखे एक खाली ग्लास को पानी से भरा ग्लास लेकर मैं विपिन के पास पहुचा विपिन ने सिर ना उठाया मैंने उसकी टांग पर अपने पाउं की हलकी सी ठोकर जमाई उसने हड़ बढ़ा कर सेर उठाया ले मैं बोला पानी भी ले उसने ग्लास थाम लिया कापते हातों से उसने ग्लास को होटों तक पहुचाया उसने मुश्किल से एक घूड भरा और दो घूड बाहर चलकाए तभी संतरा बातरों से बाहर निकली उसने अगने नेतरों से विपिन को देखा उसका चैरा ग्रुना और क्रोट से विकृत हुआ लग रहा था अपरमपार थी और अज़ात की लीला भी मेरे कहने पर जूटी गवाही देकर उसने विपिन की मौत का सामान किया था लेकिन अपनी सकर्तूत पर शर्बिंदा होने की जगए वे उसे यू देख रही थी जैसे आखों ही आखों में उसे भस्म कर देना चाहती हो और वे वो और थी जो अभी कल तक विपिन के साथ सोती थी उसकी महरबानियों के मोहताज उसके रह्मो करम पर पलने वाले आशिक ने उस पर हाथ उठाया था प्रत्यक्षतह ये बात उसे बरदाश्ट नहीं हुई थी उसके हाथ में गलास देखकर वे भड़की इसे मेरी विष्की किस ने दी वे चिल्लाई पानी है बेवकूफ मैं धुड़क कर बोला पानी भी क्यों दिया हरामजादे को ये मेरा घर है मैं इसे यहां मौजूद नहीं देखना चाहती इसे फौरण यहां से बाहर निकालो चुपो जाओ मैं बोला क्यूं चुपो जाओ मैं क्या इस हत्यारे से डरती हूँ मैं क्या ठीक है भौकती रह तब वह चुपो गई विपिन ने सीर उठाया और बड़े आहद भाव से संतरा के तरफ देखा मुझे डर लगने लगा कि कही वे रो ना पड़े उठ मैं उससे बोला वे बड़ी कठिनाई से उठकर अपने पैरों पर खड़ा हुआ चल मैं बोला लड़ खड़ाती चाल चलता हुआ वे दरवाजे की तरफ बड़ा फासी पर लटका कर आना साले को संतरा बोली और लोट कर अपना इनाम मुझ से लेना तू क्या इनाम देगी मैं बोला ऐसी सवारी कराऊंगी दरोगा जी जैसी जिन्दगी में कभी न की हो खुतिया वे पन कापती आवाज में बोला उसने जोर का टहास किया मैं वे पन को लगबग धकेलता हुआ फ्लैट से बाहर ले गया बहाँ पकड़कर मैंने उसे नीचे तक लाया वह मेरे साथ यूँ खीचता चला गया जैसे किसी सम्मोहन में वशिभूत हो सड़क पर आकर हम फिर एक थ्रीवीलर पर सवार हो गए वापिस काका नगर उसके घर तक का सारा सफर मुकमल खामोशी में कटा वहाँ मैंने उसे थ्रीवीलर से उतरने को कहा तो उसने सेर उठाया अपने को काका नगर पहुंचा पाकर उसने हैराने से मेरी तरफ देखा जरूर वे संत्रा के फ्लैट से सीधे ठाने ले जाए जाने की उमीद कर रहा था मैं उसके साथ उसके कमरे तक पहुँचा वो दिनहीन सा पलंग पर बैठ गया मैं उसके सामने बैठ गया मैंने एक सिगरेट सुलगा लिया और प्रतिक्षा करने लगा मैं जानता था कि मेरी उस मौन उपस्तिती का सस्पेंस उससे बरदाश नहीं होने वाला था और देर सवेर उसने अपनी सफाई देनी शुरू कर देनी थी और आखिर नहीं हुआ दो मिनिट बाद ही उसने सेर उठाया ए भगवान वैं होटों में बुदबुदाया मैं निर्विकार भाव से खामोश बैठा सेगरेट के कश लगाता रहा इंस्पेक्टर साहब वैं कातर भाव से बोला मेरा विश्वास करो भगवान के लिए मेरा विश्वास करो संतरा जूट बोल रही है संतरा पता नहीं क्यों एका एक मेरे खिलाफ हो गई है और छूट बोलकर मेरी मौत का सामान करने लगी है और हकीकत ये है कि मैं सोमवार दोपहर से रात के 11 बचे तक उसके साथ था मैं सिर्फ आदे घंटे के लिए शंकर मार्किट तक गया था मिंटो रोड से शंकर मार्किट आदमी पैदल भी जाए तो आदे घंटे में वापस आ सकता है लेकिन आदे घंटे में कोई सुन्दर नगर से खून करके वापस नहीं लौट सकता तू जानता है कि जो कुछ तू कह रहा है उसे साबित नहीं कर सकता है तिरवाहित सबूत संतरा थी और उसका बयान तुने सुन ही लिया है उसका बयान जूट है उसमें कोई फरेव है मुझे फसाया जा रहा है माई भाप आप तो कानून के रखवाले है आप क्या एक बेगुना आदमी को फासी पर चड़ने देंगे कानून सबूत मांगता है अगर तू बेगुना है तो साबित करके दिखाँ अब मैं वे असाहाय भाव से बोला कैसे साबित करके दिखाऊं अपने आपको बेगुना वे औरत पता नहीं क्यों एका एक मेरी तुश्मन हो गई है मैंने लापरवाही से धुआ उगला लेकिन एक आएक वे तनिक आवेश पूर्ण स्वर में बुला मुल्क में इतना अंधेर नहीं हो सकता की सिर्फ एक हिस्ट्री शीटर की बतकार बीवी की गवाही पर मुझे सजा हो अगर मैं जूटा हो सकता हूँ तो वे भी जूटी हो सकती है उसके जूटे बयान के अलावा आपके पास मेरे खिलाफ कुछ नहीं है शायद हो क्या मतलब मेरा मतलब है कि अभी नहीं है तो आगे हो सकता है आगे क्यों हो सकता है तेरे खिलाफ कोई और सबूत हासिल हो सकता है नहीं हो सकता तूने ये नहीं पूचा कि मैं तुझे यहां वापस क्यों लाया क्यों लाय हो मैं यहां की तलाशी लेना चाहता हूं वो किसलिए वे बॉक लाया हत्प्राण के घर से जो जेवराच चोरी गए थे वो अभी तक ब परामद होंगे हो सकते हैं माई बाप अगर मैं सचमुच हत्यारा होता तो क्या हत्या की इतने दिन बात तक वे जेवर में अपने घर में छुपा कर रखता तुझे संत्रा की गवाही पर जरूरत से ज्यादा भरोसा था इसलिए तो वे जेवरात रखे हो सकता है अब संत्र कि गवाही उल्टी पड़ जाने के बाद तो उन जिवरात को ठिकाने लगाने की कोशिश कर सकता है मैं तुझे ऐसा मौका नहीं देना चाहता इसलिए मैं यहां तरह साथ आया हूं जनाब उन जिवरात की यहां मौजूद्गी का कत्य कोई सवाल पैदा नहीं होता मैंने तो नहीं आ जाएंगे तलाशी लेने से समझदार आदमी है वैसे आप ऐसे तलाशी ले सकते हैं मैंने सुना है कि तलाशी के लिए तो सर्च वारंट होना चाहिए तुने ठीक सुना है लेकिन सर्च वारंट हासिल करना मेरे लिए कौन सी बड़ी बात है वे खामोश रहा अ लेकिन हासिल आपको कुछ नहीं होने वाला देखते हैं मैंने जानमूच कर तलाशी उस तरीके से लेने की कोशिश नहीं की जैसे की ली जाती है उस कमरे का कोना खुदरा खुद टटोलने के स्थान पर मैंने उसे हुक्म देना शुरू किया की वो फला अलमारी खोल कर दिखाएं फला चीज खाली करके दिखाएं फलान सामान उलट करके दिखाएं इस तरीके से उसने पलंग के नीचे रखे सूटकेस तक भी पहुचना ही कर दिया। सूटकेस का सारा सामान पलंग पर धेर हो गया। सामान में से ही वे खाली लिफाफ जो मैंने खुद सूटकेस में डाला था छिटक कर सामान से थोड़ा परचाकर गिरा। लिफाफे Customer से पर सक्त हैरानी की भाव आए। उसने लिफाफे को खोल कर भीतर जाका, फिर उसने यू लिफाफे को अपने हाथ से छोड़ा जैसे साप पकड़ लिया हो, लिफाफे के भीतर का सामान बहार पलंग पर बिखर पड़ा, हेरे की अंगुठी और टॉप्स, घड़ी वाला सोने का कड़ा, मोतियों की माला, यान की नीशा के फ्लैट से चोरी हुआ मुकमल समान, कमरे में सन्नाटा चाया हुआ था, विपिन मेरे सामने बैठा था, उसका चेहरा कागस की तरह सफेद था, और आखों में ऐसा भाव था, जैसे उसकी मौत उसके सामने खड़ी दिखाई दे रही हो, मैंने लापरवाही से न कुछ कहना है, आप ही कहिए, मैं कहूँ, और कौन कहेगा, फसा तो एकदम फिट लिया है आपने मुझे, अब लगे हाथ अपने स्टैंडर्ड वाले सवाल भी पूछ डालिये कि मैंने कतलक क्यों किया, कैसे किया, कब किया, या ये तमाम जवाब भी आपको पहले से ही था कि चोरी के जेवरात यहां से बरामद होने वाले थे, साले, मैंने आगे को जोग कर एक जापड रसीत किया उसे, जबान लडाता है, जापड की कति कोई प्रतिक्रिया मुझे विपिन पर दिखाई न दी, लगता था अब वे अपने अंजाम के प्रतिप पूर्ण तया उदासीन हो गया था, अब यहां बता दो, वे अपना गाल से लाता हुआ बोला, यूँ फसाने के लिए मुझे ही कैंडिडिट क्यों चुना गया, तुझे, मैं आखे निकाल कर बोला, फसाया गया है, हाँ, वे निडर स्वर में बोला, खास तौर से चुन कर, अब तू बाप मुझ निर्दोश को फासी पर चड़ा कर आपको क्या मिलेगा, फासी पर चड़ा कर, मैं अर्थपोर्न स्वर में बोला, कुछ नहीं मिलेगा, वे सक पकाया, लेकिन फासी पर चड़ाय बिना शायद कुछ मिले, उसने हैरानी से मेरी तरफ देखा, तू बच सकता है, अभी भी बच सकता है, कैसे, वे मंत्र मुग्द स्वर में बोला, अगर तू मेरा कहा मानेगा, तो मैं तुझे गिरफतार तक नहीं करूँगा, और तेरे खिलाफ जो सबूत है, उन्हें मैं खुद नस्ट कर दूँगा, मैं ये जेवरात गायाप कर लूँगा, और संतरा क को भी है कहने के लिए मना लूँगा कि सुमवार दुपैर से रात 11 बजे तक तुम हर क्षन उसके साथ था, उसने अविश्वास पूर्ण नेतरों से मेरी तरफ देखा, मैं सच कह रहा हूँ, मैं बोला, समझ ले तेरे खिलाफ कोई केस नहीं, तेरे खिलाफ जो कुछ भी ह उसका मैं खुद बाजा बाजा दूंगा, मेरे पास वैं धीरे से बोला, दस हजार रुपे हैं जो कि मैं फोरण बेवकूफ, वैं बोलता बोलता रूख गया, सालेग गधे, मैं तेरे से कोई नावा पत्ता जटकने की कोशिश नहीं कर रहा, तो देख, बात को, हालात को फ उमीद करती है कि तू अपराद करेगा, यानि तेरा किसी अपराद में उलजना भी तेरी मौत है, क्या पुलीस, क्या मैजिस्ट्रेड, क्या खुद तेरा वकील, सब सच मान लगेंगे कि तूने फिर से कोई कर्तब दिखा दिया, उपर से संत्रा की गवाही का ख्याल कर, औ लेकिन वो आदमी बचा सकता है, आशा और निराशा के बीद जूलता हुआ विपिन बोला, जिसने की वास्तव में कतल किया है, वे पकड़ा जा सकता है, वे खुद अपना अपराद कबूल कर सकता है, शायद उसकी अंदरात्मा को ये गवारा ना हो कि उसकी कर्तूत की एक नंबर का हराम जादा आदमी है वो, एक नंबर का खुदकर्ज, विवेक से कत्तई कोरा, उसकी कर्तूत की सजा एक बेगुना आदमी पा रहा है, जैसी कोरी भावकता के वशिभूत होकर, वे हरगिस भी अपना पराद कबूल नहीं करने वाला, शायद कर ले, करेगा त बसाने में होश्यारी दिखा सकता हूँ, तो किसी गुनेगार को बचाने में भी होश्यारी दिखा सकता हूँ, तेरा बाजा तो पठ्थे बजे ही बजे, माई बाप, क्या कहानी है, कहानी ये है कि जैसे मैं गैरंटी के साथ तुझे ऐसे कतल की सजा दिलवा सकता हूँ, ज आप मुझसे कतलक करवाना चाहते हैं हाँ कमरे में फिर सन्नाटा चा गया उसके भीतर चलती उधेड़ बुन उसके चहरे पर साफ दिख रहे थी इस वक्त मैं सहज संतुलित भाव से बोला तुम अनी मन जरूर कोई ऐसे उस्तादी सोच रहा है जिससे कि मैं फस जाओं लेकि उसका कोई गवा नहीं है मेरी कही बाते तू किसी के सामने दोहराएगा तो कोई तेरा विश्वास नहीं करेगा मैं एक क्लियर रेकॉर्ड वाला जिम्मेदार पुलीस अधिकारी हूं और तू एक हिस्ट्री शीटर और मर्डर सस्पेक्ट है मेरे खिलाफ तेरी बात कोई नहीं सुनेगा फिर सन्नाटा चा गया आप कईक्षन बाद वे यूं बोला जैसे अभी भी उसने अपने कानों पर विश्वास नहीं हो रहा था मुझसे कतल करवाना चाहते हैं हां मैं एक एक शब्ट पर जोर देता हुआ बोला लेकिन यह ना समझ कि वे कतल करके तू मेरे पर कोई एहसान करेगा कतल तुने मेरे लिए नहीं अपने लिए करना है नहीं करेगा तो नीशा के कतल की इलजाम में शर्ती और फासी की सजा तो जरूर पाएगा अब जल्दी फैसला कर कि तू बेगुना होते हुए भी फासी पर जूनना चाहता है या गुना करने के में यह बात बिठा पाया कि मेरी बात मानने के अलवा उसके पास और कोई चारा नहीं था यह हालात तब थी जबकि वो कोई मामूली आदमी नहीं था वे अपरादी प्रवर्ति का व्यक्ति था सजायाफता मुझरिम था और और उसकी विचार धारा में असामाजिक तत्वो करने वाला नहीं था यानि कि उसके लिए खतरा अपराद ना करने में था ना कि करने में यह शक कि मैं ही उससे कहीं डबल क्रॉस तो नहीं कर रहा उसके जहन से तभी निकला जब मैंने उससे बताया कि उसने कतल किसका करना था तूने मेरी बीवी का कतल करना है मैंने बताया अब तेरी समझ में आ गया होगा कि मैं तुझे डबल क्रोस नहीं कर सकता करूंगा तो तेरे साथ साथ मेरा भी बाजा बच जाएगा खुद मेरी भलाई इसी में है कि तू मेरी बीवी का हत्यारा कभी न पकड़ा जाए अब तक उसके मन में मेरे लिए भै तथा ग्रोणा के भाव थे लेकिन ये बात सुनकर उसने मेरी तरफ यू देखा जैसे मेरे दिमाग में कोई नुक्स था अब तक वे मुझे एक भरष्ट पुलीस कर्मी समझता था लेकिन अब मैं उसे कोई खतरनाक राक्षस लगने लगा तुम? वे बोला खुद तो मरोगे ही मुझे भी मरवाओगे न तुझे कुछ होगा और ना मुझे तेरी गैरेंटी मैं हूँ और मेरी गैरेंटी तू है मैं तुम्हारी गैरेंटी कैसे हूँ? क्योंकि तेरे पास मेरी बीवी का अपने लिए एक नितांत अजनबी का कतल करने की कोई वज़े नहीं हर अपरात का उद्येश्य होता है इस कतल में उद्येश ही वह चीज है जो लाक सिर पटकने पर भी किसी के पल्ले नहीं पढ़ने वाली कोई उद्येश नहीं, कोई गवा नहीं, कोई सूत्र नहीं, कतल की कोई वजय नहीं तुने मेरी बीवी की सूरत तक नहीं देखी अभी दो मिनिट पहले मेरी बीवी का जिक्रा आने से पहले तुझे ये तक नहीं मालुम था कि मैं शादी शुदा हूँ तुने ऐसी औरत का कतल करना है जिससे तेरा कोई आदावत नहीं जिसके अस्तित्व तक का तुझे ग्यान नहीं भला कैसे जाएगी किसी की तवज्जो तेरी तरफ वै खामोश रहा और मेरी तरफ देख इस कतल की योजना उस शक्स ने बनाई जिसका काम ही हत्यारो को पकड़ना है मेरे से बेहतर भला कौन जानता है कि हत्यारा कैसे गिर्फ्त में आता है अपनी इतने सालों की पुलीस की नौकरी में आखिर मैं घास तो नहीं देखता रहा मैं ऐसा कोई काम होने ही नहीं दूँगा जिसकी वज़े से हत्यारा पकड़ में आ जाए कतल कब होगा और कहां ये भी मैं बताऊंगा लेकिन कतल जहां भी होगा वहां तेरे और मरने वाली के अलावा कोई नहीं होगा इसकी मैं गैरेंटी देता हूँ इत्वाक से कोई वहां हो सकता है नहीं हो सकता ये मेरी गैरेंटी है मैंने सारे तफ़ाकों पर विचार कर लिया है तू तो सिर्फ वहां पहुँचेगा कतल करेगा और चलता बनेगा तूझे कोई नहीं देखेगा किसी को कुछ पता नहीं चलेगा तेरी कर्तूर्ट की ख़बर सिर्फ मुझे होगी और मैं तो अपनी जुबान खोलने से रहा वैसे ही जैसे तू अपनी जुबान नहीं खोलेगा कतल के से करूंगा मैं पिस्टॉल से गोली मार कर पिस्टॉल तेरे लिए मैं मोहया कराऊंगा कतल के बाद पिस्टॉल जमुना के तहलिटी में एक ऐसी जगा पहुँच जाएगी जहां से कि वे कभी बरामत नहीं हो सकेगी कतल होगा कहा मेरे घर में कर शनिवार है शनिवार की रात को मेरी बीवी कभी घर पर नहीं होती हर शनिवार शाम को पांच बजे वे घर से निकल जाती है और तिमारपुर में अपनी एक ऐसी सहिली के यहां चली जाती है जहां उसे रोज रात कोई ग्यारा बजे तक बजन कीरतन करना होता है ये एक पक्का हफ्तावार प्रोग्राम है जिसमें मेरी बीवी जरूर शामिल होती है औरतों का यहां सत्संग हमेशा 11 बजे तक ही चलता है वहां से वे हमेशा 11.30 बजे तक घर लोट पाती है इस बात कि मैं गैरेंटी कर दूँगा कि वे 11.30 बजे तक घर लोट आए पहुँच जाएगी फर्क सिर्फ इतना होगा कि घर पर मेरी जगे तू होगा उसकी मौत के प्रेजंट के साथ हैरान कर देने वाले प्रेजंट के चक्कर में अगर वे घर से गई ही नहीं तो वे जरूर जाएगी वे आनधी तूफान में भी उस सापताहिक सत्संग में जाती रही है और फिर जब मैंने प्रेजंट के साथ साड़े ग्यारा को पहुचने की बात की है तो उससे पहले वे घर बैठकर करेगी क्या तू ये बात छोड़ कल घर से तो वे जरूर जाएगी हाँ कल तू मेरे घर जाएगा घर का सारा जुगराफिया और उसका पता मैं तुझे समझा दूँगा तू गैरेज के रास्ते घर में घुसेगा गैरेज का दर्वाजा मैं खुला छोड़ दूँगा उसके आगे किच देखने वाला कोई नहीं होगा तू अंधेरे में किचन के रास्ते घर में घुसेगा तू निचली मंजिल के किसी खिड़की को इस प्रकार जबरन खोलेगा कि देखने पर लगे की हत्यारा उस रास्ते से घर में दाखिल हुआ था किचन वाले रास्ते को तू बाद में ता दुर्बा होगा उसने बुरा सा मुह बनाया तू मैं आगे बढ़ा उपर बेडरूम में जाएगा कि जहां तू एक दो दराज खोलेगा एक दो अलमारियों के वह अस्त व्यस्त करेगा इससे यूं लगेगा कि जब तू चोरी करने के लिए वह जगे टटोल रहा था तब एक बड़े अनपेख्षित बड़े अप्रत्यशित रूप से मेरी बीवी उपर से वह आ गई और तुझे उसका खून करके वहां से भागना पड़ा यह तमाम काम तू मेरी बीवी के आने से कोई 10 मिनिट पहले तक यानि की 11-20 तक कर चुका होगा 10 मिनिट तुझे मेरी बीवी हो जाने की आहट नहीं मिलेगी लेकिन इस आहट की तुझे जरूरत भी नहीं क्योंकि वे जब रात को घर आती है तो नीचे कभी नहीं टिकती वे सीधी ऊपर आती है और सीधे बेटरूम के साथ अटेश्ट बात्रूम में जाती है जहांकि वे पहले कपड़े बदलती है और फिर हात मुद होती है वे हमेशा ऐसा ही करती है इसलिए उस रोज भी ऐसा ही करेगी कल तू बात्रूम में चुपा होगा और उसके बंद दर्वाजे की ओंट में से बहार चाक रहा होगा उसके आगमल की खबर तुझे सेडियों पर पढ़ते कदमों से नहीं तो गल्या में चली गोली की आवाज किसी को सुनाई नहीं देगी नहीं सुनाई देगी उस बेडरूम में एक बार मेरी बीवी से मेरी सर्विस रिवॉल्वर में से गोली चल गई थी जिसकी आवाज ग्राउंड फ्लोर पर ही मौजूद मेरे दो मेहमानों को भी नहीं सुनाई दी थी इमारत से बहार तो आवाज क्या सुनाई देगी दरसल वे कोठियां बहुत बड़े-बड़े प्लोटों में बनी हुई है जिनकी वज़े से एक दूसरे से काफी फासले पर है उपर से बेड्रूम और बात्रूम के खिड़किया बंद होगी तू इस बात की कती फिकर मत कर गोली की आवाज किसी को सुनाई नहीं देगी फिर? फिर क्या? खेल खत्म? फिर तो इमारत से बहार निकलेगा और जैसे चुप चाप वहां पहुचा था वैसे ही चुप चाप वहां से निकल जाएगा ओ! अगले दो घंडे हम हत्या की उस योजना को बार बार दोहरा कर उसके नुक से निकालते रहे उसकी नुक पलक सुधारते रहे उस दोरान मैंने विपिन की दरजनों शंकाओं और दरजनों आपत्यों के जवाब दिये आजकर रात को उसकी एक आपत्ती थी पुलीस की घष्ट बहुत होती है उपर से सर्दियों की दीन होने की वज़े से रास्ते बहुत जल्द सुंसान हो जाते हैं फर्श करो कि आपकी खोटी से तो मैं सुरक्षित निकल आता हूँ लेकिन अगर मुझे गष्टी पुलीस पकड सवाल करना शुरू कर देगी तो ऐसा हो सकता है मैंने स्विकार किया वे तेरे से पूछ सकते हैं कि इतनी रात गए तो कहां से आ रहा है लेकिन अगर तेरा उत्तर संतोज जनक होगा तो वे तुझे कुछ नहीं कहेंगे मेरा उत्तर संतोज जनक कैसे होगा अशोक विहार में तेरा कोई यार दोस्त है नहीं मैं सोचने लगा मैं भाप मैं बोला जवाब इस बात को निगाह में रखके देना कि मैं प्रोबेशन पर छूटा हुआ अपरादी हूँ सुन एक आएक मैं निर्णयात्मक स्वर में बोला अशोक फिहार में जो दीब सिनिमा है वे मेरे घर से बहुत करीब है तो आज ही वहाँ जाकर कल नाइट सो की एक टिकेट लेया कल तू सिनिमा में जाकर बैट जाना खिड़की तू कितनी दिर में खोल लेगा पांच मिनिट बड़ी हद से हद दस मिनिट में गुड पांच-साथ मिनिट का काम बेटरूम को अस्थ वेस्थ करने का है टिकेट का आधा तुकड़ा जो तुझे गेट कीपर से हासिल होगा संभाल कर रखना शोख हत्म होने पर भीड के साथ सिनिमा घर से बाहर निकलना और एक थ्री वीलर पर सवार होकर काका नगर अपने घर पहुँच जाना अब घष्टी पुलीस द्वारा रोक कर पूछे जाने पर तेरे पास बड़ा संतोष जनक जवाब होगा कि तू सिनिमा देखकर आ रहा था वे यह नहीं पूछेंगे कि जब मैं रहता काका नगर में हूँ तो मैं वहाँ से इतनी दूर अशोक विहार में सिनिमा देखने क्यों आया ये सवाल तेरे से पूछा जा सकता है लेकिन इसका संतोष जनक जवाब पहले से ही तुझे हासिल है क्या दीप दीप टॉकिस में आजकल मुकले आजम चल रही है ये फिल्म आजकी तारिक में दिल्ली में और कहीं नहीं लगी हुई अपनी पसंदिता फिल्म देखने के लिए तो लोग दूसरे शेहर से पहुच जाते हैं तू तो फिर भी दिल्ली का दिल्ली में ही है। वै कुछ शंड सोचता रहा और फिर बोला ठीक है मैं आज ही जाकर कल रात की टिकेट ले आऊंगा। एक बात और मैं चेतावनी भरेस्वर में बोला। फिल्म देखकर घर जाकर लगने में तुझे डेड़ दूब बच सकते हैं। लेकिन अगली सुबह अपनी दूद बाटने की डूटी पर तो तुझे हर हाल में जाना है। समझा? हाँ, समझ गया। सब काम पूरी चौकसी और पूरी होश्यारी से अंजाम देगा तो परसो के अगवार में अपनी आँखों से पढ़ लेगा कि नीशा नामों कैब्रे डांसर का हत्यारा गिरफतार हो चुका है। उसके बाद तेरी चिंता खत्म। उसके बाद ये भी भूल जाना कि कभी कोई इंस्पेक्टर रवी शर्मा तुझे मिला था। मैं उट खड़ा हुआ। पिस्टॉल और किच्चन के दर्वाजे की चाबी कल दिन में मैं तुझे यहां पहुचा दूँगा। यहां मौजूद रहना। उसने सहमती में सिरह लाया। मैंने पलंग पर बिखरे जेवर उठा कर वापिस खाली लिफाफे में भर दिये और लिफाफा अपने जेब में रख लिया। और फिर विपिन पर अंतिम चेतावनी भरी निगा डाल कर मैं वहां से विदा हो गया। अपनी बीवी की हत्या का जिसे मैं दिलो जान से चाहता था मैंने मुकमल इंतिजाम कर लिया था। कल रात साड़े ग्यारा बजे मुझे अपनी बेवफा बीवी से निजात मिलने वाली थी। मेरा इश्वर गवा है कि मैं अपनी बीवी से बेपना महबत करता था लेकिन जिस बीवी ने मुझसे बेवफाई करके मेरी महबत पर धोका था उसे मैं जिन्दा नहीं छोड़ सकता था उसकी जिन्दगी एक ही सूरत में बच सकती थी कि मैं खुद मर जाओ और फिर वैं मेरी विद्वा के तौर पर जैसी चाहे वैसे रंगरल्या मनाए चाहे किसी राजेश के साथ लेटे या सुरेश के साथ लेकिन मेरा आत्मत्या करने का कोई इरादा नहीं था पंडारा रोड के एक रेश्टरॉन में मैं बैठा खाना खा रहा था जबकि मेरी निगा बगल के मेज पर लावारिस पड़े इवनिंग न्यूस पर पड़ी अखबार के मुख पृष्ट की सुर्खी थी कैबरे डांसर का हत्यारा गिरफतार मैंने जल्दी से अकबार उठा लिया बाई लाइन में मुझे सुर्ख जोशी का नाम दिखाई लिया मैंने जल्दी से सुर्खी के नीचे चपी खबर पढ़नी अरंब की लिखा था आज दोबैर को स्थानिय पुलीस ने सुन्दर नगर के एक फ्लैट में हुई नीचा नामक कैबरे डांसर की हत्या के लिए जिम्मेदार व्यक्ति को गिरफतार कर लिया है हत्यारा नीचा के फ्लैट वाली इमारत के ही एक फ्लैट में अकेले रहने वाला कृष्णा भारगव नामक एक अविवाहिच व्यक्ति है जो की आसिफ अली रोड पर स्थित एक एडवर्टैजिंग एजनसी में पार्टनर है हत्यारे की पोल उसी की एजनसी में काम करती एक युवा आर्टिस्ट गरीमा सहाय ने खोली इन पंक्तियों के लेखक ने गरीमा सहाय का जो की अपने आपको कृष्णा भारगव की मंगेतर बता दी है इंटरव्यू लिया गरीमा सहाय के बयान के मताबिक एन हत्या के वक्त कृष्णा भारगव हत्परान के फ्लैट में उसके साथ था गरिमा साहय के बायान के आधार पर ही पुलीस ने कुश्टना भारगव को गिरफ़तार किया है अभी तक ये सपष्ट नहीं हो पया है कि पुलीस ने उसे अभी सिर्फ संदिह के आधार पर हिरासत में लिया है या उसे दफा 302 के अंतरगर चार्ट लगा कर गिरफतार किया है रवी शर्मा नामक जो इंस्पेक्टर केज की तफ्तीश कर रहा है बहुत कोशिश करने के बाद भी इन पंक्तियों का लेखक उससे संपर्क स्थापित नहीं कर सका मैंने अगबार फेक दिया खाने में मेरी रूची अब कतरी नहीं रही थी वैखबर मेरा बना बनाया काम बिगार सकती थी उसे पढ़कर विपिन कुमार मेरे हाथ से निकल सकता था और मेरा काम करने से इंकार कर सकता था अब मैंने ऐसी चाल चलनी थी जिससे त्यातो कल सुभा के अखबार में कुरुष्णा भारगों की रिहाई की खबर छपे और या फिर ये छपे कि उसे केवल फर्दर क्वेस्चनिंग के लिए ही हिरासत में लिया गया था यानि कि वैं गिरफतार नहीं था आनन फानन में मैं निजब मुद्दिन की तरफ रवाना हो गया एसपी के कमरे में उसके अलावा सब इस्पेक्टर मुकंदलाल और रमेश टोकस मौझूद थे एसपी ने यू जाहिर किया जैसे मेरे वहां आगमन की तरफ उसकी तवज्जो नहीं गई थी लेकिन मैं जानता था कि अपना आकरोज जाहिर करने के लिए वह मुझे देख कर भी अंदेखा कर देगा नमस्ते साब मैं बोला एसपी ने बड़े यतन से सेर उठा कर मेरी तरफ देखा नमस्ते वह व्यंग पूर्ण स्वर में बोला याद आगया आपको यहां आना मैं खामोश रहा तश्रीफ रखिये मैं बैड़ गया मेरी नौलेज के बिना आप दिल्ली पुलीस में कश्मीर तो नहीं लग गए जी नहीं मैं अपने स्वर को भरसक संतुलित रखने का परेतने करता हुआ बोला मैंने तो यही समझा था कल से आपके थाने में दर्शन जो नहीं हुए एसपी मेरा बाजा बजाने के लिए पूरी तरह डुड प्रतिग्या मालूम होता था अब आखरमन में ही मेरा बचाव था कहां थे आप कल से एसपी ने मुझे पूछा और इतने खूफिया तरीके से कौन सा तीर मार रहे थे वे भी बताता हूँ मैं कठोर स्वर में बोला लेकिन पहले आप मुझे ये बताईए कि कृष्णा भार्गव को किसकी अकलमंदी के बिना पर गिरफतार किया है क्यों क्या नुक्स है उसकी गिरफतारी में वो बे गुना है तुम्हें कैसे मालूम मैं हत्यारे को पहचानता हूँ इसलिए मालूम है कौन है हत्यारा अगले 36 गंटों में वो आपके सामने होगा अगले 36 गंटों में ऐसी स्टेट्मेंट पुलीस पब्लिक के लिए इशू करती है पुलीस पुलीस के लिए नहीं माकमे की पुडिया माकमे को ही देनी की कोशिश मत करो जो कुछ जानते हो साफ साफ बताओ अभी मैं कुछ बताने की स्थिति में नहीं हूँ तुम एसपी फट पड़ा क्या समझते हो अपने आपको शर्लोक होम्स हो क्या तुम्हें फिर से समझाना होगा की पुलीस का काम टीम वर्क के बिना नहीं चलता तुम अपने आपको मैक में से अलग समझते हो तुम्हें नहीं मालूम की अपनी हर हरकत की तुम्हें ऊपर रिपोर्ट देनी होती है तुम्हारे जोडीदार टोकस तक को मालूम नहीं के तुम कहां हो क्या कर रहे हो इस गुपचुप का मतलब मैं केस पर ही काम कर रहा था लेकिन रिपोर्ट? रिपोर्ट क्यों नहीं दी? मौका नहीं लगा, नौबत नहीं आई अब तो मौका लग रहा है, अब तो नौबत भी आ गई है लेकिन अभी मेरी तफ्तीश अधूरी है अगले 36 गंडे में तुम अपरादी को मेरे सामने लाकर खड़ा करोगे यही ना? मैं खामोश रखा रिपोर्ट पूरी है या अधूरी? मैं सुनना चाहता हूँ पहले आप ये तो बताईए कि कृष्णा भार्गव को क्यों गिरफतर किया गया? मजबूरन गिरफतर किया गया ना करते तो प्रेस में हमारी चिछले दरी होती हिंदुस्तान टाइम्स के उस रिपोर्टर ने क्या ना मैं उसका? सूरज जोशी टोकस बोला हाँ सूरज जोशी उसने गरीमा सहाई को खोज निकाला था अगर जाहिर होती तो ये हमारे लिए शर्म की बात होती के इस केस में एक रिपोर्टर का ग्यान हमसे कई ज्यादा है कुरुष्ण भारगव को गिरफतार करके हमने ये स्तापित किया है कि गरीमा सहाई की हमें कबर थी और उसके बयान के आधार पर कुरुष्णा भारगवर को गिरफतार करने का हमारा इरादा पहले से ही था लेकिन सर वो अपरादी नहीं है एक ही बात की रट बार बार मत लगाओ इंस्पेक्टर रवी शर्मा तफ्तीश के जो तीर तुमने मारे है उन पर आओ बेटर पहले मैं आपके सामने केस की मोटी मोटी बाते रिव्यू करता हूँ पहले राम कुमार अगरवाल को लीजिए ये बात मेरी ही तफ्तीश से प्रकाश में आई थी कि उसके निशा के साथ नाजायस तालुकात खे और उसी के वज़े से वो उसे ब्लैकमेल कर रही थी गंदी तस्वीरों की नेगेटिव क्योंकि उसीव के फ्लैट से बरामद हुए थे इसलिए कहा जा सकता है कि शायद लड़की खुद ही अगरवाल को ब्लैकमेल कर रही थी इस बात को हत्या का उद्देश माना जा सकता है अगरवाल के लिए जी हाँ, ये न भूलिए कि उसने अभी तक भी हत्या के समय के अपनी कोई अलबाई पेश नहीं की है इन बातों के बिना पर उसे मर्डर सस्पेक्ट माना जा सकता है लेकिन क्योंकि वे बड़ा आदमी है और इसी लिए हमने ऐसी कोई कोशिश नहीं की मतलब? मतलब साफ है, अगर वे कोई मामूली आदमी होता तो आपका हुक्म होता कि मैं पहाड की तरह उस पर तूट पड़ू, लेकिन मुझे ऐसा कोई हुक्म नहीं हुआ, न सिर्फ हुक्म नहीं हुआ, बलकि कल जब वे यहाँ पेश हुआ, तो मुझे उससे बात करने तक का मौ का न दिया गया, जबकि आप ही ने मुझे कहा था कि उससे जो पूच्टात होगी मेरी मौझूदगी में होगी, और जबकि मैं इसी वज़े से निर्थारित वक्त पर यहाँ हाजिर था, कितने अफसोस की बात है कि मेरा आला अफसर खुद मेरे काम में अडंगे लगाता है और खुद मुझ पर यह इल्जाम भी लगाता है कि मैं काम नहीं करता, मेरे अकेले काम करने की वज़ा यही है कि मैं नहीं चाता कि मेरे काम में किसी की ऐसी दखल अंदाजी हो जो अपनी ड्यूटी भुगतने में मेरे रास्ते की रुकावट बनता हो, एस पी के चहरे ने क कहीं रंग बदले, वैसे मैं अगरवाल को हत्यारा नहीं मानता, एस पी के मूड की परवा किये बिना मैं आगे बढ़ा, मुझे पूरा विश्वास है कि उसके पास कोई वाटरप्रूफ एलबाई है जिसे कि वह अभी तक जुबान पर नहीं लाना चाह रहा, ऐसा ना होता तो वै कपका हमें एक नकली एलबाई गुड कर सुना चुका होता। उस जैसे साधन संपन आदमी के लिए किसी से यह जूट बुलवा लेना की हत्या के समय वै उसके साथ था, क्या मुश्किल काम है। जब तुम अगरवाल को हत्यारा नहीं मानते हो, तो फिर तुमें से क् पर पढ़ता है कि जब वे यहां आया, तो तुम्हारी उससे बात करवाई गई थी या नहीं करवाई गई थी। सर्वे दस्तूर की बात थी। उसका जिक्र इसलिए जरूरी था क्योंकि अभी आप दस्तूर और काईदे कानून की अवेला के लिए मुझे फटकार रहे हैं एसपी ने बेचेनी से पहलू बदला। बहराल आप कृष्णा भारगव पर आईए। उसके बारे में आप खूदी मानते हैं कि उसे आपने प्रेस में होने वाली महकमे की चिछले दरी से बचने के लिए गिरफतार किया। इस बात को आप जुटला नहीं सकते थे कि हकीकत गरीमा सहाय का बयान कुछ भी साबित नहीं करता। उसकी गवाही मोहमबत में खता खाई एक जली भूनी औरत की गवाई है। उसकी गवाई के बिना पर कृष्णा भारगव पर केवल शक किया जा सकता है। उसके खिलाफ अदालत में कुछ साबित करके उसे कोई सजा नही वाली बात नहीं है। एक तू नहीं और सही और नहीं और सही वाली नियत वाले के आदमी के खिलाफ हजब होने वाली बात करते ही नहीं है। आपको मेरी राय की अगर कदर हो तो हमें भारगव को फॉरण रिहा कर देना चाहिए। उस शक्स को गिरफतार करना हमारे महकमे क लिए ज्यादा चिछले दरी की बात है वे फॉल्स अरेस्ट की दोहाई दे सकता है महकमे पर मानहानी का केज भी कर सकता है उसने टोकस बोला पहली बार में गलत बयान दिया था उस गलत बयानी के जेरे साया वह मानहानी के मुकदमे जैसा कोई कदम उठाने के होसला नहीं सकता है टोकस फिर ना बोला मैंने देखा कि एस पी मेरी बात से प्रभावित दिखाई दे रहा था मुझे अपना काम बनने की पूरी उमीद हो गई एस पी को प्रेस में अपने इमिज की बेहत फिक्र जो रहती थी अब आप एस पी शिवास्तव पर आईए मैं बोला शिव कि कि मौत से उसे किसी भी तरेके का कोई फाइदा पहुचता नहीं दिखाई देता सर मैं अपने स्वार्त के लिए हर किसी की पैरवी किये जा रहा था विपिन इसी डर से मेरे से फसार है सकता था कि उसे हत्यारा साबित किया जा सकता है तुमने तो सब को बरी कर दिया एस भी बोला फिर कल से तुम क्या कर रहे हो मैं विपिन कुमार को टटोल रहा था मैं बोला विपिन कुमार को उसे किसलिए तुमने तो खुद मुझे कहा था कि वो हत्यारा नहीं हो सकता जी हां मैंने कहा था और आपने भी कहा था आपने कहा था कि मैं किसी चोर का काम नहीं थ मैं भूला नहीं हूँ फिर साहब पहली बार जब सरसरी तोर पर मैंने उसकी अलबाई चेक की थी तो मुझे उसमें कोई नुक्स नहीं दिखाई दिया लेकिन जब बाकी सब लोग मुझे निर्दोष लगने लगे थे तो मेरी तवज्जो फिर से उसकी तरफ गई थी आखिर वो तो एक सजायाफता मुझरिम है और जुर्म उसके लिए कोई नहीं बात नहीं कहने का मतलब ये है कि मैंने जब उसकी इलबाई को बारीकी से चेक किया तो वह वैसी एर टाइट न निकली जैसे की पहले लग रही थी अगर ऐसी बात थी तो तुमने उसे पकड़ कर यहां क्यों नहीं राया लाँगा जरूर लाँगा सर लेकिन पहले मैं उसे थोड़ी सी और ढील देना चाहता हूँ थोड़ सा और चेक करना चाहता हूँ मैं उसे चलो मान ली तुम्हारी बात अब तुम ये बताओ कि इतनी मामुली बात को इतना छुपा कर रखनी की क्या दरूरत थी इस पर रहस्य के परदे क्यों डाले हुए है तुमने मैंने कोई रहस्य के परदे नहीं डाला सर बात सिर्फ इतनी है कि केस के इस एंगल पर मैं अकेला काम कर रहा था टोकस बाकी लोगों को टटोलने में जो व्यस्त था मैं खामोशी से विपिन के खिलाफ इसी लिए केस बनाना चाहता था क्योंकि महकमे में और किसी को विपिन के अपरादी होने के मामले में मेरे से इत्तफाक नहीं था उच पर इल्जाम आ सकता था कि मैं खामखा वक्त बरबाद कर रहा था विपिन का पीछा छोड़ देने का आप बकायदा हुक्म दे चुके थे मुझे आई सी आई सी अब एसपी के चेहरे पर से कठोरता के भाव लगबग गायब हो चुके थे मैंने तपते लोहे पर चोट की मैंने इस केस पर बहुत महनत की है मैंने विपिन कुमार पर तो खास तोर से बहुत महनत की है मेरी आप से दरख्वास है कि काम्याबियों के मेरे पिछले रेकॉर्ड को मद्दे नजर रखते हुए आप सिर्फ 36 घंटे की महलत मुझे और दे इतने वक्त में मैं इस केस का मुकम्मल तोर से बाजा बजा कर दिखा दूँगा विपिन अपराधी ना भी निकला तो भी 36 घंटे में बाकी संदीग दव्यक्ति कही भागे नहीं जाएंगे सर ठीक है एसपी ने निरनायत्मक स्वर में बोला तुम्हारी दर्ख्वास्ट कबूल समझ लो परसो सुभे तक के लिए तुमें एकतम फ्री हैंट हासिल है थैंक यू सर थैंक यू वरी मच अब भारगों का क्या करे हम फिलाल उसे रिहा कर दीजिये और प्रेस को यह विज्ञापित कर दीजिये कि उसके कतल के इलजाम में गिरफतार नहीं था वो बलकी सिर्फ फर्दर क्वेस्टिनिंग के लिए उसे हमने थाने में तलब किया था ठीक है टोकस सर टोकस ततपर स्वर में बोला लड़के को छोड़ दो राइट सर मैंने चेन की सास ली बात बिगड़ते बिगड़ते बन गई मैंने अपने घर फोन किया घंटी बजने लगी मैं उकता कर संबंद विछेद करने ही जा रहा था कि दूसरी तरफ से रिसीवर उठा लिया गया हेलो मुझे अपनी बीवी की आवास सुनाई दी कौन मैंने लाइन काट दी मेरी बीवी घर पर मौझूद थी फोन करने के पीछे मेरा मकसद यही जानना था फिर मैंने सुष्मा का नंबर डायल किया तुरंत उत्तर मिला उसने फौरण मेरी आवास पैचान ली मैं तुम्हें याद ही कर रही थी वह बूली अच्छा हाँ तुम्हें खुशकबरी सुनाओ खुशकबरी हाँ सुनाओ तुम मुझे पसंद आने लगे हो सच हाँ मेरे पुलीशिया होने के बावचूद हाँ जरूर वे पिछली रात के अभिसार का असर था सुभा तो तुम वे बोली बहुत चुपचाब किसके ड्यूटी पर जो जाना था मैं बोला फिर भी कोई राम सलाम तो करके जाते राम सलाम सारी रात तो कर रहा था वे हसी अब कब मुलाकात होगी मैंने पूछा जब तुम चाहो वे बोली अभी आ जाओ अरे नहीं अभी नहीं आज मेरी व्यूटीशन से अपॉइंटमेंट है जब तक वहां से फारिग होँगी तब तक डिस्को जाने का टाइम हो जाएगा तुम कल आओ ना आधी रात के बाद घबरा गये घबरा नहीं गये लेकिन वो क्या है कि अकेले वक्त काटने के मुझे आदत नहीं ठीक है कल साथ बजे आना साथ बजे? डिस्को की चुट्टी करोगी? हाँ तुमारे खातिर एक चुट्टी ही सही मेरी खातिर? हाँ हाँ तुमारी खातिर अभी मैंने तुम्हे बताया नहीं था कि तुम मुझे पसंदाने लगे हो तो कल साथ बजे आ रहे हो ना? सेर के बल आ रहा हूँ मैं तुमारा इंतिसार करूँगी लाइन कट गई अब मुझे पूरी तसली हो गई कि इस बार के मुलाकात में शुष्मा से शीला अत्रे से सम्बंदित वंचित जानकारी मुझे हासिल होकर रहनी थी वैसे अब वे जानकारी केवल मेरी उत्सुकता ही शांत करती बीवी की मौत के बाद वे जानकारी मेरे किसी काम आने वाली नहीं थी शायद मैं घर पहुचा नीशा मुझे ड्रोइंग रूम में बैठी टेलिवीजन देखती मिली उसने मुझ पर एक निगार डाली और फिर उसके मूँ से सिस्कारिया निकलने लगी हे भगवान वे आतंकित स्वर में बूली तुमारे चेहरे को क्या हुआ कुछ नहीं हुआ मैं बड़ी रुखाई से बोला वो मेरी रुखाई पर बहुत हैरान हुई कोई वज़े जो नहीं थी ऐसी रुखाई के इधार की उसने आहद भाव से मेरी तरफ देखा रवी वे वैसे ही आहद भाव से बोली क्या बात है बात तो तुम्हें बहतर मालू होगी न मुझे मालू है हाँ क्या मालू है मुझे यही कि बैंक के हमारे जोइन्ट अकाउंट में ओवरड्राफ्ट की नोबत कैसे आ गई दस हजार रुपे कहां उड़ गए फोरण उसकी निगाँ जुग गई उस घड़ी मेरे मन में क्रोध कुछ ऐसा उमड़ा कि मैं उसका जवाब सुनने तक भी खामोश नहीं रह सका क्या चक्कर चल रहा है तुम्हारा मैं क्रूर स्वर में बोला पैसा सहेलियों पर उड़ा रही हो या यारों पर यार मैं होटों में बुदबुदाई हाँ हाँ यार मतलब तो समझती हो न यार का यार उसे कहते हैं जो पती नहीं होता पहले पती भी यार होता है लेकिन बाद में वे सला रिजक कमा कर लाने वाला मजदूर बन जाता है फिर उसकी जगा कोई और ले लेता है और इसी को यार कहते हैं समझी उसके नेतर डब डबाए उसने यू मेरी तरफ देखा जैसे बकरी कसाई की तरफ देखती हो साली एक्ट्रेस रवी वैं कमपित स्वर में बोली तुम इस वक्त अपने आपे में नहीं हो तुम ठके हुए हो और हाँ हाँ मैं ठका हुआ हूँ मैं साप की तरफ फुफकारा ठका हुआ और तंग आया हुआ तंग तंग किस से आये हो तुम क्या तुम मेरे से मैं तंग आया हूँ जिसम फरोश वैश्याओं से जूटी और धोके भाज ये तुम मुझे कह रहे हो मैंने उत्तर नहीं दिया मैंने सिर्फ अगले नेतरों से उसकी तरफ देखा एका एक वै उटकर खड़ी हो गई उसकी गर्दन तन गई उसकी डबडबाई आखों के आसु सूप गए रवी वै धीमे किंटु अत्यंत कठोर स्वर में बोली मैं तुम्हें और मर्दों से जुदा समझती थी लेकिन तुम भी वैसे ही निकले कैसा निकला मैं जैसे सारे मर्द होते है गमीने खुदकर्ज, पाखंडी, बेकैरत, ठोके पाज उसके स्वर में तलवार जैसी काट थी तंग सिर्फ तुम ही नहीं हो वै बोली, मैं भी तंग हूँ तुम, तुम किस बात से तंग हो अपने पुलीसिये पती की मानसिक संकीनता से तंग हूँ उसके अभद्र विवार से दूसरी पल इलजाम लगा कर खुद को दूद से दोला साबित करने वाली उसकी मैली नियत से उसकी आवाज भर रा गई उसने यू मेरी तरफ से गरदन फिराई जैसे अपनी कमजोरी मुझ पर जाहिर न होने देना चाहती हो फिर मुझे ऐसी आवाज आई मैं तुम्हारे किसी बेहुदा बेमानी जलील सवाल का जवाब देने के लिए बात दिन नहीं हूँ जो मैंने मुनासिप समझा किया जो तुम मुनासिप समझो तुम कर लो एका एक वे वहां से विदा हो गई कुछ क्षण मुझे सीडियों पर दम दम पढ़ते उसके कदमों की आवाज आई और फिर सन्नाटा चा गया ऐसा ही करूंगा साली मैं दाथ पीष्टा हुआ बोला तेरी इस नापाग जिन्दगी को खत्म कर देना ही मैंने मुनासिप समझा है साली शीला अत्रे उस रोज घर में खाना ना बना उस रोज मैं उपर बेडरूम में भी ना गया मैं नीचे सोफे पर ही सो गया अगले रोज वे मुझे बहुत दिन हीन लगी उसकी आँखों से लगता था जैसे मैं रात को सो नहीं पाई थी पिछली रात वे कातर भाव से बोली मैं तुमसे कुछ कहना चाती हूँ मैं कुछ सुनना नहीं चाता मैं तुम्हें कुछ बताना चाती हूँ मैं कुछ पूछना नहीं चाता मैं तुम्हारी शंकाओं का समाधान करना चाती हूँ रवी मुझे कोई शंका नहीं मैं तुम्हें ये बताना चाहती हूँ कि भैंके रुपए का मैंने क्या किया मैं नहीं जानना चाहता लेकिन कल रात तो जानना चाहते थे तुम कल की बात कल के साथ गई लेकिन रात भर में कोई बढ़िया सी कहानी गडली होगी तुमने अपनी सफाई में मैं कहानी नहीं सुनना चाहता रवी मैं हकीकत बयान करना चाहती हूँ तुम्हारे बयान की हकीकत भी कहानी होगी तुम उसको कहानी समझ कर ही सुन लो मरी जा रही हो सुनाने को हाँ ठीक है सुनूंगा लेकिन अभी नहीं अभी मैं जा रहा हूँ मैं रात को ठीक साड़े ग्यारा बजे लोटूंगा जो सुनाना हो तब सुनाना माहौल इतना तल्क हो गया था कि उसे प्रेसेंट वाली बात कहने की गुंजाइश नहीं रही थी लेकिन मेरा काम ऐसे भी बन रहा था अपनी सफाई देने के लिए साड़े ग्यारा बजे वे शर्ती अगर पर होगी मरी जो जा रही थी सफाई देने को मैं दर्वाजे की तरफ बढ़ा कुछ खा तो लो वे व्याकुल भाव से बोली कल रात भी तुमने मुझे भूग नहीं है मैं बाहर निकल गया घर से निकल कर मैं थाने नहीं गया मैं जामा मस्जित के इलाके में पहुचा वहां मुझे एक ऐसे शक्स की खबरती जो की गैर कानूनी ढंक से पिस्टॉल तमंचों की खरीद फरोक्त करता हो उसे यह नहीं मालूम था कि मैं पुलीसिया था आट सो रुपे में मैंने उससे एक पिस्टॉल और छे कार्तूस खरीदे फिर मैं काका नगर पहुचा विपिन कुमार घर पर मौझूद था अपने घर की किचन के दर्वाजे वाली चाबी और पिस्टॉल दोनु चीजे मेंने उसे सौप दी उसने पिस्टॉल का घोड़ा और उसका तवाजन वगेरा चेक किया पिस्टॉल को हैंडल करने का उसका तरीका ही बता रहा था कि उसे चलाना वो जानता था अंत में उसने पिस्टॉल एक और रख दी वे बहुत गंभीर दिखाई दे रहा था टिकेट ले आए? मैंने पूछा हाँ, वे बोला कल ही ले आया था रात के लिए तैयार हो ना? हाँ, वे एक्षन ठिटका और फिर बोला मैंने पहले कभी किसी का कतल नहीं किया पहले कभी तुम भासी पर भी तो नहीं चड़े मैं खामोश रहा अब ज़रा एक बार दोहराओ कि तुमने क्या करना है उसने दोहराया वेरी गुड मैं संतुष्टी पुर्णस्वर में बोला मैंने उससे विदा ले ली भविश्य में कभी अपनी कहानी कहने के लिए उसे जिन्दा छोडने का मेरा कोई इरादा नहीं था मेरी बीवी का कतल करके जब वे काका नगर अपने घर पहुचता तो वहां मैं उसे शूट कर देता मैं कहता क्योंकि वे भागने की कोशिश कर रहा था इसलिए मुझे उस पर गोली चलानी पड़ी फिर चोरी के जवेरात उसके घर से बरामत होते और हर कोई सहजी विश्वास कर लेता कि वही हत्यारा था कल अपने ASP के सामने विपिन के हत्यारे होने की संभावना और भूमी का मैंने तयार कर दी थी रही सही कसर संत्रा की गवाही पूरी कर देती संत्रा की गवाही को मुकमल तौर से जूटी नहीं कहा जा सकता था सुमवार शाम को वे संत्रा के फ्लैट से निकला तो था ही मैंने तो संत्रा को सिर्फ उसकी गैर हाजरी का वकफा बढ़ा कर बताने के लिए कहा था जेवराद की खबर श्रिवास्तव को थी लेकिन वे खुद चोर था इसलिए उन जेवराद की बाबत जुबान नहीं कुल सकता था नहीं वे दावे से कह सकता था कि उसके होटल के कमरे में से जेवराद मैंने चुराय थे ऐसा उसका सिर्फ अंदाजा था लेकिन अंदासे से क्या होता है बाद में जब जेवरात की विपिन के पास बरामदी की बात आम होती तो वह यही समझता कि चोर विपिन था मतलब यह था कि मैं एक्टम सेफ था और बारा घंटों में मेरी बीवी का पत्ता साफ और नीशा का मर्डर केज हल कल से मैं बेवफा बीवी से आजाद वही पुराना इंस्पेक्टर रवी शर्मा जिसे औरत जात से नफरत थी अभी काटने के लिए मेरे पास बहुत वक्त था मैं कनोट पैलेस पहुचा सबसे पहले मैंने खाना खाया आखिर मैं कल से भूका था फिर अगले दो घंटे मैंने कनोट पैलेस और वातवनु कुलित पाली का बजार में भटकते हुए गुजारे तीन बजे मैं रीगल में मैटनी शो देखने गुज गया शो चूटने पर सबसे पहले मैंने पीटर सकॉट की दो बोतले खरीदी और फिर एक थ्री वीलर पर सवार होकर ग्रीम पार्क के लिए रवाना हो गया जिस वक्त मैं सुश्मा के फ्लैट के दरवाजे पर पहुचा उस वक्त ठीक साथ बजे थे सुश्मा ने ततकाल दर्माजा खोला उस रोज वे एक फूलदार सकर्ट में थी और बहुत ही कमसिं बहुत ही खुबसूरत लग रही थी उसने खामोशी से मुझे भीतर आने दिया और मेरे पीछे फ्लैट का दर्माजा बंद कर दिया फिर वे घूमी और मेरी गर्दन में जूल गई बोतले फूर जाएगी मैं हड बढ़ा कर बोला वे हसी उसने मेरे कान की लोग को दातों से चुबलाया वे मेरे साथ लता की तरह लिपट गई थी उसका उन्नत वक्ष मेरी चाती में जैसे छेट करने को आमदा हो रहा था फिर उसने मुझे दीवान पर धकेल दिया और मेरे उपर चड़ गई उसके मूँ से जीन की गंद आ रही थी पठी बड़े रोमेंटिक मूड में थी मैंने बोतलों को अपने हाथों से निकल जाने दिया और अपनी बाहें उसकी गिर्द लपेट दी मैंने उसके एक होट को जोर से काटा उसे कती कोई अतरास ना हुआ उल्टे जैसे उसने अपने इस जिस्म को मेरे से रगड़ा उससे मुझे लगा कि वै मेरी तकलीव दायक हरकत को भी पसंद कर रही थी मेरे हाथ उसके जिस्म की जुगराफिया नापते यहां वहां फिरते रहे मुझे एक खास इशारा देने के लिए वै कुन मुनाने लगी तो मैंने उसके कान के पास मुझे जाकर धीरे से बोला जल्दी क्या है? सारी रात है अपनी वै ततकाल मुझे से अलग हो गई गनिमत थी कि उसके चहरे पर रोश के भाव प्रकटना हुए उसने सहमती में सेरह लाया अगले पांच मिन्टों में उसने ड्रिंक का सामान मेज पर रख दिया उसी ने जाम तयार किये कल कैसी रही? वै शरारत भरे स्वर में बोली बढ़िया मैं बोला जन्नत का नजारा हो गया जिन्दा बजगया यही का रिश्मा है एक घंटे बाद एक आएक उसने हाथ का गलास परे फेका और मुझ पर सवार हो गई तब अभिसार के पहले राउंड का समापन हुआ फिर और एक घंटे बाद दूसरा राउंड आज तुम बाद में मैं बोला कुछ ज्यादा ही महरबान हो मुझ पर वजए बताई तो थी मैंने तुम्हे वैं हस्ती हुई बोली पसंद जो आने लगे हो तुम मुझे दरसल अवल तो मुझे कोई पसंद आता नहीं आता है तो मैं उस पर जी जान निसार कर देती हूँ शुकरिया मैं बोला तुम पुलीस वालों में लाक नुक्स हो लेकिन एक खूपी होती है वो क्या उसने मेरी उबरी चाती पर हाथ फेरा और बड़े कुछ से वहाव से हस्ती हुई पूली होते तुम जवा मर्द हो मैं हसा मैं पसंद नहीं आई तुम्हें उसने पूचा बहुत ज्यादा हद से ज्यादा शुक्रिया लेकिन वो तुम्हारा दादा भाई मुझे पसंद नहीं इसलिए क्योंकि उसने तुम्हारी पिटाई कर दी थी वह बात नहीं होती तो भी मैं उसे ना पसंद करता पुलीसिया जो ठहरा गुंडे बदमाश को ना पसंद करना मेरा फर्ज है तुम मेरे भाई का अपमान कर रहे हो वह तमग कर बोली वह गुंडा बदमाश नहीं है तो क्या है वो बस जरा नाकारा है काम धामत से करनी काटता है और इजी मनी की और और औरतों की फिराग में ज्यादा तर रहता है दरसल औरतों से ही पैसे एटता है वो कैसी औरतों से मेरी बीवी जिसी औरतों से तुम्हारी बीवी वह सक पकाई तुम शादी शुदा हो हाँ और तुमने मुझे बताया नहीं मेरी बीवी का नाम नीशा शर्मा है उसके हाथ में थमा विस्की का गलास एका एक उसके हाथ से निकल गया एका एक उसका चेहरा फीका पड़ गया वै भोचक्की से मुझे देखने लगी मैं उसके चेहरे पर होने वाली हर प्रतिक्रिया को नोट कर रहा था नीशा वै हकलाती हुई बोली नीशा शर्मा तुम्हारी बीवी है हाँ मैं बोला तुम वो पुलीसी हो जिससे नीशा ने शादी की थी हाँ मैं इंस्पेक्टर रवी शर्मा हूँ नीशा ने मु지 से शादी की थी और तुम्हारा भाई वो आदमी है जिससे उसकी आशनाई है। तुम्हारा कुमार नाम का भाई असल में फरार अपराधी राजेश कुमार पटेल है। क्या? वे अचक चा कर बोली है तुम इस बात से इंकार करती हो। किस बात से? इस बात से कि तुम्हारा भाई फरार अपरादी राजेश कुमार पटेल है अजीब अकलके अंधे आदमी हो वै कहर भरे स्वर में बोली जब मैं सोनी हूँ तो मेरा सगा भाई पटेल कैसे हो सकता है मुझे मालूम है तुम तलाग सुदाश्तरी हो सोनी तुम्हारे पती का नाम रगा होगा शादी की वज़े से तुम पटेल से सोनी बन गई होगी नौन सेंस शादी मैंने किसी मलोतरा से की थी तलाग के बाद मैंने फिर अपना असली नाम इक्तियार कर लिया सुश्मा सोनी मेरे भाई का नाम कुमार सेन सोनी है और वे कोई फरार अफरादी नहीं है और वे मेरे बीवी का यार भी नहीं है मैं व्यंगपुर्ण स्वर में बोला नहीं है जानता भी नहीं होगा उसे जानता है खूब जानता है लेकिन उस वज़े से नहीं जानता जो तुम्हारे जहन में है तो और क्या वज़े है अरे मुर्ख आदमी मेरे भाई की तुम्हारी बीवी में कोई जिस्मी दिल्चस्पी नहीं वे उसे ब्लैक मेल कर रहा है सिर्फ ब्लैक मेल पैसे के खातिर मेरी बीवी की उससे आशनाई नहीं? हरगीज नहीं तुमारी बीवी को मेरे भाई की जात से नफरत है वे बेचारी फसी हुई है मुझे तो उस पर बहुत तरस आता है मैं अपने भाई को कई बार समझा चुकी हूँ की तुमारी बीवी का पीचा छोड़ दे लेकिन वह नहीं मानता नकारा जो ठहरा कम वक्त पैसा हासेल होने का कोई जर्या भला कैसे छोड़ दे वो किस बिना पर मेरे बीवी को ब्लैक मिल कर रहा है उसे तुम्हारी बीवी की पिछली जिन्दगी की जानकारी है और इत्ते फाक से वह यह जान गया था कि कि तुम्हें खबर लगे एक सजायाफता मुझरिम एक पुलीस अधिकारी की पत्नी थी यह बात अगर जाहिर हो जाती तो तुम्हारी बड़ी जंगसाई होती तुम्हारी इज़त की खातिर मेरे भाई की जुपान बंद रखने के लिए वह उसे पैसे देती है ओ, ओ, तो परसो नीशा के नाम वाला और उसके सेंट वाला जो लेफाफा मुझे यहां मिला था उसमें ब्लैक मिलर को देने वाले रुपए थे इसलिए हमारे बैंक अकाउंड में पैसा नहीं बचा था और ओर्राफ्ट हो गया था नीशा यहां अपने यार से मिलने नहीं एक ब्लैक मिलर को ब्लैक मिल की रकम अदा करने आई थी मेरे भाई को अगर पता लग जाए कि परसो रात उसने यहां जिस आदमी पर हाथ उठाया था वे उस औरत का पती था तो उसके पैरों से जमीन खिसक जाएगी तुमारा भाई मेरे बीवी को एका एक मैंने पूछा मुनिया कहकर पुकारता था कुमार हर औरत को मुनिया कहकर पुकारता है मुझे भी मुनिया कहता है अपनी बहन को भी वे हर मर्द को मुनिया और हर औरत को मुनिया कहता है मैं चुप हो गया तो एक बार जो नीशा की टेलिफोन कॉल मैंने सुन ली थी वे उसके किसी यार की नहीं सुश्मा के ब्लैक मिलर भाई की थी जो की उससे रूपे एठने के लिए उसे बुला रहा था लेकिन वे बात नीशा की समय समय पर घर से गेर हाजिरी या बैंक के ओडराफ जैसे चंद सवालों का ही जवाब थी अभी तो बहुत सवाल अनुत्तरित बाकी थे सबसे एहम सवाल तो यही था कि राजेश कौन था जिसका नाम वे अभिसार के समय भचती थी अगर सुष्मा का भाई राजेश नहीं था तो कौन था राजेश और राजेश कौन है मैं प्रत्यक्षतह बोला क्या वे भी तुम्हारा कोई भाई है वे भी मेरी बीवी को ब्लैकमेल कर रहा होगा और तुमने उसे भी रोकने की कोशिश की होगी ना राजेश उसने नाम दोराया हां राजेश वो मेरा भाई नहीं मेरा एक ही भाई है तो कौन है वो कोई पुराना वक्त का यार तब का सगा समवंदी जब मेरी बीवी शीला अत्रे हुआ करती थी शीला अत्रे का नाम सुनते ही वह चोंकी तुम तो सब कुछ जानते हो वह बोली सब कुछ नहीं जानता जानता होता तो तुमारी चोकट पर तलवे ना रगड़ता होता मिसाल के तौर पर मैं यह नहीं जानता की राजेश कौन है वैं खामोश रही लेकिन तुम तो राजेश को जानती होगी न बोलो, कौन है राजेश है नहीं, वैं धीरे से बोली था, था, था का क्या मतलब हाँ, राजेश वैं एक शंट ठिटकी और बोली शीला उर्फ नीशा का पती था पती, मैंने उसे कंदों से पकड़ कर जीन जोड़ा क्या वक्ती हो, उसका पती मैं हूँ मैं, रवी कुमार शर्मा, इंस्पेक्टर दिल्ली पुलीस तुम हो, वैं जबरन मेरी पकड़ से मुक्त हो गई और बोली वो था पहेलिया मत बुझाओ, साफ साफ बोलो कौन था राजेश तुम राजेश के बारे में वाकई कुछ नहीं जानते और एक कहाना नहीं जानता लेकिन उसके नाम से तो तुम वाकिफ हो नाम से भी हाल में ही वाकिफ हुआ हूँ उसका पूरा नाम राजेश कुमार पटेल है हाँ, शीला उर्फ नीशा अभी नाबालिक थी सत्रे साल की रही होगी जबकि राजेश कुमार पटेल ने उससे पूना में शादी कर ली थी तब नीशा बहुत भोली भाली थी और राजेश बहुत चालबास था उसने नीशा को कभी भनत तक नहीं पढ़ने दी थी कि वास्तव में वो एक अपरादी था, चोर और डकेट था शादी के कुछ अरसे बाद राजेश एक डकेटी की इल्जाम में किरफतार हो गया था तब पहली बार नीशा को अपने पती की असलियत मालूम पड़ी थी राजेश जमानत पर चूटा था और फरार हो गया था पुलीस ने नीशा को गिरफतार कर लिया था उनकी धारना थी कि नीशा को अपने पती का अतापता जरूर मालूम होगा जबकि निशा को कुछ भी नहीं मालुम था बेचारी पूलीस के हाथो बहुत खराब हुई उन कमीनों ने उसे अपरादी की सयोगिनी करार दिया और इस बिना पर उसे धाई साल की सजा दे दी अपने एक निकम में जलील थोके बास अपरादी पती की खातिर वे जेल चली गई जेल में ही मेरी उससे मुलाकात हुई थी वे मेरी सहीली बन गई थी और तब ही मैंने उसके बारे में सब कुछ जाना था तुम्हारा मतलब है कि निशा ने मेरी बीवी ने एक ऐसे अपराद की सजा काटी थी जो उसने किया ही नहीं था हाँ तुम तीन साल से उसके पती हो तुम बताओ वे कहीं डकेती ढालने में सक्षम लगती है मैंने इनकार में सर हिलाया वो बेचारी तो डकेती के बारे में कुछ नहीं जानती अपने पती की कर्टूत और उसकी असलियत की खबर उसने उसकी गिरफतारी के बाद ही लगी तब ही मालुम हुआ था कि उस अनहात लड़की को जिस शक्स ने बहला फुसला कर उससे शादी कर ली थी वो एक हिस्ट्री शीटर था, वेल नोन क्रिमिनल था मिस्टर, मुझे अफसोस है कि तुम्हें अपनी अत्यांत अनिष्ठावान बीवी की कदर नहीं हुई इतनी भली और नेक नियत लड़की खांदानी घरों में भी चिराग लेकर ढूणने से नहीं मिल सकती और तू? राजेश, मैं उतावले स्वर में बोला, राजेश कुमार पटेल अब कहा है? उसने चट की तरफ उंगली उठा दी क्या मतलब? भगवान के घर पहुँच गया हुआ है वो मर चुका है? हाँ, तुम कैसे जानती हो? क्या? कि राजेश मर चुका है? वे मेरे भाई का दोस्त था और मेरे भाई की आँखों के सामने मारा था कहा? गोवा में कैसे? एक मोटर बोट की एकसिडेंट में मोटर बोट एक समुदरी चट्टान से टकरा कर चिन्द भिन्द हो गई थी उसे तेरना नहीं आता था इसलिए टूब गया था मेरा भाई तेर कर बाहर निकल आया था ओ, तो इसलिए वे महराष्टा की पुलीस को ढूंडे नहीं मिल रहा था कैसे पुलीसी हो तुम? मैं कह रही थी अपनी बीवी को तुम पहचान नहीं पाए अपराधियों को कैसे पहचानोगे तुम तो अब मुझे उसकी बाते सुनाई नहीं दे रही थी मेरे भीतर तूफान उठ रहा था कितना जुल्म ढढाया था मैंने उस मासूम लड़की पर जो की मेरी बीवी थी उस पर शक करके कितना दिल दुखाया था मैंने उसका जो कुछ उस वक्त मुझे सुश्मा से सुनने मिल रहा था वैस सभी कुछ वैस सुबे मुझे अपनी जुबानी सुनाने की कोशिश कर रही थी लेकिन मैंने उसकी एक बात न सुनी कितना कमीना था मैं मैं एक ऐसे आदमी से इर्शा कर रहा था जो की मर चुका था जो जब जिन्दा था तो मेरी भीवी के जिस्म का उतना ही हकतार था जितना की मैं था राजेश उसके पहले पती का नाम था जो की उसकी अच्छे तनावस्था में कभी कभी किसी पुरे सपने की तरह उसकी जुबान पर आ जाता था मेरी बीवी ने कोई अपराद नहीं किया था लेकिन मैंने उस पर इल्जाम लगा कर बिना उसे अपनी सफाई का कोई मौका दिये उसे सजा सुना दी मौत की सजा मैं उस पर यू बेवफाई का इल्जाम लगा रहा था जैसे खुद मैं दूद का धुला था अभी जो मैं अपने सामने बैठी औरत के साथ मूँ काला करके हटा था उसे मैं इमानदारी और सदाचार के कौन से गज से नाप कर जायस ठहरा सकता था उसने ठीक कहा था मैं कमीना था खुदगर्ज था पाकंडी था बेगेरत था धोके बास था पस्चा ताप से मेरा रोम रोम जल उठा उस वक्त अपनी भीवी पर मेरी बहुत महबबत उमड रही थी अब मुझे घर पोचना था और उसके कदमों पर सिर रखकर अपनी नीचता की माफी माँगनी थी घर नशे से जड़ हो रहे मेरे दिमाग को जैसे बिजली का करंट लगा घर पर तो उसका कोई और ही इंतसार कर रहा होगा मैं जैसे नीन से जागा एक जटके से मैं उटकर अपने पेरों पर खड़ा हुआ आतंकित भाव से मैंने अपनी कलाई घड़ी पर नज़र डाली साड़े दस बज रहे थे और मैंने शहर के दूसरे सेरे पर स्थित अशोक विहार पहुचना था एक एक मैं बगोली की तरफ वहाँ से भागा साड़े दस बज रहे थे और मैंने शहर के दूसरे सेरे पे स्थित अशोक विहार पहुचना था इका एक मैं वहाँ से बगोले की तरह भागा सुश्मा मुझे पीछे से आवाज ही देती रहे गई आंधी तूफान से बाते करता हुआ मैं नीचे सड़क पर पहुचा मुझे सड़क पर एक टेक्सी आती दिखाई दी उसके दुआरा रौंदे दिये जाने के जोखम उठा कर मैंने उसे रुकवाया टेक्सी की पिछली सीट पर बैठी सवारी को मैंने घसीट कर बाहर निकाला ड्राइवर ने इतरास किया तो मैंने उससे अपनी सर्विस रिवल्वर निकाल कर दिखाई उसके चक्के छूट गए पीछे बैठने के स्थान पर मैं आगे उसके साथ बैठ गया चलो मैं बोला उसने फोरण गाड़ी आगे बढ़ाई तेज चलाओ मैंने आदेश दिया साहब ड्राइवर हक लाया चालान नहीं होगा मैं पुलिस इंस्पेक्टर हूँ उसे मेरी बात पर रत्ती भर भी विश्वास नहीं हुआ साहब जाना कहा है अशोक विहार ये एक एमर्जंसी है गाड़ी और तेज चलाओ उसने रफ्तार और बढ़ाई टेक्सी हवा से बाते करने लगी थी लेकिन मुझे फिर भी यही लग रहा था कि वे छकड़े की तरह चल रही थी अहां हटो एक आएक मैं बोला चलती टेक्सी में ही मैंने उसे अपनी तरफ खीचा और स्वयम उसकी जगे ले ली गाड़ी सड़क पर बूरी तरह से लहराई वे एक बस से टकराने से बाल-बाल बची मैंने स्टियरिंग को काबू में किया और टेक्सी को यू सड़क पर भगाया जैसे तोप से गोला छूटा हो ड्राइवर ने आखे बंद कर लियो और बधावास सा हनुमान चालीसा का पाट करने लगा ग्यारा दस को मैंने टेक्सी को अपने कोटी के सामने ले जा खड़ी किया मैं टेक्सी से बाहर निकला ड्राइवर को भाड़ा चुकाने के लिए अभी मैंने अपनी जेब की तरफ हाथ ही बढ़ाया था कि टेक्सी तो ये जाए वो जाए मैं अपने घर की तरफ आकरशेत हुआ इमारत अंधेरे में डूबी हुई थी केवल गेट की बत्ती जल रही थी लेकिन उसका प्रकाश कंपाउंड से पार इमारत तक नहीं पहुच रहा था क्या विपिन वहाँ पहुच चुगा होगा मैंने मन ही मन सोचा और बीतर बातरों में पिस्टॉल लिये बैठे मेरी बीवी के लोटने का इंतिजार कर रहा होगा मैं गैरेज में पहुचा गैरेज खाली था मेरी जान में जान आई गैरिज में कार की गैर मौजूदगी साबित कर रही थी कि मेरी बीवी अभी तक वापस नहीं लोटी थी मैंने आगी बढ़कर किचन का दर्वाजा ट्राई किया दर्वाजा बंद था इसका क्या मतलब हुआ क्या विपिन भी अभी तक यहां नहीं पहुचा नहीं नहीं भीतर दाखिल हो चुकने के बाद उसने फिर से दर्वाजे को ताला लगा दिया होगा ताकि दर्वाजा खोला देखकर मेरी बीवी को किसी तरीके का शक नहो विपिन जरूर बात्रूम में पहुच चुका था अब मेरे सामने एक नई समस्या मूब आए खड़ी थी मैं भीतर कैसे दाखिल हूँ उस दर्वाजे की अपनी चाबी तो मैंने विपिन को दे दी थी मैं बाहर खड़ा अपनी बीवी का आगमान का इंतजार कर सकता था लेकिन उस सूरत में मैं उससे बीतर विपिन की मौझूदगी कैसे चुपा सकता था मौझूदा हालात में विपिन की वहां मौझूदगी का कोई इशारा भी मेरी बीवी को मिलना मेरे भविश्यक के ग्रहस्ती जीवन को आग लगा सकता था मैंने विपिन को आवाज लगाने का खैल किया लेकिन फॉरण ही वह इरादा छोड़ दिया वे तो पता नहीं सुनता या ना सुनता पड़ोसी जरूर मेरी पुकार सुनकर अपने अपने घरों से बाहर निकलाते अगला कदम मैंने फॉरण निर्धारित कर लिया था नकिवल निर्धारित कर लिया था बलकि उस पर अमन भी कर लिया था एक पाइप के रास्ते मैं पहली मंजिल तक चाड़ गया उस गड़ी मुझे हड़ बड़ी ना होती तो मुझे याद आ जाता कि विपिन ने नीचे की एक खिर्की को जबरन खोल कर भी छोड़ना था मैं उसी खुली खिर्की के रास्ते इमारत में दाकिल हो सकता था पलक जपकते ही मैं पहली मंजिल के प्रोजेक्शन पर पहुँच गया कई खिर्कियां ट्राइ करने के बाद मुझे एक खुरी खिर्की मिली मैंने भीतर कदम रखा अंधेरे में ही मैंने उस खिर्की वाले कमरे से बाहर निकल कर गलियारे में कदम रखा मैं बेडरूम के दर्वाजे पर पहुचा और उसे धखेल कर भीतर दाखिल हो गया उस वक्त मेरी अकल इतनी जड़ हो चुकी थी ये इसी बात से साबित हो सकता था कि मुझे ये न सूजा कि बेडरूम का दर्वाजा खुलने पर बातरूम में मौझूद विपिन मेरी बीवी को आया समझ कर मुझे ही शूट कर सकता था बेडरूम क्रोस करके मैं बातरूम में पहुचा बातरूम खाली था विपिन वहां नहीं था लेकिन इस वक्त तो उसे यहां होना चाहिए था कहां मर गया था हराम जादा मैंने फिर अपनी रेडियम डायल वाली घड़ी पर निगाँ डाली ग्यारा बीस हुए थे आया नहीं था तो आता ही होगा फिर मुझे अपनी घड़ी के टाइम पर विश्वास भी नहीं था वे अकसर आगे पीछे जो होती थी क्या पता अभी विपिन के आने का टाइम ही न हुआ हो क्या पता मेरी घड़ी आगे हो गई हो और अभी ग्यारा ही बजे हो मैंने बातरून के दर्वाजे और चौकट में कोई एक इंच की जिर्री पैदा की और उसमें निगाँ लगाए विपिन के वहाँ पहुचने की प्रतिक्षा करने लगा बत्ती मैंने जान मुझकर नहीं जलाई थी भीतर रोशनी देखकर विपिन वहाँ कदम रखने में गुरेश कर सकता था मैं प्रतिक्षा करता रहा एक-एक पल एक-एक घंटे की तरह गुजर रहा था कहां मर गया था विपिन भोका तो वह दे नहीं सकता था जरूर मेरी घड़ी ही गलत टाइम दे रही थी उसी क्षन मुझे एक हलकी सी आर्ट मिली मैं कान लगा कर सुन्य लगा वे बाहर गलियारे में पढ़ते किसी के कदमों की आर्ट थी विपिन आ गया था मैंने दर्वाजा थोड़ा सा और खोल कर जिर्री को और चोड़ा कर लिया और रिवल्वर संभाल ली मेरा इरादा विपिन को शूट कर देने का था वे एक मामूली चोर था और शायद वही नीशा का हत्यारा भी था अपने भविश्य की सुक शांती पर मैं उसको बलिदान कर देने का पूरा इरादा कर चुगा था उसका जिन्दा रहना वैसे भी मेरे लिए खतरनाप था वे कभी भी मेरी पोल खोल सकता था मुझे बेडरूम का हैंडल घुमाए जाने की और फिर दर्वाजा खुलने की आवाज आई किसी ने खुले दर्वाजे के पीतर कदम रखा मैंने दो फायर किये दर्वाजे पर खड़ी आकरूती हावा में लहराई और फिर निशब्द बेडरूम के कालीन बिचे फर्ष पर धराशाही हो गई मैंने बातरूम से बाहर कदम रखा और फिर मैंने बिजली का स्विच आउन किया बेडरूम ट्यूब लाइड के प्रकाश में नहा गया मेरी दर्वाजे के पास पड़ी आकरूती पर निगा पड़ी तो रंद मुझे अपनी सांस रुकती महसूस हुई यही करिश्मा था कि मेरा हाट फेल नहो गया कर फर्ष पर जागिरी मैं दोड कर अपनी बीवी के करीब पहुचा नीचे जुक कर मैंने उसे अपनी बाहों में भर लिया रवी वै फस फस आई रवी उसके मुझे से निकले वे दो आखरी शब्द थे उसके बाद उसने खून के उल्टी की और मेरी बाहों में ही दम तोड़ दिया मैं विक्षिप्टो की तरह चिलाने लगा बाद में मुझे बताया गया कि चार आदमियों ने मिलकर बड़ी मुश्किल से मुझे अपनी बीवी की लाश से नोच कर अलग किया था और डॉक्टर द्वारा बेहोशी की दवा का इंजेक्शन दिये जाने के बाद भी मैं चला रहा था अपने ही हातों पर लोग सिधार चुकी अपनी बीवी का नाम ले लेकर उसे पुकार रहा था रो रहा था बिलख रहा था और उसी क्षन अपनी मौत की कामना कर रहा था मैं फासी कोटी में बंद था और कुछ दिर बाद मुझे फासी पर चड़ाया जाने वाला था आज दो जनों को फासी मिलने वाली थी एक मैं था और दूसरा भी मेरे जैसा ही एक अभागा व्यक्ति था मेरी तरह उसने भी उस चीज़ को अपने हातों नश्ट किया था जिससे कि वह बहुत प्यार करता था एक जिस्टी कोण से हम दोनों निर्दोष थे और दूसरे से दोनों गुनेगार हम दोनों कातिल थे लेकिन क्या हम कतल करना चाहते थे नहीं फिर भी हमने कतल किये हम हालात के हातों मजबूर थे हम दोनों ने अपने सबसे प्यारे खिलोने को खुद छिन भिन कर दिया था अपनी तरफ से गोलिया मैंने अपनी बीवी पर नहीं चलाई थी वे गोलिया तो मैंने विपिन कुमार पर चलाई थी जिसको कि मैंने अपनी बीवी का कतल करने के लिए तयार किया था अपनी बीवी की तो प्रान रक्षा के लिए मैं वहाँ आया था जो हाथ उसकी रक्षा करना चाहते थे उन्होंने ही उसकी जान ले ली मेरी बीवी को मरे एक साल हो चुका है अब तक हर कोई जान चुका है कि वास्तव में क्या हुआ था सब कुछ सविस्तार अखवारों में च्छप चुका है वास्तव में उस रोज थाने में कते कदम ना रखना मेरी गलती थी मेरा जोड़ीदार, मेरा दोस्त, रमेश टोकस मेरे लिए फिकर मंद हो उठा था जब मैं शाम तक भी थाने ना पहुचा तो वो मेरी तलाश में निकल पड़ा मेरी तलाश ही उसे फिर विपिन के यहां ले गई इस बार उसने विपिन को सहज ही न छोड़ दिया अपनी विवसाय सुलब कठोरता के साथ जब उसने विपिन से सवाल पूछने आरम किये तो विपिन की हिम्मत दगा दी गई उसकी खामखा की गबरहट ने टोकस को और भी शक में डाल दिया फिर उसने उसके पास से एक पिस्टॉल बरामत की जो की मैंने उसे अपनी बीवी की हत्या करने के लिए दी थी उसने विपिन को गिरफतार कर लिया अगर मैंने थाने से संपर्क रखा होता जैसा की मेरा A.S.P. भी चाहता था तो मुझे विपिन की गिरफतारी की खबर लग जाती और फिर बेहत धुआधार तरीके से उस रात को जो कुछ मैंने किया था वे गैर जरूरी हो जाता विपिन गिरफतार था तो मेरी बीवी को उससे अपनी जान का कोई खत्रा नहीं था मेरी खामखा की धिटाई और होश्यारी ही मेरे सर्वनाश का कारण बनी थी मेरी घड़ी भरोसे के काबिल नहीं थी इसलिए उस रात टाइम का मुझे कोई सही अंदाजा नहीं था मेरी योजना के अनुसार विपिन ने मेरे घर में पहुँचना था और निशा को बाद में इसलिए उस रात जब बेडरूम का धर्वाजा खुला तो मैंने निशांकोच ये समझ लिया था कि विपिन आया था लेकिन विपिन नहीं था मेरी बीवी आई थी विपिन कैसे आ सकता था वे तो लॉक अप में बंद था काश मुझे इस बात की खबर होती काश मैं उतना नशे में ना होता जितना की मैं उस रात था विपिन के धोके में मैं उस औरत पर गूली चला बैठा था जिसे मैं दिलो जान से चाहता था मैं अपने हातों निशा का खून कर बैठा था अपनी बीवी का हत्यारा था एक तरह से देखा जाये तो वै महज एक दुर घटना थी मेरे वकील ने अदालत में यही साबित करने की कोशिस की थी कि मेरी बीवी दुर घटना वाश मारी गई थी मैंने घर में कोई चोर गुसाया ऐसा समझ कर उस पे गोली चलाई थी मेरा वकील अपनी वाग पुटता से कानून को धोका दे सकता था और मुझे छुडवा सकता था छुडवा नहीं सकता था बहुत हलकी सजा भी दिलवा सकता था लेकिन ऐसा नहीं हुआ इसलिए नहुआ क्योंकि अपने वकील के अपने दोस्त टोकस के भरपूर विरोत के बावजूद मैंने चिला चिला कर अदालत में कहा कि मैं हत्यारा था मैंने जानमूच कर सोच विचार कर अपनी बीवी की हत्या की थी और इसलिए सक्त सक्त सजा का हगदार था मुझे सक्त से सक्त सजा मिली फांसी की सजा मैंने भारी संतुष्टी का अनुभव किया जो गुना मैंने किया था यही उसकी तलाफी थी मौत की सजा तो मैं खुदी अपने आपको दे चुका था अदालत ने तो सिर्फ उसकी तस्दीक की थी गोली चलाने वला हाथ विपिन का होता तो भी अपनी बीवी का अपनी बेगुना बीवी का हत्यारा मैं था अदालत मुझ पर रहम खा सकती थी लेकिन मैं अपने आप पर रहम खाने को तयार नहीं था अदालत मुझे परान दंड ना देती तो मैं खुद अपनी जान ले लेता फासी की सजा पाक हरी पस्चाताप से जलते हुए मेरे मन को चैन मिला था आज मेरे बाद जिस आदमी को फासी लगने वाली थी वे नीशा नामक कैबले डांसर का हत्यारा था वो S.P. श्रिवास्तव था अविश्वास और अनास्ता ही इंसानी रिष्टों को दीमक लगाती है वे मोटा गंजा आदमी शान्ती प्रसाद श्रिवास्तव जो मूँ से नीशा को अपनी बेटी के समान बताता था वास्तव में उस पर दिल छिड़कता था नीशा उसे हासिल न भी होती तो भी वे उससे प्यार करता रहता ऐसी लगनो और आस्ता थी उसके प्यार में उसे तो नीशा के तलवे चाटने वाले कुट्टे का भी दर्जा कबूल था इसी लिए अगरवाल को ब्लैक मेल करने की स्कीम में वे नीशा के कहते ही शामिल हो गया था इसी लिए उसने अगरवाल से एटी रकम में से एक काला पैसा भी अपने पास नहीं रखा श्रिवास्तव को जो बात गवारा नहीं होई थी वे यह थी कि जो प्यार उसे हासिल नहीं हो रहा था वे निशा जिस तिस पर जी भर कर लुटा रही थी उसने निशा को समझाने की कोशिश की थी तो निशा ने उसकी खिल्ली उडानी शुरू कर दी थी उससे वह तोहीन बरदास्त नहीं हुई उसने नीशा का खून कर दिया था अब जो चीज उसे हासिल नहीं थी वो किसी को भी हासिल नहीं थी मुझे उस पर केस की शुरुआत में ही तब शक होना चाहिए था जबकि वह बिना पूचे ही बताने लगा था कि नीशा उसकी बेटी के समान थी उसका गिल्ट कॉंशेसी उसे बार बार ऐसा कहने पर मजबूर कर रहा था उसने जिवरात क्यों चुराए वे जिवरात वास्तव में नीशा नहीं उसे समय समय पर उभार स्वरूब दिये थे कतलक के बाद एक तो इसी लिए उसने जिवरात नीशा के फ्लैट से उठा लिये थे और दूसरे वे उन्हें नीशा की यादगार की तौर पर अपने पास रखना चाहता था आखिर वे नीशा के शरीर को छूते थे उस शरीर को छूते थे जिसे चूने का उसका अर्मान कभी पूरा नहीं हो सकता था मेरे से पंधरा मिनट बाद आज श्रिवास्तों को भी फासी लगने वाली थी एक ही जलात के हातों, एक ही जगा, एक ही तरीके से दिल के हातों मजबूर दो व्यक्तियों का एक जैसा अंजाम असली कहानी मैंने किसी को नहीं बताई थी टोकस को भी नहीं उसने मुझसे बहुत पूचा था कि वास्तों में क्या हुआ था लेकिन मैंने उसकी किसी बात का जवाब नहीं दिया था वो मेरा हित करना चाहता था लेकिन वो ये नहीं जानता था कि मेरा हित तो मौत की सजा पाने में था अपने अपराद की सजा भुकते बिना मेरी आत्मा को शान्ती नहीं मिले वाली थी विपिन कुमार से टोकस को असली कहानी का काफी हद तक अंदाज़ा हो सकता था लेकिन विपिन इस मामले में बहुत सायाना निकला जब उसने देखा कि मैं अपनी जुबान नहीं खोल रहा था तो वे भी होट सीकर बैड़ गया टोकस ने बीच में मुझसे मिलकर केस से सम्बंदित कुछ और बाते स्पष्ट की जैसे सोमवार शाम को राम कुमार अगरवाल वाके ही फरीदाबाद के सिनिमा हौल में सिनिमा देख रहा था सिनिमा के बुकिंग कलर्क और उशर दोनों ने अगरवाल को पैचाना था वे कतल के इलजाम से तो बरी हो गया लेकिन हिंदुस्तान टाइम्स के रिपोर्टर सूरज जोशी ने तस्वीरों की वजह से उसकी बहुत दुर्गती की मेरा महकमा लाग कोशिश करने पर भी उन गंदी तस्वीरों के अस्थित्वों को जनता से छुपाई ना रख सका अगरवाल पर खूप थूटू हुई जेल में एक बार सूरज जोशी मुझसे मिलने आया मैंने उसे किसी प्रकार का कोई इंटर्व्यू देने से साफ इंकार कर दिया उसने मुझे बताया कि वे जान चुका था कि अगरवाल की गंदी तस्वीरों के बारे में उसे गुमनाम टिप देने वाला पुलीसिया मेरे सिवाए और कोई नहीं हो सकता था लेकिन अब मुझे इस बात से क्या फर्क पड़ता था जेल में ही एक और सुकत समाचार मुझे यह मिला कि अपने चाचा की भरपूर मुखालफत के बावजूद कुरुशना भारगव ने गरीमा सहाय से विदिवत ब्याह कर लिया था अपनी फासी की हाई कोट से तजदीक होने के एक दिन बाद मैंने एक वकील को जेल बुलवा कर अपनी सारी चल अचल संपत्ती टोकस के नाम कर ली थी वकील को मैंने खास हिदायत दी थी कि मुझे फासी हो चुकने से पहले टोकस को मेरी उस वसीयत के बावत ना बताया जाए मेरी दिली खुआइश थी कि बलैक मिलिंग के इल्जाम में सुष्मा सोनी के भाई कुमार को कोई सजा जरूर हो जाती लेकिन ऐसा तभी हो सकता था जबकि असली कहानी सामने आती और मैं यह नहीं चाहता था आज मैं शान्थ हूँ आज मेरे मन में कोई तूफान नहीं उठ रहा आज मैं निर्मल मन से संपूर्ण आत्म संतोष का नुभव करते हुए फासी चड़ जाने वाला हूँ अगर वाकई भगवान है तो शायद इसी वज़े से वह मेरी खता माफ कर दे और मुझे मेरी निशा से फिर मिला दे और कुछ देर बाद जो फानी दुनिया में अपने पीछे चोड़ जाने वाला था उसमें एक बात कोई नहीं समझ सकता था कि निशा का खून उसके प्रती मेरी अविश्वास और अनास्ता की भावना ने किया था अपनी पत्नी में मेरी अनास्ता ने ही मेरा सर्वनाश किया था काश मैं समय रहते समझ पाता कि आस्था प्रमाणों पर आधारित विश्वास नहीं बलकि अबाद समर्पन का नाम ही आस्था है ये बात मेरी बीवी समझती थी मैं नहीं समझता था मैं अच्छा पुलीसिया था लेकिन अच्छा इंसान न निकला मैं औरत के प्यार को ना समझ सका मैं औरत को ही ना समझ सका ये थी रवी कुमार नामक इंस्पेक्टर की कहानी जिसने अविश्वास और अनास्था की वज़े से अपनी बीवी की हत्या कर दी दोस्तों जिन्दगी में अक्सर हमारे सामने ऐसे मौके आते हैं जहां हमें सच क्या है और जूट क्या है इसका फैसला करना होता है और तब जरूरी ये होता है कि हम बड़े शान, तिमाग और समझदारी से चीजों को सुने, समझे और फिर किसी फैसले पर आए उमीद है आप लोगों को सुरेंदर मोहन पाठक जी की ये कहानी मेरी आवास में पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो आप लाइक और कमेंट भी कर सकते हैं मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलिएगा ताकि मेरे हर नए शो की आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे फिलाल के लिए मैं चलता हूँ फिर मुलाकात होगी एक नई कहानी के साथ